जब भी आप लोग किसी एकजाम की तैयारी सुरू करते होंगे तो आप सभी लोगों के मन में एक सवाल जरूर रहता है कि आखिर GKGS के लिए आपको कौन सी वुक्स पढ़नी चाहिए और खासकर तब जब आप लोग देखे कि बिस्तार में ना पढ़ना चाह रहे हों केवल वही पढ़ना चाह रहे हैं जो परिक्षाओं में पूछा जाता हूँ और याद रहे कि खासकर वंडे एकजाम में और मैंने तो यहां तक देखा है कि जब आप देखे सिविल सर्विस का प्रिलिम्स हो या स्टेट PCS में प्रिलिम्स हो तो समय कई लोग लूसेंड को पूरी संभावना रहती है अगर आप लोगों को विस्ताल से पढ़ना है तो मैं कहता हूं कि NCE IT की पढ़ लीजी या और भी special books आती है उन्हें भी आप लोग पढ़ सकते हैं खासकर इससे देखिए आप लोग चाहें आपके किसी भी state level के एकजाम हो या आप देखें Central के ज से पूछे जाते हैं और आप लोगों की मांग भी थी कि जो new lucent आई हुई है latest lucent है उसे हमें लोगों को देख लेना चाहिए तो उनीव को हम लोगों ने देखा है अभी तक आपने देखा है कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतियास देख लिया मद्देकालीन भारत का इतियास देख लिया world history यानी की विस्फ का इतियास भी देख चुके हैं और आज की इस class में हम लोग भूगोल के बारे में बात करेंगे किसके बारे में भूगोल के बारे में बात करेंगे और याद रखी इसके लिए एक separate आपकी playlist सूची बना दी है किसके नाम से लो सेंट वुक रिवीव के नाम से और उसमें जाकर आप देखेंगे तो सभी क्लासें आपको मिल जाएंगे अब आप देखेंगे भूगोल में हम लोग आज इस क्लास में क्या-क्या पढ़ने बाले हैं तो सबसे पहले हम लोग ब्रहमंड के बारे में पढ़ महादीप हो गया, जल मंडल हो गया, महासागरिय जल धारा है, फिर बायू मंडल को भी देखेंगे, विस्त की पिरमुक फसले हैं, उत्वादक देश, इस पर भी बात करेंगे, फिर आप देखेंगे विस्त की पिरमुक खनेजो और उत्वादक देशों को देखेंगे, विस् में आप देखें कि कविलाई मानवों के कुछ पिरमुक आवास उन पर भी बात करेंगे विसकी पिरमुक भोगोली को पनाम भी देखेंगे विसके बिसे इस्थान देख लेंगे विसकी पिरमुक भोगोली कोजें देख लेंगे विसके महासागरों के बारे में जान लेंगे नहरों के बारे में जाल लेंगे, पिरमुख जो जल सन्या हैं उन पर भी बात कर लेंगे, विसके पिरमुख जल डमरू भी देख लेंगे, विसके पिरमुख जो नदिया हैं उन पर भी बात कर लेंगे, विसके पिरमुख जल पर पात भी देखेंगे, विसके पिरमुख जील विस्व के भू आविष्टि देश और विस्व पिसिद इस्थल भी देख लेंगे एक बात और आप लोगों को बता देता हूँ देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम लोगों ने विस्व का वो गोल मैप का सहरा लीकर पड़ाता है अगर आप लोगों के पास टा थारा लीकर जब आप लोग पढ़ते हैं तो मुझे लगता ही कि भेहतर आप लोग याद रख पाते हैं और बहतर परिछा में score भी कर पाते हैं और तो मुझे लगता है कि उस alltså को आप लोग ऑन लोग तो आप देखेंगे कि कम से कम 35-80% आपका विस्त का भूगोल कवर हो जाएगा क्योंकि आपका मैप को सामने आपके रख के बताए गया है कि देखे यहाँ यह देश है इसकी करेंसी यह है आप देखे इस देश की सीमाई इतने देशों से लगती है पिसांत वहां सकर हो पिरमुख जो नदिया है उनको भी हम लोगों ने दिखाया हुआ है जो जीले हैं उस पर भी बात की हुई है इस तरह के तरेव जो भी आपको आता है बिस्त के भूगोल में सबको देखा हुआ है तो वहाँ जरूर जाकर आप देखें चली अब हम लोग आँगे बढ़ते हैं विस्त के भूगोल कह लीजे या भूगोल कह लीजे जो भी कहना है आपको इस पर हम लोग बात कर लेते हैं विस्ताद से थोड़ा तो सबसे पहले आता है सब्द की सरपितम भूगोल सब्द का प्रियोग एरेश्टोनीज और एक ग्रीग विद्वान था इसने किया था इसका प्रियोग अगर आप से पूँचे कि भोगोल सब्द का प्रियोग सबसे पहले इसने किया था तो ये था इरेटो इस्थे नीजने जो ग्रीक का विद्वान था और यह सब्द ग्रीक भासा के दो मूल पिथवी जीओ मतलब पिथवी ग्राफोस यानि की बर्डन से पराप्त है यानि की दोनों का एक साथ अगर रखने पर हम अर्थ निकालें तो पिथवी के बर्डन यान की निवासियों को जाता है एक आप लोगोंने नाम सुना होगा है कि टीस इसने अपनी पुस्तक में जस पिरियो डस यानि की पिथवी का बर्डन में सरपितम भोगोलिक तत्तों का किरमद समावेश किया हुआ है इसको भी याद रखेगा अध्यान के लिए सुतंत विसाय क की रूम में भुगोल की बात करें कर अगर हम लोग तो उन्नीस में जतापदी मैं मनता मिलती हुए ठीज और यहां भूगोल का जनक किसी माना जाता है है कि टीएस को, बर्तमान भूगोल का जनक अलेक्जेंडर बॉन हमबोल्ट को, विवस्तिक भूगोल का जनक एरेट्रो इस्थिनीज को, भौतिक भूगोल का जनक पॉली डोनियम को, सांस्कितिक भूगोल का जनक कार्ल ओसावर क गर्तिय भूगोल का जनक संस्थापक थैल्स एनेक्सी मेंडर को विस गलोब का निर्माता मार्टिन बेहम को विस मांचित्य के निर्वाड करता अनेक्जी मेंडर को भौगोलिक विस को उसका रचनाकार इस्ट्रावो को तो इन सभी को याद रखेगा इनसे questions डारेक्ट आप का पूछ लेता हैं अगर आप देखें तो इसकी दोस्त बिचार धारा हैं एक तो संभावबाद अगर इसकी बात माने तो इसके अनुसार मनुस अपने परियावाइन में परिवतन करने में समर्थ है और वह प्रकिती प्रदत अनिक संभावनाओं को अपने एक्छानुसार उपयोग कर सकता है और इस बिचार के समर्थकों की बात करें ते हैं भोगोल विता वाइडल डीला विलास और फैबरेस के समर्थक हैं ठीक है और एक है आपका देखी निश्चयवाद अगर इसकी बात माने तो इसके अनुसार मनुस के सारे काम परियावन द्वारा कम है और इस बचारधारा की समर्थकों की बात करें तो भूगोल विर्ता रिटर रेट जेल नवीन निश्चयवाद का संस्तापक माना जाता है एलन सेंपोल और हटिंग टन इसके समर्थक हैं भूगोल की कुछ परिभासा हैं भी दी गई है नीचे आपको इन्हें भी याद लिए आता है भूगोल की परिभासा के बारे में तो आप इन्हें लेक सकते हैं ठीक है भूगोल यह सा एक सुतंत विसा है जिसका उद्देश लोगों को विस्व आकासी पिणों इस्थल महासागरों और जीप जन्तूं बनसपतियों फलों और भू धरातल की छेत्रों में देखी जाने बाली पितिक अन्न बस्तूं का ज्यान प्राप्त कराना है एक इसने कहा था इस्ट्रेवों ने ठीक है फिर दूसरी परिभासा है भूगोल पितिवी की जलक को स्वरग में देखने वाला आभा मै विग्यान है एक इसने कहा था कले डियस टॉल्मी ने और अग जाल रिटर ने कहा था भूगोल में पितिवी के उससे भाग का ध्यन किया जाता है जो कि मानों के रहने का का इस्थान है और थर हॉम्स ने ये परिभासा दी हुई थी तो इस सभी परिभासाओं को आप लोग जरूरी याद रखा करिएगा और क्या जाता है याद रखने म याद रखना जरूरी भी है समझ रहे हैं आप लोग अब बात करते हैं हम लोग ब्रहमंड के बारे में अस्तित्मान द्रव एबं उर्जा की समलित रूप को हम लोग क्या कहते हैं ब्रहमंड कहते हैं और दूसरे सब्दों में सूक्षंतम अडूओं से मिलकर महाकाय आकास गड्ifat गजक रिखाइब तक कि समलित रूप को हम लोग क्या कह देते हैं ब्रहमंड के संबांडि का मटी की उतवत्ति से सममन स्ब्दैम क्या रखेगा क्यी हैं कई बार आको एक बात और आपको बताता हूं देखिं जब भी आप लोग किसी एक्जाम की तयारी करते हैं त उसे एक्जाम के पुराने questions paper अपने पास जरूर रखा करिएगा, इनसे आपको काफी फायदा मिलेगा, आप ये पता कर पाएगे कि किस topic से कितने questions पूछे जा रहे हैं, किस तरह की topic से questions आ रहे हैं, समय नहीं हैं आपको, किस topic पर आपको जाना ध्यान देने की जरूरत है, एक है आपका महाविस्पूर्टक सिध्धान्त, विगवेंग थिवरी, एक इसने दी थी, एव जोर्ज लिमेंटियर ने, इसे नाम को याद रखना महाविस्पूर्टक सिध्धान से जोड़े हुए हैं, फिर आप देखेंगे साम अवस्था या सतत्तरिष्टी सिध्धान् संकल्पना, एक इसने दी थी, थॉमस, गोल्ड और हर्मन, हर्मन बोडी ने, दॉलन सिध्धान्त, ए देखेंगे डॉक्टर एलन संडेजा ने इसकी परिभासा दी थी, इस फिरती सिध्धान्त, अलेन गुथ ने इसकी परिभासा दी थी, यानि कि इसने जुड़े हुए ह ब्रहमन्डी की उत्पत्ती के समद्ध में महाविस्पूटक सिध्धान्त, सरबादिक मानने सिध्धान्त है, और इसका पितिवादन, बेल्गियम के खागोलबर और पादरी, एव जॉर्ज लिमेंतेर ने दिया था, बाद में रौवार्ट बेगोनेर ने सिध्धान्त की ब्याक्या की थी, तो इन दोनों का समद्ध आप देखेंगे कि जो महाविस्पूटक सिध्धान्त है, इस से जोड़े हुए हैं, ठीक है, महाविस्पूटक सिध्धान्त की अरुसार अगर हम लोग बात करें तो, आर हमें बेस अभी पदार्त, जिन में ब्रहमन्ड बना है अती छोटे गोलक एकाकी पर्माणों की रूम में एक ही स्थान परिस्थे थे, और जिनका आयतन अत्यधिक सूख्ष मौताबमान तथा घनत अनन्त था, और अत्यधिक संकेंदरन के कारण बिंदू का आकस्मिक बिस्पोर्ट हुआ, जिसे महाविस्पोर्ट ब्रहमन्डिय पिंदों का सरजन हुआ, और विज्ञानिकों का विश्वास है कि महाविस्पोर्टक की घटना आस्ति लगभग आप देखेंगे, 13.7 अरब बर्स पहले हुई थी, और महाविस्पोर्टक की लगभग देखेंगे 10.5 अरब पर्षाद, यानि कि आस्ति आप देखें तो 4.5 बर्स पूर्व सौरमडल का विकास होता है, जिसमें ग्रहों, ओप ग्रहों का नर्माड होता है, और इस पेकार बिंग बैंग, परिगटना से ब्रहमण की उत्पत्ती होती हो, तभी से उसमें नियंतर विस्तार जारी हो रहा है, और इसके साथ साक्ष के रूम में आप देवी की होई थी, तो ये भी याद रख सकते हैं, एमाल ने जे कि एक गैन्द की तरह पहले पित भी थी, उसके बाद आप दीखिए उसमें विस्पोर्ट होता है, ठीक है, फिर आप देखेंगे ब्रहमण के नियंतर विस्तारन की साक्ष जोटाने में एडविन, हबल का य स्पोर्ट होना भी ब्रहमणड के विक्सतार के साक्ष के रूम में एक तरह से माना जाता है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, नासा ने देखिए ये 2001 की बात है, 30 जून 2001 की, डैविड विलकेंसन की नितत में बिग बैंग की पुष्टी है तु मैप परियोजना का कुष्टी होती है, और 11 फर्वरी 2013 को इस आधार पर नासा ने ब्रहमणड की आयू 13.7 अरब वर्स निधारित करने की घोशना की थी, और डैविड विलकेंसन की सेप्टमबर 2002 में इनकी डैथ के परशात, उनके सम्भान में मैप उपगरह का नाम 11 फर्वरी 2003 को डबलू रखा गया था, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, इनसे questions पूचे तो आप लोग आसानी से बता पाएंगे, ठीक है? और ब्रहमण्ड में रसों को जाने के लिए 30 मार्च 2010 को यूरोपियन सेंटर फोर निकलियर रिसर्च ने जैनेवा में पिथवी की सताय से 50 से 175 मीटर नीचे 27 देसमलो 38 किलो मीटर लंबी सुरंग में लार्ज हैडरन कोलाईजर नामक महाप्रयोग सफलता पूरबक किया था और इसमें प्रोटोन वीमों का कोलगभग प्रिकास की गती से टकराया गया था और हिंग्स बोसॉन बोसॉन के निर्माण का प्रियास किया गया था और माना जाता ही कि गौर्ड पार्टीकल के नाम से जाना जाने वाला हिंग्स बोसॉन में ही ब्रहमण्ड के रहस छिपे ह क्योंकि यह सबसे बेसे की उनिट माला जाता है और सरन ने आप देखें तो चार जुलाई 2000 बारे को हिंक्स बोसोन से मिलता जुलता सब एटोमेक पार्टिकल की खुच करने में सफलता हासिल की थी और इससे ब्रह्मंड के रास्तों को जानने में मदल मिलती रहती है अब आप पितवी के बारे में और आप देखें ब्रह्मंड के बारे में जानकारी खटी की जा रही है आप सुमें रहे है फिर आप देखेंगे बेटिस बिज्ञानिक हेक्स ने हैक्स ने 1964 में कास्मोलोजी समझने ही तो गौर्फ आटिकल परमाडविक आउधारना को पेस्त किया था जो भार्ती बिज्ञानिक सत्यन्द नाद बोस की वोसन थेओरी पर आधारित था तो हमारे बिज्ञानकों का नाम भी काफी आता है ब्रह्मंड का ब्यास अगर आप आप देखें तो दसकी पावर आठ त्रिकास बारस है और ब्रह्मंड में अनुवानता सो अरब मंदाकनी गैलेक्सी है और फितेक मंदाकनी में अनुवानता आप देखें तो सो अरब स्तारे भी होते हैं अगर मंदाकनी की बात करें तो तारा का ऐसा समगू होता है जो धु sponge होता है मंदाकनी कहलाता है और हमारी पित्वी की अपनी एक मंदाकनी है जिसे आप लोग दुग्द मेखला कहते हैं या आकास गंगा के नाम से जानते हैं एक कुश्चेंस भी कई बाद बूच लेता है कि हमारी पित्वी की जो अपनी मंदाकनी है इससे किस नाम से जानते है तो याद रखेए दुखदमेखला या आकासगंगा के नाम से, अब तक गया तो इस मंदाकनी का 80% भाग सरफीला है और इस मंदाकनी को सबसे पहले गैलेलियों ने देखा था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, आकास गंगा की सबसे नदीक मंदाकनी की को देव यानी नाम दिया गया है, और नवीनतम ग्याद मंदाकनी है कौन सी, डवार्फ मंदाकनी, डवार्फ मंदाकनी, निहारिका के बारे में सुना होगा, यह एक ब्रह्मंडी नरसरी है, जहां तारों का जनम होता है, निहारिका में धूल और गैसों का बादल होता है, सभी तारों का जनम निहारिका में होता है, और सिर्फ कुछ दुरलव आउसरों को छोड़ कर जिसमें दो न्यूटरन तारे का एक सियाम वीवर बनाते हैं, बैसे नियूटन तारे और सियाम वेवर मिर्द तारे माने जाते हैं, और यहां पाये जाने वाले गैसों में हाइड्रोजन गैस, हीलियम और अन आयनी के फिलाजमा गैसे होती हैं, समझ रहे हैं? कि नहीं समझ रहे हैं? निहारिका दो अलग लग कार्डों से बनती है, किसे? पहल और गैस के बादलों का निर्माड होता है आंगे चलके, और सोपर नोवा से जो पदार उत्साजित होता है, इससे भी निहारिका का जनम होता है, इसका उधारन वेल और करक है, निहारिका की उत्पतिर ब्रहमंडे के जनम और सोपर नोवा के मिर्सरन से भी हो सकता है, निहा जिसमें आप देखेंगे उत्साजन निहारिकाएं, यह सबसे सुन्दर और रंग वरंगी होती हैं, और यह बन रहे तारे इसे फिकासित होती हैं, उधारन के लिए चील और जील निहारिका, फिर आप देखेंगे परावर्तन निहारिकाएं, यह तारों के पिकास को परिवर् रोक देती है वह यही कारण है कि हम अपनी आकास गंगा में बहुत दूर तक नहीं देख सकते हैं फिर आप देखेंगे ग्रही नहारी का है इनका नर्मार्ण उक्त बक्त होता है उस बक्त होता है जब आप देखेंगे एक सामन तारा एक लाल दानो तारा में बदल कर अपने बाहरी तारों तैरों को उत्साजित कर देता है और इसी बज़े से इनका आकार गोल होता है ठीक है फिर आप देखेंगे ओरियन निबूला हमारी आकास गंगा के सबसे सीतल और चम के लिए तारों का समू है तारों के बारे में विस्तर जानकारी के लिए बहुत एक का अध्य आगे देखेंगे हम लोग ठीक है तो ओरियन निबूला हमारी आकास गंगाओं के सबसे सीतल और चम की लिए तारों का एक समू होता है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग बढ़ें बढ़ना जरूरी है कि नहीं है जरूरी सौर मंडल के बारे में जानते हैं सूर के चारों और चक्कल लगाने वाले विभिन ग्रह, छुद ग्रह, धूमकेतियों, उलकाओं और अन आकासी पिणों के समूग को हम लोग सौर मंडल करते हैं सौलर सिस्टम करते हैं जो आप लोग सूर भगवान के चारों तरब देखते हैं यसी की बात करें सौर मंडल में सूर का मुआ है सौर मंडल के समस्तूर्जा का सौर भी सूर है एक तरह से आब राजा की समझ लिजे राजा की पास सबसे जांद सकतियां होती हैं ठीक है तीले नेमस सौर मंडल से बाहर विल्कूल एक जैसे दिखने वाले जुर्भा भिन्डों का सम्वो हुता है ठीक है फिर आप कि दूरी पर एक कौने में इस्तित है और जिससे आप देखी कि हम लोग उजीला पाते हैं यह दुख्द मेखला मंदाकनी के केंद के चारों और और 250 किलोमीटर से 30 सेकंड की गती से परिक्मा कर रहा होता है और हमारी एक तरह से दूरी कि दूर होने के कारण हमें दिखता नहीं कि तेजी से घूम रहा है इसका परिक्मार काल दुख्द मेखला के केंद के चारों और एक बार घूमने में लगा समय 25 करोड यानि कि 250 मिलियन बरस होता है जिसमें ब्रह्मन बरस कहते हैं हम लों क्या कहते हैं ब्रहमन बरस ठीक है और सुरह अपने में अक्ष पर पूर्व से पर्श्चयम की ओर घूमता है और इसका मधभाग 25 दिनों में और धुर्वी ये भाग 35 दिनों में एक घूडन करता है आप देखिए कि आप लोग 100-500 किलोमीटर गाड़ी चला लेते हैं तो आप लोग देखते हैं कि पर हवर चलाते हैं पिती घंटा तो आप लोग सोचते हैं कि बहुत तेज हम लोग गाड़ी चला रहे हैं ठीक है और यहां देखिए आप लोग कि 250 km पर सेकेंड चल रहा है तो आप समझ सकते हैं क्या गती होगी सूर ये गैसी ये गुला है जिसमें hydrogen आप देखेंगे 71% helium आपका 26.5% और अन्य तत्यों में आप देखेंगे 2.5% होता है सूर का केंदरी ये भाग क्रोड कहलाता है और जिसका तामान 1.5 इंटो 10 की पावर 7 डिगरी सेल्सियस होता है और सूर की बारी सेता है का तामान अगर आप देखें 6000 डिगरी सेल्सियस है अगर आप लोग वहाँ पहुंच जाए तो मालू ना चलेगा कब एक तरसी जल्की राख होग है तो हाइडोजन सबसे जानदा है सूर्ग में जिसमें हाइडोजन 71% है और फिर आप देखेंगे हीलियम है हैंस वैथ हैंस वैथ ने बताया था कि 10 की पावर 6 डिगरी समझ रहे हैं 10 की पावर 7 डिगरी सेंटिकर ताब पर सूर की केंद पर 4 हाइडोजन नाविक मिलकर एक हीलियम नाविक का निर्माट करते हैं अर्था सूर की केंद पर नापकिये सलगन होता है जो सूर की उर्जा का स्रोत माना जाता है सूर की दीप्तमान सते को हम लोग पेकास मंडल कहते हैं और पिकास मंडल की किनारी पिकास मान नहीं होता है क्योंकि सूर का वाई मंडल तरिकास का आउसो ठरन कर लेता है और इसे बर्ड मंडल कहते हैं या लार रंग का होता है सूर गहन के समय सूर के दिखाई देने वाली भाग को हम लोग सूरी क्रीट कहते हैं और यह सूर का बाहतम परत है सूर क्रीट एक सरे उससा जित करता है इसे सूर का मुकुट भी कहते है और पूर सूर गहन के साथ सूर क्रीट से तरकास की प्राप्ति होती है सूरी की उमे की अगर हम लोग बात करें एज की आप लोगों की जिस तरह से एज होती न तो सूरी की एज होती है पांच मिलियन बर्स है पांच मिलियन बर्स ए ब्रहमंड के बारे में हमारे बदलते दिश्टी कौन प्यार में पितवी को संपूर्ण ब्रहमंड का केंद माना जाता था जिसकी परिक्मा सभी आकासिये पिंड बेभिन्ने कच्छाओं में करते थे और इसे भू के अंद्रिये से धांत कहा गया इसका पिती पादन मिस्त युनानी खागोल सास्ति थे केलाडी केलाडीयस टॉलमी थे 140 इसमी में किया था इसके बाद पॉलेंड के खागोल स से धांत कहा गया सोलेवी सताब्दी में आप देखेंगे टायको वुरह है कि सायक जोहान ने ग्रही कक्छाओं की नियोमों की खोचकर परंतु इसमें भी सूर को ब्रहमंड का केंद माना था बेश्वी सताब्दी के पैरम में आप जाएंगे तो हमारी मंदाकनी दुख्द सूर के चारों और पितेक नक्षत का मार्ग देड़ विटताकार है ठीक है कैपलर ने खो जाता है भाविस में सूर द्वारा उर्जा देते रहने कर समय 10 की पावर 11 बरस है बहुत है आपकी पास सूर के पिकास को पिद्वी तक पहुँचने में कितना टाइम लगता है आठ सूर के पिकास को जो सूर भगवान देखते है ना उसके पिकास को धरती तक आने में कितना समय लगता है आठ मिनिट सूर देखते हैं और सूर के धब्बे चलते हुए उसकी खेसों के खोल का आसपास के तामान से आप देखेंगे 1500 डिग्री से Siya कम होता है सूर के धब्बों का एक पूरा चक 22 ब्रस का होता है पहले 11 वर सथा के धब्बबा बढ़ता है और फर बाद 11 वर सथा के धब्बा घड़ता है जब सूर की सतय पर धबा दिखलाई पड़ता है उस समय पितवी पर चुमिकिये जंजावत उत्पन होते हैं और इसे चुमिकिये सूरी की दिशा बदल जाती है और रेडियो टेलीविजन विजली चलित मसीन आदी में गड़वडी उत्पन हो जाती है सूरी का व्यास 13,92,92 किलो मीटर है जो पितवी की व्यास की तुला में आप देखेंगे लगबग 110 गुना है सूर हमारी पित्वी से 13 लाग गुना बड़ा है सूर जो आप लोग देखते हैं जो हम पित्वी पर रह रहे हैं इससे 13 लाग गुना बड़ा है तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा होगा पित्वी को सूर ताफ का 200 अरववा 2 अरववा भाग मिलता है जो हम लोग तापमान देखते हैं न ये दो अरववा भाग हमारे पास आ रहा है सूल ताप का आप सोचें कि अगर एक ही परसंट आ जाए तो हम लागवां का काम खतम हो जाए मद्रातरी सूर का रहत है कि सूरे धुर्विये वेत में देर तक चमकना मद्राती का सूर आर्केटिक छेत्ट में देता है फिर आप लोग सौर मंडल की पिंड भी देखते हूँ अंतराश्टी एक खागोल सास्तिरी ये संग कि प्याग सम्मेलन 2006 की इनुसाल सौर मंडल में पिंडों को नेमले के तीन सेडियों में माटा गया है इसमें सबसे पहले आप लोग जाएंगे परंपरागत ग्रहे और परंपरागत ग्रहों की अगर बात करें आप से तो इसमें आपका बुद्ध हो गया सुख हो गया पितभी हो गया मंगल हो गया वैस्पती हो गया सनी ह गया अरुन हो गया वरुन हो गया पैसे सुन लेजे परंपरागत ग्रह कौन को से वुद्ध सुक्र पिथभी मंगल बैस्पती सनी अरुन वरुन अगर आप से वही वह ने उपग्रह की बात करें तो फिलोटो चेरोन सेरस 23313 अगर आप से पूँछे कि लागू सौर मंडली एपेंड तो इसमें आप देखें कि धोम के तु उपग्रह और अन्य छोटे खागोली एपेंड ग्रह की बात करें तो ग्रह बेग खागोली एपेंड है जो निम्न सर्तों को पूरा करते हैं इन सर्तों को याद रखिये का आप से पूँछे कि ग्रह कौन सी सर्ते पूरी करता है तो जो सूर के चारों और परिक्मा करता हो यानि कि ग्रह होने के लिए जरूरी है कि जो सूर के चारों और परिक्मा करता हो और उसमें परियाप्त गुरुत्वा करसन बल हो जिससे वह गोल सरूप गहन कर सके उसके आ परिभासान की निकाल दिया घया गया थ हो फ़ंस अरु परमपरा गरह की संख्या 9 से घटकर 8 रह गई याम को बोने गरह की सेजी मेरख रख दिया गया ग्रहों को दो वजभागों में विभाजित किया गया है एक तो आप देखें के पार्थिक या फिर इसे आप लोग आंतरिक ग्रह कहते है अगर देखें तो बुद्ध हो गया सुखो गया पितवी हो गया मंगल हो गया इसलिए को आप लोग आंतरिक गया या फिर पार्थियों ग्रह कहते हैं किसे बुद्ध सुक्ष पितवी मंगल को क्योंकि ये पितवी के सादर्स होते हैं और ये सूर बस छुद ग्रहों की पट्टी के बीच इस्ते दे हो इसलिए इसे आंतरिक या फिर भीत तरी ग्रह भी खा जाता ह ये सूरी के वगट बहुत निकट भी है और ये चट्टानों से बने हुए है फिर आप देखेंगे ब्रहस्पतिय या फिर वाहे ग्रह इसमें आप देखेंगे ब्रहस्पतिय हो गया, सनी हो गया, अरुन हो गया, बरुन हो गया इन्हें ब्रहस्पति ये ग्रह भी कहते हैं ये सूर से बहुत दूर है और बहुत बड़े आकार के हैं ये गैस और तरल पदालतों से बने हुए मंगल बुद्ध ब्रहस्पति सुक और सनी इन पांच ग्रहों को नंगी आखों से देखा जा सकता है आकार के अनुसार अगर आपके ग्रहों की बात करें हम लोग तो सबसे घरते करम में देख रह हैं तो सबसे पहले वैश्पति चलिए फि तरिणी चलीए, अरुज चलीए, ब्रूर्ण चलीए, पित्वी चलीए, सुक चलीए, मंगल चलीए और बुद्ध चलिए यानि कि सबसे बड़ा हो गया कौंसा व्रस्पती और सबसे छोटा हो गया बुद्ड ए दू questions पूचे गया कई परीक्षाओं में और बार-बार पूचे जाते हैं तो पित्यविए आप देखें सबसे बड़ा ग्रह कोंसा है ब्र्सपती सबसे चोटा ग्रह बुद अगर आपसे घनति की अनुसार ग्रहे का क्रम पूछे बर्ते करम में तो सनी, अरोन, ब्यसपती, नेव्चिउन मंगल सुक ठीख है? इह आपके घनति की क्रम में हो गया किसके? गनति की क्रम में हो गया सूर से दूरी के अनुसार अगर आप से पूँचे सूर भगवान से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम देखें तो बुद्ध हो गया, सुख हो गया, पित्वी हो गया, मंगल बरस्पती, सनी, अरुन और बरुन यानि कि सूर का सबसे निकट अगर आप लोग ग्रह देखें तो बुद्ध हो गया, सबसे दूर है बरुन है, ये भी आप लोगों के questions अगर आए तो आप लोग आसानी से उनका answer दे पाएंगे अगर आप से द्रमान के अनुसार ग्रहों का क्रम पूछें बढ़ते करम में, तो बुद्ध बार, मंगल सुक, पिथवी, अरोन, वरोन सनी, वैस्पती, यानि कि नियूनतम देमान किसका है? बुद्ध का और अधिकतम किसका है? ब्रस्पती का अब बात करते हैं परिकरमन काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते करम में, बुद्ध सुक, पिथवी, मंगल, वैस्पती, सनी, अरोन, वरोन ठीक है? और परिभरमन काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते करम में, तो बैस्पती, सनी, अरोन, वरोन, अरोन और पितवी मंगल बुद्ध सुक अपने अक्ष पर जोकाओं के अधर पर गिरहों के क्रम देखें तो बढ़ते किरम में सुक हो गया पितवी बैसपती हो गया बुद्ध हो गया पितवी मंगल सनी अरूण बरूण अरूण ठीक है सुक्क और अरुण को छोड़कर अन सभी गरहों का घुड़न और फरीकमर्ण की दिसा एक ही है बस किसे किसे छोड़कर सुक्क और अरुण को अब आपके मन में यह सवाल ला रहा होगा कि सुक्क और अरुण किस तरह की गुमाई करते है तो इसकी दिसा है पूरुफ से पश्चिम पूरुफ से पश्चिम जबकि अनगरों दिसा है पश्चिम से पूरुफ बस आपके सुक्ष और अरुण उल्टी दिसा में चलते हैं अब बात करते हैं मरकरी की यानि की कहने का मतलब है आपका बुद्ध गरह की तो यह सूर के सबसे नजदीक गरह स सबसे पहले तो यही याद रखिए इसके बारे में सबसे नजदीक गरह कुन सा है बुद्ध और जो सूर निकलने के दो घंटे पहले दिखाई पड़ता है सूर भगवान निकलते हैं नहीं उसके पहले ही दिखाई देने लगता है यह सबसे छोटा और सबसे हलका गरह है इ यह भी कुश्टेंस कई बार पूच लेता है कि सबसे कम समय में सूरी की परिक्मा कौन सा ग्रह करता है तो यह बुद्ध और सवर्मंडल का सरवादी कक्षी है गती वाला ग्रह भी आपका बुद्ध है यहां दिन अती गरम और रात में बरफीले होती है और इसका ताबमान अगर देखें तो सभी ग्रहों में सबसे देखें यानी कि 600जως और रात में आप देखेंगे माइनस 173 ग्रम ग्रह इमाने जाता है और सबसे गरम ग्रह इंबना जाता है और इसे आप लोग सांज का तारा भी कहते हैं या भूर का तारा भी कहते हैं एक कुश्टन्स कई बार खूँच लिया है आपसे कि सांज का तारा भूर का तारा किस ग्राए को कहते हैं तो याद रखें सुक्र को ही कहते हैं क्योंकि यह साम में पश्चिम दिसा में और सोबय में पूरब की दिशा में आकास में दिखाई देता है और यह अन्य ग्रहों की विप्री दच्छनावर्द चक्रन करता है और इसे पिथवी का भागनी ग्रह कहते हैं यानि की सिस्टर कह लीजे या घनत ताकारो व्यास में पिथवी के समानी है या पिथवी के सबसे निकट इस्तित है इसके पास भी अपना कोई उग्रह नहीं है ठीक है? यह भी नपट गया फिर चलते हैं ब्रहस्पती की और तो यह सोर्मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है ब्रहस्पती और इसे अपनी धुरी पर चकल लगाने में आप देखें तो दस घंटे यानि की सबसे कम और सूर की परिक्मा करने में बारे बरस लगते हैं और व्यस्पती का दिरमान सूर की दिरमान का लगबग आप देखेंगे एक हजार अब भाग है और इसके उग्रह की बात करें तो ग्यानी मीड पीले रंग का सभी उग्रों में सबसे बड़ा भी है तो यह भी आप लोग याद रखेगा फिर आता है मार्स मंगल मंगल यान के बारे में भी आप लोग सुनते रहते हैं इसे लाल ग्रह या रेड फिलानेट कहा जाता है और इसका रंग लाल आइरन ओकसाइड के कारण होता है यहां पितवी के समान दो धुर्व हैं और इसकी कच्छा तली 25 डिगरी के कॉंट पर जुका हुआ है जिसके कारण यहाँ पितवी के समान रितू परिवर्तन होता रहता है और इसके दिन का मान अक्षे का जुका और पितवी के समान ही है और यह है अपनी धुरी पर आप देखें 24 घंटे में एक बार पूरा चकल लगाता है इसके दो ग्रहे हैं फोबोस और डीमोस ये मंगल की बात कर रहे हैं सोरी की परिक्मा करने में इसे 687 दिन लगते हैं कितना 687 एक बहुत लंबा समय लगता है तो ये पॉइंट मंगल के बारे में भी याद रखेगा सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुखी ओलीमपस मैसी और सौर मंडल का सबसे उचा परवत निक्स ओलंपिया आप देखें कि कहां देखने को मिलेगा मांट एवरेश से तीन गुना अधिक बड़ा है इसी ग्रैफर आपको देखने को मिलेगा ठीक है ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए क्या याद रखोगे सब कुछ याद रखिए क्या कर सकते हैं दूसरा ओप्सन भी नहीं है ना तो आपके बास ना ही मेरे पास क कि हम लोग छोड़ दें छोड़ना भी आप लोगों के लिए आगे चलते हैं आप क्या मार्स ओडिसी ओडिसी नामक किंति मुग्रैस से मंगल परबरक छत्रोकों और हीम सीतित जल की उपस्तिती की सूचना मिली थी किस से यह मार्स ओडिसी से ठीक है और इसलिए पिथवी के अलाबा यह एक मत ग्रह है जिस पर जीवन की संभा होना की बैक्त की जा रही है तो समझ रहे हैं माली जनसंख्या बढ़ जाएगी तो हमें और भी तो चाहिए धरती तो हम लोग मंगल गिरह पर विवस्ताइं कर रहे हैं हो सकता है संभा हो जाए 6 अगस्त 2012 को नासा का मार्स क्यूरियो सिटी रोबर आपने देखा होगा कि अंत्रिक्ष मंगल गिरह पर गेल केटर नमकिस्थान पर पहुंचा था ठीक है और यह मंगल पर जीवन की संभावना और उसके बातावन का अध्यन कर रहा है भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संस्थान ने अपना मंगल यान 5 नवंबर 2013 को शरी हरी कोटा आंध्यकदेश से धुर्वीय अंत्रिक्ष पिछेपण यान PSLV स्थी 25 से पिछेपित किया था या भारत का पहला अंत्र अंत्रा गरही अभियान था इस इस रो सोवियत अंत्रिक्ष कारकरम नासा और यूरोपियन अंत्रिक चैजनसी के बाद अब चौत्रिय अंत्रिक चैजनसी है जिसे मंगल गरह के लिए अपना अंत्रिक च्छान भेजाए तो इसे भी अपने भारत की बारे में भी याद रखिएगा ठीक है फिर आप का आता है सनी सनी को भी देख लीजे यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा गरह है सनी आकार में दूसरा सबसे बड़ा गरह है ठीक है और फिर आप सभी ग्रहों और जल से भी कम है यानि इसे जल में रखने पर त्यारने लगेगा यह सनी ग्रह सनी का सबसे बड़ा उग्रह है टाइटन जो सौर मंदल का दूसरा सबसे बड़ा उग्रह है यह आकार में बुद्ध के बराबर है बुद्ध ग्रह के टाइटन की कोच 1665 में डेनमार्क के खागोल सास्त्री किष्टियन हाई जोन ने की थी और यह है एक मात यह साब गुरह है जिसका पितवी जैसा स्वैम का सगन बायू मंडल भी है फोवी नावक सनी का उगर है इसकी कच्छा में घूमने की विप्रीद दिसा में परिक्मा करता है फिर आपका आता है अरुन यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा गरह है इसका द्रमान है आप देखें दो सो पंद्रे डिग्री सेंटीगेट है तामान ठीक है और इसकी कोच 1781 म और एफ एफसीलोन इसके पांच बलों की नाम है आप लोग ने इन सब को में जरूर पड़ा होगा अलफावीटा गामा यह अक्षपर पूर्ष से पर्च्छिम की और यानि की दच्छनावर्थ घूमता है जबकि अन्ग्रह आप सभी जानते हैं पर्च्छिम से पूर की ओ गूमते हैं बामा बरत में यहां सोरियोदा पर्च्छिम की और और सुरियास्त आपको देखें के पूरब की ओर होता है और इसके सभी उगरों में फितवी की बिपरीद दिसा में परिम्हमन करते हैं और यह है अपनी धुरी पर सूरी की और इतना जुका है कि लेटा हुआ सदिखाई देते हैं इसलिए आप देखते हैं लेटा हुआ ग्रह भी कह देते हैं इसका सबसे बड़ा उपगरह देखेंगे टाई टीनिया है ठीक है फिर आप देखेंगे बरों नाता है आपका इसकी खोज अगर आपसे पूचें तो 1846 में हुई थी जर्मन खागोलग जह लाता है पीद्वी याकर में पाच्वा सबसे बड़ा गरहें इसलिख तल नव्हां बने लंब से ते सड़ेट तेश्ट डिगरी यांदेश्ट डिगरी टीज मिनिट जो का हुआ है दूसरे सब्दों में आगर हम कहें तो पिद्वी काध्श पिद्वी की कच्छा-तल से सा पिथ्वी का कक्छ देख लीजिए यहान देखें साड़ेत इस डिग्री आपको दिखाई दे रहा होगा यहां कॉन की बाद करने तो ए पिथ्वी का कक्छ का तलप लंमा बत है यह पिथ्वी का उत्रीद रूब यहां आप देख रहें कारक बरथ विस्वत बर्थ मकर बर ठीक है इसका विस्वती ये ब्यास अगर आप देखें तो 12,756 km और धुर्वी ये ब्यास देखें तो 12,713,6 km है दोनों ब्यास के अंतर देखें तो 43 km आपको देखने को बलेगा ठीक है और फिद्वी की और सथ ब्यास अगर बात करें तो 12,742 km है इसके गड़ना सरपितम एरेटो स्थनीज ने की थी सूर से पिद्वी की दूरी बात करें तो 149,6,000,000 km है सूर से पिद्वी की दूरी की बात करें 149,6,000,000 और यह है अपने अक्षपर पस्चिम से पूर की और आप देखें कि 1610 km पिती घंटे की चाल से तेज घंटे चपपन मिनिट चाल से किन में एक पूरा चक्र करती है लेकिन आपको अनभव ही नहीं होता है कि पित्वी घोम रही है समझ रहे हैं आपको पित्वी कि इस गती को घूड़न या फिर देनिक घती कहते हैं एस गती से दिन रात होते हैं अगर इन गती ना हो गुटन या देनिक पतीровा खतक को सूरी दिन a 345 दिन पाख गंटे 47 गंटे 48 मिनिट 46 बाइप देखर देखें किerson दिन शेंटे इस पॉइंट को जरूर कंगे के लिया कि रहे ठीक है 365 दिन पाँच घंटे 48 मिनिट चाली सेकंड इस समय वधी के दौरान परिक्मा पूरी करने में पित्वी का मादभ बेक लगबग आप देखें कि 30 किलोमीटर पर सेकंड 29.8 किलोमीटर पे 30 सेकंड होता है और सोरी के चत्तुर दिख पित्वी के इस परिक्मा को पि परिवर्तन की बात करें तो इसका कारण है कि यह अक्षे पर जुके होने के कारण परिवर्तन यानि कि बार्सिक गती के कारण आप देखते हैं कि रितुएं परिवर्तित होती रहती है बार्सिक गती के कारण ही पितवी पर दिन राद छोटा वड़ा होता रहता है ठीक है बार्षिक गती के कारण आकार और बनावट के कारण इसे नीला ग्रह भी कहते हैं पितिवी को सुर के बाद पितिवी के सबसे निकट का तारा प्रॉक्सिम्या सेंक्चिरू ही है जो अलफा सेंक्चुरी समू का एक तारा है या पितिवी से आप देखें तो 24 अगस्त 2006 में अंतराष्टी खागोल बिग्यानी संग आई एएउ कि प्याग चेक गड़राज बैठक वे खागोल बिग्यानीकों ने पिलूटो का ग्रह होने का दरजा कतम कर दिया था क्योंकि इसकी कक्चा वित्ताकार नहीं थी बरोंट ग्रह की कच्चा से ओकर गुजरता था नई खागोली विवस्था में पिलूटो को बोने ग्रहों के सेड़ी में रखा गया है यह सूर का भी निकटतम तारा है साहीरस या डॉग इस्टार पित्वी से नौ अप्विकास बर्स दूर इस्तित है यह एवं सूर किसे दुगने दिरमान वाला तारा है यह रात्री में दिखा यह पढ़ने वाला सरवादिक चमकीला तारा मना जाता है डॉग इस्टार चंदमा के बारे में जान लेते हैं चंदमा की सतय और उसकी आंतरिक इस्तिती का अध्यन करने वाला विग्यान सेलेनो लौजी कहलाता है। चंदमा पर धूल के मैदान को सांती सागर कहते हैं। वह है चंदमा का पिछला भाग जो अंधरकार मर होता है। तीक है? अंधेरा होता है। और चंदमा के दच्षिन धर्पर आप देखें तो लेव निट्च परवत 35,000 फिट यानिकी 10,64現在 मीटर सध्वात है। चंदमा को जीवास में ग्रहMoon कहते हैं आप लोग चंदमा को जीवास में ग्रहTM्टेंी कहते हैं। और चंदमा पित्वी की एक परेक्मा लगवक्त 27 दिन और 8 घंटे में पूरी करती है, किसकी पित्वी की और इतने ही समय में अपने अक्ष पर एक घुडन भी करता है, वह यही कारणे की चंदमा सदेव एक ही भाग दिखाई पड़ता हमें चंदमा का, और पित्वी से चंद परशेंट भाग को देखा जा सकता है हम जो पितवी पर रहे रहे हैं यहां से चंदमा के संतावन परशेंट भाग को देखा जा सकता है चंदमा का अक्ष तल पितवी के अक्ष तल के साथ 58.48 डिगरी का अक्ष कोण बनाता है और चंदमा पितवी के अक्ष के लगबग आप आप देखें समानत नंतर है इसका परिक्मर पद भी दीड बिटताकार है चंदमा का व्यास आप देखें 3480 किलो मीटर द्रभमान पितवी के द्रभमान का लगभख आप देखेंगे एक बट्टे कितना 81 है चंदमा और पितवी की बीच की औसद दूरी की बात करें तो आप द त्रेपन दिन है 29 दिन 12 घंटे 44 मिनिट और 2.8 सेकंड तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं इस समय को चंद भास या फिर आप लोग साइनो डिक मास भी कहते हैं नक्षत समय की दिरिश्टी कौन से चंद मालगवक साड़े 27 दिन में पुनहा उसे इस्तिती में होता है ज आती है एक नक्षत मास कहलाती है कि समझ रहे हैं आप लोग कि नहीं समझ पा रहे हैं कि नक्षत समय से नक्षत मास हो गया आपका ज़रूर आप लोग याद रुखे जुआर उठने के लिए आप एक चित सौर और चंद मा की सकतियों का अनपात होना चाहिए 11 अनपाते 5 अपोलो के अंदर एक छियात्रियों द्वारा लाएगे चट्टानों से पता चला है कि चंद मा भी उतना ही पुराना है जितना पित स्थिति को ही हम लोग सुपर मून कहते हैं और इसे फैरीजी फुल मून भी कहते हैं और इसमें आप देखें चांद का 10% जन्दा बड़ा और 30% अधिक चंकीला दिखाई पड़ता है आप लोगों को ठीक है तो यह भी आप लो बिलू मून आप लोगों ने जरू सुना कम होना है ऐसा दो तीन साल दो तीन साल पर होता है अगस्त दोहाल बारे में दो कूर मायानी कि दो और एकतिस अगस्त को देखे गया थे इसमें से 31 अगस्त के पूर मा को हम लोगों ने क्या कहा था विलू मून और जब किसी वर्स में दो यादिक बार विलू मून होते है न तो मून येर कहा जाता है से वर्स 2018 में आप देखेंगे विलू मून येर था वर्स 2018 में पहला विलू मून आप देखेंगे 31 जनवरी को दूसरा मून आप देखें कि 31 मार्च कुगा था सी आप टिक्वाइल निटी चंदबाद बर वह इस्थान है जहां अमेरिका का अंतरिक्ष्यान अपोलो 11 उत्तरा था ठीक है? बॉने गरह की परीवासा जान लिजे याम आई ए यू ने इसका नया नाम एक लाग चोंतीस जार तीन सो चालीस रखा है किलार टामवो ने 1930 में इसकी कोज की थी अगस्त दुजाच्चे में आई ए यू का प्याग सम्मेलन में गरह कलाने के मापदनों पर खरे नहीं उतरने की कारणा एम को गरह की सेंडी से निकाल कर आपने देखा हूगा बॉने गरह की सेंडी में रखा था यम को गरह की सेंडी से निकाल ले जाने का कारण यह था भी आकार में चंदमा से छोटा होना इसकी एक अक्छा का वित्ताकार ना होना वरुन की एक अक्छा को काटना स्थेरस इसकी खोज इटली के खागुल सास्त्री पियाजी ने की थी और IAU की नई परिभासा के इमसार इसे बॉनिगरे की सेंडी में रखा गया है इसकी संख्या देखें तो एक से जाना जाएगा और इसका व्यास बॉनिगरे की व्यास का लगभग एक प्माचबा भाग है अन्बॉनिगरे में आप देखेंगे चेरोन है और दोहजार तीन यूबी तीन सो तीरे एरिस भी है बॉनिगरे की सेंडी में ठीक है सौर परिवार की सांडी ये है इन्हें भी याद रख सके है देखे एक ग्रह की नाम हो गा है ब्यास हो गया किलोमेटर में परी भ्रमड काल हो गया अपने अक्षपर परी महरमड काल हो गया सौर के चारोर UPGRAHA की संख्या हो गया ही वग्रभाव का रंग हो गया है ठीक है जैसे आप देखेंगे बुद्ध गरे इसका व्यास अगर आप से पूंचे किलूमीटर में तो 4888 किलूमीटर ठीक है और आप देखेंगे इसका अपने अक्षपर कितने टाइम लगता है परी धरमड करने में परी भरमड 58.6 दिन और अगर सूरी के चारों और परी करमड 88 दिन में पूरा करता है इसके उगरह एक भी नहीं है जीरो है ठीक है फिर आप देखें सुक 12144 है इसका व्यास किलूमीटर में 243 दिन लगते हैं अपने अक्षपर घूमने में 255 दिन लगते हैं इसे सूर के चारों घूमने में इसका भी जीरो है कोई उगरह नहीं है चमकीला होता है गरम होने के कारण पित्वी की बात करें तो आप देखेंगे 12756 से लेकर 12714 व्यास है इसका किलूमीटर में 23.9 गंटे लगते हैं इसे अपने अक्षपर घूमने में 365.26 दिन लगते हैं से सूर के चारों घूमने में इसका एक उप ग्रह है चन्दमा नीला जल के कारण इसे नीला घृम भी कहते हैं ग्रहों का रंग ठीक है इसका नीला है फिर आप देखेंगे मंगल 6796 व्यास है इसका किलूमीटर में 24.6 गंटे लगते हैं अपने अक्षप आइरन ओक्साइड के कारण वरस्पती एक लाख 42,984 व्यास है इसको किलूमीटर में इसका नौ घंटा 56 मिंटे लगते हैं से अपने अक्षपर घूमने में 11 वर्स 11 महिने लगते हैं से सूर की परिक्मा करने में 89 उप ग्रह हैं इसके पीला इसका रंगे SO2 के कारण ठीक है सनी की बात करें तो एक लाख 20,536 किलूमीटर है ब्यास इसका 10 घंटा 40 मिनिट इसके अपने अक्षपर घूमने में लगते हैं 29 वर्स 5 महिना इसे सूर के चारों घूमने में लगते हैं पहले आप देखते हैं कि बैस्पती के इसके उप ग्रह हुआ करते थे सबसे जानल आ आपकी सनी के हैं 82 काला इसका रंग है और एंटू के कारण आरून आता है फिर 59,118 किलूमीटर ब्यास इसका और 1710 घंटा 14 मिनिट इसे अपने अक्षपर घूमने में लगता है 84 वर्स इसे सूर के चारों और घूमने में लगता है 27 इसके उप ग्रह है हरा इसका रंग है मे पर 164 वर्स का समय लगता है इसे सूर की परिक्मा करने में 14 उप ग्रह है इसके हलका नीला रंग है मेथेन के कार अगर NCEIT क्लास 6 को पढ़ेंगे तो बैस्पती और सनी के उप ग्रहों की संख्या त्रेपन त्रेपन रखी गई है लगभाव नहीं खोज होती रहती है यह त जानते तो हैं कि नहीं जानते हैं लगूस और मंडली यह पिंड की अगर हम बात करें तो छुद ग्रह सुनें हैं आप लोग छुद ग्रह मंगल एवं वरस्पती ग्रह की कच्छाओं के बीच को छोटे-छोटे आकासी यह पिंड हैं जो सूरी की परिक्मा कर रहे हैं उन्ह चुद ग्रह जब पितवी से टकराता है तो पितवी के पेश्ट पर विसाल गर्थ लौनार जील महराश्ट देखते ना इसी का उधारन है फोर विश्टा एकमात चुद ग्रह है जिसे नंगी आखों से भी हम लोग देख सकते हैं किससे नंगी आखों से धूमकेतू बात कर दाते हैं यह गैस और धूल का संग्रह है जो आकास में लंबी चमकदार पूँच सहथ फिकास में के चमकीले गोले की रूम में दिखाई देता है धूमकेतू के बल तभी दिखाई पड़ता है जब सूर की और अगसर होता है क्योंकि सूर के ने इसकी गैस को चमकीला बना देते हैं धूमकेतू की पूँच हमेशा सूर से दूर होता दिखाई देती है ठीक है तो धूमकेतू को भी आप लोग देखिए हैले नामक हैले नामक धूमकेतू का परिकरमण काल 26 साले या अंतिमबाव आप देखें के 1986 में दिखा गया था अंगली बार 2022 में दिखाई द होता है एक उलका भी आप लोगों ने सुना होगा उलका पिकास की चमकीली धारी के रूम में दिखते हैं जो आकास में छड़वाय के लिए चमकती है उलुप्त हो जाते है उलकाएं छुद ग्रहों के टुकड़े धूमकेतियों द्वारा पीछे चोड़े गए धूल के कड होते हैं तो इसे भी याद रखिएगा अब बात करते हम लोग तबी और ऑ diff市 का सौरेख समंध्र कर कर लोग को बातदेते नोजिए की गतियों की दो दो एक तो धूदान या दैनिक जिसे करकती कहते हैं घूधन इया दैनिक पिथवी सदेव अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर घुमती है कहां से पश्चिम से पूर जिसे पिथवी का घोडन या फिर परी भरमड कहते हैं इसके कारण दिन रात होते हैं और इस गती को देनिक गती भी कहते हैं इन सभी में कुश्चन कई बनते रहते हैं ठीक है फिर परिक्मा करती है जिसे हम लोग परिक्रमण या वार्सिक गती कहते हैं और पित्वी को सूरी की एक परिक्मा पूरा करने में आप देखेंगे 365 दिन 6 गंटे का समय लगता है नक्षत के बारे में आप लोग सुने होगे एक मध्यान रेखा के उपर किसी निश्चिद नक्षत के उत्रोत्तर दो बार गुजरने की बीच की अउधी को हम लोग नक्षत दिवस कहते हैं या 23 गंटे 25 मिन्ट की अउधी का होता है सौर दिवस जब सौर को गती हीन मानकर पिथवी द्वारा उसका परिक्रमड की गड़ना दिवसों के रूम में की जाती है तो तब सौर दिवस कहलाता है इसकी अउधी आप देखें कि पूरे 24 गंटे की होती है अपने परिक्मा पत में पिथवी सौर के चारों और आप देखें तो 29.8 किलोमीटर पर सेकिंड के बेक से चक्कर लगाती है उधी सौर की बारे में सौने होंगे आप लोग तो पिथवी सौर की परिक्मा देख वित्तियक अक्षा में करती है और जिसके एक फोकस पर सौर होता है जब कि पिथवी सौर के अतिधिक पास होती है तो उसे हम लोग उपसौर कहते है और ऐसी इस्तिति आप देखें कि तीन जन्मरी को आपको देखने को मिलेगी यानि कि तीन जन्मरी को आगर आप देखें तो पित्वी और सूर के निकट पित्वी सूर के बिलकुन नजदिक होता है और ऐसी इस्तिती में पित्वी और सूर के बीच दूरी अगर आप देखें तो 14.70 करोड किलो मीटर होता है फर भी आप देखिए बहुत दूरी होती है कितनी भी दूरी माल लेज़े एक आपने सुना होगा अपसौर अपसौर ये आप देखें पित्वी जब सूर से अधिक्तम दूरी पर रहती है तो उसे हम लोग अपसौर कहते हैं और ऐसी इस्तिती चार जुलाई को आपको देखने को में लेगी है और ऐसी इस्तिती में पित्वी और सूर के वीच की दूरी अगर आप देखें तो बंदरा दर समलो 21 करोड किलो मीटर होती है एपसाइड रेखा के बारे में भी सुना होगा और अपसौरीक को मिलाने वाली कालपनेक देखा को हम लोग सूर के केंद से जो गुजरती है इसे ही एपसाइड रेखा कहते हैं अक्छांस के बारे में भी आप लोगोंने सुना होगा तो विस्वत बिरस्ते उत्ता दच्छन देखा में इस ते किसी स्थान को कोड़ी ये दोरी को हम लोग अक्छांस कह देते हैं यह ऐसी जो लाइन के ची रहती है उसी एक अक्छांस कह देते हैं यह कोड़ पित्वी के केंद पर बनता है और इसे विसवध बेर्थ 성े दोनों और अंसों में बापा जाता है विसवध बेर्थ zero अंस के अक्छांस को फुदर्सित करता है विसवध बेर्थ की उत्री दच्छने दिसा में एक डिगरी के अंतराल से खींचे जाने वाले जो 90-90 अक्छांस बेर्थ होते हैं अक्छांस समानांतर की बात करें, तो कालफिनिक रेखाओं का ये कैसा समोझ जो पितवी की चारों और पूर्फ से पष्चिम, किसे? पूर्फ से पश्चिम देसा में बिस्वत रेखा के समान तर कीचा जाता है इसे अक्छांस रेखा और अत्वा भूमद रेखा से एक समान को ओड़ी बाले इस्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम लोग अक्छांस रेखा कहते हैं भूमद रेखा जीरो डिगरी की अक्छांस रेखा और इस पर इस्तित सभी स्थानों को अक्छांस जीरो होगा और भूमद रेखा के उत्तर में इस्तित अक्छांस रेखाओं को उत्री अक्छांस रेखाओं को हम लोग दच्छडी अक्छांस कहते हैं और दो अक्छांस होंगे और इस पिकार विस्पत बेर्थ को लेकर अक्षांस सवाननतों की कुल संख्या 189 देखने को मुलेगी एक सो उन्ने आसी और भूमद रेखा के उत्तर में साड़े 23 डिगरी अक्षांस को करक रेखा और दच्छन में जो आप देखते ना आपके निजलों से सघ्षियें से किसी में निवास करते हैं तो आप बताएं आपकी राज में कितने चलों से गुझरती और दच्छन में जो आप देखते हैं, 66 डिग्री, 30 मिनिट अक्छांस को अंतार्क्टिक बिर्थ कहते हैं आप लो, तो इन्हें भी याद रखेगेगा, ठीक है? करक रेखा निमने देशों से उकल गुजरती है, जैसे ताइबान हो गया, चीन हो गया, मैनमार हो गया, बंगला देश हो गया, भारत, ओमान, सयुकतरव, अमिरा, साउधी एरब, मिस्त, लीबिया, नाइजर, अल्जीरिया, माली, मारीतानिया, पश्मी सहारा, बहामास, मैक् वैसे आपको मैप का सारा लीकर बता चुका हूँ, इसलिए बोल ला हूँ कि उस फिले लिष्ट सोची को जरूर कवर कर लेजे, ठीक है, और मकर रेखा की बात करें तो निमने देशों से उकल गुजरती है, चेली हो गया, अल्जिंटीना हो गया, परागवे हो गया, ब्रा जील, गेवोन, कांगो, गडराज, लोकतांत्री कांगो, गडराज, यूगांडा, केन्या, सोमालिया, माल्दीव, इंडोनिसिया, क्रीवाती, ठीक है, अब आती है देशांतर, ग्रेन बीच रेखा से किसी इस्थान की कोणाद्मंग दूरी को, उस इस्थान की हम लोग क्य और दच्छरी दुर्व पर एक बिंदू पर मिल जाती है, और धुर्वों से विस्थान रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतरों के बीच की दूरी बढ़ती जाती है, और विस्थान रेखा पर इसके बीच की दूरी अधिकतम होती है, 11.32 किलोमीटर होती है, और देशांतर अंतर का मान हम लोग ने जीरो डिग्री माल लिया है इससे हम 180 डिग्री पूर्वी पूर्व जाएंगे और 180 पश्चम देशांतर की गढ़ना करते हैं पिधार मध्यान रेखा की वाई और की रेखा है पश्चमी देशांतर और बाहनी दाहनी और की रेखाओं को हम लोग पू 20 गंटे में 360 डिग्री घूम जाती है और एक देशांतर अगर दूरी तै करने में कितना मिनिट लगता है चार मिनिट लगता है इस तरह से आप समय निकाल सकते हैं देशांतर की आधार पर ही किसी स्थान का समय गयात होता है दो देशांतर एकाओं की बीच की दूरी गोरे नाम से जानती है सून अंस अक्षांस और सून अंस देशांतर अटलांटिक महासगार सागर में काटती है मांचेतों गिलो पर पाई जाने बाली पिती छेद रेखाओं को हम लोग भोगोलिक रेखा जाल भी कह देते हैं सक्क्रांती संक्रांती सूर के उत्तरायन और रेखा पर लंबबत होता है इसे करक संक्रांती कह देते हैं और इस दिन आप देखते हैं कि उत्तरी गुलाद में सबसे बड़ा दिन होता है नारवे में रातरी के समय सूर 21 जून को दिखाई दे पड़ता है फिर आप लोगोंने मकर संक्रांती वही सुना होगा 22 दिसंबर को सूर मकर रेखा पर लंबबत होता है इसे हम लोग मकर संक्रांती कह देते हैं और इस दिन दच्छनी गुलाद पर सबसे बड़ा दिन होता है विस्वाओं के बारे में आप लोगोंने सुना होगा यह पितिवी का वाइस्तिती है जहां सूर की केरने विस्वाद रेखा प नाम से हम लोग जानते हैं ठीक है 21 मार्ज से 23 सेप्टमबर की अउधी में उत्री गुलाज सूर का फिकास 12 गंटे या अधिक समय तक प्राप्त होता है हमें कहां उत्री गुलाज में और अतहां यहां दिन बड़े और रात छोटी होती हैं जैसे जैसे उत्री धरोफ की ओर ब धिकास 12 गंटे या अधिक समय तक प्राप्त होता है जैसे जैसे दर्चिरी धरोफ की ओर बठते है दिन की अधिव भी बठती है दर्चिरी धरोफ पर इसी कारण 6 मईने तक दिन होती है और इस पेकार उत्री धुरो वो दश्री धुरो पर दोनों पर 6 महीने तक दिनों और 6 महीने तक रात होती है तो आप समझ सकते हैं कुम करन के लिए सही समय है पितवी को अपनी यक्ष पर जुकी होने के कारण दिन रात छोटा वड़ा होता है सूर गहन भी आप लोग सुनते रहते हैं जब कभी दिन के समय सूर एवं पितवी की बीच चन्दमा के आजाने से सूर की चमकती सत्य चन्दमा के कारण दिखाई नहीं पढ़ने लगती है नहीं पढ़ती हमें तो इस्तिती को हम लोग सूर गहन करते हैं और जब सूर का एक भाग छिप जाता है तो उसे हम लोग आंसिक सूर गहन करते हैं और जब पूरा सूर ही को छड़ों के लिए छिप जाए तो इसे हम लोग पूर सूर गहन कर देते हैं पूर सूर गहन हमेशा अमास्या के दिन आपको देखने को मिलेगा फिर आप देखेंगे चंद गहन और जब सूर और चंदमा की बीच की दूरी आ जाती है तो सूर की पूरी रोसनी चंदमा पर नहीं फरती है इसे हम लोग चंद गहन कह देते हैं चंद गहन हमेशा पूनिवा के दिन की रात्री में ही होता है पितेक पूनिवा को चंद गहन नहीं होता है ये भी याद रखे क्योंकि चंदमा वो पितवी के कक्षा फर पत्व में 5 डिगरी का अंतर होता है जिसके कारण चंदमा कभी पितवी के उपर से या नीचे से गुज खाया चेते से चंदमागे जके JOSHन लगता है सूर गेरंड कि सवह चन्दगेंड भी आंस्यक अत्वा पूर हो सकता है अब आपकी मन में एक और आता है कि समय का निन्यधारन किस तरीके से होता है इस पर भी बात कर लेते हैं एक देस अंतर गांतर होने कर एक पूर प्पर आप लोग बढ़ाएंगे मालें यह एरे खाये इस तरफ आप लोग बढ़ाएंगे तो आप समय रहें एक ड़ीी जैसे बढ़ेंगे फट आप चार मिनट वischen बढ़ेंगे आप लोग क्या एक देशांधर जैसेए आप बढ़ेंगे ना इस तरफ तो कितना चार मिनिट का अंतर बढ़ता जाएगा उसलिए आप देखते हैं गुजरात पूच लेता है गुजरात में इतना टाइम है तो आप सुची कि इतनी दूरी है यहां अरणा चल्प देश में कितना होगा तो इसी तरह से आप लोग निकाल पाते हैं और अगर आप इस तरफ जाएंगे पर्चिम की तरफ तो पितिक देशांतर पर चार मिनिट घटता जाएगा बॉसिंग्टन डीसी में 22 अक्टूबर 1884 को हुई एक अंतराश्टी एक गोश्टी में लंदन के पूरुम में ग्रीन विच नाम अगिस्तान पर इस्त आधार पर किया जाता है अंतराश्टी एक तिथी रेखा के बारे में सुने होंगे 180 देशांतर को हम लोग अंतराश्टी तिथी रेखा क्या देते हैं क्योंकि इससे रेखा के दोनों और तिथियों में एक दिन का अंतर रहता है ग्रेन विच देशांतर तथा 180 देशांतर क की और अगर आप जाएंगे तो ग्रीन विश समय से 12 घंटे पीछे का समय लगता है और यही कारण है कि 180 पूर्व और पश्चिन देशांतर में कुल 24 घंटे यानि कि एक दिन रात का अंतर होता है जैसे उधारन के लिए आप ले सकते हैं यदि ग्रीन विश पर वेस्पती है और 25 सेप्टमबर 2003 को दोपर के 12 घंटे तो 180 डिग्री पूर्वी देशांतर पर आप देखेंगे 25 सेप्टमबर 2003 की मद रात्री होगी और जबकि 180 डिग्री पश्चिन देशांतर पर आप देखेंगे 24 सेप्टमबर 2003 की मद रात्री होगी इसका अर्टे है कि 180 देशांतर के यह भी आप लोग याद रखेगा और इसे पश्चिम की ओर लांगते हैं तो एक दिन कम कर दिया जाएगा इस पकार याद किया जा सकता है वास्तों में अंतर रख्टी तिथी रेखा पूरता 180 देशांतर का अनुसराण नहीं करती है यह 180 देशांतर के दाएं बाएं मुड जाती है ताकि इस्थलिये भागों का विभाजन ना हो और लोगों को तिथी के बारे में भराम ना हो जैसे साइवेरिया को बिभाजित होने के बचाने के लिए साइवेरिया को अलास्का से अलग करने के लिए 75 डिगरी उत्री अक्षांस पर यह पूर की ओर मुड गई और वेरिंग सागर में यह रेखा पश्चिम की ओर मुड जाती है और पश्चिम की ओर मुड जाती है गुजरती है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा ठीक है यहां समझाए गया है इन्हें भी आप लोग अगर चाहें तो देखते रहिएगा 1884 में बॉसिंग्टन में संपन इंटरनेशनल मेरीडियन कॉनफरेंस में 180 बे यामयुक्तर को अंतराष्टी तीथी रेखा ने धारिक किया गया था और ऐसा इसलिए किया गया था कि ताकि वेभिने देशों के मद यात्तरियों को कुछ इस्थानों पर एक दिन का अंतर होने क कारण परेशानी ना हो वेरिंग जलसंदी अंतराष्टी तीथी रेखा के समान अंतर है कौन सी वेरिंग जलसंदी और समय जौन या फिर मानस समय विसको 24 समय जौनों में विभाजित किया गया है और इन समय जौनों को ग्रेंड विच विच में टाइम या फिर मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधर पर विभाजित किया गया है पितेक जौन को आप देखेंगे 15 डिगरी के वरावर होता है और ग्रेंड विच या मुत्तर जीरो डिगरी देशांतर पर जो ग्रेंड लेंड नर्वो नियावन सागर वेटेन अलजीरिया फ्रांस माले बुर्की ना फासो गहाना दचेर अटलांटिक समुदर से गुजरता है पितेक देश का मानक समय ग्रेंड विच मिन टाइम से आदर घंटे की गुड़क के अंतर पर निधारित किया गया मानक समय स्वएक्छासे चैनित या मुत्तर का स्थानी ये समय होता है जो की एक विस्षिष्ट चेत या देश के लिए मानक समय निधारित करता है जिसे भारत में साड़े ब्यासी डिग्री देखते हैं पूर वी देशांता जो इलावात की निकट मीर्जा फूर से गुजरती है नैनी किस समय को मानक समय मानग गया है वह यह समय आप देखेंगे ग्रीन बीच में टाइम से साड़े पांच घंटे आंगे हैं यह कुश्चन क साढ़े साधे डिग्री के गोड़क में लिया जाता है कि को सी देसों में अत्यधिक देशांतरिये विस्तान के करण एक से अधिक मानक की विवस्ता की गये हैं जैसे सहीवत राज अमेरिका में 9 समय जोन है, रूस में 11 समय जोन है, उस्टिलिया में 3 समय जोन है, भारत में भी मांग उठती रहती है, पूर्वी राज्यों में, ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, फिर आप देखें कि विस्वत रेखा हो गई, पिद्वी की म पिद्वी एक गोल गेंद होगे, उसे बीच से निकाल देजे एक लाएं, ठीक है, कटी बंद जॉन, पिद्वी गोलार्थ को तापकी आधार पर कई भागों में बाटा जाता है, इन भागों को कटी बंद कहते हैं, जैसे निम नहीं, जैसे उस्ट निकटी बंद, तो विस से निकटी बंद, तीच दिगरी से पैंतालीफ डिगरी उतरी और दचडी अक्छांसों के वीच इस्तित छेत को, जहां कुछ महीने ताप अधेक हो, और कुछ महीने ताप कम होता है, फिर आप देखेंगे सीतोष निकटी बंद, एक पैंतालीफ से च्यासर डिगरी उतरी और दच्डी अक्छांसों के वीच का छेत होता है, यहां सूर सिर के ऊपर कभी नहीं चमकता है, बलकि उसकी केड़ने तिर्ची होती है, यहां अता यहां ताप हमेशा कम होता है, एक आप धुर्भी एकटी बंद के बारे में सुनते हैं, श्यासर साड़े माप करिए, श्य पित्वी जिस पर पित्वी घूमा करती है, इसे अक्छ कहते हैं, धुर्भ, पित्वी पर बेद दो बिंदू जिनके होकर, जिनसे होकर काल्पनिक अक्छ कुजरता है, आप छांस, किसी इस्थान की विश्वत विरत से उत्तर दच्चिन या दच्चिन की कौन ये दूरी, अप छांस बिरत, विश्वत विरत की समानंतर खिन्ची होई काल्पनिक विरत, देसांतर, ये आप देखें कि किसी इस्थान की पिधान मद्द्दान रेखा से पूर विया पर चिम की कौन ये दूरी, देसांतर रेखाएं, एक धुर्ब को दूसरे धुर्ब से मिलाने वाल इस्थानिये समय किसी स्थान के मध्यान सूर से निर्धारित किया गया समय यानि किसी स्थान पर जब सूर आकास में सबसे अधिक उचाई पर होता है तो दिन के बारे बचते हैं इस समय को हम लोग वहां इस्थानिये समय कहते हैं मानक समय किसी देश का मानक मध्यान रेखा प बारे में अंदर क्या है आखे समय रहे हैं पिथवी की आंत्रिक सरचना के समन्द में बिज्ञानिकों में मतभेद है और भूगर्व में पाई जाने वाली पड़तों की मोटाई घहनत तामान भार और वहां पाई जाने वाली पदारतों की प्रक्यती पर अभी पूर सहमती न को लेकर आप देखे सभी में सहमती नहीं है फिर भी तामान दवाओ और घनत उलकाओं और भूगर्व कंपिये तरंगों पर आधारित फिर्मानों को इकति करके पिथवी की आंत्रिक सरचना के समन्द में जानकारी प्राप्त करने की प्रयास किये गये हैं और पिथवी के कि अंदर के हिस्सिज़टी में बाठा गया है वह परपटी और ऑरन और या नद रख ठाफ पर लोग याद रखेगा वह परपटी किरों बात करें तो पिथवी के ऊपरी पिथवी की scientifically आपको आप लोग भूपरपटी के दें और यह यह कंतार आप देखे तो 34 किली मीटर चेत तक पहली हुई है यह मुख्धा बैसाल्ट चट्टानों से बना है एक कुश्चन से भी कई बार मुझ लेता है कि जो भू परपटी है एक का ऐसे बना है बैसाल्ट चट्टानों से और अंदर गहराई में आप जाएंगी तो 34 किलोमीटर लगबद चेत आता है और इसमें से दो भाग होते हैं एक तो सियाल और एक आप देखेंगे सीमा सियाल चेत में सिलीकन और एलूमीना और सीमा चेत में आप देखेंगे सिलीकन और मेगनेसियम की बहुलता पाए जाती है जो आप सियाल का चेत देखते है तो इसमें सिलीकन और एलूमीना रहेगा और सीमा के चित में सिलीकन और मेगनेसियम रहेगा कर्ष्ट कास्ट भाग का उसत घनत अगर बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर घन सेंटीमीटर रहेगा और यह कि भी के कुल आहतन का 0.5% भाग घेरे हुए है यह भी याद रख सकते हैं रखना ही पड परसन नहीं है भोपर पटल की रचना समगरी की बात करते हों बजन की अनुसार सबसे अधिक ऑक्सिजन रहती है एच्छालीस देस्थान पर सिलीकन रहेगा 27.70% तीसरे स्थान पर एलूमिनियम आट दसमलों तेरे परसेंट चौतरे स्थान पर लोहा रहेगा पांच परसे मेगनेशियम दो दसमलों 69% और आट वे स्थान पर मेगनेशियम दो दसमलों जीरो नौ परसेंट यानि पितवी के संपूर्ण पर वर्टी पर लगभग 98% ऊपर दिये गए आठ तत्नों से मिलकर बना हुए सेज भाग में आप देखेंगे टाइटीनियम हो गया हाइडोज कितना 2900 किलोमीटर मोटा यह चित मुकता बैसाल पत्त्रों के समूग की चटानों से बना हुआ है मेंटल के सिस्थे में मैंगमा चेंबर पाए जाते हैं इसका और आप देखें तो 3.5 ग्राम एक घं सेंटीमीटर आप से लेकर 5.5 ग्राम सेंटीमीटर देखने कुम लेगा या पिदे भी कुल आयतन का 83% भाग घेरे हुए है फिर आप कॉनराड आसंबद्यता के बारे में पढ़ा होगा उपरी क्रस्ट और निचले क्रस्ट के भी जो सीमा चेते देखते हैं इसे ही आप लोग कॉनराड आसंबद्यता कहते हैं वो 3 क्रस्ट और निचले क्रस्ट के बीच के सीमा चित को मोह बिसिक डिस कंटीन्यूटी यह आप देखेंगे क्रश्ट और मेंटन के बीच के सीमा चित को आप लोग कहते हैं रेप्टी आसमा देता उपरी मेंटल और निचले के बीच की सीमा चित को रेप्टी आसमा देता कहते हैं गुटेन वर्ग विसाठ आसमादिता निचले मेंटल और उपरी कोड के सीमा चित को गुटेन वर्ग विसाठ आसमादिता कहते हैं फिर आप लोगोंने लेहमेन आसमादिता सुना होगा बाह कोड और आंत्रिक कोड के सीमादित को आप लोग लेहमेन आसमादिता कहते केंदरी भाग कोर पितवी का केंदरी भाग निकेल भाग फेरस का बना होता है और इसका उसात घंत अगर आप देखें तो तीरे ग्राम पित्वी का केंद्री भाग संभावता द्रव और पिलास्टिक अबस्था में है या पित्वी का कुल आयतन का 16% भाग घेरे हुए और पित्वी का उसा धनत अगर आप देखें तो 5.5 ग्राम घन सेंटी मीटर में देखने को मिलेगा एक उसा तिज्या लगबग आप देखेंगे 6370 किलो मीटर है अगर पित्वी के नीचे अगर आप जाएं तो 32 मीटर की गहराई पर 1 डिगरी सेंटीगेट ताब मार बढ़ता है ये भी आप लोग जाद रखें पित्वी के इस तलिये चेत पर सबसे नीचा चेत जॉर्डन में मिर्ट सागर की आसपास का चेत है यह चेत समुद्धितल से अगर औसद देखें तो आप लोग 400 मीटर नीचा है सबसे पहले पाइथा गोरस ने बताया था कि पित्वी गोल है और आकास में सोतंत रूप से लटकी हुई है सर आईजेक निउटन ने साबित किया कि पित्वी नारंगी के समान है और जैम्स जीन ने इस नारंगी के बज़े नासपाती के समान देखा है पित्वी की बाहिस आता है कुमुकता चार भागों में बाटते हैं इस्थल मंडल हो गया, जल मंडल हो गया, बायू मंडल और जैब मंडल सबसे पहले बात करते हैं हम लोग, इस्थल मंडल को देख लेते हैं पितवी की संपूर बाहे परत जिस पर महादीप और महासागर आप लोग देखते न यह इस्थल मंडल कहलाते हैं जो बाहे जिसमें आप देखिए आप हम रह रहे हैं महादीप, महासागर जिसमें पानी मना हुआ है यह सभी इस्थल मंडल में आते हैं पित्वी के टोटल भाग में आप देखें तो 29% भाग पर आपका इस्थल और 31% भाग पर जल था तो आप कहें कि पित्वी पर जल की कोई कमी नहीं है बस देखिए पीने योग पानी उपयोग करने योग पानी नहीं है महासागरों में भड़ा हुआ है जो आप देखे पीने योग पानी नहीं है वरना टोटल आप देखे पित्वी के 71% भाग पर पानी है के बल 29% रहने योग है समझ रहे हैं पित्वी के भू चितफल बजल चितफल का अनपात 3 अनपात 7 है पित्वी के उत्टरी गुलाद का 11% और दच्चडी गुलारत के 81% छितफल में जल का समराज है यानि कि उत्तरी गुलाद में 11% है कम है और उत्चण गुलाद की तुल्ला करें तो दच्चड गुलारत में जाना देखने को मिलेगा और पित्वी पर अधिकतम उचाई माउंट एवरिष्ट की है कितनी है? 8850 मीटर और अधिकतम गहराई की बात करें तो मेरियाना गहरत है ग्यारहजार ग्यारहजार 22 मीटर है यह आप दोनों याद रखेगा इस पिकार पित्वी की अधिकतम उचाई और अधिकतम गहराई में लगभग 20 किलो मीटर का अंतर है और इस्थल मंडल महादुईपी है छेत्रों में अधिक मोटी 40 किलो मीटर और महासागरी छेत्रों में पेकता के पतली 12-20 किलो मीटर आपको देखने को हैंगे कितना देखने को मिलेगा 12-20 किलो मीटर आगे चलते हैं चटान पित्वी की सत्य के कठोर भाग को आप लोग चटान कहते हैं जो पित्वी के बाहरी परत की सरचना की मुलभूत एकाईया है उत्पत्ति के अधार पर आप देखेंगे इसे तीन भागों में चटानों को माठते हैं कितने में तीन भागों में अगने चटाने और यह मैगमा और लाबा की जमने से बनती हैं जैसे ग्रेनाइट बैसाल फिगमामाटाइट डायो राइट ग्रूवो यह सभी आपकी अग सिसा जस्ता क्रोमाइट मैगनीज और सौना फिलेटिनियम पाये जाता है बैसाल्त में लोही की मतर सरवादिक होती है इन चटानों से काली मिट्टी का निर्मार होता है पैगमाटाइट कोडर्मा जहरखन में पाये जाने वाला अभ्यक इनी सेलों में मिलता है आपको देख चटानी फिंड बनते हैं इनका नाम करने इसके आकार रूप स्तिति और आसपा स्पाई जाने वाली मिट्टी चटानों के आधर पर किया जाता है अधिखांस चटानी फिंड अंतर भेदी अगने चटानों से बनते हैं यह अगने चटानों का रूपांतर जैसे अगने चट विला ग्रेफाइड में ठीक है फिर आप देखेंगे बैथोलित यह सबसे बड़ा अगनेई चट्टानी पेंड है जो अंतरभेदी चट्टानों से बनता है और यह एक पाताली है पेंड है और यह बड़े गुंबद की आकार का होता है जिसके किनारे खंड होते हैं इसका कोश्ट, रेंज, बैथोलित इदाहों से भी बड़ा है इस्टॉक भी आप लोगोने सुनागा चोटे आकार के बैथोलित को इस्टॉक कहते थे और इसका उपरी भाग गोलाकार गुंबद नोगा होता है इस्टॉक का विस्तार सो वर किलूमीटर से कम होता है लिकोलिक लि यह है गुंबदाकार ठोस पेंड़ छत्री नोमा दिखाई देता है उत्री अमेरिका के पश्चिमी भाग में लेकोलित के कई उधारां मिलते हैं लेकोलित वही बहिर वेधी ज्वाला मुखी परवत का ही एक अंतर वेधी आप देखेंगे पिती रूप है फिर आप लोगो यह कोलित जब मैग्मा लहरदार अग्रती में जमता है तो इसे फैखोलित कहते हैं सिल जब मैग्मा भूःजक के सवाननतर परतों में फैल Mack जमता है उसे सिल कहते हैं इसकी मौटाई एक मीटर से सेक्डों मीटर तक होती है और प्रकिती के कारकों द्वारा निर्मित छोटी छोटी चट्टाने किसी इस्थान पर जवा हो जाती है और बात के काल में दबाव या रसायनेक पिती के रिया या अनकाटों के त्वारा परत जैसी ठोस रूम में निर्मित हो जाती है आप लोग आउसादी चट्टाने कहते हैं चूनब पत्थर, सिलेट, कंगलो, मरेट, नमक की चट्टाने सेल खरी की, ठीक है, आउसादी चट्टाने परददार होती है, इसमें बनस्पती जीव जन्तूओं का जीवास्म पाये जाता है, इन चट्टानों में लोयास्क, फासपेट, कोईला, सिमेंट बनानी की चट्टा हो जाती है, दामुदर महा नदी तथा गोदावरी नदी बेसिनों की आउसादी चट्टानों में कोईला भी पाये जाता है, आगरा का किला, तिल्ली का लाल किला, बलुआ पत्थर नमक आउसादी चट्टानों से ही बना हुआ है, आउसादी चट्टानों के रूपांतरन क की बात करें, तो यह आऊसादी हो गया, कायांतित रूफ हो गया, सपंड, यह सपंड सिष्ट में, बलुआ पत्थर, क्वार्ट, जाइट में, और सेल, सेल, शेट में, चुना फत्तर संगमान पहें, लिगनाइट कोईला, एंथोसाइट कोईला में फिर आपकी तीसरी आती है कायांतित चटान और ताब दाब और रसाइने क्रियाओं के कारण अगने और आवसादी चटानों से कायांतित चटान का निर्माण होता है इनका रूप अगर कायंतित सेलेट फाइलाइट में और फाइलाइट सिष्ट में फिर आपने जुआला मुखी के बारे में भी पढ़ा होगा तो जुआला मुखी भूप पटल पर वह है प्राक्तिक छेद या दरार होता है जिसके होकर फित्वी का पिकलाप बदार लावा, राग, भाप या अन गैसे बाहर निकलती है जुआला मुखी के कव के आकार के मुख को आप लोग क्रेटर कहते है और बाहर हवा में उड़ा हुआ लावा, सीख ही ठंडा होकर छोटे छोटे ठोस टुकडों में बदल जाता है जिसे आप लोग सिंडर कहते हैं, सिंडर उदगार में निकलने वाली गैस, गैसों में बास्ट का पिती सरवादिक होता है फेले असरो की उतपती ज्वाला मुखी के उदगार के समय ही होता है उदगार अउदी के अनुसा ज्वाला मुखी तीन तरह का होता है एक तो आप देखेंगे सक्रिये ज्वाला मुखी, एक्टिव इसमें अकसर उधगार होता रहता है वर्तमारमसर्भाय में विसमें सक्रिय जौला मुखी की संख्यल पांसो के करीब है इसे इन में पिरमों के हैं इटली का एटना और स्ट्रामबॉली मेक्सको उतरी अमेरिका में इस्टे थे थे बूंद् इयामा जापान में यमन मेयन ए फिलिपिन्स में सांत जोला मुखी ए वैसा जोला मुखी होता है जिसमें एतिहासिक काल में कोई उदगार नहीं हुआ जिसमें पुनाहा उदगार होने की संभावना भी नहीं है इसके उदगारन हो गया कोई सुल्तान देव देम वंद इरान पोपा मयानमार किली मंजारु अफीका चिंबराजु दच्छिन अमीर का इस सभी आपके सांत जोला मुखी के उदगारन है कुछ सक्क्रिय जोला मुखी का अधिकांस पिसांत महासागर के तकिये भाग में पाये जाते हैं सक्क्रिय जोला मुखी पिसांत महासागर की परीमेखला को अगनी वले कहते हैं क्या कहते हैं अगनी वले सबसे अधिक सक्रिय ज्वाला मुखी अमेरिका हो ये सिया महादीप में कित्र तों पर आपको देखने को मिलेगा आपको ठीक है और ग्रेसर ग्रेसर बहुत से ज्वाला मुखी चेतरों में उद्गार की समय दरारों और सुराखों से होकर जल बस पर कुछ अधिक उचाई तक निकलने लगते हैं इसे ही ग्रेसर कहा जाता है जैसे ओल्ड फियर फेद्फुल ग्रेजर यह USA की यलो स्टॉन पार्क में है इसके में पिते एक मिनिट उद्गार होता रहता है यह आप कहते हैं धुआरे का कि कटमाई परवत की हजारों धुआओं की घाटी कहा जाता है इरान को कोई सुल्तान और दुगारा वा निव जिलेंड की पिलेंटी की खाडी में इस्तित हाइट दुइप का धुआरा भी पिसेद दिखा पी है बिसका सबसे उंचा अगर ज्वालमु की परवत पूँचे तो कुटा फैक्सी है इसकी उंचा अगर आप देखें तो 19,633 मीटर आपको एकवाडूर में है यह बिसकी सबसे उंचाई परिस्तित सक्रिय ज्वालमु की पूँचे तो ओजस डेल सलाडू है एंडीच परवत माला में अजिंटीना चेली देश की सीमा पर देखने को मिलेगा जिसकी सबसे उचाई परिस्ते सांत जौला मुखी एकांका गुगा में एंडीच परवतमाला परिस्ते थे जिसकी उचाई है 6960 मीटर है ठेक है अब बात करते हैं भूमद्द की भूकम की भूग गरव सास्त की एक विसेश साका जिसमें भूकम का अध्यन किया जाता है इसे आप लोग सिस्मोलोजी भी कहते हैं भूकम पर तीन तरह के कंपन होते हैं एक तो आप देखें कि पर रात में कि आनि की पी तरंगे प्राइमरी या पी बेप यह तरंगे पितवी के अंदर पिते एक माद्धिम से होकर गुजरती हैं और इसकी वह साथ बेग अगर आप देखें तो आट किलो मीटर पिती सीकें होती है यह गति सभी तरंगों से अधिक होती है जिसमें ए तरंगे किसी भी स्थान पर सबसे पहले पहुचती हैं और पितवी से गुजरने के लिए इन तरंगों द्वारा अपनाये गया मार्ग नत्तो दर होता है फिर आप देखें दुतिय तरंगे या एस तरंगे यानि क सरफेस तरंगे एल तरंगे इन्हें धरातली है या लंबी तरंगों की नाम से आप जानते हैं इन तरंगों की खोज HD लब ने की थी और इने कई वाल लव वेव से भी कहते हैं एनका अन्य नाम है रे लाइड वेव ये तरंगे मुक्ता धरातल तक ही सिमित रहती हैं ये ठोस तरल और गैस तीनों माध्यम से गुजर सकती हैं इनकी चाल अगर देखें तो एक दसमलों पांस से तीन किलो मीटर की ती सिरकन होती है सते ही तरंगे अत्यधिक बिनासकारी होती हैं ये भी आप लोग याद रखेगा सरफेश जो तरंगे हैं ये सबसे खतरनाक होती हैं बिनासकारी होती हैं भूकंप तरंगों को सिस्मो ग्राफ नावकियंत द्वारा रिखांकित किया जाता है और इनके बेवहार की समंद में निम्रिके तत निकले हैं। सभी भूकंप ये तरंगों का वेग अधिक घनत बाली पदार्तों से होकर गुजरने पर बढ़ जाता है और कम घनत बाली पदार्तों से गुजर गया तो घट जाता है। बिभिन मार्ध्यम से गुजरते समय ये तरंगे परावर्तित अबवर्तित होती हैं। एस तरंगे लुप्त हो जाती है और पी तरंगे अपवर्तित हो जाती है। भूकम्प के केंद से 11000 किलोमीटर के बाद लगबद 56000 किलोमीटर कोई भी तरंग नहीं पहुचती है। च्छित को चाया च्छित कहते हैं। क्या कहते हैं। फिर अधी केंद भूकम्प के केंद के ठीक उपर پितवी की सतयप और पर इस्थित बिंदु को भूकम्प का अधी केंद कहते हैं। सबसे पहले पी तरंगे पहुंचती है और सागरी भूकंपों द्वारा उत्पन लहरों को जापान में क्या कहते हैं सुनामी कहते थे और जिन सम्मेदन सी लियनतो द्वारा भूकंप तरंगों की तीबता मापी जाती उन्हें भूकंप लेखी या सिस्मोगराब कहते हैं तीबता की बात हो रही है ठीक है या भूकंप लेखी या फिर सिस्मोगराब की द्वारा मापी जाती है इसमें तीन स्केल होते हैं रोसी फिरल स्केल और मारकेली स्केल और रियक्टर स्केल रियक्टर स्केल में भूकम की तीबिता या उड़ जम आपने वाली रियक्टर स्केल का विकास अमेर की विज्ञानिक चाल्स रियक्टर द्वारा 1935 में किया था यही एक लगवड़ती यह पिमाना है जिसका बार ट्यांक एक सिनो होता है और रियक्टर स्केल पर पिछली इकाई की तुला में दसमुनाधी तीबिता रखती है और इसके स्केल पर 2.0 या 3.0 की तीबिता का अर्थ हलका भूकम होता है जबकि 6.2 की तीबिता का अर्थ सक्ति साली हुकम से लिया जाता है बिभिन इस्थालाक्तियां भी बनती है इसे बिभिन इस्थालाक्तियां भी देखते जे निर्माट के आजहर पर आप देखेंगे तो इस्थालाक्तियां तीन तरह के होते हैं परवत पठार मैदान परवत उत्पत्ति के अनुसर परवत चार त जाते हैं उसे पितीत होते हैं इन्हें आप लोग परवत कहते हैं ठीक है और बीच में धसे भाग को आप लोग रिप्ट घाटी कह देते हैं और इन परवतों की सीज समतल किना तथा किनारे स्तीब भ्रहंस का गारों से सीमत होते हैं और इस पेकार परवत अधारन बोस्ट जे जेस फ्रांस का हो गया, बिलेक फोरेस्ट जर्मनी का हो गया, साल्ट रेंज पागिस्तान का हो गया, देखे सीधा सा मतलब है कि इसके मालने जेकी ये सीधा सेंपल है, अगल अगल की भाग मुचे उठे जाए और नीचे का भाग नीचे को हो जाए, समझ रहे हैं, तो इसे ही बिलोग परमत कहते हैं, नीचे रिप्ट घाटी हो जाती है, परवर्ण ने बार के विफिन सिधान्द भी दिये गया है, सिधान्द हो गया है, भूगोल बेता हो गया है, भूस अनती कोबार ने दिया था, तावीय संगुचन जेफ रीज ने दिया था, महादुफीय विस् अरफिता प्रियोग टॉरेंटो विस्विध्याले की टूजो विलसन ने 1965 में किया था, प्लेट बेवर्तनी की सिधान्द की विज्ञाने बेख्या का स्रे डवलू जी मॉर्गन को दिया जाता है, और इसकी सबसे लंबी रिप्ट घाटी जॉर्डन नदी की घाटी थी, ज जैसे बिंध्यान चल हो गया, सत्पोडा हो गया, नीलगिरी हो गया, पारसनात, राजमहल की पहाडिया, भारत में, सेरा, इस्पेन में, गैसा और भूटे ए अमेरिका में, तो आफसे परवत हो गया, तो संचित परवत, ए भूपटल पर मिट्टी बालू कंकर और पत्थल के मोड़ जाने से बनते हैं, और ये लहेदार परवत जिन पर असंक अप, नतियां और अभी नतियां होती हैं, हिमालाय हो गया, आलपस हो गया, यूराल हो गया, रौकीज हो गया, एंडीज हो गया, ये सभी आपके वलित परवत के उधारने हैं, विसके विसाल बलित पूचे तो मांट एभरीस्ट हो गई 8,848 मीटर या 8,800 520 मीटर अप्लित परवर्वतों के निर्मान का अदोनिक शिद्धान पलेट टेक्टोनिक की संखलम संकल्फना पराधाई थे और जहां आज हमालय परवत खड़ा है न वहां किसी समय में टेथिस सागर नावाग विसाल भू अभीनती अत्वा भू दोणी हिथी दच्छिड पठार के उत्तर की ओर विस्थाबन के कारण टेथिस सागर में बल पड़ गए और वह है उपर उठ गया जिससे संसार का सबसे उचा पर देखें तो 1722 मीटर है कुछे बिद्वान अरावली परवतों को अवसिष्ट परवत का उधारन मांते हैं यह हिमालय तो अभी नए हैं बच्चे हैं एक तरह से आपका यह समझ रहे हैं आप अरावली को देखिए अगर पुराने देखना ही आपको तो फिर आप देखेंग आप देखेंगे 300-500 फिट होगा और कुछ अधिक उंचाई वाला पठार होता है जैसे तिब्बत का पठार यह 1600 फिर 16,000 फिट उंचे है बोलेविया का पठार इसकी उंचाई 12,000 फिट है ओलंबिया का पठार 7,800 फिट है पठार निमने पिकार के होते हैं एक अंतर परवर पठार के कारण सतय पर उभर आते हैं तब ऐसी पठार बनते हैं जैसे दच्छिन का पठार या तटिये पठार समुद्र के तटिये भाग में स्तित पठार होते हैं गुमदाकार पठार इस चलन क्रिया के फलसरूर निर्मेत पठार जैसे आप देखेंगे रामगड आप द्रनातमक मेदान नदी हिमानी पवन जैसी सक्तियों के अपड़न से इस विकार के मेदान बनते हैं जो निम्न है लुएस का मेदान हवादवारा उड़ा कर लाई गई मिठी और बालू के कड़ों से निर्मित है काष्ट मेदान चूने पठर की चट्ठानों के घूलन बनी ही पाए जाते हैं या फिर रैगिस्तानी मैदान बरसा के कारण बनी नदियों के बहनी के फल स्वरूप इनका निर्माड होता है ठीक है तो यह भी याद रखिएगा अब हम लोग आंगे चलते हैं एक आप देखते हैं निच्छे आत्मक मैदान नदी निच्छे द्वारा बड़े मैदानों का निर्माड की है इसमें गंगा हो गया सतलाज मिसी सीपी हौंगो के मैदान पिरमुख है इस विकार मैदानों में जलूर का मैदान डेल्टा का मैदान पिरमुख है भिन भिन कारको जील, युवाला, पोली एकंद्रा, इस्टेलेक्टाइट, इस्टेलेगमाइट लेपीज, सरवादिक उत्सोद कुगा, अस्टेलिया में पाये जाता है, सागरी एजल द्वारा निर्मेत इस्था लागती हैं, सरप हो गया, वेला हो गया, चली हो गया, तंगरीका हो गया, प कर यह सब यह, डेबलेंग मुख पर रूप से समू से मिलते हैं, इसी कारण जैसे स्थालाक्ती की अंडे की टोकरी की स्थालाक्ती कहते हैं, फिर आप देखेंगे पवंद्वारा निर्मेत इस्थालाक्ती हैं, जियूगेन, यारडंग, इन, सेल, वर्ग, छत्रप, प्लेय लेगून, बर्खान, लुएस, पैडी, प्लेयन, फिर आप देखेंगे समूद्वी तरंग द्वारा निर्मेत इस्थालाक्ती, समूद्री, ब्रगु, भुज्जीया, और लेगून जील, रिया तट, भारत का पश्मी तट, इस्टेक, डाल मेसी यान, यूगो सिलाविया क अतट है, भी आकार की घाटी नदीर से बनती है, ये कई बार पूछ लेता है कि ये घाटी किस से बनती है, ठीक है, गाज का निर्मा नदी की युवा आवस्था में होता है, फिर आप देखेंगे लटकती घाटियां, यू आकार की घाटी मोरेन हिमानी चेत में बनते हैं, युवाकार की घाटी के तल चोड़ेवा किनारे चिकने और ढालती बहुती है। जल निर्गम छिद्र और काष्ट मैदान चूना छिद्र की स्थलक्ती में पाए जाते हैं। मरू टिबबा हवा के तेज बेग से बने रेतिली टीलों को कहते हैं। इसके निर्मार के लिए औरोत का होना अवस्यक होता है। सरक के सीख से पर अपरदन होने से हार्ण निर्मित होते हैं। आलपस परवत की चोटी मैटर हार्ण और हिमाले परवत की सबसे उची चोटी एवरिश्ट पास्ताव में हार्ण है। जो सरक के सीख अपरदन से निर्मित है। लगादार अवर्दन से सरक के दोनों तरफ की दिवायरें तंग हो जाती हैं और इनका आकार कंगी या आरी के समान कटकों की रूम में हो जाता है जिनें अरेत तीच कटक कहती हैं इन पर चड़ना असंभा होता है सागरीय जल तरंग दोरा निर्मित तटर एका़ के पेकार जैसे फियड तट हो गया किसी हैमानी करफ तमे रूमि के सागरीय जल के नीचे दश जाने से फियड तट का निर्मार होता है इसके किनारे खड़ी दीवारों दीवार के समान होते हैं, और उधारन के लिए जैसे नौर्वे का तट, फियर्ड तट का उधारन है, रिया तट, नदियों द्वारा पर्धित उच्छ भूमी के धश जाने से रिया तट का निर्माण होता है, इसकी गहराई समुद्र की ओर क करम सा वर्ति जाती है और प्रादी पी भारत की पश्मी तटका उत्री भाग दिया तटका उही उधारन एक तरसे तो यह याद रखिएगा है पाट है फा तट सागरिये तटी भाग में किसी निमने भूमी के ढूब जाने से निमी तटको है फा तट कहते हैं और इसे पर दॉलमे सीएन तट समानंतर परवर्थ ये कटकों वाले तटों के धसाओं से एक तरसे डॉलमे सीएन तट का निर्माड होता है योगो सलाविया का डॉलमे सीएन तट इसका ही उधारन है फिर आद देखेंगे निर्गत समुद्र तट इस्थलखंड के ऊपर उठने या समद्री जलिस्तर की नीचे गिरने से निर्गत समुद्र तट का निर्माड होता है और इस पिकार के तट पर इसपेट लैगोन पुलेन कलफ महराव मिलते हैं भारत में गुजरात का काठी अवाड तट देखते हैं निर्गत समुद्र तट का उधारन है फिर आते हैं आपक बर्सा होती है यहां की अगर पेड़ देखें अगर तो यहां के पेड़ों की पत्रियां चोड़ी होती है एनाकॉंडा विसका सबसे बड़ा सौब फिर आपका उस निकटी बंदी है अर्द पत जड़ बन एक सोपचा सेंटी मीटर से कंबरसा वाली प्राप्त करने वाला बन है साल सागवान वासाधी इसी बन में पाए जाते हैं फिर आप देखेंगे विस्वत रेकिये बन इन बनों में बैक्च और जाडियों का मिसरण होत है गर्मी में यहां मौस और लाइकन उखते हैं परवर्टी यहां चोड़ी पत्ती वाले संकुधारी वेक्च पाए जाते हैं तो यह भी याद रिखेंगे गहांस के मैदन और मुझे लगता है कि आप लोग यूपीपीस के पुरानी कुष्टेंस पेपर प्रेडलम्स के उ वाब देखें कि उस कटीबन दी है घास भूमिया इसे अलग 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 नाम से जानते हैं जैसे समद हैर अफिकामे सहबाना के नाम से जानते हैं ब्राजिल्ट के नाम से जानते हैं लानोस में बेनो जोला और कोलंबिया में आप लोग इसे लानोस के नाम से जानते हैं और सीतोष कटी बंदिया घास भूमियों की बात करें तो इसे भी अलग-अलग नामों से जानते हैं जैसे सायुक्तराज अमेरिका और कनाड़ा में पेरी के नाम से अ बुर्चिटी वंद्या घास भूमियों की बात करें, तो अफिटी वंदिया, इनने सबाना की नाम से जानते हो हैं। सेयुक्तराज अमेरिका में और कनाड़ा में से पेरी के नाम से जानते हैं अर्जिंटीना में पंपास के नाम से जानते हैं और दशेन अफीका में वैल्ड के नाम से जानते हैं औस्टेलिया में डाउंस के नाम से जानते हैं ACI Ukraine, रोज चीन के मंचूरिया पिदेश में आप लोग इसे इस्टैपी के नाम से जानते हैं, ठीक है, एक कुश्चन साब का पक्का लगभग मुझे लगता है, और दो आजाएं तो कह नहीं सकते हैं, अब चलते हैं महादीपों की तरफ, पितिवीप और भुभाग की सबसे वड़ी इकाई को महादीप कहते हैं, और पितिवीप के 29-30 भाग पर महादीपों का विस्तार देखने को मिलेगी, महादीप विपरतने की किरिया से अलग हुए हैं, और संपोर्ण पितिवीप का स्थल्चित साथ महादीपों में बटा हु उनके लासों को आप लोग जरूर देख लिजेगा, पितिवीप अगर एसिया की बात करें तो एसिया सब्दी की उत्पत्ती हिब्रु भासा के आसू सब्दे से हुई है, जिसका साब्दी कर्थ होता है और यह संसार का सबसे बड़ा महादीप है, यह बिसके लगभग 30% छ परवत कैस्पियन सागर, काला सागर, भूमत सागर, एसिया और यूरोब की सीमा बनाता है, ठीक है, तो यह भी याद रखना होगा, फिर आप देखेंगे तो लाज सागर और स्वेज नहर एसिया को अफीका से अलग करते हैं लाज सागर और स्वेज नहर एसिया को अफीका से अलग करते हैं एसिया और अफीका महादीब के लिए बेरिंग जलसंदी एसिया को उत्री अमेरिका से अलग करता है यह बिस्ट की लगबग 60% जनसंग या सरवादिक जनसंख्या वाला महादीप निवास करती है यहां बिस्ट समय यहां महादीप में अत्ती प्राचीन हो कि इस्तलकंड अंगारा लेंड और चीन आप देखेंगे रूस चीन और गौडवाना लेंड प्राइदीप यह भारत इ एसिया में विस्ट का सबसे उचा परवत सिखर हिमालय परवत सेंडी फर माउंट एवरिष्ट है जिसकी उचाई आप देखते हैं कि 1850 मीटर है जो नेपाल में सिस्तागर माता के नाम से जानते हैं आप लोग विस्ट का सरबादिक विस्टित पठार तिबट का पठार है जो मद देशिया में है यह आप देखेंगे दो लाग बर किलोमीटर चेत में फैला हुआ है एसिया में विस्ट का सबसे उचा पठार भी है पामीर जिसकी उचाही 4875 मीटर इसी कारण पामीर को विस्ट का छट भी कहते हैं रोफ ऑफ दा वर्ल्ड ठीक है एसिया में जनसंख्या बढ़ाने में अपना ही अपना ही अवगान भली भाती सभी लोग दे रहे हैं एसिया में छितफल की दृष्टी से सबसे बड़ा देश चीन और सबसे चोटा देश माल्दीप है एसिया में विसका सरवादिक जनसंख्या घनत वाला देश सिंगापूर है एसिय कि इस्थल रुद्ध देशों की बात करें जिसकी सीमा समुदर से नहीं चूती है इन देश में कजाकिस्तान हो गया अफगानिस्तान हो गया मंगोलिया नैपाल भूटान तुर्गमिनिस्तान उजवेकिस्तान किर्गिस्तान तजाकिस्तान लाओस और इस्थल रुद्ध संत 1 357 meटर है एस या में फिलिपिन्स ड्वीप समू के पास बिस्ट का सबसे गहरा सागरीि पैसांत महासागर न फे ग्यार ए2 मिटर है इसकी है और याद की मेरियन मेरिया अन गर्था पैसांत महासागर में थे विस्ट की सबसे गहरी जील वेकाल जील है धरातल से आप देखेंगे 1940 मीटर है गहरा है और समुद्ध तल से आप देखेंगे 1485 मीटर गहरा है एसीया में इस्तित है विसके सबसे बड़ी जील आंत्रिक सागर केंपियन सागर ये आद देखेंगे 34,800 बर किलोमीटर में फेली हुई है एसीया महादेब में ही देखने को मिलेगा रूस के एसीया ही भाकुल साइविरिया कहते हैं वेकाल जील और केस्मियन सागर साइविरिया में ही इस्तित है रूस देखें ये यूरो में भी बड़ता है रूस का पुछ हिसा एसीया में विसका सबसे अधिक उचाई वरस्तित खारेफानी के जील पेगांग जील है 4,266 मीटर उचा है लगड़ाग बतिबद में और इसीया महादी में विसका सरवादिक वरसा वाला चित मासन राम है 11,000 अब देखेंगे 405 मिली मीटर मेगाला है भारत में इससे पहले चैरापुझी सरवादिक वरसा वाला इस्थान था ठीक है विसकी सबसे उची रेलवे लाइन का निर्मार चीन में किया गया और चीन के चिंग हाई चिंग हाई प्रांद से शुरू होकर तिबबत के लिहासा तक फैली है इस रेलवे लाइन की उचाई 5,72 मीटर है महावैली गंगा स्रीलंका की सबसे लंबी न दिये एसिया में विसका सबसे लंबा रेलवे पिलेटफॉर्म गोरकपूर उत्तरपेदेश में भारत में इस्तित है इसकी उचा है लंबाई 1.3 किलो मीटर है इसकी है इससे पूर खड़कपूर सबसे लंबा पिलेट महावग था चीन विसका सरवादिक मचली पकड़ने वाला देश है दूसरा है जापान विसका सरवादिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश होंग कांग है विसका सरवादिक डांगर भारत में देखने को मिलेगा हम लोग नाक माग मिलेगे और आंगे पैसांद महासागर में गिरने वाली एसिया की प्रमुखना दिया हौंग हो गया, आमूर हो गया, सिकांग हो गया, यांग टीसी यांग हो गया, आर्केटिक महा सागर में गिरने वाली एसिया की प्रमुखना दिया, जिनमें मुहाना सीत, रितु में जम जाता है, लीना हो गया, ओबे हो गया, इनेसी हो गया, भूमत सागरी ये जलवाईव मे कि ACI देश जैसे साइफरस, जॉर्डन, टर्की, इजराइल, लेमनान माउंट एवरेश्ट से जुड़े हुए गुछ तत है माउंट एवरेश्ट का नाम ततकालीन भारत की महा सरवेक्चक सर जॉर्ड एवरेश्ट की नाम पर पड़ा, जिन्होंने एवरेश्ट की अवस्तिती का पता लगाया था और वे 1830 से 1843 तक भारत की महा सरवेक्चक रहे थे माउंट एवरेश्ट की चोटी 15 कहा जाता है था एवरेश्ट की स्तिती की बात करें तो देशांतर 66 डिग्री, 86 डिग्री, 55 मिनिट, 40 आप देखेंगे पूर बार, अक्छांस इसकी देखेंगे 29, 27 डिग्री, 69 मिनिट आपको देखने को मिलेगा परमत माला की असपास वेवरेश्ट थलों के उसद मापन द्वारा 1954 में माउंट एवरेश्ट की उचाई, 8848 आखी गई थी National Geographic Society ने GPS अपगरे के उपयोग द्वारा, 5 माई 1999 को एवरेश्ट की उचाई, 8850 मीटर होने की दावा किया है माउंट एवरेश्ट को तिब्बत में कौमो लंगमा, बरख की देवी और नेपाल में सागरमाथा यानि कि ब्रहमंड की माता कहते हैं और इसमें पितवी का तीसरा धुर्ब भी कहा जाता है सबसे पहले एडवंड हेलेरी और तैंजिंग नौर्गे ने उननीस सो तिरेपर में माउंट एवरेश्ट की चोटी पर पहुँचे थे ठीक है नोवांग गुम्बू पित्थम बैखती थे जो माउंट एवरेश्ट पर दो बार चड़े पहली बार 1 माई 1963 में अमेर्की अवियान के साथ और दूसरी बार 20 माई 1965 में भारती अवियान के साथ नोवांग गुम्बू जिंग नौर्गे के भतीजे थे जिम भीटर पित्थम अमेर्की थे जिन्होंने 1 माई 1963 में माउंट एवरेश्ट पर चड़ने में सफलता हासिल की थे जुंको तबई जापान की पही मैला थी जो एवरेश्ट पर चड़ने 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 थी पहुंचने में सफल हुई कामी पहली बार 24 बर की उम्मर में 1994 में चोटी पर गई थी विसमें सबसे कम उम्मर यानि कि 13 साल की एवरेश्ट पर चड़ने वाले पुरुस्त थे जॉर्डन रोमे रोमेरो और अमेरिका के थे जिनने जिनने 22 माई 2010 को सखर पर चड़ने में सफ 24 माई 2014 को आप देखेंगे सिखर पर चड़ने में सफलता हासिल की थी सबसे कम उम्मर यानि की 15 बरस में एवरेश्ट पर चड़ने में सफल होने बाला भारती पुरुस्ता रागहो जुनेजा मुरादाबाद उत्तर पर इसके देश ने 21 माई 2013 को एवरेश्ट पर चड़ने में 2010 को चड़ने में सफल हुए थे एवरेश्ट पर उतिबद की ओर से चड़ने पर उम्मर सीमा की बादता नहीं है अमेरिका की टॉम प्राई टेकर पहले विकलांग बैकती थे किंतिम टांग जो 1998 में एवरेश्ट टेकर पर पहुँचे थे हमारी तो दोनों हैं हम लोग भी कॉसिस कर सकते हैं कभी जाय के हीमोफीलिया रोक सी गिर्सेद पिधम बैक्ती क्रेसे बॉंबाडियर डेने डेन ओवर अमेरिका ने 22 में यह 2017 को मांट एवरेश्ट पर चड़ने में सफलता अंसिल की थी इसने मांट विलसन को छोड़कर विस्थे के सभी महादीपों की जब भी किसी देश की यात्रा को करो तो वहां की जो भी उची चोटी रहेगी जो भी परवत की उस पर आप लोग जरूर कोसिस करिएगा चड़के तो देखना चाहिए क्या हाल बता रहा है तो यह भी याद रखेगा आगे चलते हैं हम लोग एसेया का सबसे घना बसाद्वी फेस जावा। और इसेया के सबसे बड़ा रेलमार्ग ट्रांस साइवेरियें। रेलमार्ग तर्लम्मान है नियनलन गिराड़ से विलाडी वोक्त सकतर जाता है। एसिया के सबसे लंबी रेल्वे सुरंग सिकन है जो जापान में है 53.85 किलो मीटर लंबी समध तल से इसकी गहराई है 240 मीटर एसिया के सबसे बड़ा रबर उत्पादक पर निर्यातक देश थाइलेंड है मलेसिया और इंडोनेसिया है एसिया के देश चीन तमाखो गयहुँ चावल आधी के उत्पादर में विस्वें पिथम इस्थान पर रखते हैं एसिया के देश जापान को सहितूत की पत्तिरियों पर पाले गए रेसम कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेसम पैदा करने में विस्वें पिथम इस्थान मिलत और मलेसिया की एफो किंता के लांग गाटी टिन खरनन का प्रमुक केंद भी है एसिया के सबसे गरम इस्थान मोहन जोदरों पाकिस्थान में है और सबसे खंडा इस्थान वर्खो यास्क साइवेरिया में जहां ताबमान के रमसा 53.5 डिग्री सेंटीगेट 26 मई 2010 को और माइनस 89 डिग्री सेंटीगेट मिलता है वार्खो यास्क को पितवी का सीथ दुर्ब भी गहते हैं लाज सागर भूमत सागर को जड़ने बाली नहर को आप लोग स्वेज नहर कहते हैं विसका सबसे बड़ा सिंकोना उतपादक देश इंडोनेसिया है और वांडूंग इसक बेरिंग जल अमुरू कहते हैं अलास्का और कम चटका प्रादी के बीच है जापान का नागा साकी सहर की उसो दुई परस्तेत है जापानी लोगों को चाय अत्यदिक परिये हैं और ये लोग चाय का एक विसेस उत्सव चा नू यूब मनाते हैं बेरिंग जल संदी अंतरा लाएस थायलेंड म्यानवार आते हैं स्वायडम तरभूज के अंतर करत लाएस थायलेंड और म्यानवार आते हैं तो यह चैनल फिया le Rick Adee महादीप है क्या अफेका महादीप बिस्त्य का दूसरा सबसे वड़ा महादीप है पहले नंबर पर आपको कौन आता है एशिया आता है जो जिब्राल्टर जनसंदी द्वारा यूरोप से अलग होता है अगर आप से पूचे कि जिब्राल्टर संदी किन दो महादीपों को अल और पश्में में आप देखेंगे तो अटलांटिक महासागर देखने को मिलेगा इसे कॉंटिनेंट और कॉंट्रास्ट भी कहते हैं ठीक है और अफीका एक मातमहादीप है जिससे होकर विस्वत रिवर्थ हो अकरक रिवर्थ हो या मकर वर्थ हो यह सब ही गुजरती है तीनो अगर आपको अपनी संस्किती देखनी है कि अगर अभी तक किसी ने अपनी संस्किती बचा की रखी हुई है तो वो जन जाती है जो आप देखते हैं कि उनके चेतन में आप लोग जाय करिए गया तो वहां के इबारे में एक अखटी जानकरी कर लिया करिएगा क्योंकि कई जगे आप देखते हैं कि वो आखमड भी कर देते हैं और वो अपनी संस्किती से चढ़ चार नहीं करने देते हैं ठीक है 13 सेप्टमबर 2000 बारे कुः 20 मौसम विज्ञान विभाग ने संगठन ने करीब 90 बरसों चले आ रहे हैं अल अजीजिया लीविया के अधिक्तम ताबमान 58 डिगरी सेल्सियस की रिकॉर्ड को निरस्त कर दिया था और जिसके कारण अब विस्व का सबसे गर्म स्थान ग्रेन गया था ठीक है यह भी आप लोग याद रखिएगा और अफीका को कांगो कि कांगो नदी विस्वत रेखा को और लिम पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है जो कांगो नदी है विस्वत रेखा को दो बार काटती है और लिम पोपो ए नदी मकर रेखा को दो बार का कहते हैं इनसे questions पहले भी बात कर चुका हूँ अफीका का सबसे लंबा रेल मार्ग के कैफ काहिरा रेल मार्ग है जो दच्छन अफीका गडराज की कैफ टाउन नगर से मिस के काहिरा नगर तक जाता है मिस में सोईज नहर है जो लाल सागर को भूमत्य सागर से मिलाती है और इस नहर का निर्माण 1889 में किया गया था जिसके कारण यूरोप ने यूरोप से भारत आने में 7000 किलोमीटर दोरी की बचत हुई थी और इसकी लंबाई 168 किलोमीटर है और विस्व द्वारा 1956 में इस नहर का राष्टी कंट कर दिया गया था सोईज नहर के धचली चोर पर पोर्ट सोईज और उत्री चोर पर आप देखें गे पोर्ट सईढ देखने पतन देखने कुमलेंगे तो इस लाइन में से आप देखें कई questions बन सकते हैं अगर आप लोग इस लाइन को अच्छे से पढ़ लें अफीका के कालाहरी मरुस्तल में सुतरमर्ग चिडिया मिलती है और उत्पादन की दिरिष्टी से अफीका में किमबरली खान, दच्छण अफीका और चेतफल की दिरिष्टी से ओरापा, वोत्सपाना विस्व की सबसे बड़ी हीरे की खाने है और विस्व का सबसे विसाल हीरा ये आप देखेंगे 3106 केरेट को दच्छण अफीका में कि प्रीमियर खान से जनवरी 1905 को सर थॉमस कुलीनान ने खो जाता और इसलिए इसका नाम कुलीनान हीरा रख दिया गया और विस्व के सबसे विसाल मरुस्तल सहारा मरुस्तल आपको देखने को मिलेगा 84 लाग बर किलूमीटर शितफल में फैला हुआ है चाड़ जील इस मरुस्तल में ही इस्तित है दक्षडफीका में कालाहरी मरुस्तल भी है और आप देखे कि हीरा इस देश में उत्पादन होता है हीरा मिलता है उतकनन से और आप सोचिए कि गरीव महदीप है कई देश इसमें गरीवी में जी रहे है टेलिफा मापकरी टेफी ला लेट मरूद धान ये छेत पल लगभाग इसका आप देखेंगी तीरह जाओर वर किलो मीटर हो मुरक्कों में देखने को मिलेगा एटलस परवस उत्री पश्मी अफीका महादी में इसते थे और यह अल्जीरिया त्युनीसिया वा मुरक्कों में पचीस सो किलो मीटर लंबाई में विस्ता रहे थे यही एक नवीन बलित फरवत का उधार ने इसकी सरवोच चोटी है माउंट टाओ टाओ हुकल ठीक है और जो दच्छेट पश्मी मुरक्कों में इसते थे एवी सीनी पठार अभीका उत्री पूर्वी भाग हार्न ओप अभीका में इसते आर्कीयन योक की सरजना है यह पठार मुक्रूप से इतोफिया में इसते थे और एवी सीनिया इतोफिया का पूर्म नाम इसी पठार की नाम पर पढ़ा है और दच्छेट अभीका के जोहां परसेंट क्रोमियम का उत्पादन करता है और दच्छड अफीका की नियाएक राधधानी क्या है विलो मफोंटेन ठीक है और अफीका में सरवादिक चाह उत्पादित करने वाला देश कीनिया है अफीका में सरवादिक जेतून उत्पादित करने वाला देश ट्यूनिसिया है अफिका में बने बाले जैरी नदी भारी या अत्रा में जल अफिका की नदियों में सबसे अधिक जल बहा कर अटलांटिक महासागर मिले जाती है इसे इसके अंतिम भाग में कांगो नाम से भी जाना जाता है ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखेगा फिर है आपका आंगे अफीका के बारे में और क्या है जांबिया में जम्बेजी नदीप निर्मित करीबा बांग से अफीका के सबसे अधिक जल्व विद्धुत उत्पयदा की जाती है अफीका बादिप में नील लदीप और वसा सबसे बड़ा सहर है काहिरा और दच्छड अफीका के छे देशों अंगोला, ओस्वाना, मुजांबिक, तंजानिया, जांबिया, जिमवांबे को फ्रेंट लाइन, इस्टेट, सीमावर्ती राज कहते हैं इन छे देशों को हौन और अफीका, हौन ओफ अफीका, अफीका के पूरी भी भाग को कहा जाता है और इसमें मुकरूप से इथोपिया, सुमालिया, जिबूती ये सभी देश आते हैं भूमद रेखा पर अगर आप देखें तो अफीका महादीप के देश तो गेवोन हो गया, कांगो हो गया, गरतन्त हो गया, यूगांडा हो गया, कीनिया हो गया, सुमालिया हो गया ये सभी भूमद रेखा पर है अफीका का फिर्मों खजूर उत्पादक देश मिस है, मिस के किसान फिलार कहलाते हैं, फिलाहर, ठीक है? और गोल्ड कोष्ट के नाम से जाने जाने वाला देश घाना है, और अफीका में सीसल नामक पोधे से जूट पैदा होता है, अफीका को अंध महादीब भी कहते हैं, क्योंकि यह आर्थिक सामाजिक और उद्धोगिक सांस्किते को सिक्षा के जिते काफी पिछड़ा हुआ है अफीका में सरवादिक जनसंख्या वाला देश नाईजेरिया है, अफीका का सरवादिक नंगरी के देश लीविया है और इस महादीब में नाइजन नदी को ओम तेल की नदी भी कहा जाता है, इसे नाइजन नदी को मिस्ट को इंतम राष्ट है जो यूएनो द्वाराउं 193 बार सदस बना था ए नौ जुलाई 2011 एक उस्तंत राष्ट की रूम में आया और इसे इसाई बहूल देश राजधानी जुबा है इसकी ठीक है फिर आपका आता है उत्री महादीप क्या उत्री अमेरिका महादीप तो उत्री अम में फैला हुआ है और उत्री अमेरिका मद्ध अमेरिका केरीवियान सागरिये छित में कुल 29 देश है और इसकी खोज आप अगर देखें तो 1492 में हुई थी कोलंबस द्वारा की गई थी और इसे ही आप लोग नई दुनिया के नाम से जानते हैं 100 डिगरी पश्मी देशां सी यातरी के नाम पर अमेरिका पड़ा पनामा नहर उत्तरी अमेरिका और दच्टी अमेरिका को जोडती है कौन सी पनामा नहर और जिससे अंद तथा प्रसांत महासागरों के भी जहाजों का याताया सोगम हो पाया उत्तरी अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन एस्किमो और इन यूट का आते हैं और एस्किमो का घर बरबना का बना होता है जिसे इगलू कहते हैं ये भी आप लोग याद रखेगा वे रेंडियर कुत्ति का उपयोग इसलेज गाड़ी को खींचने के लिए करते हैं सील मचली की खालो और हड़ी से नव बनाते हैं जिसे कायाक कहते हैं उनका हतियार हार्पून कहलाता है तो आप सोचिए कि वो फुरानी पद्दी से जी रहे हैं और वो उनी का उपयोग कर रहे हैं उनी से अपना साधने बना रहे हैं उत्री अमेरिका को उच्छतम परबस्थिकर की बात करने कि दच्चन पच्चमी तट्टिये भाग को ग्रेंड वेंग कहते हैं और यह है मत्स फालन का प्रमुक केंद भी है और करनाडा की तट्टिये रिख्या की लंबाई विस्की सबसे अधिक है और इसकी लंबाई दो लाग कितना दो लाग दो 5,080 km है पूर में ए celui में अट्लान्टिक महासागर के साथ पच्चिम में पिसांद महासागर के साथ और उत्तर में ₹्कितिक महासागर के साथ इसके नर्वे का की लंबाई के मामले में दूसरा इस्थान नौर्वे का आता है 58,133 km साइक्तराज जमेरिका के दच्छिड पूर्वी तट मेक्सिको की खाड़ी पर चलने वाले चक्तवाद हरीकेन और टोर्नेडो की नाम से जानते हैं से आप लोग उत्री अमेरिका में सीतोष नगास मैदान को पेरी कहते हैं और USA का डेटटाइड कार उद्द्यू का प्रमुग केंद है और एक्रावन विस्व का सबसे बड़ा सेंथेटिक रवर्ड और टायर बनाने का केंद है कनाडा का मॉन्टियल्स कागज उद्धियों के लिए विस्विसित है कनाडा विस्व में सरवादी कागज उद्पादन करने वाला देश भी है उत्री अमेरिका में कनाडा यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादा को निर्यातक देश है विसमें इसका दूसरा इस्थान आता है विसमें पिता में कजाकिस्थान का ठीक है और संसार में सीसे जस्ते का सबसे बड़ा भंडार विटिस कोलंबिया कनाड़ा में है यहां का सुली वान खान विस्की सबसे बड़ी सीसा जस्ता खान है और निर्माड पिकिरिया में जस्ता और सीसा फंमित दरूप से मिलते हैं इसे जोड़वा खनीज भी कहते हैं आप लोग USA में विस्ट का सरवादिक मक्का उत्पादक करने वाला देश है USA विस्ट में सरवादिक सुयावीन उत्पादन करने वाला देश सयुक्तरा जमेरिका ही है क्यों बाद दूइप सुनें आप लोग एक गंडे का प्रमक उत्पादक होने के कारण चीनी का कटोरा भी कहते हैं से आप लोग बताइए आपके किस राज्जों को चीने के कटोरा कहते हैं ठीक है फर जमेका केला उत्पादन के लिए विस्ट फिस्द है मेक्सको का तर्ट कहवा की कहती के लिए उपयोग इस्थल माना जाता है उत्री अमेरिका का मेक्सको विस्द में सरवादिक चांदी उत्खनेत करने वाला देश है और स्युक्त राज अमेरिका के मौन्टाना राजको के बूटे खान विस्ट की सबसे बड़ी तामे की खान है कनाडा का बुल्ड बुफेलो नेशनल पार्क विस्ट का सरवादिक बड़ा पार्क है जो उत्री अमेरिका महादी में देखने को मिलेगा यह है अलवाटा परांत में देखने को मिलेगा उत्री अमेरिका की निवार्क सिटी में ग्रांड शेंटरल टर्मीनल विस्ट का सबसे बड़ा रेलवेस टेटर है और सबसे बड़ा इस्टेशन है और इसकी विख्यात मक्का मंडी सेक्तराज अमेरिका की सेंट लुईस नगर में आपको देखने को मिलेगी और इसमें देखेंगे निवार्क में अमेरिका मियूजियम ओप नेचूरल हिस्टरी विस्ट का सबसे बड़ा अजायब घर है और अमेरिका उत्तरी अमेरिका में सुफियर जील विस्ट की सबसे बड़ी ताजेब जल की जील है उसे के पश्टमी भाग में नमकीन पानी की जील ग्रेट साल्ट लेक आपको देखने को मिलेगी या उसे के यूटा है राज में इस्तित है सेंट लॉरेंस नदी जीलों से मिलकर विस्ट का सबसे लंबा आंतरिक जल मार्ग बनाती है नियाग्या जल परपात की बारे में सुने है ये इरी और ओंटेरियो जील के मद्दिस्तित है कनाडा और यूएसे की सीमा पर उत्री अमेरिका के पूर्वी तटफर लिब्राडो ठंडी जल्धारा और गल्फ इस्ट्रीम गरम जल्धारा बहती है और इसमें ग्यहों की मंडी के नाम से विख्याद नगर वेनी पे कनाडा में है उत्री अमेरिका के दो अंतर फरवर्वर्थी है पठार कोलोरेडो पठार और मेक्सको का पठार आपको देखने को मिलेगा रॉकीच परवद अगर की प्रमुक सेनियों की बात करने तो कास्केड हो गया सेरा निवेदा हो गया कोष्ट रेंज हो गया सेरा माद्रे हो गया फिलेंग उद्द्यों के लिए कैलिफॉनिया का लॉस एंजल्स नगर विस्पेसिद्ध है हॉलीबुड यहीं पर है ठीक है आपका जिस तरह से मुंबई है ना उसी तरह से आप कह सकते है ओत्री अमेरिका में और क्या देखो गया आप सैन फ्रांसेस्को में सुने हो यह सिलीकन वैली है जो की सॉप्टिवेयर वा कंप्यूटर कुद्धियों के लिए काफी विख्या आते कैव केनो वेरल जिस तरह से अंतरिक च्यान चोड़े जाते है यूएसे के फिलोरीडा राज में अटलांटिक तट पर आपको देखने क मिलेगा सिकागो विस का सबसे बड़ा रेलवेस्ट जंग सन है ओतरी अमेरिका की प्रमुख पे जाती हो कि रेड इंडियन हो गया मेक्सिको में नेग्रो ये पश्चमी दूइप समूव में देखने को मिलेगा संसार का सबसे बड़ा बंदरगा अगर आपसे पूचे तो निवार्क है इस्टैच्व ओफ लिवर्टी निवार्क में ही देखने को मिलता जिसका डगाइन फेडरिक और अगस्टस बार्थओल्डी ने किया था सैभ्तराज्य अमेरिका का ँंतराश्टी राश्टी उध्यान एलो इस्ट्रॉन पार्क विस गा पिथम उध्यान है पर में सोने की सबसे वड़ी खान ओंटेरियो कनाडा में देखने को मिलेगा और कनाडा में बायुयानों को जीलों पर और सागरों में जमी बरत पर भी उतारा जाता है क्योंकि यहां बायुयान को उतारना आसान नहीं होता है और इसकी वायुयान कहते हैं और ब्लेक हिल, बि परिस्ते थे और पनामा नहें कि दो बंदर गाइक कोलन और पनामा है कि कनारा का प्रेंच भासी चेते हैं और इसे देश के अंदर देश का दर्जा प्राप्त भी है जनसंख्या की दृष्टी से अगर सबसे उत्री अमेरीका का सबसे बड़ा नगर अपसे पूंचे तो मैक् साइवतराज अमेरिका के दच्छड़ी केलिफॉनिया में इस्थित मिर्तक घाटी, डैथ बैली, अभी नती घाटी के उधारन है मिर्तक घाटी में ग्रेज सिमकालीन ताबमान 55 डिगरी से अब देखेंगे 56 डिगरी सेंटीगेट की पहुच जाता है फिर आपका आता है यूरोप, तो यूराल और काकिस का परवत एसिया महादीप को यूरोप से पेथक करते हैं और इस महादीप में 46 डेश हैं और विस्वे यह विस्वे का सरवादिक नगरीकत महादीप है यूरोब को प्रायदीपों का प्रायदीप भी कहते हैं अप लोग यूरोब को प्रायदीपों का प्रायदीप कहते हैं तो मैं रहे हैं यूरोब महादीप चितफल की दृष्टी से ऑस्टेलिया को छोड़कर अन सभी महादुपों से छोटा है और यूरोब महादीप उत्तर और त्री धरोब सागर दच्छण में भूमत सागर और काला सागर और प्वेशन में आप देखें कि अन्द महा सागर सिखरा हुआ है क्या इउरोब और यूरोब में सरवोज सिखर है एल वर्ज इसकी उंचा एकर आप देखें तो 5642 मीटर है यह रूस में इस्तित है आपको पहले भी बताया हुगा है कि रूस देखिए यूरोब में भी पढ़ता है और आपका एटिया में भी पढ़ता है लेकिन आप देखें जहां जनसंग है फ्रांस में देखने को मिलेगा आलगवस की मेटर हार्ण ए 4478 मीटर है चोटी स्वीजलेंड और इटली सीमा पर देखने को मिलेगा ठीक है यूरोब महादीव की सरवादीक महतपूर नदी है डेनिव ए 2842 किलो मीटर लंबी है और बुलगारिया चेग सेलोबाकिया यह बंदरगा आपको देखने को मिल जाएंगे यूरोब की सबसे लंबी नदी बोलगा नदी है 3687 किलोमीटर इसे डॉन नदी में मिला दिया जाता है और इसे काला सागर से होकर समद्री जहाज महादूरी के भीतरी भागू में जाने लगे हैं यूरोब महादीव का सबसे का सुन्दर नगर माना जाता है इसे फैसन की नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं कौन फ्रांस का एक समुद्री एक प्रमुक सहर है जो कौन फिल्म फेस्टिबल के लिए जाना जाता है यूरोब के यूक्रेन गडराज विसका प्रमुक ग्याहूत पादक देश चेत में आविवस्तिक बिलेक फोरेश्ट राइन अधी के किनारे इस्ते थे यूरोब का सबसे महत्पूर्ण रेलमार्ग ओरियंटल ओरियंट रेलमार्ग जो फ्रांस के फैरिस नगर से टर्की के कुस्तोनिय कुस्तोनिया नगर के मद्द जाती है और छेटपल की दिरिष्टी से बिस्त का सरवादिक बड़ा देष रूस यूरोब महाधिब में ही देखने कू मिलेगा ठीक है सेंपेन सराब बिस्त में सबसे अधिक फ्रांस में ही बनते हैं और फ्रांस तुरा सुन्दरियों का देष भी कहा जाता है और आप देगी इस महेंगी सराब हो दिये आप स्वकिन भी होंगे यूरोप के अधिकांस देश को तेन और से सागरों द्वारा घिरा होने के कारण इसे प्राइदीपों का महादीप भी कहा जाता है यूरोप के फिनलेंड को जीलों का देश कहते हैं यूरोप का बलेक फॉरेस्ट और हॉर्ज परवत ए भ्राउन सोध लेगा टिकेट और यूरोप में जल विद्धूत का सरवाधिक विकास इटली और स्वीडन में इसते थे और फ्रांस को राइन यार्ड और नॉर्वे को फेयोड यह तटों का देश कहते हैं इंग्लिक्स चैनल फ्रांस को उनाइटिट के इंगडम से अलग करता है इंग्ल के इंगडम और फ्रांस को जोड़ती है और इस रेलवे सुरंगी की कुल लंबाई अगर आप देखें तो 50.45 किलोमीटर है और इसकी गहराई 75 मीटर है और इसकी सुरुवात 6 मई 1994 को हुआ था और 14 नवंबर 1994 से यात्री सेवाविक की सुरुवात हुई थी है गल्फ VEी जानते हैं यूरोप का मरीज तुरकी को कहते है और यह काला सागर तूरिकी के एसिया अई भाग और यूरूपिय हIch भाग को अलग करती है तुर्की की राधानी अंकाराू यूरोप्य भूभाग प्र रहूस्थे तिकें तूरकी भी क्यूंकि आप देखें यूरोप मे वो ACI में पढ़ता है फिर आपका नीदरलेंड नीदरलेंड ने उत्री सागर की तटकी साथ बड़े बड़े तटवंद बना कर समुद्र में से भूमी प्राप्त किये और इन तटवंदों को डाइक कहते हैं और इस पेकार प्राप्त भूमी को पोल्डर कहते हैं हम लोग आलपस परवत का सफरादीक विश्दार आपको सुईजर लेंड मैं देखने कुम लेगा काँ सुईजर लेंड में और इटली के भीच गरेंट ग्रेट सेंट वर्नाड दर्रा मार्ग फिधान करता है और और इटली के ब्रेणर दर्रा मार्ग फिदान करता है पैरी नीज परवत फ्रांस और इस्पेन के भी सीमा बनाने वाला परवत है और विसका सबसे लंबा भूमी गया तरेल मार्ग लंदन और पैरिस को जोड़ता है लंदन और पैरिस को फिर आप देखेंगे देखोगे क्या देखी लिजे पो नदी को कि इटली की गंगा कहते हैं किसकी इटली की गंगा फ्रांस की सीन नदी इंग्लिस चेलेज में गिरती है और फ्रांस को भूमी और जल्वायू की दरिष्टी से लगू यूरोप कहा जाता है फ्रांस यूरोप को ऐकमात देश है जो खाद्यान-उत्पादन में आत्मनिरभ नौर्वे के इस वेल वाड दूइप में अंतराश्टी ये बीज भंडार बनाये गया है। ग्रेट वेटेन के अंदर के इंग्लेंड, बेल्स, स्कॉटलेंड समले थें, जो किरमसा पूर्वी पश्मी ओत्री भाग पर हैं। उतरी आयलेंड सहित ग्रेट वेटेन को युनाइटिट किंग्रम कहते हैं। इंग्लिश चैनल वाड डोबर जलजन्दी द्वारा यूरोप की मुक्भूमी से अलग होता है। जोर्जिया, अर्मेनिया, अजर्वेजान को सयुक्त रूप से काके सस्त राज्य कहा जाता है। अट्लांटिक नहीं। अंटार्किटिक महादीव की खोच कैप्टन जेम्स क्लार्क रॉस ने 1911 में की थी। और अंटार्किटिक महादीव दिस्त का पांच बार बड़ा महादीव है। अंटार्किटिक की भूमी तीन महासागरों हिंद महासागर, पिसांत महासागर, अट्लांटिक महासागर से ग्रीव है। और इन महासागरों के दचडी महासागर या अट्लांटिक महासागर अंटार्किटिक महासागर के ही भागें। चार डिगरी सेंटिकेट से कम रहता है इस महादीप की खोज सरपितम प्रयास अंग्रेज नाविक, अंग्रेज नाविक था ये, कौन इसका क्या नाम था, अंग्रेज जैंस कुक के द्वारा किया गया था, लेकिन ये इसके मुख भूमी तक नहीं पहुच पाया था, और इस महादीप की मुख भूमी की खोज करने का सरे एक फैवियन वेलिंग सोसेन को जाता है इसने जिसने 1820 में बॉस टॉक नामक जहाज पर सवार होकर इसके मुख भूमी तक पहुचा था अंटार्क्टिक का 98% भाग सदा वरप से धका रहता है और पूर्टा हिम अच्छा दित हो और यह 1911 में पहुचा था सीत रितू और ग्रीस्म रितू में महादीप का अलग-अलग आकार होने के कारण से गती सील महादीप भी कहते हैं कुईन मोड परवस एड़ी इस महादीप को दो बरावर भागों माटती है और यहां के सर्वत चोटी है बिंसन मासिप इसकी उचाही देखेंगे तो 1140 मीटर आपको देखने को मिलेगा माउंट एर्वुस अन्टार्क्टिक का अकेला सक्रिय जो आला मुकी है और विसका सबसे कम तामान अन्टार्क्टिक के वो स्टोक में रेकॉर्ड किया गया है जो माइनस 89.2 डिगरी सेंटीगेट तक रहता है अन्टार्क्टिक में पोल ओफ कोल्ड में विसका नियुनतम भार्षिक तामान मिलता है सूर के उत्रायन के बाद अन्टार्क्टिक में 6 महीने तक रात होती हो जबकि सूर के दच्छिणायन के बाद यहां 6 महीने तक दिन होता है लाइकेन वा मौस अन्टार्क्टिक की मुख बनस्पती है यहाँ पर किल मचली जुन्डों में रहती है क्रेल ठीक है तो यह भी याद रखेगा अन्टार्क्टिक भारत की संद्रब अगर देखें इसके पागे बेक्ष में तो डॉक्टर गीराज से रोही बुलन सहर भारतिय थे तो यह भी नाम याद रखेगा और भारत में अपना अंटार्क्टिक अभियान 1981-82 में प्यारम किया था और भारत का पहला अंटार्क्रिक अभियान दल डॉक्टर साईद जहूर कारसिम की निदित में सब्सक्राइब याद रखेगा और और भारत अपना अंटार्क्रिक में अपना पहला सोध केंद दच्डी गंगोत्री 1983 में स्ताफित किया था जो अब नश्ट हो चुका है 1989 में दूसरा भारती सोध केंद मैतरी की स्थावित की गई थी और लारसम समन हिल्स में भारत ने अपना तीसरा अनुसंधान केंद भारती स्थावित किया हुआ है तो इन सब को याद रखे दच्छडी गंगोत्री मैतरी भारती फिर आपका आता है दच्छडी अमेरिका महादीप दच्छडी अमेरिका का अधिकां सब्सतार दच्छडी गोलात में है और यह विस का चोत्रावड़ा महादीप माना जाता है और इसका चेतपल अगर आप देखें तो एक करोड़ सततर लाख अंठानवे हजार पांसो बर किलोमीटर में पहला हुआ है और वह संसार का सबसी आठ भूम महादीप है पिसांत और अटलांटिक महासागर की बीच अबस्तित यह महादीप पनामा जलसंदी द्वारा उत्री अमेरिका से मिला हुआ है किस द्वारा पनामा जलसंदी द्वारा और इस महादीप के दच्छडी भाग में टेरा टेल फ्यूगो नमगदूइप है जो इस मोक भूमी से मैगलन जलसंदी के द्वारा अलग होता है वह इसका दच्छताम सरा आप देखें तो हॉन अंतरीप ह दच्छडी अमेरिका देश ब्राजिल की सीमा चेली और एकवाड़ोर को छोड़कर से सभी दच्छडी अमेरिकी देशों की सीमा से मिलती है भूमदर एखा पर इसते दच्छडी अमेरिका के देश हैं कौन एकवाड़ोर कोलंबिया और ब्राजिल तो यह आप लो याद र मीटेर रूचाई पर है यह बॉलिविया पठार परस्तित है यह भी याद रखेगा दच्छड अमेरिका कि ब्राजील में बहने बाली अमेजन नदी विस्व में अपवाय की दृष्टी से पिथम नदी है और इस महादीब की सबसे लंबी नदी माना जाता है और यह नदी ब रहते हैं यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है यहां कुछ लोग मलो का कहे जाने बारे बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं जिनकी छतीब धलान वाली होती है फिर आप देखेंगे अमेजन बेसन का पर परजीवी पौधा ब्रोमेलाइड ब्रोमे बेनेजवेला में केरी नदी अब औरी निको नदे की सहाइक पर इस्तित एंजिले उन्नामक जर्ना विस्त का सबसे उचा जर्ना है नौसर 89 मेटर यह गुवाना पठार में इस्तित है ठीक है फिर आप देखेंगे दच्छडी अमेरिका में चेली अर्जेंटीना सीमा पर इसका सबसे उचा जोड़ा मुकी ओजेस डेल सलाडो है यह एंडीज परवत माला में श्तित है दच्छडी अमेरिका के बरसा बन का इस्तानिय नाम सेलवास है और दच्छडी अमेरिका के अमेजन दोनी के बनों में वालसा नमक संसार की सबसे हल्की लकड़ी मिलती है और सकने वाला पक्षी है अफीका के सतर मगर और ऑस्टिलिया की एमू की तरह है सतर मगर तो आप लोग देखने गये होंगे अपने यहां चडिया घरों में देखते हैं ना प्यूमा प्यूमा और जगुआर दच्छनमेका का सिकारी जनवर है और यह बंदरों पेड़ों पर हैने वाले दूसरे जीवों का सिकार करते हैं और एंडीज परमत्माला की उचे भागों में लामा पाया जाता है जो बोज ढोने के काम आता है ग्याओ नको एक पिकार का जंगली जाम लामा है जो पेंटागोनिया के मरूस्थर में पाया जाता है ग्याओ नको इस महादीब के बॉलिविया राजिकी राधानी लापाज विसकी सबसे उचाईवर है अगर आप देखें यह 3658 मीटर पहुशते थे राजदानी नगर है ठीक है लापाज बोलिविया राजिकी राधानी लापोज या लापाज भी कहते हैं इस महादीब के सबसे बड़ा नगर रीडी जिनेरो है व्राजील में दच्षडी अमेरिका में गवाना व्राजीर और पेटो गोनिया के पठार भी देखने को मिलेंगे दच्षडी अमेरिका के अर्जेंटीना में विस्तित गहांस के मैदान को पंपास कहते हैं और पंपास को अर्जेंटीना का हिदय भी कहते हैं पंपार शेत में पोशक तत्तुम से भरपूर अलफा अलफा नामगास भी पाई उगाई जाती है और दच्छडी अमेरिका के बनों से रवड, ट्रेंकोना, चंदन, कार्णोबा इस तरह की कई बस्तु में प्राफ्त होती है ब्राजील रवड के पेड का मूल स्थान है उग्यों का चंदाकार PTV अर्जेंटीना में ही आपको देखने को मलेगी जड़ दच्छडी अमेरिका में ब्राजील सरवादिक कोको उत्पादक देश है विसमें इसका दूसरा इस्थान आता है और दच्छडी अमेरिका का ब्राजील विसमें सरवादिक कॉपी दच्छडी अमेरिका के एंडीच परवत पर तेन सो तीन हजार मीटर की उचाई पर है इसे विसमें राधधानी भी कहते हैं हम लोग दच्छडी अमेरिका में ब्राजील सरवादिक मेगनीज उत्पादक करता है और ब्राजील को आप मापा खान संसार में मेगनीज का सबस दच्छडी अमेरिका के सरवादिक मक्का उत्पादक देश अर्जेंटीना है और सरवादिक कहवा उत्पादक देश ब्राजील है और सरवादिक तेल उत्पादक देश देनेजोईला और कोलंबिया है और सरवादिक तामा उत्पादक देश चीली है एंडीच परवत की 7200 किलोमीटर चेत में फेली हुई है और एंडीज के उत्तर पश्चिम में आटाकामा मरुस्तल है दच्छेड अमेरिका के मद्दवर्ती भाग में उत्री चीली में इस्तित अरीका विसका सुस्किकम इस्तान है और अर्जिंटीना के विसाल पसुफार्मों को एक्टांसिया आटाकामा मरुस्तल में नाइट्रेट के भंडार है और जहां बरसा ना होना वर्दान ही सिद्ध हुआ है और विसमे कहवा का पात ब्राजील है विसमे कहवा की मंडी सोफुल पाउलू है दच्छनमेरिका के कहवा निरमात करने वाला प्रमुक सेंटास पतन है अर्जिंट अर्जिंटीना है दच्छिड अमेरिका का वह स्थान जहां जाडों में बरसा होती मद्चिली है दच्छिड अमेरिका का उष्ण मरुस्तल पेंटागोनिया है विराजील का सांटोस बंदरगा कॉफी बंदर क्या गाह की नाम से से जानते हैं हम लोग दच्छिड अमेरिका कप्राक्टिफ पिजिनन के अंदेख और दच्षडी अमेरिका के पर्शमी पतरवर्थी चेत्रों में समुद्री बक्षियों से प्राप्देख खाद को गुवानों कहते हैं जो फॉस्फोरस का समर्द स्रोत होता है तो यह दच्षडी अमेरिका महादीप ने पट जाता है फिर आप बात करेंगे हम लोग किसके बारे में आप बात कर लेते हम लोग ऑस्टेलिया के बारे में किसके ऑस्टेलिया के बारे में यह सबसे छोटा महादीप है और दच्षड और मकर ब्रत इसके मद्द से गुजरती है इसे दुईपीय महादीप भी कहते हैं हम लोग न्यूजिलेंड और ऐस्टिलिया की खोज ओवेल तस्मान ने 1642 और एवं 1644 में की थी 1768 में इंग्लेंड से केप्टन कुक पिथम बार ऐस्टिलिया गया और 1789 तक उसने तीन बार ऐ जात्रा की थी इसे भी ऑस्टिलिया के खोच करता की रूमें जानते हैं ठीक है फिर आप देखें निस वी सताब्दी के पार हम तक उस्टिलिया का संबोधा निउ इंग्लेंड या नियू साउल्थ निउ साउल्थ वेल्स तथा बोटानी था मैथ्यू फिल्डर्स ने सरव इस महादीब की पूरी परिक्मा जहाज से की थी और उसी ने सरवपितम इसका नाम और रखा था और इस महादीब में आप देखें कि 22 देश हैं और यह निवासियों को आप लोग एबोर जीन्स कहते हैं जिन्स कहते हैं और यह निव गिनी के वीच टॉरेस जलसंदी है और आउस्टेलिया और निव गिनी के बीच आउस्टेलिया के पिरमोग परवस सिंखला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है इस परवस सेंडीब और महादीब का सरोज सिखर फॉसियों स्कूप जिसकी उचाहिए आप देखेंगे 2288 मीटर उच चाहिए और विस विख्या सोनी क अग देखेंगे दूसरा इस्थान उन निर्यात में दच्छी रफीका कहा जाता है और अस्टेलिया में भेड पालन के अंदरों पर काम करने बाले मजदूरों को जिकारू कहते हैं और अस्टेलिया का सबसे लंबा रेलमार्ग और ट्रांस कॉंटिनेंटल रेलमार्ग जो से सिडिनी के मद्द बिचा हुआ है ठीक है तर आप देखेंगे मरे डालिंग की घाटि ओस्टेलिया की सबसे प्रमुक के क्रिसी चेत है यह उपजाव हुमी रेवी रेवी रीना कहलाती है ठीक है तो यह भी याद रखिएगा तो आप देखेंगे की ओस्टेलिया यूरे यूरेनियम की उत्पादन में उस्टिलिया विस्से में तीसरा इस्थान है इसका उस्टिलिया विस्से में सरवादिक वॉकसाइड उत्खनित करने वाला देश है बर्सा की कमी के कारण उस्टिलिया के मतवर्ती निमने भूमी में अनेक गहरे कुए खो दे गए और जिन में अपने अब बड़े वेक से पानी उपर निकलता रहता है यो उत्सुत कूप कहलाते हैं इन कूपों का विस्त चेद ग्रेट आर्टीजन वेसिन कहलाता है और अस्टेलिया के क्विस्ट लेंड राज्य के पू उत्तर पूरवी तड के साथ साथ समुद्र में एक प्रवाल भी और अस्टेलिया का इस्थान विस्ट में तीसरा है और इस महादीब का प्रमुक मरुस्तल है गिफ्सन और विक्टोरिया किसका और अस्टेलिया का और अस्टेलिया के प्रमुक गेहूत पादक देश है नियू साउथ वेल्स और विक्टोरिया और अस्टेलिया महादीब को तो इस महादीब के उपनावों को भी हाद रखेएगा उस्टेलिया के दच्छेडपूर में इस्टेड नूजी लेंड को दच्छेड का वेटेन भी कहते हैं नूजी लेंड में एमू और कोका वर्रा नामक पक्षी पाये जाते हैं एमू की टांगे लंबी होती हैं इसे पंक नहीं होते हैं इस कारण यह खोप देद दोर सकती है और लेकिन उड़ नहीं सकती है कोका वर्रा को लाफिंग जैकास भी कहते हैं पिलेट टीपस और जमीन में सुरंग बनाता है और पानी में तेलता है चारों पेरों वाला यह जीब अंडे भी देता है कुआला ओस्टिलिया का धानी प्राणी वर्ड का दूसरा पिरमुक चैनवर है और कुआला पेडों पर रहता है और यूकीलिप्टस की पत्तियां खाता है और यह रात को जाकता है और दिन की समय उंगता या सोता है ठीक है नकल करने में कुसल पक्षी लायर वर्ड ऑस्टेलिया में पाए जाता है यह दूसरे बक्षियों के गाने कुत्ते के भॉंकने गुजरती हुई कारों के होर्ण की आवाज की नकल कर लेता है न्यूजिलेंड के दौनों प्रमुक दूइप कुक जलसंदी द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं न्यूजिलेंड की सर्वज चोटी मांट कुक है इसकी उचाई देखेंगे तो 3724 मीटर है यहां के मूलने बासी मो मो मा ओरी कुक सिखर को औरिंगो कहते हैं की भी कर लिया है अपोर्सक्रon इन तो यह महादीफ हो गए सब से शोटा देध्याइए और परबत हो गये उचाई हो गई सब से लंबी नदी गहन्तम बिंदु गहरा बिंदो और गहरा गया है इसकी क्या है देखिंक इसे ऐसा आ जाता है कि सबसे बड़ा समाधीप का सब्सेँ बड़ा देश कौन सा है और परवत कौन सा है सबसे निचले स्थान कर मीटर और नील लदी सबसे लंबी नदी है और गहंतम बिंदू या गहराई में असाइज जील है इसकी गहराई 156 मीटर है अंतार की टिका की बात करें तो इसमें विसन मासिक यहां का परवत है और इसकी उंचाई देखें तो पांच जार एक सोचारी समय नदी और नेक्स यहां की जील है, जो मापकरीब सबसे लंबी नदी, 32 किलो मीटर की है, बेंटल ट्रेंच यहां की गहराई में है, इसकी अगर गहराई देखने तो 2853 मीटर है, एसिया चीन सबसे बड़ा देश है, और मालदीप सबसे चोटा देश है, माउंट एवरेश्ट यहां क चीन सबसे ऊची चोटी है, 8848, यांग सी, यांग सी क्या है, यांग सी सबसे लंबी नदी, और डेर सी कहनतम में दो हो गया, 397 मीटर है, और मर्य यहां की सबसे लंबी नदी है, और आयर जील यहां की गहरी है, सबसे गहरा बिंदू, 16 मीटर, यूरोप, रोस, सबसे बड़ा देश है, और बेटिकन सिटी, सबसे छोटा देश इसमें, माउंट एलवर्स, यहां अगर सबसे परवत हुचा है, 5642 मीटर है, वोलगा यहां की नदी सबसे लंबी है, केस्पिय 1194 मीटर, इसकी उचाई है, और मिसोरी, इसका क्या हो गया, सबसे लंबी नदी, और डेथ बेली, सबसे गहरा बिंदू, यह है, 86 मीटर, दच्छिडी अमेरिका बिराजी सबसे बड़ा देश है, फॉकलेंड सबसे चोटा दीव, देश, ओजल, टेल, सेलेडो, यहां की सब सबसे उचा पर बिते है, 7,084 मीटर, अमेजन यहां की सबसे लंबी नदी है, वाल्डस, फैनिन, यहां का गहनतम बिंदू है, गहराई में 40 मीटर, दोजार इकीस में चीन और नेपाल की सांज्या अकालन में, माउंट एवरिष्ट की उचाई, 8,8848.86 मीटर बताई गई है यह भी याद रखेगा, एसया महादीप को सब्थप का पलना और अफीका महादीप को मानोजाती का पलना भी कहते हैं, अब हम लोग बात करते हैं जल मंडल की बारे में, इस थल मंडल में आप लोग देख चुके हैं महादीपों को अब जल मंडल को भी देख लीजे इनसे भी कुश्टन साहते हैं आपकी पर एक्षाओं में तो जो पूरी पितिवी है इसके तीन चौथाई भाग पर लगबग एक अतर परसेंट भाग पर जल का विस्तार फ्यला हुए है यानि कि पितिवी के एक अतर परसेंट भाग पर आप देख रहा है जल आपको देखने को मिलेगा उत्तिगी गुलाद में अगर आप जाए तो 60.7% और दच्री गुलाद में आप देखेंगे तो 80.9% भाग में आपकी महासागरों से ढखा हुआ है पानी से ढखा हुआ है और पित्वी पाउपस थे जल की कुल मात्रा का 97.5% जल महासागरों में है जो खा रहा है जिसे हम लोग उपयोग नहीं करप सकते है और इसे लिए देखते हैं कि पानी की कमी हर छित में आपको देखने को मिलेगी अगर महासागरों का जल उपयोग कर पाते हैं तो हमारे पास बहुत जल होता जल रासी का मत्र 2.5% भाग में ही स्वक्ष जल या मीठा जल है यानि कि 12.5% भाग में धरातल पर गिनने बाली जल का लगभग 69% भाग महासागरों और अनिस्थारों से बास्वी करन के द्वारा बाई मंडल में चला जाता है और सेस भाग धरातल पर बहता है और कुछ भूमी में रिच जाता है और कुछ हिमनत के आरूम ले लेता है तो 1% से कम भी आप देखेंगे हमारे यूज के लिए पानी पीने के लिए उपलब्द रहता है महासागरी जल दो महत्पुन उगण है एक तो तामान एक लवड़ता जलमंडल की अगर बात करें तो वह बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा ना हो महासागर कहलाता है जलमंडल का हो है बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा ना हो महासागर कहते है उसे भूगोल विदों ने पितवी के महासागर महासागरी भाग को चार महासागरों में महानगरों में विभाजित किया है इसमें पिसांत महासागर हो गया, अटलांटिक हिंद, आर्केटिक महासागर हो गया, इनको याद रखिएगा, सबसे बड़ा पिसांत महासागर है, देखें जो जितना बड़ा होता है, उतना ही सांत होता है, आप सभी जानते हैं, पिसांत महासागर उसकी परिवासा यह तरह ताव, उच्च तामीती है, वक्य कहते किया जाता है, समुद्र की बात करें तो जल मंडल को है बड़ा भाग, जो तीन तरफ से जल से घरा होता है, एक तरफ से महा सागर से मिला होता है, इसे आप लोग समुद्र कह देते हैं, ठीक है? खाडी भी आप लोग सुनते होंगे, त दूसरे तरब मौहाना का समुद्र से मिला होता है सामानता अगर महासागरियत जल के तापमान की बात करें तो लगभद 5 डिगरी सेंटीगेट से 33 डिगरी सेंटीगेट की बीच रहता है और महासागरियत जल की सतय का वुसत देनेक तापमांतर अगर तापांतर देखें तो नगन होता है लगभद एक डिग्री सेंटीगेट यहां विसके दस तब से वड़े तटीए सीमा वाले देश हैं यह देश हो गया इनकी लंबाई कनाड़ा एक दो लाग का आप देखेंगे 2,086 किलोमीटर नॉर्विग 58,133 किलोमीटर लंबाई है इसके इंडोनेसिया चम्गुंद समलो माप डिग करी संग्गन करें 25,720 किलोमीटर रोषotot 5,633 किलोमीटर फिलेपिन्स 36,289 किलोमीटर जापान 29,759 किलोमीटर औश्टेलिया 25,766 TO युए से 19,924 किलो मीटर अंटार्किक 17,968 किलो मीटर न्यू जिलेंड 15,134 किलो मीटर और चीन आप देखेंगे कितना 14,500 किलो मीटर और पच्चपतर सो किलो मीटर यानि की 7,500 किलो मीटर तटीय रेखा लंबाई की साथ भारत आपका विस्त में 16 इस्थान पर आता है हमारा नंबर 16 इस्थान पर है ठीक है महासागरीय है जलका उच्चितम बार्सिक ताप अंतर अगस्ते में और निवनतम बार्सिक ताप अंतर फरवरी में आप देखने हैं brothers जेलता है आकारं में अंतर आटलांटिक महासागर में बार्श्रिक ताप उस साइविर्या रखेता है गरते भी हैं यह रहत रखेगा जैसे मैरियानागर्द सबसे गहरी है 11500 महाशागर मेरे आपको Bob सबसे जाना पिसांद महासागर में देखने को मिलेगी कहां देखने को मिलेगी पिसांद महासागर में तो यह भी याद रखीगा महादुइफिये सेल्फों पर लमे समय तक प्रात इस्थूल तल चटी और साथ जीबस मीदनों के सरोध बद्दे और महादुइफिये सेल्फ तेक महादीब का विस्तित सीमान्त होता है जो अपेक्छा के उतले समद्रों तथा खाडियों से घरा होता है सेल्फ पर अतेंद तीब ढ़ाल पर समाथ होता है इसकी ओस्तित तीब बिता आप देखेंगे एक डिगरी या उससे कम होती है और महादुइफिये ढ़ाल की ओस्तित गहराई अगर देखें तो 200 मीटर से 3000 मीटर के बीच होती है लवड़ता की पिती हजार में व्यक्त किया जाता है समुद्री जल की ओसर लवड़ता अगर देखें तो 35,000 है ठीक है और 24.07 की लवड़ता आप देखेंगे की लवड़ता खारी जल को सीमांकित करने का उच्छ सीमा माना गया है हजार में ठीक है USA 4,7,131 बर किलो मेटर भारत 3,14,070 बर किलो मेटर चीन 1,37,060 बर किलो मेटर इरान कितना? 1,16,600 बर किलो मेटर इतोपिया 1,4,300 किलो मेटर बर किलो मेटर में कोलंबिया 1,2,010 बर किलो मेटर इंडोनेसिया 93,000 बर किलो मेटर कांगो 47,810 बर किलो मेटर इसके कुल 6 फल का आप देखेंगे 8.9 भाग जल है और यहां किसी देश में सभी पिकार को जल भाग को जोड़ा गया तो जैसे उस देश में इस नदी, जर्णा, जील, ताला इन सब को जोड़कर बताय जा रहा है और समान खारेपन बाले स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होती ना है इसे सम लवन रेखा कहते हैं ठीक है और 20 डिगरी से 40 डिगरी उत्री अक्षांस और 10 डिगरी से 30 डिगरी उत्री अक्षांस के मंदर सबसे अधिक लवरता आपको देखने को मिलेगी तुरिकी की वान जील की लवर्टा सबसे अधिक है 330 और दूसरा मेरिट सागर में आप देखेंगे 238 लवर्टा साधरान गहराई के साथ बढ़ती है और एक इसपष्ट छेत जैसे हैलो क्लाइन कहा जाता है यह तीपिता से बढ़ती है समुदरी जल की बढ़ती लवर्टा उसके घंत को बढ़ाती है और भूमत सागर को लवर्टा उच्चे बासवी गंघर के कारण अधिक है गाई ओट सबाड 40 वाले समुदरी परवतों को गाई ओट कहते हैं हम लोग पैसांत मादर सागर में गुआम दूइप के समीप विस्तिद मेरियान गरत अब से गहरा गहरत है इसकी गहराई गहराई आप देखें तो 11 किलो मीटर लगवाग यानि कि 11,022 मीटर है इससे चैलेंजर गरत की नाम से भी आप लोग जानते है चैलेंजर गरत की नाम से सोल के बारे में भी आप लोगोंने सुना होगा जल मगन उद्थान का वए भाग जहां जल की गहराई चिचली होती है सोल कहलाता है यह परवाल से बना नहीं होता है ग्रेट बेरियर रीप यह उस्टेलिया के कुईस लेंड की समीप संसार का सबसे बड़ी प्रवाल भी थी है पिसांत महा सागर में देखने को मिलेगा पिसांत महा सागर यह समुद्र के साध्रातल का एक तीसरा भाग ढखता है और इसका चेतफल अगर आप देखें तो कितना है सोले करोड संतावन लाद 23,740 बर किलोमीटर में फैला हुए और इसकी आकरती देखेंगे तो तिरवजाकार आप देखेंगे तो समुद्र इस्थल की छेतफल से भी अधेक है जतने में आप लोग रहे रहे ना पूरी पितवी है ना पितवी पर जितना इस्थल मंडल है र अंटार्किक महादीप पर है भूमद रेखा पर इसकी लंबाई देखेंगे तो सोले जार किलोमीटर से भी है देखें और इसके पश्चे में एस या तथा और अगोश्टिलिया महादीप पूरब में आप देखेंगे उत्तरी और दच्ड़ी अमेरिका और दच्ण में खोटस्क सागर, जापान सागर, फीत सागर, पूर्वी चीन सागर ये सभी आपको देखने को मिलेंगे पूर्व की ओर के बल कैलिफॉनिया की खाड़ी ही पिसेद है इसमें बैसिन के उसक लग गहराई आप देखेंगे 7300 मीटर है 7300 मीटर बाई मन्डल का सावान परी संचर्ण उसका महसागरों का प्रिभाव क्या पड़ता है तो बाय मंडल के सावान परी संचन के संदर में फिसान्थ महासागर के गरम या ठंडा होना अत्यदिक मत्कुन है यह मद्ध पिसांद भाहसागर की गरम जल्दाराएं दच्छन अमेरिका की तर्ट की ओर पर भावित होती है और पेरू की ठंडी जल्दाराओं का इस्थान ले लीती है पेरू की तर्ट पर इन गरम धाराओं की उपस्तिती एल नीनो कहलाती है और एल नीनो घटना का मद्ध पिसांद बहसागर और ऑस्टेलिया की बायुदा परिवर्तन से गहरा समंद रहता है। इन घटनाओं के द्यान पुर्वक आकला से संसार के अन भागों की मौसम संबंदी वहस्वाणी के रूम में इनका प्रियोग किया जा सकता है। इसके पच्चे में दोनों अमेरिका और पूर में आप देखेंगी यूरो और अफिका दच्छन में अन्टार्क्तिक आपको देखने मिलेगा। उत्तर में ग्रीन लेंड हर्सन की खाड़ी बाल्टिक सागर वा उत्तरी सागर मगन तर्ट परिस्तित हैं। इस महासागर की सबसे महत्पूं विशिष्ता मद्द अटलांटिक कटक है। और यह उत्तर में आइसलेंड से दच्छन में बोवेट दुईप तक लगभग आप देखिए 14,000 किलो मीटर लंबा और 4,000 मीटर उंचा है। यह एक जल मगन कटक है जो कि इसको अनेक चोटियों जल की से उपर उठकर छोटे चोटे दुईपों को धारन कर लेती हैं। और अजोर्स का पाईको दुईप और कैव बर्दे दुईप इसके प्रमुक उधारन हैं। और जहां इसे टेली ग्राफिक पठार के नाम से पुकारा जाता है। प्रेखा पर बहुत अच्छे बंदरगाह होते हैं। और ब्यापार की दृष्टी कौन से अगर आप देखें तो अटलांटिक महासागर संसार के सबसे अधिक व्यस्तिब महासागर है। अब आता है इंद महासागर। इसके उत्तर में आप देखेंगे एसिया महादीब और दच्छे में आपको अंटार्क्टिक महादीब। और पूर्व में आप देखेंगे ओश्केलिया महादीब और पश्मे अफीका महादीब देखने कुमलेगा। यही एक अर्द महासागर है, इसका कुल 6 फल अगर आप देखें तो 7 करोड, 34 लाग, 25,500 पर किलूमीटर में फिला हुआ है, यही एक तरप आप देखेंगे पिसांद महासागर से, वो दूसरी तरप आप देखेंगे अटलांटिक महासागर से मिला है, कराकरिका इस महासागर मेडागास कर, मेडागास कर, मेडागास कर, मेडागास कर, मेडागास के पूर में आप देखेंगे मौरिसस दूइप है, इस महासागर में बास्विक तटवर्ती सागर दो ही है, यह लाल सागर औ फारस की खाड़ी, आरफ सागर औ बंगाल की खाड़ी की गरना भी सागरों महीं की जाती है लेकिन ये हिंद महासागर के उत्तरी विस्तार मात है डियागो गर्सिया दूइप इसी वहासागर में है फिर आपका आर्केटिक महासागर है जाता है यह उत्तरी धुर्प के चारों और है और यह आर्केटिक विर्थ के अंदर है बास्तों में अट्लांटिक महासागर का उत्री विस्तार है और यह वेरिंग जल्स संधी नामक उतले समुद्र के सक्रे भाग द्वारा पिसांद महागा से जोड़ा हुआ है यह यह इवरोप एस यह उत्री अमेरिका के उत्री तटों से घरा हुआ है इसका अधिकांसभाग वर्स भर हिम की मौटी परतों से धका रहता है सैली बीच सागर इसी सागर में आपको देखने को मिलेगा महासागरों में सबसे बड़ा पिसांद महागा सागर है और सबसे चोटा आलकेटिक महासागर है यह सभी याद रखेगा अब बात आती है महासागरिये जल्धाराओं की यह भी जरूरी है यहने भी पढ़ लेना चाहिए तो महासागरिये जल्धाराओं की अगर बात करें तो एक निश्चित दिसा में बहुत अधिक दूरी तक महासागरिये जल्धाराओं की एक विसाल जल्धासी के प्रवाह को महासागरिये जल्धाराओं केहते हैं हम लोग इसे ठीक है और गरम इसमें दो तरह की धारा होती है एक तो गरम जल्दारा होगी एक आपकी धंडी जल्दारा होगी जैसे गरम जल्दारा की बात करें तो निम्न अक्षांसों में उश्ने कटीवन्दों से उच्च समसीतोष्न और उपर धुर्विय कटीवन्दों की ओर बहने व ठंडी जल्दाराओं की बात करें तो उच अक्छांसों से निम्न अक्छांसों की ओर बहती है और इने ठंडी जल्दारा कहते हैं एफरेयाद धुर्मों से मुहमत रेका की ओर चलती है और इनके जल्दाराओं रास्ते के में आने बाले जल्दाराओं की तामान से कम होता है औ उत्री गुलाद की जल्धाराएं अपनी दाई और दच्छडी गुलाद की अगर जल्धाराओं की बात करें तो अपनी बाई और प्रभावित होती हैं और यह कोरियो लस्बल की प्रभाव से होता है। ठंडी जल्धाराएं गरम सागराओं की और बदल जाती हैं। यह देखिए पिसांत महां सागर की जल्धाराएं ठंडी जल्धाराओं को याद रखिए और गरम को रखिए इनसे कुश्चन्स पूछ लेता है। एल नीलो जल्धारा, सुस्मा की जल्धारा, दच्छन विस्वती रेखिए जल्धारा, पूर्वी ऐस्टेलिया की जल्धारा, विस्वत रेखिए विफुरीत विस्वत रेखिए जल्धारा, फिर आप देखें कि अटलांटिक महासागर की जल्धारा, इसमें आप देखें तो उत्री विस्वत रेकिये जल्दारा, गल्फ इश्ट्रीम जल्दारा, फिलोरीडा जल्दारा, दच्छिन विस्वत रेकिये जल्दारा, विराजील जल्दारा, विपरीत विस्वत रेकिये, ग्री जल्दारा, इर्मिंजर की जल्दारा, इस अभी आप देखेंगे गरम ध सागर की गिरिस में काली मानसून की जल्धारा गरम और परीवर्तन सील जल्धारा है और सीथ काली मानसून फिर वा ठंडी और परीवर्तन सील जल्धारा है सार गेसो सागर के बारे में आप लोग पड़े हैं तो सार गेसो सागर के बारे में अगर हम बात की जाए तो इसमें आप लोग देखेंगे कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में 20-40 डिग्री उत्तरी एकशांस और 35-65 डिग्री माकरी 75 डिग्री पश्टमी देशांतर को मद्द चारों और प्रभावित होने वाली जल धाराओं के मद्द इस्तिस सांत और इस्तिस जल के छेत को आप लो सार्ग सागर के नाम से जानते हैं या गल्प इश्ट्रीम कनारी और उत्री विस्वत्रिये धाराओं की चक बीच सांद जल्चेत होता है इसके तड़ पर मौटी समुद्री घास तरती है इस घास को आप लोग पुर्दगाली भासा में सार गैसम कहते हैं और जिसके नाम पर ही इसका 26 डिगरी सेन्टिकेट आपको देखने को मिलेगा सारेषु सागर को सरप्रिफम इस्पेन की नाग विकोंने देखा था कहांके इस्पेन के है तो ये भी आप लो याद रखेगा ने है गरम और ठंडी जल्दारा जहां मिलती है वहां तलैंगतन नामा घास मिलती है जो मचलियों का मुकाहार है और जिससे उन उस इस्थान पर मत्स उद्योग अत्यदिक विक्सित हुआ है जापान के निकट की उरो सीयो की गरम दहरा और ओयो सीयो की थंडी जल्दारा के मिलने किसे वहां घना कुहासा चाहे रहता है महा सागरीयों महा सागरों के पश्मी भाग में विस्वत रेखा के समीव उत्तर और दच्छन विस्वत रेखिये धाराओं के अभी सरण के कारण इतनी अधिक मात्रा में जल्रासी कतित हो जाती है कि पश्चम से पोर की और सामान ढ़ल बन जाती है फलसरूपिती विसवत रेकिये धारा प्रभावित होने लगती है ला नीना के बारे में सुनाओगा एक सीतल जल्दारा है जिसके उत्पति पेरू के तर्ट वर्दी छेतरों में होती है वह है एल नीनो एक गरम जल्दारा है और जिसमें पत्ति पेरू के तर्फ और समानतर उत्तर से दच्छिन के ओर होती है ला नीना का प्रवाँ छित एल नीनो की तरह अफ्तसांथ छित की विसे इस रोप से पेरू के तटिये छित होता है यह कभी भी हिंद महासागरी छित रोप में फिर वेस नहीं करती है लिकिन तो इन दोनों का प्रवाँ बैस्विक होता है पूरे विस पर पढ़ता है जिस बस ला नीना का जल धारा की गहनता होती है उस बस भारतिय मानसून ज्यादा तीब रहता है वहीं एल नीनो भारतिय मानसून को नकादत्पन गरूप से फिर भावित करती है जोर भाता के बारे में भी आप लोग नसुराओगा महासागरों के जोर भाता के लिए उत्तादिक का रक की बात करें तो सूर का गुर्तवी यवल चंदमा का गुर्ट ये वल, पितवी का अपके अंदरी ये वल, इसके कारण, इसके क्या रहते हैं, इसके लिए जिम्मेदार रहते हैं, उत्तरदाई रहते हैं, ठीक है, तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा, और इसमें आप देखेंगे, चंदमा का जुआर उत्पाद यानि की महिने में दो बार उच्च जुआर आते हैं, दोनों पक्षों की सब्तमी और अट्टमी को सूरों Чंदमा पितवी के केंद़ पर समकोण होते हैं, इस सिस्तितीए में सूरों चंदमा की आकछर्वन एक दूसरी को संतुलित करने की प्रयास में प्रभाव happily OH जाते है और इस दिन आप देखेंगे निमने जुवार आते हैं सामन का बेहत जुवार और निमने जुवार की बीच साथ दिन का अंतर रहता है पितिवी पर पितिए एक इस्थान पर पितिए दिन 12 गंटे 26 मिनिट की बाद जुआर आता है, जुआर के 6 गंटा 13 मिनिट बाद भाटा आता है, जुआर पितिए दिन 2 बार आता है, एक बार चंदमा की आकरसन से और दूसरी बार आप देखेंगे अपके अंधरी ये बल के क सामouting तो जुआर पिती दिन दो बार आता है चिंटू इगलेम्ड के दछडी तर्पर आप देखेंगे ने साउध्थ्एम्टन में तो जुआर पिती दिन चार बार आता है यहां दोबार तो आप पितीं दिन आते हैं कि आते हैं तो यह जल्गी कहानी कहतम हो गहीं आपकी ओजिव लोग बायू मंदल देखते अब हम लोग इस पर बात कर लेते हैं कि तो पितवी के चारों और से घेरे हुए बायू के बिस्तित फैलाओं को हम लोग वायू मंडल कहते हैं एटमस्फियर कहते हैं और वायू मंडल की उपरी परत के अध्यन को वायू विज्ञान कहते हैं और निचली परज्जो होती है ना इसकी अध्यन को हम लोग रितू विज्ञान कहते हैं और बायू पिथवी के द्रमान की अभिन्न भाग है और इनके कुल द्रमान का 99% पिथवी की सतय से 32 किलोमीटर की उचाई तक आप लोग देखते हैं और बायू मंडल में पाये जाने वाले कुछ महत्पूर्ण गैस भी है इनसे भी कुष्टेस आ जाता है तो सबसे पहला आप देखेंगे कि इसमें नाइटोजन अठातर दिसमलाओ आट परसेंट आट परसेंट की असपास रहती है और ऑक्सीजन की बात करें तो 20 दिसमलाओ 95% वहीं आरगन की बात करें तो जीरो दिसमलाओ निन तेराने परसेंट CO2 यानि की कारवन डाई उक्साइड की बात करें तो 0.036% नियोओन 0.002% हेलियम इसमें 0.005% केप्टोन इसमें आप देखेंगे 0.001% जीनन ये आप देखेंगे 0.009% हाइडोजन की बात करें तो 0.000005% तो ये भी आप लोग याद रखेएगा अगर हम नाइटोजन की बात करें तो इस गैस का फितीसत मात्रा सभी गैसों से अधेखे और नाइटोजन की उपस्तिती के कारण ही बायू दाब पवनों की सकती और पिकास के परावरतन क्या यह बायू मंडल में नाइटोजन ना होती तो आग पर नियंतर रखपाना बहुत कठेन होता और नाइटोजन से पेड़ पौधों में प्रोटीनों का निर्माण होता है जो भोजन का मुख अंग होते हैं और यह गैस बायू मंडल में 128 किलोमीटर की उचाई तक फैली तो हम लोग आग पर काबू ना पार पाते और ऑक्सीजन ना होती तो हम लोग कोई चीज को जला भी ना पाते और आप देखें कि आप लोग किसी बंद बिलकुल कमरा ले लिजे या आपने देखा होगा कि बिलकुल आप एक तरह से कोई कांच लेजिए उसमें आपने ही कवेटर से उपर जाकर इसकी मात्रा बहुत कम हो जाती है और 120 किलो मिटर की उचाई पर ऑक्सीजन की मातरा नगण हो जाती है ठीक फिर आप देखें कि कार्वन डाई उक्साइड हो गया यह सबसे भारी गयस है और इसका राण यह सबसे निचली परत में मिलती है और इसका अधिकास विस्तार 32 किलूमीटर के उचाई तक है यह गयस सूर से आने वाले विकरन के लिए परागम और पित्वी से परावर्तित होने वाले विकरन के लिए आपरागम है और यह कांच का घर यह पोधा घर उत्रभाव के उत्तरदाई के लिए उत्तरदाई है और बाई मंडल के निचली परत को गरम रखती है दूसरी गयसों में परावर्तित आहो रख्द विकरन की आउसोसन द्वारा भूंबायू मंदल की ताब मान में विद्धी की पिकरिया को ग्रेन हास प्रभाव कहते हैं फिर आप देखेंगे ओजॉन यह गैस ऑक्सीजन का ही एक विसेश रूप है और यह बायू मंदल में अधिक उचाईयों पर भी परही अती नियून मात्रा में मिलती है और यह सूर से आने वाले तेज परावर्यनी विकरन के कुछ अंस को आउसिसित कर लेती है यह दस से आप देखेंगे पचास किलूमीटर की उचाई तक के अंदर थे और बायू मंदल में ओजॉन गैस की मात्रा में कमी होने से सूर की परावेगनी करने अधिक मात्रा में पिथवी पर पहुंचती है और कैंसर जैसी भायानक बीमारिया पहला देती है तो ओजॉन आप देखते हैं ओजॉन छरन की बात होती है तो हमारे लिए यह भी चिंता का कारण बन जाता है क्योंकि सूर से आप देखें जो समान वितरन वाली घर से और यह उचाई के साथ घर्ती जाती है और 90 किलिमीटर की उचाई तक ही पाई जाती है बायू मंडल के संपूर जलवास का 90% भाग 8 किलिमीटर की उचाई तक सीमे थे और इसमें सगन होने के कारण बादल, बरसा, कोहरा, ओस, तुसार, हिम, आधी क और वहने पिकार के तूफानों को चलवासस्ट से ही और जलवास्ट से आने वाले सूरिताप के कुछ भाग को आवसोसीत कर लेता है और वित्वी द्वारा विकरण उसमा को सजोई रखता है यह एक कंबल का काम करता है जिससे पित्वी ना तो अतेदेख गरम और ना ही अते धिक ठंडी हो सकती है और जलवास्प के सगन से रष्टी होती है और वाई वन्डल के स्थरता भी जलवास्प कौने अंतिक करता है पित्वी के ताप को बनाय रखने के लिए CO2 और जलवास्प उत्तरदाई है कारवन डाय उक्साइड और जलवास्प की अलाब आप देखेंगे सूर्या तब सूर्या तब और सौर विकरन का उसोसन ऑक्सीजन ओजोन और कारवन डाय उक्साइड गेसिंग करती है फिर आप धूलकड के वारे में भी सुनाओगा धूलकड फिर वायू अंडल की निचले भाग में मौजूद होते हैं फिर भी समभणी वायू पिर वाहा इन्हें काफी उचाई तक ले जाता है और धूलकड की सरोज समुदरी नमक महीन मिट्टी धूए कालीमा राग पराग धूल उलकाओं के टूटे हुए कड़ हो गया धूलकड़ों का सबसे अधिक जमाव उपोष्ण और सीतोष्वेदेशों में सूखी हवा के कारण होता है धूल और नमक के कड़ आधिता गिराही केंद की तरह कार करते हैं जिसके चारों और जलबास्प संगनित होकर मेगों का निर्मान करते हैं आकास गंगा आकास का रंग नीला धूल कर के कारण ही दिखाई देता है अब आप सभी जानते हैं कि बाइव मंडल की सरचना बाइव मंडल को निम्न परतों में बाढ़ते हैं इन परतों से भी आपकी परिक्षाओं में कुष्चांस आते रहते हैं जैसे आप देखे जोब मंडल में ताबमान की गिरावट की दर आप देखेंगे एक सो पिती 165 मीटर की उचाई पर एक डिग्री सेसियस अध्वा एक किलो मीटर की उचाई पर आप देखेंगे 6.4 डिग्री सेंटीगेट होता है और सभी मुख्य बाइव मंडल यह घटना है जैसे बादल हो गया अंधी बरसा इसी मंडल में घटती है जोब मंडल में और इस मंडल को सम्मेहन मंडल भी कहते हैं क्योंकि सम्मेहन धाराएं इसी मंडल की सीमा तक सीमित रहती है और इस मंडल को अधो मंडल भी कहते है तो यह जोब मंडल के बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएग सी डिग्री से एंटी एटगेट अधरोप के उपर आप देखेंगे माइनस 55 डिग्री सेंटीएट होता है और यहां ताममान इस तरे होने की काई़न से जोब सीमा कहते हैं क्या क्या कहते है जोब सीमा ठ्वर ढख़ा आता है और सम्टा मंदल की मंदल 50 किलोमेटर की उचाई तक है और समताब मंदल की मोटाई धुरों पर सरफ से अधिक होती है और कभी-कभी आप देखेंगे विश्वद रेखा पर इसकी इसका लोप हो जाता है और इसमें मौसम सम्मीदनी घटना है जैसे आंधी हो गया बादलों की गर्ज, बिजली कड़क, जलवास आधी कुछ नहीं होता है या ठीक है समताब मंदल में और इस मंदल में बायू याँ उड़ाने की आदरस दसाय होती है बायू जो आप लोग बायू एन देखते ना इसी मंदल में उड़ते है कभी-कभी इस मंदल में विसेश पिकार की मेगों का निर्मार होता है जिनने हम लोग मूलाब में कहते हैं समताब मंदल की एक महत्कून लक्षन एक है कि इसमें ओजॉन गैस की एक परत पाई जाती है जो सूर से आने बाली परावैगनी केणों को असोसित कर लेती है और इसलिए इसे पितिबी का सुरक्षा कभच भी कहते है किसे समताब मंदल को ओजॉन परत को नश्ट करने बाली गैस CFC किलोरो फिलोरो कारवन जो की एर कंडीशनर और रेफेजिरेटर आदी से निकलती है जो ओजॉन परत में छरन यानि की CFC में उपस्तित सक्रिय किलोरीन के कारण होता है ओजॉन परत की मोटाई नापने में डापसन इकाई का प की मंदल में उचाई के साथ तामान बढ़ता है और पिती एक किलोमीटर की उचाई पर तामान आप देखेंगे पांच डिग्री सेंटीगेट की बिद्धी होती है फिर आप देखेंगे मद्ध मंदल आता है समताम मंदल के ठीक उपर 80 किलोमीटर की उचाई तक रहता है और इस तंसतर में आप देखें कि उचाई की साथ तामार में कमी होने लगती है और 80 km की उचाई तक पहुंचकर माइनस 100 cm हो जाता है और मद्य मंदल की उपरी पर उपको मद्य सीमा कहते हैं आप लोग फिर आपने देखा होगा आयन मंदल होता है आयन मंदल मद्य मंदल की उपर 80 km से लेकर 400 km की बीच रहता है और इसमें बिद्धो तावेशन आवेशित कड़ पाये जाते हैं जिनने आयरन कहते हैं और आयन कहते हैं इसलिए इसे आयन मंदल नाम दे दिया गया है यह भाग कम बायुदा वो परावेगनी किर्णों द्वार आयनिकित होता है आयन मंदल में उचाई वढ़ने की साथ तामर में विद्धी होने लगती है और इस मंदल में सबसे नीचे इसने डी लेयर से लॉंग रेडियो वेप्स और E1, E2 और F1, F2 परतों से सौट रेडियो वेप प्रावर्तित होती हैं जिसके फलसुरूप आप से हमें अचिए प्तिवी पर रेडियो टेलीवीजन हो टेली फौन हो रडार हो आधी की मंदल में वस्थित होती है अरेन मंदल में मंदल आता है और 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 सूरी की तरफ से विसरजित इलेक्ट्रॉन तरंगें के कारण होता है और ओड़ा धुर्भी आकास में लट्रक्ते विच्चित बहुरंगी आत्तिस बाजी की तरह दिखाई बढ़ते हैं ये पर आधी रात की समय आपको दिखाई देंगे सूरिया तब आप लोग ने सुना होगा ये सूर से पितवी तक पहुंचने वाले सौर विकरन उर्जा को अम लोग सूरिया तब कहते हैं और ये उर्जा लगू तरंगों की रूम में सूरिय से पितवी पर पहुंचती हैं बायबंडल की वाहरी सीमा पर शूर से पिती मिनिट पिती वर्ग सेंटी मीटर पर एक दसम लोग च़ळार नमे कैलोरी उर्जा उसमे परापत होती है और धरातल पर प्राप्त सूरिया तब की मात्रा में उष्णिकटी बंद में 328 फिती बरक मीटर से लेकर धुर्मों पर 70 बार्ट फिती बरक मीटर की भिन्नता पाई जाती है सबसे अधिक आप सूर्यातप की बात करें तो उपोशन कटीवंदिया मरुस्थल पर आपको देखने को मिलेगा क्योंकि यहां मेगा अच्छादन बहुत कम पाया जाता है और सामनता यह की अक्छांस पर इस्तित महादीफी भाग पर अधिक और महासागरी भाग में अप एक्छाद तक कम ताम मात्रा में सूर्यातप प्राप्त होता है पित्वी का अक्छ सूर के चारोर परिक्मा के समतल कक्छा से साड़े 66 डिगरी कौण बनाता है और जो विवन अक्छांसों पर होने वाले सूर्यातप की मात्रा में बहुत मात्रा को बहुत प्रिभावीत भी कहता है किसी भी सताय को किसी भी सताय को प्राप्त होने वाला सूर्यातप की मात्रा इबं उसी सतय से प्रावर्तित की जाने वाले सूरियादप की मातरा की बीच का अनुपात एलवीडो कहलाता है और सौर विकरन का यह प्रावर्तन लगुतरंगोस में ही होता है वायदप की बाहर सीमा पर प्रावर्तित होने बाले सौर विकरन का लगबग 32% भाग बादलों की सतय से परावर्तित और धूल कड़ों से प्रेकरणी ठोकर अंतरिक्छ में लोट जाता है बापस सूरियादव का लगभग 2% भाग धरातल में परवर्टितों का अंतिरिक्ष में बापस चला जाता है और इसे विकास सौर विकरन का 34% भाग धरातल को गरम करने में के काम नहीं आता है और पूर्ण मेक्छाधन के समय सूर के पिकास में कमी का मूल कारण परावर्तन होता है ना कि आउसो सट पित्वी सौरे के बिकरन द्वारा पिसारी तुजार का इंक्यावन परसेंट वाल और बायूमंडल सौरे उर्जा का किबल 14% बाहगी गहन करता है बायूमंडल गरम और ठंडा निम्न विधियों से होता है चालन इसमें आप देखें कि जब आसमान ताब बाली दो बस्तू है एक दूसरे के संपर्क में आती है तो अधिक ताबमान वाली बस्तू से कम ताबमान वाली बस्तू की और उस्मा प्रभावित होती है और उस्मा का यह पिर भाव तब तक चलता रहता है कि जब तक दोनों बस्तुओं का तामान एक जैसा ना हो जाए और बायू उसमा की कुछालक है यह चालन पिक्रिया बायू मंडल को गर्म करने के लिए सबसे कम महत्पूर है और बायू मंडल की निचली परत को गर्म करने में चालन महत्पूर है फिर आप संबहन के बारे में सुनते है पितवी के संपर्क में आई बायू गर्म होकर धाराओं के रूम में लंबवत उठती है और बायू मंडल में ताप का संचन करती है बाईव बंडल के लंबबद ताबमान की ये पिक्रिया संभाहिन कहलाती है जब बाईव बंडल की निचली परत भॉमिक बिकरन अत्वा संचालन से गरम हो जाती है तो उसकी बाईव फैलती है जिसके उसका घनत कम हो जाता है गनत कम होने से वह हलकी हो जाती है और उपर उठने लगती है और इस पेकार बायू निचली परतों की उसमा को उपर ले जाती है उपर की ठंडी बायू उसका इस्थान ले ले रिखती है और नीचे आती है और कुछ देर बाद वह भी गरम हो जाती है और इस पेकार आप की सीमित है तो यह भी आप लोग याद रखेगा संभान द्वारा उस्मा का संचंड के बल गैसी है और तरल पदार्थों में होता है क्योंकि उनके अड़ों की बीच का बंधन कमजोर होता है या फिक्रिया ठोस पदार्थों में नहीं होती है फिर आप लोग ने विकरन सुना होता है पित्वी की तताय को गरम करता है और पित्वी स्वयम गरम होने के बाद आप देखेंगे एक विकरन पिंड बन जाती है और बाइवंडल के में दीख तरंगों की रूम में उर्जा का विकरन करने लगती है यह उर्जा उर्जा बाइवंडल को नीचे से गरम करती है और दीख तरंग्ध है विकरन बायूमंडल गैसें मोकेता कारवन डायोकसाइड और अन ग्रीन हाउथ गैसें द्वारा अवसोसित कर लिया जाता है और इस पे कार बायूमंडल पार्थे विकरन द्वारा आपितेक्ष रूप से गरम होता है ना कि सीधे सूर्यातप से तर आप देखेंगे अभी वहन हो गया बायू के छेति संचलन से होने बाला ताप का इस्थान अंतन अभी वहन कहलाता है लंभबत चंचलन की अपेक्षा बायू का छेति संचलन सापेक्षित रूप से अधिक मात्पूर होता है और मद्द अक्षांसों में देनिक मौसम में आने वाली बिन्यताएं केवल अभी वहन की कारण होती है और गरम बायू रासियां जब ठंडे इलागे में जाती है तो उन्हें गरम कर देती है और इससे उस्मा का संचार निम्ण अक्षांसिये चितरों से उच्च अक्षांस अभी वहन का ही पारिणाम है फिर आप लोग ने पित्वी का उसमा बजट भी आप लोग ने सुना होगा बजट पेस करना अलग होगे गया ठीक है माले की बायमंडल की उपरी सतय पर प्रात्य सोरिया तब सौ एकाई है और इस इन सौ एकाई में से बद पैंती सिकाई पित इकाई आउसोसित होती है और चौदे बायमंडल में और इंक्यावन पित्वी के धरातल द्वारा और पित्वी द्वारा आउसोसित एंक्यावन एकाई पोनहा पार्थिक विकरन की रूम में लोटा दी जाती है इनमें आप देखें 17 एकाई तो सीधे अंत्रिक्ष में चली पार्थि विकरन की इस तरह से बटवारा होता रहता है और बायमंडल विकरन द्वारा इनको भी अंत्रिक्ष में वापस लोटा देता है और पित्वी के धरातलो बायमंडल से अंत्रिक्ष में वापस लोटाने वाली विकरन की काईया करम सा 17 और 48 होती है इनका योग अगर आप देखने तो 65 होता है तो बापस लोटाना वाले काईयां उन 65 काईयों का संतुलन कर देती हैं जो सूर से पराप्त होती है और यह एपिदिभी का उस्मा वजट या उस्मा संतुलन कहते हैं अत्वा ठीक है ताबबान आप लोग सुनते रहते हैं टेंपरेचर बाईवंड संतुलन थैह को संतुलन थाOhens yellow को budget शिंवलthing इस ठान के गरम या ठंडा होने की डगरी में máपा जाता है और किसी भी स्थान पर बाईव का मन निमलिकत कारकेंवं द्वारा पे भावित होता है उस स्थान का अक्षांस क्याutable एक्षांस क्या इप समॉद्दर से उस्तून की उन्तुंगता क्या है, समुद्र से उसकी दूरी क्या है, बायू, सहिती का परिशंचर्ण, और कोसन, तथा ठंडी महासागरिय धाराओं की उपस्तिती, इस थानी ये कारक भी इसके लिए जिरमेंदार रहते हैं. तामान के वितरन की अगर हम बात करें, तो जन्वरी और जुलाई के तामान के वितरन का इध्यन करके, हम पूरे विसके तामान के वितरन की बारे में जान सकते हैं. किसे जन्वरी और जुलाई और माजचितों पर ताबमान वितरत सामनता समताप रेखाओं की मतस्तिता साते हैं और यह होगा रेखाओती जो समान तामान वाली स्थानुक जोड़ती है विश्वद रेखी महासागरों पर ताबमान 27 डिग्री सेंटीगेट से देखोता है और सरवादिक ताबांतार यूरेसिया महादीप के उत्री पूर्वी इच्छेत में पाया जाता है लगवग आप देखें कि स्थार डिग्री सेंटीगेट वो इसका मुखकारण महादुईपी एता है सबसे कम 3 डिग्री सेंटीगेट का ताबमान 20 डिग्री दच्छडी और 15 डिग्री उत्री अक्छांस के बीच आपको देखने को मिलेगा समताप रेखा की बात करें तो यह वह रेखा होती है जो समान ताबमान वाले इस्थानों को मिलाती है समताप रेखाओं तो था ताबमान के वितनर के निमल अक्छन है समताप रेखाएं पूर पश्चिन डिशा में अक्छांसों के लगवग समानंतर कीची जाती है और इसका कारण नहीं है कि एक ही अक्षानज पर सभी स्थानों पर एक ही मात्रा में सुर्या तप प्राप्त होता है और तामान भी लगबग एक जैसा होता है जल और स्थान पर तामान भिन होता है और तटों पर समता पर रेखाए आग कस्मा जो मुड़ जाती है और दच्छडी गुलार्द में जल भाग अधिक होता है और वहां परतामान सम्मंदी विसमतायें कम पाई जाती है और इसके विपरी उत्री गुलार्द में जल भाग किरम कम और वहां परतामान सम्मंदी विसमतायें अधिक पाई जाती है इसकारण दच्छडी गुलार्द म एक दूसरे के निकट होती है तो ताब प्रवनता अधिक होती है इसके विपरीत यदी समताब रेखा एक दूसरे से दूर होती है तो ताब प्रवनता कम होती है इसमें उसने कटी बन दिये पिदेसों में तामान अधिक होता है और अतहा मूल वाली समताप रेखाएं उष्ट कटी बंद में होती हैं धुरवीय पिदेसों में ताबमान बहुत ही कम होता है और वहाँ पर कम मूल की समताप रेखाएं होती है संसार में अधिकान शेतरों के लिए जनवरी और जुलाई के महीने महीनों में ही निउन्तम और अधिक्तम ताबमान पाये जाता है यही कारण है कि ताबमान विसलेशन के लिए बहुदा इन्हीं दोनों महीनों को मारा जाता है जन्मरी को सब से कम और आप देखेंगे जुलाई को सब से जानदा तापांतर अधिक्तम और निउन्तम ताबमान क कहते हैं एक बार्षिक तापांतर सुनते हैं जिस पिकार दिन और रात के तामान में अंतर होता है उसी पिकार गिरिस्म और सी तरीक्तू के तामान में भी अंतर होता है और किसी इस्थान के सबसे गरम और सबसे ठंडे महीने के मध्यान मध्यमान तामान के अंतर को ही बार्ष स्थान पर होता है। और किसी भी स्थान विसेश के ओसद तापकरण से के ओसद तापकरण के अंतर को हम लोग तापी विसंगती कहते हैं। तो सब से पहले बायू दाप के बारे में बात कर लेते हैं। माद सम्तल से बायू मंदल की अंतिम सीमा तक एक एकाई छे तल के बायू स्थम में के भार को हम लोग बायू मंदल यह दाप कह देते हैं सामाने दसावों में समुद्र तल पर बायू दाप पारी के 46 cm सेंटी मीटर या साथ सो साथ मिली मीटर उंचे स्थम द्वारा पढ़ने वाले दाब होता है और बायू दाप को आप सभी आंदे के बैरो मीटर से मापते हैं और बायू मंडली ये दाप को मौस्वम के पूरा अनुमानों के लिए एक महत्कूर सूचक माना जाता है तो ये ब बैरो मीटर कई बार कूच लिए है बायू दाप को किस से मापते हैं बैरो मीटर ते बायू मंडल। बायू दाव मापी काई आप देखेंगे यह तोरी सेली के द्वारा अभिस्कारक इसके रहे है नी दरब बायू दाव मापी लूसीन विडाई सके बायू दाव उचाई के साथ तीबता से घठता है और यह यह रास दरपितिक 10 मीटर की उचाई पर एक मिलीवार होता है और 10 किलो मीटर की उचाई पर आप देखें कि 265 मिलीवार बायू दाव और माइनस 49.70 degree सेंटिगिट मानकाब मान होता है वह कलपित रेखाएं जो समदर तल के बराबर घटाए हुए समान बाइवदाब बाले स्थानों को मिलाती है और वहले इसवार या समदाब रेखाएं कहते है बाइवदाब को मांचित पर समदाब रेखाएं द्वारा द्रसाए जाता है दूरी के पिती काई पर दाब के घटने को दाब परबनता कहते हैं और जब सम्दाब रीखा एक दूसरे के पास होती है तो दाब परबनता आधिक होती है और फ़लंतु जब सम्दाब रीखा है एक दूसरे से दूर होती है तो दाब परबनता कम ह और दूरी के संदर में दा परिवर्तन की दर दाफ रवनता है फिद्वी के धरातल बाचार वाई दाप पेटी आभी आप लोगोने सुनी होंगी होती है कौन को सी इन में आप देखेंगे तो विश्मत रेखिये निमनेद वाई दाप पेटी सुनाय या निसुनाय और यह सूर के करने लमबद पढ़ती है और जिसके कारण ताबमान हमेशा उंचा बना रहता है ठीक है और इस कटी बंद में धार आतालिये छेति पर अपने नहीं चलती है बलकि अधिक ताबमान के कारण बायु भाहल की होकर उठती है और समानी धाराओं का जिनम होता है इसलिए इस कटीवंद को सांथ कटीवंद या डोल डरम भी कहते हैं हम लोग ठीक है तो यह भी आप रखेगा यह आप देखें विश्वत निमन और फिल आप यहां देखेंगे उपूश निमन उपधुर्विय और धुर्विय उच इस तरह इस तरह जाई हो धुर्विय उच पादिक होता है जो बायू को पितवी के पेश्ट से परेद धकेलती है और इसका आरण भी यहां पर बायुदाब कम होता है एक उपो उच्च बायुदाब पाता है एक ठीक है उत्तरी तथा दथिडी गुलाद में अगर क्रमसा करक और मखरी खाओं से 35 डिगरी अक्छांस पेटियां पाई जाती है और यहां उच्च बायुदाब होने की दो कारण है एक तो बिस्वत रेखा रेखिये कटी बंद से गरम होकर उठने वाली वायू ठंडी और भारी होकर करक रेखाओं मकर रेखाओं से 35 डिगरी अक्छांसों के बीच नीचे उतरती है और उच्च बायुदाब उत्पन करती है और दूसरा कारण है इसमें पिथवी के देरेगती के कारण उब्दूर्विये छेत्रों से बायू बिसाल लासिया करक तथा मकर रेखाओं से 35 डिगरी अक्छांसों के बीच एकत्तित होती है और जिससे यहां पर उच्च बायुदाब उत्प अक्छांस कहते हैं इस कारण यह मद्द योग में यूरोब में खेती के लिए पश्मी द्वीब समू से में पाल दार जल्यानों में लाग कर घोड़े भेजा जाते थे और इस जल्यानों को इन अक्छांसों के भी बायू सांत रहने के कारण आंगे बढ़ने में कटना ही हो क्रमसा आर्केटिक और अंटार्केटिक विर्तों के बीच निमन बाईदाब की पेटियां पाई जाती हैं जिसे उपधुर्विये निमन बाईदाब पेटि कहते हैं धुर्विये उच बाईदाब हो जाती हैं यह 80 डिगरी उत्री और दच्छिडी अक्छांस के उपरी और बायुदाब में छेतिज बिसमताओं के कारण हवा उच बायुदाब से निमने बायुदाब छेत की उर्प बहती हैं और छेतिरूप से इस गती सील हवा को ही हम लोग पवन नाम दे देते हैं उर्दवादर दिसा में गती सील हवा को बायुदारा कहते हैं और यादी पिथवी स्थिर होती है तो उसका धरातल समतल होता और पवन उच वायुदाब बाले छेत्रों से सीधे निमने वायुदाब बाले छेत्रों की ओर समदाब रेखाओं पर समकॉन बनाती हुई चलती परंतु बास्तविक इस्तिती यह है कि पिथवी अपने भूडन कर रही है और उसका धरातल समतल नहीं है और अतापवन कई कारणों से के प्रभाव प्रवावधीन अपनी दिशा में परिवर्थन करती हुई चलती है यह कारण ने दाप्रवणता बल कोरियोलिस प्रभाव अपकेंद्रिय तुरन और क्या है भू करसंड घरसंड अगर हम लोग कोरियोलिस प्रभाव की बात करें तो पित्वी के घुडन के कारण पावने अपनी मोल दिशा में बिच्छेपित हो जाती है और इसे कोरियोलिस बल कहते हैं इनका नाम फ्रांसीसी विग्यानिक के नाम पर पड़ा है जिसने सबसे पहले इस बल की प्रभाव अधीन उत्री गुलाद में पबने दाहिनी और और दच्री गुलाद में आप देखेंगी बाई और मोड जाती है और इस बिच्छेप को फैरल नाम अग विग्यानिक ने से दिकिया था इसे फैरल का नियम कहते है और इसे बाई जी वैलिट नियम द्वारा ही भी समझा जा सकता है वाज फैक नियम के अनुसार यदि कोई व्यक्ति उत्री गुलाद में पबन की और पीट करके खड़ा हो तो उच्छे दाप उसके दाई और निमने दाप उसके बाई और होता है और दच्री गुलाद में इसकिति इसके ठीक विपृरीत हो जाती है कोरियो लिस बल के सिधार समानुपात में बढ़ता या धुर्मों परी इस रवादि को विश्वद भेष्ट पर अनुपस्तित हूतां यानी धुर्मों परावनों की दिसा में एधिक्तम विचेप और विश्वद रेभा पर बाथ दिखे, पवनों के रिखाउं कि सम्कौण देख हो गी आधिक होगी खबनों का वेक उथिक होगा और पवनों की दिष्वावी अधिक विच्छेपित होगी इन दो बलों के एक दूसरे से समकोर्ण पर होने की कारण निमने दाब छेत्रों में पवने इसी के इर्दगर बहती हैं विस्वत ब्रत पर कोरियोलिस बल सुने होता है और पवन समदाब रिखाओं के समकोर्ण पर बहती है और निम्ने दाव छे तो अधिक गहन होने के वज़ा पूरित हो जाता है और यही कारणे कि विश्वत वेत के निकट उस्टे कटी बंदिये चक्वाद नहीं बनते हैं और पवन निम्ने पिकार के होते हैं पिछलेत पवन, मौसिमी पवन और इस्थानी पवन नाम को याद रखिएगा आंगे बात करते हैं हम लोग अगर पिछलित पवन की बात करें तो पिथवी के विस्टत छेतप पर एक ही दिशा में वरस भर वाहने वाली पवनों को हम लोग पिछलित पवने या फिश्थाई पवने भी कहते हैं और इस्थाई पबने एक बायूदाब बायू भार कटीवंद से दूसरे बायू भार कटीवंद की नेवित रूप से चला करती हैं और इसके उधारन है पच्छुआ पबन, व्यापारिक पबन और धोर्विय पबन अगर पच्छुआ पबन की बात करें तो दोनों कोल आदों में ओपोष्ण उच बायूदाब पर टीवंदों से ओधोर्विय निमने बायूदाब कर टीवंदों की ओर चलने वाली इस्थाई अवा को इनकी पश्चिम दिसा के कारण पच्छुआ पबन कहा जाता है दुनाओ चलाते हैं उन लोगों दोरा ब्यापारिक पबने लगवक तीस डिगरी उत्री और दच्छिडी अक्छांसों के छित्रों या उपोष्ण उच बायूदाब कर टीवंदों से भूंबद रेखिये निमने बायूदाब कर टीवंदों की ओर दोनों गोलादों में ब भी ये पबन की नाम से जानते हैं और उत्री गोलाद में इनकी दिशा उत्तरपूर से दच्छिण पश्चिम की ओर होती है और दच्छिग गोलाद में आप देखेंगे दच्छिण पूर से उत्तरपश्चिम की ओर होती है तो यहने भी आप लोग याद रखेगा इस्था फिरो एरजिंटेना, फियावजिम, ब्राजील, नार्दर, सहित्रा जमीरिका, नौर्टी, सहित्रा जमीरिका, पॉनेंटी, दच्छड अफिका, पैपागायों, मेक्सको, मेच्टेल, उत्री एटिली, नेवाडोस, एक्वाडोर, विली विली, ऑस्टेलिया, सिस्टान, सीष आपकी मौसम, मौसमी पपने हो गए, मौसम या समय के परिवर्तन के साथ जिन पवनों की दिसा बदल जाती है ना, उन्हें हम लोग मौसमी पवने कहते, जैसे मानसोनी पवन हो गई, समुद्री समी हो गया, समुद्री समुद्री की बात करें तो उसमा के आउसोसन, और समुद्र अपेक्षा के ठंडे रहते हैं और इन में आप देखेंगे उच्छे बायुदा बना रहता है और इसे क्या होता है कि समुद्र से समुद्र की तरफ होने का समी प्रभावित होती है यह भी याद रखेगा इस्थानिय पपनों के बारे में बात करें तो पिरमुग ग अधिमेरिका और कनाडा के में रौकी परवत सेडी में पूर भी ढाल के साथ चलने वाली गरम उस्थान चिनोक और यह पबन रौकी परवत के पूर्व के पसूपालकों के लिए बड़ा ही लाब दाए कि क्योंकि सीतकाल के अधिकान सौधी में यह बरफ कूप पगलाकर च इसके प्रभावों से बरपिगल जाती है और पसू चाराकों के लिए चारागा मिल जाते हैं इसके प्रभावों से अंगूर जल पक जाते हैं हर्मटन या सहारा रेकिस्तान से उत्तरपूर्द दिसा में चलने वाली यह गरम उसुस का हवाय यह पबन सहारा से गिनी तट के की और बहती है और गिनी तट पर इसे डॉक्टर हवावी कहते हैं सिराकों या सहारा मरस्तर से भूमत सागर की और बहने वाली धूल से लदी गरम हवाय यह भूमत सागर पार करती है तो आद्ध हो जाती हो और इटली पहुंच जाती है इसके अन नाम है इस्थानिये नाम में खमसिन मिस्स में गिवीली ये लीविया में चीली ट्यूनिसिया में लिष्ट मेडिया में सिराकों इटली में लेवेक इस्पैन में सिमूस ये अरब रेकिस्थान में बहने वाली गरम होसुस खाबा है बलेक रोलर या उत्री अमेरिका के विसाल मैदान में दच्छडी पर और裡面 र्ष्मीं तेस्थ धूलबली चलने वाली बिग फिल्डर यह और विक्टोरिया प्रांद में चलने वादी गरवल्सक अब यह न्यूजी लेंड में उच्छे परतों में से उतरने वाली गरम और सुस्कावाई सांबल यह एराक और फारस की खाड़ी में चलने वाली गरम और सुस्कावाई सांटा आना यह दच्छेड कैलिफॉर्णिया में सांटा आना घाटी में चलने वाली गरम और सुस्कावाई है कुछ अन अन एक गरम हमाई है यहाई देख लिए फिर आंगे हम लोग बढ़ते हैं नाव हो गया इस्थान ट्रेय मॉंटेंड यह मदी उरुप में आयाला फ्रांसे में बरगस यह दच्छडपीका में सुखोवे रूस और कजाकिस्तान में बगो फिलिपेंस और दूई सम यह तपाको की खेती को काफी नुकसान पहुंचाती है जेट फिर बाहा के बारे में आपने सुना है जो मंडल की उपरी परत में बहुत ही तेज गती से चले वाले सक्रे नलीका कार विसरपई पवन प्रवा को हम लोग जेट प्रवा कहते हैं चेक से लिकर बारे किलो मीटर की उचाई पर 15 से पूर की ओर प्रवाहित होती है और यह दोनों गोलाल में पाय जाता है परंतु उत्री गोलाल में अधिक सक्ति साली होता है और इसमें आप देखेंगे 120 किलो मीटर पिती घंटा से चलती है और जेट प्रवाब बायु रासियों के बारे में भी आप लग कौने सुना होगा बायू रासियान बायु मंदल का वो है विसाल और विश्तित भाग जिसमें तामाण और एतजिता के बहुत तिक लक्षन गजी। 36 दिसा में समरूप हो बायू रासी कहलाती है समनता बायू रासी सेक्रों कलियो मीटर तक विस्तित होती है एक बायू रासी में कई परतें भी होती है जो एक दूसरे एक उपर 36 दिसा में फैली होती है पितेक परत में बायू की तामान और आदिताव की स्तिती लगवक समान होती है यह जल बायू और मौसम के अध्यन से समंद में मात्पून भूमिका भी निबाती है वताग भी आप लोगों न सना होगा जब दो भिन पिकार की बायू रासिया मिलती है तो उनके मद्द सीमा चेत को बत वताग कहते हैं वताग चार पिकार की होते हैं एक तो सीत बताग उशन बताग अचर बताग और अधी विशन बताग अगर सीत वतागी की बात करें तो जब सीतल बभारी बायू आकरमक रोप से उशन बायू रासियों को उपर धकेलती हैं और इस संपरक की छेत को हम लोग वताग कहते हैं क्या कहते हैं वताग कहते हैं अगर उष्ण वताग की बात करें तो यदी गरम बायू रासियां आक्रमा क्रोप्स में ठंडी बायू रासियों के ऊपर चड़ती हैं तो इस संपर्ग की छित को हम लोग उष्ण वताग के कहते हैं अचर वताग की अगर बात करें हम लोग तो ज आईसे बातायक को अधीवर्ष्ट बाताग के कहते हैं वाताग मद्ध अक्चांसों में ही सीमत होते हैं ति बवायू बता track मन परवन्ता इनकी विष्द सता है और यह सीकारान बायू उपर उठती है वो बहल मोंटे है और बरसा भी होती है वही रोशन कति बैंद वन क्कटप बेचकवाद तिये बायूप विडालियां जो उच्ण कटीबंद से दूर मद्वा उच अक्छांसों में विक्सित होती हैं उन्हें बही रूष्ण या स्थीतोष्ण कटीबंद ये चकवाद कहते हैं मद्व तथा उच अक्षासों में जिन छित्रों में जिस छित्र से गुजरते हैं वहां मोसम संबंदी अवस्थाओं में अचानक तेजी से बदला होता है। गड़ी की सुईयों के विफ्रीद चक्वातिये परीशंचन करती हैं और इस चक्वातिये प्रवासि बही रोष्न कटी बन दिये चक्वाद बिक्सित होता है और जिसमें एक उश्न वाताग एक सीत वाताग होता है। पूरी तरह से ढख लेते हैं यह कोश्न वाई उपर उठती है और इसका भूतल से कोई संपर्क नहीं रहता है। अधी विष्ट बाताग बनता है और चकवात धीरी धीरे छीन हो जाते हैं प्रभावीन हो जाते हैं। उश्न कटी बन्दिय चकवात आकरमक तूफान हैं जिनकी उत्पति उश्न कटी बन्दिय छेतरों के महासागरों पर होती है। और ये तटीय चेतरों की तरफ गती सील होते हैं और ये चकवात आकरमक पवनों के कारण विस्तत बिनास अत्यदेग बरसा तूफान लाते हैं। और ये चकवात विधवन से प्राक्तिक आपदाओं में इसे एक हैं। और ये चकवात अटलांटिक महासागर में हरीकेन के नाम से। पश्मी पिसांत महासागरों में टाइपून के नाम से। पश्मी औस टेलिया में आप देखते हैं बिली बिलीच के नाम से इसे आप जानते हैं। फिर आपकी उश्निकटी बंदी है चकवाद, उश्निकटी बंदी है महा सागरों में उत्पन विक्सित होते हैं, इनकी उत्पत्ती विकास के लिए अन्कूल परिस्तिती होनी चाहिए, देहत समुदरी सतय है, जहां तापमाल 27 डिग्री से अधग हो, कौरियोलिस बलका होना, उर्दवाधर पवनों की गती में अंतरकम होना, कमजोर निम्नदाप छित होना, समुदरी तल तंत का पर उपरी अफसरन होना, चकवाद को अधिक बिध्वन्स करने वाली उर्जा, संगरन पिक्क्रिया द्वारा, उच्च कपासी इस्तर मेगों से प्राप्त होती है, इस तूफान के केंद को घेर लेती है, समुद से लगाता राध्यता की आपूर्ती से ये तूफान अधिक प्रवल होते हैं, और इस थाल पर पहुंचका राध्यता की आपूर्ती रोख जाती है, और इस छीन वो कतमात हो जाते हैं, ये चकवाद आप देखेंगे तो प्रया 20 दिग्री उत्री अक्षान से गुजरते हैं, उनकी दिशा अनिश्चेत होती है, ये अधिक विध्वन सक होते हैं, और सुनते रहते हैं कि ये चकवाद आया हुआ है, वाय स्थान जहां से ऊष्ण कटी बंदी है, चकवाद तट को पार करके जमीर पपहों उसते हैं, चकव इसके उत्पती जल और स्थल दोनों पर होती है, इसके उत्पती केवल समुद्रों में होती है, और स्थल ये भागों में पहुंचने पर नश्ट हो जाता है, इसका प्रभाव उच्षित बिस्तित होता है, इसका प्रभाव उच्षित बहीश रूष्ण कटी बंदी की या पश्रमी पवनों के साथ, पश्रं से पूरु की दिशा में चलता है, या पूरु से पश्रन दिशा में चलता है, यानि ब्याबारीक पवनों की अनुगवन करता है, तो ये भी याद रखेगा. फिर आदिता भी सुनते रहते हैं, बायू मंडल में उपस्ते जलबास्ट बायू मंडल की आदिता कहलाता है, यह तीन तरह की होती है, निर्पेक्च आदिता, बायू की पिती इकाई आयतन में विद्मान जलबास्ट की मात्रा को निर्पेक्च आदिता कहते हैं, इसे ग्राम तथा उसी ताब पर उसी बाईयू की जल्बास्प धारण करने की छम्ता की अन्पात को आप नौग की अटरा, और बायू के तामान पर निर्भर करता है और इसे पितीसत में हम लोग बैक्ट करते हैं बायू में जलवास की मातर आधिक होने पर सापेक चाधिता आधिक होती है और बायू के तामान कम होने पर सापेक चाधिता बढ़ जाती है और तामान बढ़ जाने पर सापेक चादिता कम हो जाती है संतरत बायू की सापेक चादिता 100% होती है 45% सापेक चादिता मनुस्थ के लिए सबसे अधिक आरामदायक होती है संगहनन सुने हो जल की गेसी अवस्था की तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होने की क्रिया को संगहन करते हैं इस दो कारकों पर नर्वार करते हैं ताबमान में कमी पर और बायू की साफिक छादिता पर ओसांग सुने हो बायू के जिस तामान पर जल अपनी गैसी अवस्था से तरल या ठोस अवस्था में परिवर्थित होता है उसे ओसांग कहते हैं ओसांग पर बायू संतरप्त हो जाती है और उसकी साफिक्षा देता 100% हो जाती है ओस पढ़ने के लिए ओसांग का हेमांग 0 degree centigrade से उपर होना चाहिए पाला ओ तो साल सुने हो आप कहते हैं पाला पढ़ रहा है जब ओसांग हेमांग से नीचे होता है और ओस के स्थान पर पाला पड़ता है कोहरा सुने हो आज बहुत कोहरा है तो बायू मंडल की निचली परतों में एकत्य धूल कर धुएं के रज और संगनित जल फिड़नों को कोहरा कहते हैं पाथ होंग से नीचे बायू के तामान कम हुने के पर कुईरा करने बार होता है और इसे द्रस्ता एक किलो मीटर से कम होती है और धुंद आप लोग ने सुना आ है आज बड़ा धुंद लगा हलके फुल की कुहरे को कुहासा या धुन्द कहते हैं और इसकी दिस्ता ये किलोमीटर से अधिक किन्तु किलो, दो किलोमीटर से कम होती है तो ये भी सुनिए बादल सुने हो, बादल मुखता हवा की रुद्धोस्न पिक्रिया दोरा ठंडे होने पर उसमें ताबमान के उसांग से नीचे गिरने से बनते हैं और ये अल्प घनत के कारें बाइव मुडल में तैरते हैं और रूप के अधर पर बादल निम्निपकार को होते हैं पच्छा बादल, इसका निर्माट आठ हजार से बारा हजार मीटर की उचाई पर होता है ये पतले और बिखरे हुए बादल होते हैं जो पंक के समान आपको दिखेंगे ये हमेशा सफिद रंग के होते हैं कपासी बादल, यह रोई के समान देखते हैं और ये आप देखेंगे 4000 से 6000 मीटर की उचाई पर बनते हैं ये छितरे और इदाय उदर विकरे दिखाई देते हैं ये चप्टे आधार वाले होते हैं वो सीस गुमदा नुमा होता है इसका इस तरी बादल ये परददार चादर जैसे लगते हैं या दिकांस या पूर्ण आकास को ढखे रहते हैं और ये दो या तीन किलो मीटर की उचाई पर पाए जाते हैं इसमें सतत घर बर्षन के गुण होते हैं ये बादल सामनता है या तो उश्मा के द्वारा इहरास या अलग-अलग तामानों पर हपा के आपास में मिस्तित होने से बनते हैं बर्षा बादल बर्षा बादल काली गहरे सलेटी रंग के होते हैं या मद इस तरों या पितवी के सताई के काफी नजदी को बनते हैं इस सूर की केनों के लिए बहुत ही अफ़ार दर्सी होती हैं कभी-कभी बादल इतनी कम उचाई पर होते हैं इस सताई से कुछ छूते पिती थूते हैं इस चार मूल रूप से बादल मिलकर नमलिकत रूपों के बादल का निर्मान करते हैं उचे बादल पक्चाव पक्चाव इस तरी पक्चाव कपासी मद उचाई के बादल इस तरी मद है और कपासी मद कमुचाई वादल वाल, इस्तरी वर्सा वादल, और कपासी वादल, नेफो इसको बादलों की दिसाओ गती हुम आपने वाला यंत होता है, नेफो इसको, बर्सा, जब जलवास की बुने, जल की रूम में पिती भी पर गिरती है, उसे हम लोग बर्सा कहते हैं, बर्सा वाली बायू भी गरम हो जाती है, बायू गरम होकर फैलती है, और हलकी हो जाती है, और यह हलकी बायू उपर उठने लगती है, और समभनी धाराओं का निर्बान करती है, उपर जाकर यह बायू ठंडी हो जाती है, इसमें उपस्ते जलवास्त का संगनन यानी की बर्साद ह हो जाती है और संगरन से कपासी में बनते हैं जिससे घंहोर वर्सा होती है इसे ही आप लोग संभाईनी बर्सा कहते हैं परवत कृत बर्सा जब जलवास्प से लदी हुई गरम बायू किसी परवत या पठार की ढहलान के साथ ऊपर चड़ना पड़ता है तो वह बायू ठंड कि बड़ते हैं बर्सप जलवास्प के संगरने के बार नमी की मुख्त होने की सवस्था को कि रवस्था को हम लोग बर्सण कहते हैं या द्रभ या ठोस अवस्था में होसकता है और बर्सं जब पानी की रूम में होता है तो ऊसे बर्सा कहते हैं और जा तामान धीरो डिग Kathryn सेल्सियस से कम होता है तो तब बर्सन हिम तुलों के रूम में होता है जिसे हिम पात कहते हैं नमी सट कोडियर रवों के रूम में निर्मुक्त होता है बर्सा और इबं हिम पात के अतरिक बर्सन के दूसरे पिकार सहीं विष्टी और करका पात है कभी-कभी बर्सा की बूम न खटनी पर्तों से फूकर गुजरती है बादल फटना भी आप लोगे सुना होगा कि बादल फट गया इसका मतलब होता है कि भारी तूफान के साथ आथाधारन रूप से भारी बरसाद होना जिसके उम्मीद ही आपने नहीं की थी तो आप कह देते हैं कि बरसा हो गई इसके केंद में आप देखें कि कम दाप की स्थापना होने पर बाहर की और दाप बढ़ता जाता है समझ रहे हैं तो यह भी याद रखें इसमें अगर आप देखें तो निम्न दाप के चारों तरफ पवनों का परी करमड चकवादी परी संचैन कहलाता है प्रया निम्न दा में घडी की सुईयों के विपरीत होती है और दचीर गुलाद में आप देखें तो घडी सुई की दिसाग में होती है टॉर्नेडो हरीकें टाइपून चकवाद के ही उदारने और पिती चकवाद की बात करें तो चकवाद के उल्टा हो गया जब केंद में दाव अधिक होत होता है और उच दाव छेत्रों में बायू का तलन होगा धरातल पर अपसरित होती होगी और इसमें आप देखेंगे वताग का अभा होता है और पिती चकवाद में बायू की दिसा उत्री गुलाद में घडी की सुईयों के अनकूल और दच्छरी गुलाद में आप देखें गड़ी की सुईयों के विपरीत होती है ठीक है तो चकवाद में हवा केंदर की तरफ आती है उपर उठकर ठंडी होती है और बरसा कराती है जबकि पिती चकवाद में मौसम साफ होता है चकवाद और पिती चकवाद में पावनों की दिशा का प्यार बात करें दाप पदिती हो गई केंदों में दाप की दिशा हो गई पावनों की दिशा का इसमें उत्री गोलाद दचली गोलाद में जैसे चक बात निमन बायु दाप रहता है घडी की सुई की घडी की सुई की दिशा के विपरीत दिशा के इसमें अगर देखें तो घड़ी की सुः की घड़ी की दिशा की नरूप होता है तो यह याद रख सकते हैं आप कोई बड़ी बात नहीं है तडित जंजा या टॉड नेडो जिसे कहते हैं या भेंकर विध्वनसक अल्फ कालीन इस्थानी तूफान है या पेक्चा कित कम छितफल तक ही सिमित रहता है और तडित जंजा ऊचनित आदे दिनों में प्रवल संभहन के कारण उत्पन होते हैं तडित जंजा एक पूर्ण विक्सित कपासी वर्सी में है जो गरजवा विजली उत्पन करते हैं और जब यह बादल अधिक उचाई तक चले जाते हैं तो जहां तामाज सोनने से कम हो रहता है और इसे एक ओले बनते हैं ओला विष्टी होती है और आदेता कम होने पर यह तडित जंजा धूल भरी आनिया लाते हैं और तडित जंजा की विशिस्ता उष्ण बायू की पिरवल उर्द पिरवा है जिसके कारण बागलों का आकार बरता है और यह अधिक उचाई तक महुचते हैं इसके कारण बर्सरन होता है भयानक तडित जंजा में कभी-कभी वायू आक्रमक रूप में हाती के सून की तरह सरफिल और रोहन करती है और इससे केंद पर अतेंद कम बायूदाब होता है और यह ब्यापक रूप से भायंकर बिनासकारी होते हैं और इस परीगटना को टॉर्नेडो कहते हैं और टॉर् जल इस थम कहते हैं और यह जल इस थल दोनों में उत्पन होता है और इसमें इस थलिये हवाओं कभी 325 किलो मीटर पिती घंटा होता है ठीक है ऑस्ट्रिलिया और सेवदराज अमेरिका के मिसिसीपी इलाकी में इस तूफान को हम लोग टॉर्नेडो कहते हैं हरीकेन भी आप 121 किलो मीटर पिती घंटा तो यह भी याद रखिएगा टाएफुन की बात करें तो पिसाथ महासागर में उठनेवाला और चीन सागर में चलनेवाला एक कटी बंद चकवाद को टाएफून कहते हैं इसकी गती 160 किलो मीटर पिती घंटा होती है यह आपकी कुछ भी क्या है? इतना याद रखियेगा ठीक है? और आपके पाश छंता है तो आप सब कुछ याद रखियेगा। रबड में थाइलेंड पहले पर, मलेसिया दूसरे पर, इंडोनेसिया तीसरे पर, तमाकु चीन और पहले पर, USA दूसरे पर, भारत तीसरे पर, कहबार, ब्राजील पहले पर, कोलंबिया दूसरे पर, इंडोनेसिया तीसरे पर, तेहलन में ब्राजील पहले पर, चीन दूसरे बारत तीसरे पर ये 2020 के हिसाब से हैं ठीक है बदलते रहते हैं याद रख सकते हैं आम लोगे बिस्कुइक प्रमुक खनेज उत्पादक देस हो गया इसमें भी उसी तरह से आप ले याद रख सकते हैं लोहा पेहले पर चील लोहा में आस्टेली आ दूसरे पर बिराजिल ती पर जस्ता आप देखेंगे चाइना पहले पर पेरू दूसरे पर ऑस्टिलिया दूसरे पर सोना में आप देखेंगे चाइना पहले पर ऑस्टिलिया दूसरे पर रूस दूसरे पर चांदी में आप देखेंगे तो मैक्सिको पहले पर चाइना दूसरे पर पेरू दूसरे पर कोईला में चीन पहले पर, USA दूसरे पर, भारत तीसरे पर इवरे नियब में अगर देखें आप लोग तो कजाकिस्तान दूसरे पर, पहले पर कनाडा दूसरे पर, औस्टिलिया तीसरे पर, खनेश तेल में साओधे एरब पहले पर, USA दूसरे पर, रूस तीसरे पर प्राक्तिक ग्यस में USA पहले पर, रूस दूसरे पर, इरान दूसरे पर, अबरक में चाइना पहले पर, USA दूसरे पर, मेडा गासकर दूसरे पर, हीरा में रूस पहले पर, वोसवाना दूसरे पर, कडाना दूसरे पर, क्रोमियम में दच्छड अपीका पहले पर, कजाकिस्ता दूसरे पर भारत तीसरे पर है कैडमियम में चाइना पहले पर दच्छिड कोरिया दूसरे पर जापान तीसरे पर है निकल में इंडोनेसिया पहले पर फिलिपेंस दूसरे पर रूस तीसरे पर है फिलेटेनियम में दच्छ रफी का पहले पर रूस दूसरे पर जेंबामबे तीसरे पर एलूनीमीनियम में चाइना पहले पर रूस दूसरे पर भारत तीसरे पर तो यह भी अब लोग याद रखेगा बिसके प्रमुख बीनिर्मार उद्देव हो गए जैसे उद्देव हो गया उत्पादक देश हो गया जैसे सूती बस्त उद्देव की बात करें बेटेन भारत चीन रूस लोह इस पात उद्देव की तो सहिवतराज अमेरिका हो गया यूकरेन हो गया जापान रूस उनी बस्त में आप देखेंगे जापान सहिवतराज अमेरि रसाइन उद्यउ का में आप देखेंगे जर्मनी गेट वेटीन नाइट ओजन उपकर वरणाग में उपार्णा जापन भारतो फॉस्पीर्ट में आप देखेंगे वरणाग मैं सन्थ प्राइठ ऑस्टेलिया इक शरीवं इनसे questions आते रहें काफी आते हैं और काफी आते हैं समझ रहें काफी आने का मतलब तो इनहें आप लोग जरूर याद रखिएगा इनसे questions आते हैं और आने चाहिए मेरा विजहे से मानना है कि अखेर हम लोग विश्त के प्रमुक उद्दोगिक नगरुन की बाफ करें और इनसे क्या रहता है कि कई बार questions आपका पूँच भी लिया है तो आपको screen के सामने आपको दिखाई भी दे रहे है जैसे माल लेजे यह आपका हो गया क्या Wellfast एकाय के लिए चर्च थे जहाज उद्देव के लिए बरगिंबम बर्मिंगम बर्मिंगम ए लोहा और इसपात उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द ऐसे हैं कि बैम ाउठ जहाज निर्माड के लिए पिसिद्ध से फील्ड बेटर्ण में हैं यह कैंची ओ छुरी के लिए कापे फिसिद्ध बैरे बैनेस एकाज के लिए क्लिए वैलिंगोंग्टन डेरि उधियों लिए धाकाव कालीन उद्धियों के लिए नगोया जहाद निर्माद सुती बस्ति के लिए फिर आप डेखेंगे चैली या चैली आउस्त के लिए डेट्राइट ए अउटो मूबाईल के लिए ग्लासगो जहाल निर्माड के लिए, हॉलीबूड फिलेम उद्धेवक के लिए, और फॉर आप देखेंगे। कंसास इमास उद्ध्यों के लिए, कियू इंजिनिरिंग उद्ध्यों के लिए, मैंचेश्टर, सूती बस्त उद्ध्यों के लिए, फिलार डेलफिया, लोको मॉटिव के लिए, पीटर स्पार्ग, लुहा इस पात के लिए, सेटल, इबायू उद्ध्यान के लिए, बायू य पूछ यहाँ क्या है एक बिस्की प्रमुख जंजातिया है इनसे भी कुश्चन पूछ लेता है एक जंजाती हो गई उनकी सम्मंदित चलत हो गए जैसे आपका एक ग्रीनलन का ग्रीनलेंड और कनाड़ा से सम्मंदित है खिरगीज इमदेशिया माओरी न्यूजिलेंड मसाई पूर्वियपी का केनिया बिद्रास स्रीलंका नेग्रो मद्धपी का सेमांग मलेशिया बुकाधीर साइविरिया आयनू जापान बुसमेन कालाहरी मरूस्थल बोस्वाना में रेड इंडियन उत्री अमेरिका कनाड़ा में पेग्मीज कांगो बेशन में वोरो ब्राजील में इंका था तच्छडी अफिका में हैदा अमेरिका में फिर आप देखेंगे आपका है यह क्या है यह आपका रेड इंडियन और हैदा तार तार एसाइविरिया में बद्रो ए अरब में पफुआ पफुआ आंस नियूगिनी में याकू टॉंड्रा फिलिस में जुलो नैटाल प्रांद दच्छी अफिका में विस्त की प्रमुक बनसपति हैं इन्हें भी याद रखिएगा जैसे आप हाइग्रोफाइट दल्दली भूमी रेखिय आदिता वाली बनसपति है जेरोफाइट ये उश्न कटी बन्दी है मरूस थली है छेत्रों की बनसपति है हाइड्रोफाइट ये जल पिलावित छेत्रों की बनसपति है मैसोफाइट ये सीतोश्न कटी बन्दी है छेत्रों की बनस्पती है हैलोफाइट नमकिन छेत में पाई जाने वाली बनस्पती है लेओफाइट एकड़ी चाट्टानों में उगने वाली एक तरसे बनस्पती है ठीक है यह जो आपका यहां भी याद रिखिए कविलाई मानवाँ के कुछ पिरमुखावास जैसे ओल हो गया यह यह काकिसत परवर्टी है और मरुष थलिये चित्रों में पाई जाने वाली जो मानव पर जाती है ना तंबू नमा आवास बनाती है और यह लकड़ी के ऊपर चमड़ा मढ़कर वित्ता का धाची में बना होता है ठीक है तो यह भी याद रखेगा और फिर इगलू यह टुंड अफिका के वान टू और काफिर तथा नेटाल दच्छड अफिका के जुलू पर जाती हों द्वारा घहां से निर्वित मानव दिवास होता है तिपी यह रौकी परवत अमेरिका के पूरी भागों में निवास करने वाले रेड इंडियनों द्वारा निर्मित तमू के आका इमानव आवास होता है ठीक है चलिए आंगी बात करते हैं इन्हें याद रखिये का लेकिन आप लोग ठीक है यह आपके क्या है विस्केप्रमुख भागोली को उपना जैसे आप दीखे कि एह है आपका साथ पहाड़ियों का नगर साथ पहाड़ियों का नगर रॉम को कहत रक्तबर्ण महिला रॉम को यहते हैं प्राचीन विस्की समराग्री यह रॉम को कहते हैं पश्मी का बेविलोन रॉम इटर्नल सिटी होली सिटी रॉम एंटिलीज कमोती क्यूबा को सुगर वाउत आप दा वर्ल्ड क्यूबा को गगन चुम्मी इमारतों का नंगत निवारिक को पल ओफ दा ओरियंट सिंगापुर को कोईटर सिटी फ्ला डेल्फिया को हवा वाला सहर गाइडन सिटी सिकागो को चीन का सोग हांगो नदी पिली नदी को नियंतर बहने वाली जनों का सहर कोईटो एकवाडोर को हर्मिट किंगडम कोरिया लेंड ओफ मॉर्निंग काम ए हुआप राइड लेंड और ओफ कंगारू ऑस्टेलिया लेंड गॉलन बूल अस्टेलिया लेंड ओफ थाउजन्द लेक्स फिनलेंड को किसे फिल लेंड लेंड में आप लोग सोचे कि आउस्टेलिया होगा याद रख याँ हँआ लेंड ओप मिडनाइट संद नॉर्वेगो, भूमत सागर का द्वार, जिब्राल्टर, हॉली लेंड, जेरूसलम, इस्राइल का, ग्रेनाइट सिटी, एवर्डीन, स्कोटलेंड, इम्राल्ड द्वीप, आरेलेंड, नील लदी के देन, मिस्सेको, एंपायर सिटी, निवार की जापन, लेंड ओप थन्डरवोल्ट, भूटान को, लेंड ओफ हैट एलिफेंट स, थाइलेंड को, लेंड अप दी थाउजन एलिफेंट स, लाऊश को, लेली का देश, कनाडा को, नेवर, नेवर लेंड, पेरी जॉप नॉर्थ को, हैरिंग पान्ट, एटलांटिक महसाग संसार की चत, पामीर का भठार, Venice of the world, Stockholm, Sweden गोरों की कबर, गिनी तट को, Land of Facts, Scotland, Cockpit of Europe, Belgium, City of Golden, Gate, Saint Francis को, सेवतराज अमेरिका सौफनील, मीनारों का सहर, Oxford को, इंगलेंड, दच्छन का बेटेंड, न्यूजिलेंड को अन्द महादीप, अफीका, स्वैडें, पेगोडा का देश, संसार की रोटी भंडार, संसार की रोटी भंडार, संसार का रोटी भंडार, फेरी जॉप, North America संसार का रोटी भंडार, साथ चापूंगों का नागर, मुंबई भारत, पूर्का मैंचेस्टर, ओसाका जापान को, फॉर्विडन शिटी, लिहासा तिब्बत को, इंगलेंड का बगीचा, केंट इंगलेंड को, भारत का बगीचा, वेंगलोर को, आसुगों का प्रवेस् स्थल को, ठीक है? पिलर्स ओफ हर्कियूलिस, इस्टेट्स ओफ जिब्राल्डर को, पवन्चक्रियों की भूमी, नीदरलेंड, हिंद महासागर का मौती, पूर्व का मौती, सिलिलंका को, सुकोमार कूलों का देश, जापान को, पूर्व का ग्रेट वेटन, जापान को, ठीक है? ये 20 के प्र पिलिस ओर बिलिंग्स गेट, लंदन इंग्लेंड में, ठीक है? और ग्राउंड केनियन ए अरी जोना, यूएसे में, जोकी हुई मीनार, पीसा, इटली में, मर्डेका पैलिस, जकार्ता, इंडोलिसिया में, पार्सिलीन टाबर, नानकिंग, चीन में, रेट इस्वायर, क्र साउज, साउज, बर्लिंग, जर्मनी में, कालोसियम, रॉम, इटली, कावा, मक्का, सौधी रब में, लोवर, एफिल, टाबर, पैरिस, फ्रांस में, फोटोला, लिहासत एकवत में, सुईट डेगन, पिगोडा, रंगूल, मियामार में, ब्राडवेट स्टीट, स्टेटी लिवर्टी, और एमपायर स्टेट वेल्डिंग, युनियार्ग, युसे में, राइट हाउस, फेंटागन, बॉसंग्टन, दीसी में, ओपेरा हाउस, सिडनी में, ठीक है, फिर आप देखेंगे, विसकी प्रमों भॉगुली खोजें हो गई, आर, एमन, एमन्डसन, नॉर् दच्छे धरब पर पहुंचने बाला पितम बैकती था, उन्नी सो ग्यारे में, रॉवर्ट पेरी, अमेरिका का था, उत्री धरब की खोज की थी, उन्नी सो ग्यारे में, कोलंबस, इटली का था, फश्चे में, दूइप समू, 1492 में, और दच्छे नमीका की 1498 में, इसने ख 1498 में, फर्दीनन्द दाल लेल पैप्स, सोईज नहत का निर्मार किया था, 1400 मापकरी, 1889 में, कैफलर जर्मन का था, ग्रहों का गती नियम हो जा था, 1600 में, लेंड वर्ग, ये पितम सोलो उडान पेरिश से निवार्ग तक, 1927 की, वास्कोडी गामा पुर्दगाली था, 1499 की बात है, फिर्ट ज, ये आप देखें, फिर्ट जॉप नांसेन, इसने देखा था पहली बात, 1888 में, खो जा था, फार्णार्डो मेगलन, देल कानो, और विसका बरमड इसने किया था, ए अटलांटिक की दच्छिन सिपरांत महसागर की कोच की थी इसने, ठीकर, बार् तस्मान, ये न्यूजिलेंड की 1442 में, उस्टेलिया की 1446 में, जैक कार्टियर, फ्रांस का था, कनाड़ा की कुछ की थी, कार्टेज, इसने का था, मेक्सको की 1569 में, तैसांद महागा सान, महसागर की नाम करन, मेगलन की नाम पर ही रखा गया है, ठीके, तो ये भी याद बहुगली खोजों के पुरुसाहन देने में, जिन चासकों ने प्रमुक भूमिका ने भाई, उनमें पुर्दगालों की राजकुमार, हरी रिद्दा, नैविगेटर, तथा, इसपैन की महरानी, इसावेल प्रमुक थी, उरोबासियों ने कमपास का गया अर्वों से सीखा था, ठीक है, बिस्त के महासागरों की बात करनें, तो पिसांत महासागरों गया, इसका चेथफल अगर आप से पूचे तो 16 करोड 57 लाग 23,740 बर किलोमीटर में खेला हुआ है, इसका सबसे गहरा इस्तान है मेरियान अगर्द, 11,022 मीटर है, अटलांटिक महासागर, इसका चेथफल पूचे तो अगर आप से तो 8 करोड 29,63,880 बर किलोमीटर, फियोरे डेटो, रीको गर्द इसकी सबसे गहरा इस्तान है, 8,392 मीटर है, हिंद महासागर, इस 7 करोड 34,25,50 बर किलोमीटर, सुन्दा गर्द इसकी सबसे गहरा इस्तान है, 8,152 मीटर है, आर्केटिक महासागर, एक करोड 40,46,000 बर किलोमीटर में फैला हुए, यूरेसियन, बैसिन इसका सबसे गहरा इस्तान है, 5,458 अंटार किटिक महासागर, इसकी बारे में अभी आपर याप्त सूचना है, ठीक है, प्रिस्त की प्रमुक नहरे हैं, इन्हें भी दिये किये, सुनहर, इस स से उत्राज अमेरिका में देखने को मिलेगा, सुपियर जील और यूरन जील को जोड़ती है, इरीज जील, इस से उत्राज अमेरिका में इरीज जील और मिसीगन जील को जोड़ती है, फिर आप देखेंगे, आपका क्या है, गोटा नहर, इस स्वीडन में देखेंगे, स्क मैंचेस्टर नहर, ग्रेट वेटन में है, मैंचेस्टर और लिवर्पुल के बीच, न्यूबाटर भी, इनीदालेंड में, उत्री सागर और राटरडम के बीच, भोलगा डान नहर, इरूस में, रोश्टो और स्टालिन गराड के बीच, बैलेंड नहर, कनाडा में है, इरी औ और उन्टो रियो के बीच, केपी नहर, भारत में हैं, आंत्पदेश और तमिलाणू के बीच, सोहेज नहर, मिस्त में हैं, लाल सागर और भूमत्य सागर के बीच, पनामा नहर, पनामा में हैं, केरिवेन सागर और पसांत महा सागर की मद्द, अलवर्ट नहल, पश्टमी एरो में है एंट वर्फ लीग और वेने लक्स को जोड़ती है ठीक है और सोवेज नहर की अगर हम बात करें तो इससे कुश्टन्स कई बार कुछ लिया है इसका निर्माद चौ अठारे सो नक्तर में उगा था इसके निर्माद का कार अठारे सो चंगन में एक फ्रांसी सी इं निमट उन चौड़ाई 365 मेटर है निमतों 40 students ऐस की इस नहर के उत्तरी प्रवेश द्वारा यानि भूमदर सागर की और पोर्टट साइध है और दच नी प्रवेश द्वारा यानि की लाल सागर की और पोर्ट सुईच देखने को मिली है इस सहर के उत्तरी भाग में लिटल लिए नगर है उन्नी सो छपर में मिस्से द्वारा इस नहर का राश्टी कर्ण किया गया था एक पनावा नहर की वारे में सुने होगे ठीक है और यह नहर पनावा इस्थल डमरो मद को काट पर कर बनाए गया है प्यारम में इस पर अमेरिका का अधिकार था परन्तु सन 2000 में इस पर पनावा का अधिकार हो गया है और इसमें आप देखें जल पास परणा लिए गाटू जील पनावा में इस ते किंते मीठे पानी की जील है यह पनावा नहर का हिस्सा है और इस नहर का लगबग 33 किलोमीटर हिस्सा इस जील से होकर गुजरता है इसके जलस्तर की उचाई 26 मीटर है इसमें प्रवेश करने के लिए जहाजों को लॉक्स की साहरी उपर उठाना पड़ता है ठीक है बिसकी प्रमुख जलसंधिय की बात करें तो जलसंधि जलसंधियां दो भिन जल आसियों को जोडती है और दो इस्थलम खंडों को अलग करती है जैसे मलक्का जलसंधि अंडवान और सागर और दच्छेचीन सागर को जोडती है और मलक्का परायदीप को समातरा दूप से अलग करती है तो जलसंधियों को भी याद रखिएगा इनसे भी कुश्चन साथ करे हैं बेरिंग जिब्राल्टर वाव एल मंडव वासपोरस और टॉरेस जैसी जलसंदिया महादुईपी ये विभाजक हैं सुंगारू वडोवर जैसी जलसंदिया से होकर इस्थल भागों को जोड़ने वाले वाला रेलवे सुरंग बनाये गया जिब्राल्टर को भूंत सागर की कुंजी भी कहा जाता है और भूमत सागर की सीमा है यूरोप, एसिया, अफिका तीनों महादीपों से मिलती है माल्टा देश भूमत सागर में अवस्तित है यतीन, दीपों, माल्टा, गोजो गोजो, कुमीनों से मिलकर बना इसकी राध्धानी वैलेटा है देखे, ए अन्डवा आपकी जालसंदी हो गई किन किन को जोड़ती है और भागोली किस्तिति, जैसे मलक्का हो गई अन्डवान सागर और दच्छन चीन सागर को जोड़ती है इंडिया, इंडिया, मलेसिया की भी जापको देखने को मिलेगी इसकी भागोली किस्तिति, पाक, ए मननार और बंगाल की खाड़ी को जोड़ती है भारस सिरी लंका के बीच लो जौन, इदच्छन चीन सागर फिलिपेंस को जोड़ती है ताइवान फिलिपेंस के भागोली किस्तिति देखने को मिलेगी बैरिंग, बैरिंग सागर चुकसी सागर को अलासका रूस के बीच डैविस, वैफिन खाड़ी और अटलांटिक महासागर को डैनवार्क, उत्री अटलांटिक और आर्केटिक महासागर को आइसलेंड, ग्रीन लैंड की बीच देखने को मिलेगा डो बरसंद, जलसंदी, इंगलेस चैनल और उत्री सागर को जोती है इंगलेन वा फ्रैंस के बीच हर्सन, हर्सन की खाड़ी वा अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, कनाडा में, जिबराल्टर भूमत सागर वा अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, इस्पैन मुरक्कों में, कोरिया, जापानो सागर और पूर्वी चीन सागर को, जापान कोरिया की भी, मैगलन, पिसां सागरों दच्छिंचीं सागर को जोड़ती है और रेखने को यूकाटन मेकिस को कि-खाड़ी और गर्रेवे सागर मेंượng में और अंटो ए Adiantic सागर और आईोनियन सागर को जोडती है इडली एल्वानिया में North Channel आईरिस सागर और अटलांटिक महा सागर में जोडती है आईरलेन्ड और इंगलेन्ड की बीच हार्मच फारस की खाड़ी वा ओमान की खाड़ी ए ओमान और इरान की बीच है टारस ये अराफुगा सागर और पाफुगा की खाड़ी, नियुगिनी अस्तिरिया की बीच, डाइडेन लीज, मरमरा सागर और एजीन सागर को जोड़ती है, तर्की के आस आपको भोगले की सिति देखने क्यों मिलेगी इसकी, बास्पोरस काला सागर और मरमरा सागर को सागर और जावा सागर को इंडोनेसिया के पास, मक्का सार जावा सागर और सेलिवेज को जोड़ती है, इंडोनेसिया के, सुगारू, जापान सागर और पुर्वी चीन सागर को जापान के पास, ठीक है, बाओ एल मंडव, लाल सागर और अरब सागर को यमन जिवूती के वास आपको इसकी भगोली तिस्ते देखने को मिलेगी बिसके प्रमुक जल नम्रू है यह जैसे जल नम्रू होगे संबंधिर सागर होगे भाग जिनको अलग करती है बेरिंग यह आर्केटिक और बेरिंग सागर को अलासका से अगतराज महिका बरूस के को अलग करती है ठीक है जिब्राल्टर भूमत सागर अटलांटिक के भी और समद्दी सागर है यूरोप इस्पैन वा अफीका को अलग करती है डोवर यह आप देखेंगे उत्तरी सागर अटलांटिक वेटेनो फिरांस को मलक्ता जावा सागर बंगाल की खाडी मलाया उसमात् अटलांटिक फिलोरीडा सागर अरफ सागर भारत उसी लंका के बीज देखने को मिलेगी है यह नाम हो गया है उनके उद्गम इस्थान हो गया किरने का इस्थान लंबाई नेल लंदी विक्टोरिया जील में इसका उद्गम इस्थाल है वुरुन्डी भूमत सागर में गि गिरती है 6296 किलोमीटर में है Mississippi Missouri ए रेड रॉक स्तरोत है इसका अमेरिका में मेक्सिको की खाडी में जा गिरती है 6242 किलोमीटर है इसकी लंबाई यांग सी तिबद का पठार में है और चीन सागर चीन में गिरती है चीन सागर में 577 और अल्टाई परवत पर इसका लून परवत से निकलती है जेल कि खाड़ी में गिरती है 4667 किलोमीटर है इसकी लंबाई है इसी रन्नू उला परवत से निकलती है आर्करिटिक महासागर में गिरती है 4506 किलो मीटर इसकी कागो कांगो किला की संगम से निकले ए अलांतिक महास्यगहर में गिरती है लेत Savage, और 452 किलोमीटर में गिरती है którego निफने का चारिडो से निकलती है मेकेंजी फैनले नदी के मोहाने से निकलती है व्यू फोर्ट सागर में गिरती है 4241 किलो मीटर इसकी लंबाई है नाइजर गिनी अफीका से निकलती है और गिनी की खाड़ी में गिरती है 4184 किलो मीटर इसकी लंबाई है मेकांग तिबद के पठार से निकलती है दच्छनचीन सागर में गिरती है और 4023 किलोमीटर्स की लंबाई है बोलगा विल डाई पठार रूफ से निकलती है केस्पियन सागर में गिरती है और 3687 किलोमीटर्स की लंबाई है 358 km की लंबाई है ब्रमपुत ये मानसरोवर जहिल से निकलती है बंगाल की खाडी में गरती है 2900 km की लंबाई है सिंदू मानसरोवर जहिल के पास से निकलती है रपसागर में गरती है 2828288 यानि 2880 km की लंबाई है डेनुग नदी बलेक फोरस्ट जर्मनी से निकलती है काला सागर में गिरती है और 842 किलो मीटर इसकी लंबाई है फरात कारासुन और मूरत नहरी संगम से निकलती है सत अल अरम में गिरती है 2799 किलो मीटर है मैकांग नदी थाइलेंड कमोडिया लाउस चीन म्यानमार वेतनाम से हुकर बहती है मैकांग नदी समझ रहा इसकी डार्लिंग नदी ए और अस्टेलिया से निकलती है मरेट नदी में मिलती है 2700 यानि की 2789 किलो मीटर की लंबाई है मरेट ए और अस्टेलियान अलपास से निकलती है हिंदमास अगर में गिरती है 2589 किलो मीटर में फैली हुई यानि कि बहती है नेलसन बो नदी का उपरी भाग है हरसन की खाड़ी में गरती है 2575 यानि की 2575 किलो मीटर में फैली हुई है लंबाई है इसकी परागवी मांटो गरासों से निकलती है विराजी से तराना नदी में मिल जाती है 2549 Black किलो मीटर में लंबाई है यूराल दच्छ क्लोमीटर की लंबाई है आमु दरिया निकोला सेडी पामी से निकलती है रपत्सागर में गिती है चौदै सो माकरी 24-14 इसकी लंबाई है साल्विन तिबद की उन्न परवद के दच्छन से निकलती है मारता वान की खाड़ी में गिरती है 2414 इसकी लंबाई है और कांसास ए की लंबाई है नीपर बलडाइ प्रूर से निकलती है तालासागर में जाकर मिलती है बाईशव आठ चौरासी सी की लंबाई है किलो मीतर में ओहियो एैप उर्टर कंटी Peng टैंसेद वानिया से निकलती मी-सीचीप मिसीचीपी में मिल जाती है नदी में और 202 किलोंटर इसकी लंबाई है इराबदी माली और नामी नदी का संगम है बंगाल की खाड़ी से निकल में गिरती है 292 किलूंटर में जाती है और इंज लिसोतों से निकलती है अट्लांटिक महसागर में मिलती है 2022 किलोमीटर में फैली हुई है और इन निको सेरा परीमा परवस से निकलती है अटलांटिक महासागर में मिल जाती है 2062 किलोमीटर में है इसकी लंबाई कोलंबिया, कोलंबिया जील कैनाडा से निकलती है 27 महासागर में मिलती है 1983 किलोमीटर इसकी लंबाई है डॉन टूला डूस से निकलती है और ये आप देखेंगे अजूप सागर में मिलती है 1968 इसकी लंबाई है फिर आप देखेंगे टेगरिस ये आपकी टोरस परवस्ट तर्की से निकलती है सद अलव अरब में मिल जाती है अठारसो निन्यानवेस की लंबाई है टीक है डालिंग नदी की लंबाई उसके साहग नदियां बालोनी और कॉन डॉमिन कल गूरा को मिलाकर है आसवर बांद और नासी जील जील नील नदी पर है और हूबर बांद आप देखें कि कॉलरेडो नदी पर है मैसिसीपी मिसोरी नदी विस्त का सबसे बड़ा नदी तंद बनाती है और यह नदी पक्छी पाद डिल्टा बनाती है परीत क्त डिल्टा का उधारा ने हॉंगो नदी द्वारा फिस्तुत किया जाता है विक्टूरिया जल पेपाद बक्करीवा बान जंबेजी नदी पर है कांगो या जायरे नदी विस्वद रेखा को दो बार काटती है लेमपोपो नदी दच्छरफी का मकर रेखा को दो बार काटती है माही नदी भारत करक्रेखा दो बार काटती है माही नदी अमूर नदी चीनवारूस की सीमा बनाती है तो यह नदियों की कहानी कतम होगी नदियों के बारे में याद रखिएगा एक और इनके बारे में पॉइंट याद रखिएगा नदियों के किनारे बसे जो पिरमुक्न हभा है आपके जैसे बंगाद हो गया इराद कना है इताइगिस नदी के चुक्री नदी के फृफ जोश्टेलिया का है Цींङंदी के वारचिश न के अस्वान डिके वर्सथ पोलींड का है इविश्चुला नदीके असवान नदी के, बॉन जर्मनी का है, राइन नदी के, खार्तूम सुडान का है, नील नदी के, काहिमा मिस का है, नील नदी के, ठीक है, और व्यूनस आयरस अर्जिंटीना का है, लाप लाट, लाप लाटा नदी के, अंकारा टर्की का है, किजिल नदी के, डुंडी स्कॉटलेंड का का है एननेंग लिबर्पॉल इंग्लेंन का है मर्सी नदी मांटी सेंट लाइनस मॉरसथ Sydney, Australia का है, Dialing नदी के Belgrade, सर्विया का है, Denum नदी बोड़ापेश, ठंगरी का है, Denum नदी तो यह भी याद रखिएगा यहाँ भी हैं, बस Boston, सेटराज अमेरिका है, का है Porto Mate नदी के Diana, Australia का है, Denum नदी Tokyo, Japan का है, Arakawa नदी संघाई चीन का है, Yang PC Yangoon, Myanmar का है, Ravadi नदी के, Ottawa Canada का है, Santa Lawrence Newark, सेटराज अमेरिका का है, Hudson नदी के, Madrid, Spain का है Majenses नदी के, Lisbon Portugal का है, Tangas नदी के, Dublin Ireland का है, Liffay नदी के Chattagawa और गंगलादेश का है, करंड फुली नदी के, हिंबर्ग, जर्मनी का है, Chicago अमेरिका का है, Chicago नदी, Vistal England का है, Iwan नदी, Basra इराग का है, Sat Al, Arab नदी के, Qube कनाडा का है, Santa Lawrence नदी के, Leningrad, रूस का है, Neva नदी के, Stalingrad रूस का है, Walga नदी के किनारे, ठीक है, किसका? रूस का है, और Stalingrad, रूस का, Walga, Q यू, Ukraine का है, Nipan नदी के, Davos, Sujjaland का है, Land वासन नदी के, काबूल, अफगानिस्तान का है, काबूल नदी के, लाहूर, पाकिस्तान का है, रावी नदी के, कराची, पाकिस्तान का, सिंदू नदी के, दजलाओ फराद की समलित धारा, Sat अल, अरव कहलाती है, क्या कहलाती है, Sat, अरव, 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 ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, जैंसे भी questions पूँचे जाते रहते हैं, पूँचे जाते रहना ही चाहिए, पूँचे जाते रहना चाहिए या नहीं, क्या आपकी राय क्या है, आप लोग भी बताईएगा, आपको जो विस्क के पिरमोग जलपे पात हैं न, इनको भी देख लिएज़ें, क्योंकि इनसे भी questions आते रहते हैं, तो ये आपके जलपे पात हो गये, और जिस देश में है, उस देश का नाम हो गया, इसकी उँचाई हो गया, इसकी उँचाई है, 989 मीटर, इयोसिमाइट, एक केलिफोनिया में, 749 मीटर इसकी उँचाई है, दा मरडाल फोसेन, ए नौर्वे में, 655 मीटर है, तुगेला, दच्छी अफीका में, ए 614 मीटर उँचाई है, कुक वेनन, ए बेने जो इलाब में, 610 मीटर इसकी उँचाई है, विक्टोरिया, जिंबावे और जांबिया की सीमापर देखने को मिलेगा, 108 मीटर इसकी उँचाई है, ठीक है, और यह आप देखेंगे, जो तुथर लेंड, यह आपका णियू जी लेंड में देखने को मिलेगा, 580 मीटर, लेबबोन, मापकरी रिबबोन, एक आलिफॉनिया में 491 मीटर, ग्रेड, ग्रेड, ग्रेड कमारना, यह गुहाना में देखने को मिलेगा, 488 मीटर डिल्ला एक अनाड़ा में 440 मीटर गवार्णी फ्रांस में 422 मीटर जौग गरसुपा इभारत में 255 मीटर नियाग्या एक अनाड़ा अमेरिका की सीमा पर देखने को मिलेगा 53.6 मीटर है एंजल जल्पेपाथ कौनसा एंजल जल्पेपाथ केरो नदी पर और नियाग्या जल्पेपाथ सेंट लॉरेंस नदी पर है विक्टोरिया जल्पेपाथ आपको जंबेजी नदी पर देखने को मिलेगा वो योमा जल्पेपाथ जेरे नदी पर और स्टैनली जल्पेपाथ आ यह आपकी कोछ महत्पूर्ण जीले हैं, इन जीलों को भी याद रखी है, यह इनका नाम हो गया, समंदी छेत्फल हो गया, छेत्फल हो गया, बरक किलोमीटर में है, इस बात को जरूर नोट करिएगा, जैसे केस्पिन सागर है, यह आपको रोस, कजाकिस्तान, तुर्कमिनिस अजरवेजान, इरान में देखने को मिलेगा, अगर इसका छेत्फल देखें, तो 34,1 वर्क किलोमीटर में फ्हली हो गया, 17,484 वर्क किलोमीटर में हीहीं होर है हिूरन जीसल शेफटराज अमेरिका और कनाड़ा में एंशची हजारिक्षपल, मिशीगन जील शेफराज अमेरिका में 57800 कमें टंगानी जील एंच काल जील है दंज्जानीया जिंबीय心 हो जेरे ग्रेट सलेव जील कनाडा में 28,568 वर किलो मीटर में फैली हुई है एरी जील, एरी जील साइबतराज अमेरिका और कनाडा में देखने को मिलेगा 25,670 वर किलो मीटर में फैली हुई है बिनिपेक जील कनाडा में 24,387 वर किलो मीटर में फैली हुई है और NTO जील, एसा एक तरा जमाइका कनाडा में, 19,0010 वर किलो मीटर में फैली हुई है, बालखस जील, एक अजाकिस्तान में, 18,260 वर किलो मीटर में फैली हुई है, चाड जील, एक चाड जील की बात करें, तो नाइजिरिया में देखने को मिलेगा, नाइजिरिया, नाइजर, चाड बाचाड केमरून में, और 17,800 वर किलो मीटर में फैली हुई है, बालखस जील को भी याद रखिएगा, ठीक है, फिर आप देखेंगे लड़ोगा जील, रूस में, 17,600 वर किलो मीटर में, उन्हेगा जील, रूस में ही है, 9,720 वर किलो मीटर में, आयर जील, और्टिलिया में है, 9,300 वर किलो मीटर में, टेटी काक्ट काप, पेरु वॉलिविया में है, 8,300 वर किलो मीटर में, निकारागुगा जील, निकारागुगा में है, 8,157 वर किलो मीटर में, आथावासका जील एक कनाडा में 7,936 बर किलो मिटर में है, रेंडियर जील एक कनाडा में देखने को मिलेगा 6,650 बर किलो मिटर में, रुडॉल्फ जील एक कन्या में 6,405 बर किलो मिटर में, इसिक कुजल जील एक करगेस्तान में 6,280 बर किलो मिटर में फैली हुई है, वै मतलब गहराई में तीक है त्द्पर आप देखेंकि टंगारी पानी किसकी सबसे लंबी 600 छेह सो क्लोमीटर मीठे जल की घेले याल में दूसरी सबसे गहरी जील है सबसरी सबसे नमेंगा की सबसे बडेगा कि भी शृक सब害 द्द्ध घयाइस काँंसी का से सबसे आप invested जल की सबसे जील बड़ी जील आगर आप देखें दूसरों पीया जील है विक्टोरिया जील तंजानी योगा योगांडा के वीच अंतरश्टी सीमा भी मनाती है टीटी का का जील हनी मून लेक कहलाती हनी मून ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा अब चलते हम लो 848 मीटर भी देखने को मिलेगी कहीं कहीं आपको 8850 मीटर भी देखने को मिलेगी केटू यह देखिए नेपाल में है केटू आपकी गाडवन ऑस्टिन याद रखिए भारत में है 8611 मीटर कंचन जोंगा कंचन जोंगा यह आप देखेंगे नेपाल भारत में है 8589 मीटर यह अब देखेंगे फिरह आपकी लाहस्ते, एक नेपाल में है 8501, मकालू एक नेपाल चीन में है 8481 मीटर, धौलागरी ये नेपाल में है 8172 मीटर, नंगा परवत ये आप देखें भारत में 8126 मीटर, अन्यपूर्मा नेपाल में 8078 मीटर, ग्रेस ग्रेस अर्भम ये पाकिस् राकापोसी पाकिस्तार में है 77888 मेटर कामेट भारत चाइना में 7706 मीटर नामचा वर्मा ये चीन में साथ 7706 मटर गौैर नामचा ये चीन में 7756 मीटर गोल्ड मन्धाता चीन में 7 language याद रखेगा मांट एविदेश कंचन जंगा केटू इसे कुश्चन भी पूंच लेता है देखिए अगर आप से पूछे कि भारत की सबसे उची चोटी तो याद रखे केटू है क्या है केटू है अगर आप से पूछे कि भारत में अवस्थित तो कंचन जंगा है क्योंकि आप सभी जाते हैं कि केटू आपका पीओ के वाले हिससे में है ठीक है और विसके पिर मुख दूइप की अगर बात करें यह नाम हो गया उनकी अवस्तिती हो गए छेत्फल ग्रीन लेंड आर्केटिक महासागर में देखने को मिलेगा इकीस लाग पचत्तर हजार बर्ग किलूमीटर में फैला हुए है न्यूग इनी पश्मी पिसांत महासागर म मेडागासकर यह भी हिंद महासागर में पांच लाग सतासी हजार 41 बर किलूमीटर को वेफिन दूइप कनाड़ा में उत्तरी आर्टो केटिक महासागर में यह आप देखेंगे 5,007,759 किलूमीटर में सुमात्रा दूइप इंडोनीसिआ में हिंद महासागर में 4,002,2202 क में फैला हुए है हौंसो द्वी इस जापान में देखने हैं के उत्ति पप्र पस्टमी प्रसांथ महासगर में दो लाग 30,000 R बाणवे वर किलूमीटर में वेटें ग्रेट बेटन में उत्री आतलांतिक महासागर में तो लाग 29849 किलूमेटर में पहला है। स् अलग 255 किलूमेटर में इली समेरे दूइब गनाडा में उत्री धुर्ब अगरित महासागर में सुलोबैसी इंडोनेशिया मेहिंद महासागर में हैं है एक लाग 10,922 किलो मीटर में लुजो इंदी पश्मी प्रिसांत पाहसागर में एक लाग 4,688 किलो मीटर में आइसलेंड दुई इस उत्री अटलांटिक महासागर में एक लाग 3,000 वर किलो मीटर चेल में फ्यल हुए और आइसलेंड ठीक है आयलेंड यह आप देखेंगे रीटीक म्हासागर में 2,4460 किलो मीटर में तसमानिया 6 Fridays 277 किलो मीटर में स्री लंका हिंद महाशागर में 6600 किलो मीटर में विशर में सबसेuse ज्यानदा दीव समूहों सी मिलकर बना दी से इंडोंसीया कौहा इंडोंसा से री यूनियन दुईप के बारे में सने होंगे मेया पूर्व में हिंद महासागर में फ्रांस का एक दूइफ है यह जोला मुखिय मूल दूइफ है और इसकी उच्चेतम बिंदू उचाई में 3079 मीटर है इंडियोनीसिया की राध्धानी जकारता जाबा दूइफ पर है जापाद की राध्धानी टोकियो उनसुई दूइफ पर है काली मंतान मोणियो दूइफ कांग है बोढियो ऐस्यागर सबसे वड़ा दूइफ है नागासा की क्यूसुदीफ पर ही देखने को मिलेगा खाडे देस बहरीन एक दूइफ ही है सामरिक महित का दूइफ डियो गो गरसिया हिंद महासागर में है नार्वे तट की निकट पर चोटे चोटे दुपों की पंक्ति को इसफैरीक गाड कहते हैं हवाई दुईव प्सांद भाजगर का चौरहा कहा जाता है आइसलेंड दुईव को अगनी दुईव के नाम से जानते सबसे अधीक दुईव प्सांद भाजगर मैं ही देखने को मिलेंगे ठीक है अब विसके पिरमुक पठार देख लेते हैं क्योंकि पठारों से भी कुश्टन्स क्या होते हैं आते हैं क्या आते हैं क्या आते हैं क्या आते हैं क्या आते हैं बताईए पठार तो विसके फिर मुक पठार सबसे पहले आप लोग ग्रीन लेंड का पठार सुना होगा अंद महासागर की उत्री भाग में लगभग 21 लाग 75,600 वर किलोमीटर चित में हिम से धका विसाल पठार है इसे ग्रीन लेंड का पठार कहा जाता है कोलंबिया का पठार या USA के ओरंगन वासेंग्टन वा इडाहो राज्यों के मद चाल लाग 62,500 वर किलोमीटर चित में विस्तित फैला हुआ है मैक्सको का पठार या पठार पश्चिम में सियारा मादरे और पूर्मी में सियारा मादरे परवसैनियों के मद आपको देखने को मिलेगा तिबट का पठार या हमालाय के उत्तर में क्यूनूल क्यून लुन परवत दच्छिन में आप देखेंगे 4000 से 5000 मीटर तकी उचाई पर है मंगोलिया का पठार या चीन के उत्तरी मद भाग में मंगोलिया गडराज में बराजील का पठार दच्छिडी अमरिका के मद पूरी भाग में या पठार तिर्वजा का रूम में वॉलिविया का पठार या पठार 800 किलो मीटर लंबा और 128 किलो मीटर चोड़ा इसका ओसात हुचाई 3110 मीटर है या वॉलिविया के एंडिच परवत माला सेंडी में छित में बिस्तित रूप से फैला है अलास्का का पठार अलास्का के पठार की अगर बात कें तो इसका निर्माद यूकन और उसकी सहायक नदियों के द्वारा हुआ है इसे यूकन का पठार भी कहते हैं कनाडा की ओर इसकी उंचाई लगवक 900 मीटर है ग्रेड वैसिन का पठार या कोलम्बिया पठार की दच्चन में कोलेडो और कोलम्बिया नदियों के मद्द देखने को 5,25,000 बर किलोमीटर चेत में पहला हुआ है कोलोरेडो का पठार या ग्रेड वैसिन की दच्चन में इस्ते थे और इसका विस्ता यूटा है यूटा है और इडी जोना राज्यो में पाया जाता है दक्कन का पठार या पठार दच्चिडी भारत में इस्ते थे इसे तीन और से परवत सेनियों से घराव इसके पूर में पूर्वी घाट, पश्च में पश्वी घाट और उत्तर में बिंध्यान चलो और सत्थ पुड़ा सेनिया देखने कुम लेगा इरान का पठार इसे एसिया माइनर का पठार या फिर इरान का मदवर्थी पठार भी कहते हैं इसकी वह उसत उचाई इसके पूर में फारस की खाड़ी पश्चिम में लाल सागर उत्तर पश्चिम में भूम अद्शागर है अना तुलिया का पठार या तर्की के पैंटिक और एवन टॉरस सेनियों के मदद इस्ते ते इसके तर्की का पठार भी कहते हैं इसकी उसत उचाई आट सो मीठर है अभी सीनिया का पठार या पठार पुर्वी अफीका की सॉमालिया इतोपिया जिबूती के चित में विस्तित है और इन तीनों देशों को से तुरूप से हौन और अफीका भी कहते हैं आप लो मेडा गासकर का पठार मेडा गासकर दुईप अफीका के दच्छिट पूर्भ हिंद महासागर में इसते थैं इस दुईप के बद्धिबर्ती भाग पठारी जिसे मेडा गासकर या माला गासी का पठार का आता है तोश्टेलिया का पठार इसते थैं इसकी सामानचाई 180 से 600 मीतर की मधद है इस पठार का दच्छडी महाग मरूस थली है, किया पास का पठार, यह दच्छडी मेक्सको में पिसांद महासागर की तठ है, इसके उत्तर में तबास को, दच्छडी में आप देखेंगे ते हुआ, टेपेक की खाडी, पूर में ग्वाटेमाला और पश्डी में ओकसका और बेरा क्यूज इस्तित है, मैसे कट्टा का पठार, इस्पेन की आईवेरियन प्राजदीप पर मैसेटा का पठार देखने को मिलेगा, इस पठार की ओसत उचाई 610 मीटर है, इंडोचीन का पठार, यह दच्छडी एसिया के पूरवी प्राजदीप पर इस्तित है, इस भा महादीपों के पश्मी भाग में भूमद्रेखा से 10 डिगरी से 30 डिगरी उत्री एवं दच्छडी दोनों ही गुलार्दों में व्यापारिक पवनों की पेठियां पाई जाती है, उधारंता आप देखेंगे, इसमें उधारंता आटाकामा मरुस्थल हो गया, यह कहां मरुस्थल एवन भारत और पाकिस्तान का थार मरुस्थल भी काफी चर्चा में रहता है, यह चित रेगिस्थान हो गया इनके, और आप देखेंगे चित फल हो गया, बर किलूमीटर में, विस्तार है इनका चित, जैसे आप देखें सहारा, एक ग्यारे देशों के सीमा किलूमीटर में फैला हुआ है, अलजीरिया, चार, लीविया, माली, मरीतानिया, नाइजयर, सूडान, टियोनेसिया, मिस्थ, मुरक्को, इन्हें भी याद रखेंगा, ऑस्टेलियन, यह 15,50,000 बर किलूमीटर में फैला हुआ है, ग्रेट सेंडी, ग्रेट विक्टोरिया, फिर आप देखेंगे, यह आपका, सिंपसन, गिफसन, इस्टुवर्ट, रेगिस्थानी चित इसमें संबले थे आपके, अर्येवियन, यह 13,00,000 बर किलूमीटर में खैला हुआ है, दच्छडी, अरव, साओधिरव, यमान, सीरिया, खाली चित, और नापुत चित के रेग एस्थान समलेतिस में, गोवी, एं 10,040,000 बर किलूमीटर में, मंगोलिया और चीन के बीच, कालाहरी, 5,20,000 में, बुस्वाना, अफीका मधी में, अभीक, अफीका मद्ध में, टकला मकान, एं 3,20,000 बर किलूमीटर में, सिक्यांग, चीन में, सोनोरन, 3,010,000 किलूमीटर म तो कहिं है थार दो एनड़ी की बात नहीं करें अप देखेंगे दो लागशाठ हटीह वर क्रुमीटर अत्र व्हारत सामी종िक भारत पाकिसतान लाग Beatles दर्चिण अमेरिकार में काराकुम् और का चिल्कुम् दोनों के समलेत रूपस को तुर्यक्मेंस्थान मरुस्तल के नाम से जानते हैं Great Victoria मरुस्तल ऑस्टेलिया की दच्छेड पस्चिम में बिस्तारित है यह ऑस्टेलिया का सबसे बड़ा मरुस्तल है और यह एक उठ्ट मरुस्तल का उधारन माना जाता है अब देखे विस के प्रमुक देश है और उनकी राजधानिया है और मुद्रा है इन्हें भी याद रखेगा इनसे कुष्टन्स काफी अच्छे पूच लेता है यह एसिया की देश हो गया ठीक है? जैसे भारत तो सबको मालू है नई दिल ली है और रुपिया यहां का करेंसी है बंगला देश धाका यहां की राजधानिय होगे टका यहां का रुपिया होगे करेंसी भूटान थिमफूस की राजधानिय होगे निगूल ट्रम यहां की करेंसी होगे यानि की मुद्रा नेपाल काठमांडो यहां की रुपिया यहां की राजधानिया है अपगानी यहां का मुद्रा है, चाइना विजिंग यहां की राध्धानी होगी, युवान यहां का मुद्रा है, स्री लंका जै वर्धन पुरा कोटे इसकी राध्धानी होगी, रुपिया यहां का मुद्रा, इरान तेहरान इसकी राध्धानी है, रियाल यहां का मुद्रा, इराग बगदाद यहां की राध्धानिये दिनार यहां की मुद्रा इंडोनेसिया जकार्ता यहां की राध्धानिये रूपिया यहां की रूपिया मुद्रा होगी बहरेन पनामा मनामा दिनार यहां की करेंसी होगी मंगोलिया उलानवतोर तोगरिक यहां की करेंसी होगी ठी माल दीप माले यहां की राध्धानी रूफिया यहां की मुद्रा होगे लेबनान बेरूत राध्धानी होगे और पाउंड यहां का क्या होगे बताईए कुछ इसकी करेंस्ती होगे लाउस बेंति यान यहां की राध्धानी नियू कि लाउ यहां की मुद्रा कुबेट कुबेट सिटी इसकी राध्धानी देनार यहां की मुद्रा वेतनाम हनोई राध्धानी डांग यहां की मुद्रा थाइलेंड वेंकाउक इसकी राध्धानी बहत यहां की मुद्रा ताइवान ताइपे इसकी राध्धानी है डॉलर यहां की मुद्रा किरगेस्तान बिसकेक इसकी राध्धानी है सौम यहां की मुद्रा तुर्की अंकारा लीरा यहां की मुद्रा इजराइल जेरुसलम इसकी केल यहां की मुद्रा जॉर्डन अम्मान यहां की राध्धानी दिनार यहां की मुद्रा कतर दोहा इसकी राध्धानी रियाल इसकी मुद्रा कमोडिया नियो हॉम पैन तैने यह रियाल इसकी मुद्रा उत्तर कोरिया प्योंग प्यांग और बॉन यहां की मुद्रा ब्रुनेई ए बंदर सीरी यहां की राध्धानी होगे और यहां की डॉलर यहां की मुद्रा होगे साइफरस आप देखें निकोसिया यहां की राध्धानी होगे और पांड यहां की मुद्रा होंग कॉंग कॉंग विक्टोरिया इसकी राध्धानी डॉलर यहां की मुद्रा गुआम अगाना इसकी राध्धानी टॉलर यहां की मुद्रा, ओमान मसकट और रियाल यहां की मुद्रा, फिलिपिन्स मनीला इसकी राध्धानी फेसो यहां की मुद्रा, सीरिया दमिस्क राध्धानी पाउंड यहां की मुद्रा, साउधी अरब रियाग यहां की राध्धा रियाल यहां की मुद्रा, तजाकिस्तान दुसान भी यहां की राध्धानी, सुमोनी यहां की मुद्रा, तुर्गमिनिस्तान इसगागवाद, राध्धानियों भी मनाते हां की मुद्रा, पुत्रा जाया, मलेसिया देश का पसासनेक राध्धानियों, संगीय पसासनेक राध जा है उम अल कोवेन हैं 1968 68 68 में वेटेन द्वारा सुतनता दिये जाने की घुशना के उपरांथ 1971 में 6 अमीरातों से मिलकर युए की स्थाफना की थी 1972 में रस अल खेमा साथवी अमीरात की रूमें सविफ तरव अभिरात में सामिल हुआ था ठीक है फिर अफीका के देश हैं जैसे अंगोला हो गया इसकी राध्धानी हो गई लुआटा कौांजा यहां की मुद्रा हो गई अल्जीरिया अल्जीरिया से यहां की राध्धानी देना यहां की मुद्रा मौरिसस पोर्ट लुइस इसकी राध्धानी रूपिया यहां की मुद्रा हो गई फिर आप देखेंगे मुरक्को रबात यहां की राध्धानी हो गई दिरहम यहां की मुद्रा मुजांबिक मपूतो और मेटिकल यहां की कर माकरी अबुजा राजदानी होगी नेरा यहां की मुद्रा, रवांडा किगाली यहां की मुद्रा क्या होगी राजदानी और फैंक यहां की मुद्रा, सेनेगल डकार यहां की राजदानी और फैंक यहां की मुद्रा, सॉमालिया मोगाडिसू यहां की राजदानी और ही इसके राध्धनी के लिवे इंदर यह उसके बाद आंगी वड़िए कि सेवस्ट विक्टोयश ज watch यह की मुद्रा यूगाणड यह 1-3-2sh एक किन सासा यहां की राध्धानी होगी जेरे यहां की मुद्रा टोगो लो में यहां की राध्धानी होगी फैंक यहां की मुद्रा मिस्ट की काहरा राध्धानी है पाउंडा यहां की करेंसी है एथोपिया आदिस यहां की अबाबा यहां की केपीटल है विरर यहां की मुद त्रफोली और दिन्यार यहां की मुद्रा, मालागासी की अंतान नरीवो राजधानी फैंक मुद्रा, मलावी ले लोग वे यहां की राजधानी क्वाचा यहां की मुद्रा, वोत्सवाना गिवरोन यहां की राजधानी फुला यहां की मुद्रा, वरुंडी भुजमवुरा इसकी राध्धानी ठेंक यहां की मुद्रा केमरून यावंडे यहां की राध्धानी ठेंक यहां की मुद्रा कांगो ब्राजाविले यहां की इसकी राध्धानी और ठेंक यहां की मुद्रा बैनिन फोल्टो नोवो इसकी राध्धानी ठेंक यहां की मुद्रा केप वर्डे इसकी राध्धानी के अगर बात करें हम लोग तो आप देखेंगे कि प्रया इसकी राध्धानी होगी हो एस्ट कुडो यहां की मुद्रा होगी चाड एन दजा मीना यहां की मुद्रा होगी राजधानी होगी फैंक यहां की मुद्रा माली बमाको इसकी राजधानी फैंक यहां की मुद्रा मारीतानिया नोग चोट इसकी राजधानी ओगुवा इसकी मुद्रा स्टनिय ठेकी के मदर में गवाने एसकी राजदानी यहां माईनिय के मत्रा सेना लिओन फ्रेम इसकी राजदानी ल होन और की मुद्रा इरीटिया अस्तमारा-यहां मनच्फाप यहां की है लिसोथो मसेरू इसकी राध्धानी लोती इसकी मुद्रा लाइवेरिया मैन रूबिया इसकी राध्धानी डॉलर यहां की मुद्रा गेवोन सेल ली ब्रबिले यहां की राध्धानी फैंग CFA यहां की मुद्रा गांबिया बंजूल इसकी राध्धानी दलासी इसकी मुद्र चिबूती इसकी राधधानी फैंक के हांकि मुद्रा और पीर आप देखेंगे गढ़ बंगूई इसकी मुद्रा और फैंक के राधधानी वुरकी नो फासो वागाद दोगो इसकी 24 टैंक के हांकि मुद्रा गुआना, मलावो, फ्रैंक यहांगी, मुद्रा एक बात और देखिए, बता देता हूँ आप लोगों को कि जो देश चर्चा में रहे, जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस देश के बारे में याद रखा करिएगा क्योंकि आप में से कई लोगों के यह कुश्चन से रहते हैं कि क्या सभी देशों के बारे में सभी कुछ याद रख पाना आसान है मैं मान था हूँ किसी के लिए आसानी नहीं है और स्मार्ट डिग्रीस में यही होती कि जिस साल आप लोग पेपर दे रहे हैं उसमें कौन सा देस आपका चरचा में रहा है उनके बारे में पौइंट याद रखा करिएगा या जो चर्चित दी से उनके बारे में याद रख सकते हैं अपने पढ़ोसीं के लिकर्वा भिसाओ इसकी राध्धानी ओगे और इसकी मुद्रा थे इंगन कि एक स्की मध्यान फिर आप देखेंगे उत्री अमेरिकां और के पीसो यह की मुद्रा हो गई पनावा पनावा सिटिंग एडान नीय Wooal बूच सुप्क्रानी औल्लल क्मुद्रा बाह माच नसारू इसकी राधनason dealers इसकी मुद्रा बार्वابडोस वरेइंट ताउफ ताउन इसकी राधधानी मुद्रा कुष्टारीका सानजोसि सकी राधधानी सोफ डॉलर इसकी मुद्रा थेलमोपन राधधानी सोता हैस्यों ँभली कärat तोरस तिगु सी गलफा इसकी रादधानी होगे लिम्पी राइस की मुद्रा नीदरलेंड एंटिल्स विलेम्स टुड इसकी रादधानी होगी गिल्टर गिल्टर इसकी मुद्राई करेंसी होगे तो यह भी याद रखेगा क्या है फिर आप देखेंगे कि इसका ये है आपका क्या पर जिन वर जिन दू इत्वह और इसके राधनी की अगर आप दीखें तो चार लोटे इसके राधनी होगी डौलर इसकी मुद्रा ग्वातिमाला सिटि इसकी राध्धानी होगी और क्वार्ट जाल इसकी मुद्रा है निकारा गुवा इसकी अगर राध्धानी की बात करने तो मना गुवा इसकी राध्धानी है निव कोर डुवा इसकी मुद्रा है ठीक है जमेका जमेका की राध्धानी की बात करने तो किंगिस्टन है डॉलर इसकी यहां की मुद्रा है अल सल्वाडोर सां सल्वाडोर इसकी राध्धानी है यूएस डॉलर्स की मुद्रा है ग्रेलेंड ग्रेलेंड की राध्धानी नूक है करौन इसकी मुद्रा है हैती फोर्ट ओप्रेंस इसकी राध्धानी होगे गौर्ड इसकी गौर्ड इसकी मुद्रा मार्टिनिक इसकी राध्धानी की बात करें तो फोर्ट दे फ्रांस इसकी राध्धानी है फैन के इसकी मुद्रा एंटिगुआ बर्मुडा सेंट जॉन्स इसकी राध्धानी है डॉलर इसकी मुद्रा सेंट लिव सिया कैस्टी जिसकी राध्धानी होगी डॉलर इसकी मुद्रा सेंट किर्स वा नेविस इस बिस से तेरे इसकी राध्धानी होगी डॉलर इसकी मुद्रा प्यू टोरी को सान जुआन इसकी राध्धानी है डॉलर्स का सेंट वैसेंट बाग ग्रेनेड डाइंस एक किंग टाउन इसकी राध्धानी है और डॉलर्स की मुद्रा ट्रेनी डाड एंड टुवेगो फोट ऑफ एस्पैनिस की राध्धानी है डॉलर्स की मुद्रा ठीक है थिर आपके दच्छनी अमेरिका के देस हैं? प्रेंच गवाना, जोयष्टाउं इसकी राध्धानी ओगी, प्रागवे, आशन स्यान, इसकी राध्धानी ओगी, ओरूगवे, मॉंटे वीडियो, प्रेंच गयंवे, औरूबा, ओरमा, ओरेंजे इसकी क्या है? करेंसी की बात करें मुद्रा की बॉलिविया लापाज इसकी राध्धानी है बॉलिविया नो इसकी करेंसी है फ्रेंच गवाना कुर्णे इसकी राध्धानी होगी फैंक के इसका फैंक इसका करेंसी है मुद्रा ठीक है यूरोप के देशें रूस मासको इसकी राध्धानी है रूबल इसकी मुद्डा होगे Spain, Madrid इसकी मुद्डा होगे Poland, Warsaw इसकी मुद्डा होगी Norway, Oslo इसकी मुद्डा Portugal, Lisbon इसकी मुद्डा France, Paris इसकी मुद्डा Germany, Berlin इसकी राध इसकी मुद्डा England, envelope इन्फेंस इसकी मुद्डा Hungary, glucose सब्सक्राइब की राध्धानी इसकी क्या है मुद्रा डेनमार्क कोपेन हैगन इसकी राध्धानी क्रोन इसकी मुद्रा लिथुआनिया वेलनियस इसकी राध्धानी लेतास इसकी मुद्रा एस्टोनिया तालिन इसकी राध्धानी क्रोन इसकी मुद्रा स्वीडन इस्टोक् मैसिडोनिया इसकोपजे इसकी राध्धानी होगी दिनारे इसकी मुद्रा सिलोविनिया लिजू बल्जाना इसकी राध्धानी दिनारे इहां की मुद्रा सर्विया वेलगरेड इसकी राध्धानी दिनारे इहां की मुद्रा यूक्रेंड क्यों इसकी राध्धानी होगी और सिक्यावे कि इसकी राध्धानी करोना इसकी क्या होगे क्रोना इसकी इसकी मुद्रा होगे ओस्टिया वियाना इसकी राध्धानी है सिलिंग इसकी मुद्रा है आर्मेनिया एरेवान इसकी राध्धानी है रुबल इसकी मुद्रा होगे चैगर राज प्याग इसकी राध्ध राध्धानी है क्या होगी मुद्रा होगी ठीक है तो यह भी याद रखिएगा रोमानिया वुखाफी रेष्ट इसकी राध्धानी है लिव इसकी मुद्रा होगी माल्टा वलेटा इसकी राध्धानी होगी पाउंड इसकी मुद्रा फिर आप दीखेंगे इसका एक है आपका लिच एस्टेटीन और इसकी वादूज अजरवेजान लारी इसकी मुद्रा, आयलेंड, डॉलीन इसकी राध्धानी होगे, पाउंड इसकी मुद्रा होगे, लगजंबरग इसकी राध्धानी है, फैंक इसकी मुद्रा, बेल्जियम की बुरुसेल्स है, फैंक इहां की मुद्रा, बुल्गारिया की सूफिया है, लेवा इहां की है कि अब इस देख रहे घ Chelsea 녹 राज़ान के मुद्र और मंद्र कुष्ट ऑ्रटम्न में डेशों में यूरो की मुद्रा की रूम में अपना जाता है जो का ने देख रहे थे ना इनकी बात हो रहे थे तरह आपके ओसनिया दूए बाते ऐस्टेलिया केंबरा इसके राधधानीард और डॉलर नयू जिलेंड में तरस्सकी राधनी डॉलर यहां की मुद्रा, माइक्रो नीसिया, फिलीकीर इसकी राध्धानी है, डॉलर यहां की मुद्रा, टॉंगा यहां की मुद्रा, नोको अलाफा इसकी राध्धानी होगे, पांग यहां की मुद्रा, वानत आतु, ए पोर्ट विला इसकी राध्धानी होगे, या टारावा इसकी राध्धानी होगे, डॉलर यहां की मुद्रा, फकुआ नियुगिनी, पोर्ट मोरस भी यहां की राध्धानी होगे, और किना यहां इसकी मुद्रा, फ्रेंच पॉल, पॉली नीसिया, इसकी राध्धानी पापीते है, फ्रेंच यहां की मुद्रा, फेजी, तक है कि यह सबही आपके देश है और इन्की राजधानियों के ने के बात फिर इसे आप लोगों को बता रहा हूं है किसी के लिए भी इतने सा पुएंट याद रखाना बड़ा मुस्किल होता है इसमें क्या होता है कि आप लोग करेंट अपयर से जुड़े रहते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि कौन सा देश जान्द चर्चा में बना हुआ है और बिसके भू आविष्ठित देशों को दे जैसे एसिया हो गया एसिया में आप देखींगे अफगानिस्तान हो गया नैपाल हो गया मंगोलिया हो गया लाओस हो गया अजर्वेजान हो गया उजविकिस्तान हो गया तुर्क्मिनिस्तान हो गया भूटान कजाकिस्तान किर्गिस्तान तजाकिस्तान वही ये उरोप हैं में अगर हम लोग चलें तो आश्टिया हो गया चेक गडराज, इसलोबाकिया, लगजंबर्ग, स्वीजेलेंड, हंगरी, मिसीदोनिया, सर्विया, बैटिकल सिटी, अर्मीनिया, पेलारूस, अंडोरा, लीच, चिंश्टीन, मल्डोवा, सेन, मरीनो, अपीका में चलें तो व कीना फासू, रवांडा, दस्षडी सूडान, एतोपिया, मद अफीकी, गडराज, ठीक है, और दस्षडी अमेरिका में जाएंगे तो बॉलिविया पराग में हो गया, इन सभी को याद रखिए हो, सबसे भू आविश्टी देश कजाकिस्तान है, भू आविश्टी देशो इन देशों के नाम है, लीच चिस्तीन और उज्विकिस्तान, ठीक है, यह आपके विश्पिसुद्ध इस्थल है, जैसे है, राइट सेंडस, यह उएसे में है, अमेरिका ने जुलाई 1945 में पहला नापकी विश्पोर्ट यहीं किया था, विलिंग्स गेट, यह लंदन में ह है, इस टेचू अफ लिवार्टी, यह निवार की USA में देखने को मिलेगा, इसी 1800 सरसक में पिसिद मूर्तिकार फेडरिक ऑगस्टस बार्थोल्डी ने इन डिजैन किया था, इस मूर्तिका टाइटल लिवार्टी इन लाइटिंग दा वर्ल्ड है, इस पितिमा के ताज में साथ नुकीली आक्तियां मनी हुई है, जो सातो महादीव का पितिक है, इसकी उचाई 151 फिट एक इंच है, और यह मूर्ति स्वतंता का पितिक है, 28 अक्टूबर 1886 को USA ने इसी अधिकारी क्रूप से स्विगा रहा था, रेड स्क्वायर, यह रूस में देखने को मिलेगा, क्रेमलिन इस्थित या एपिसित इस्थान है, जहां लेनिन की समाधी है, एलिसी फैलिस, यह फ्रांस में देखने को मिलेगा, यह फ्रांस की राश्पत्ती सर का सरकारी आवास होता है, लापनोर, यह चीन में, चीन का पिरमुक परमाडू संस्थान है, यह सी कांग मरू कांग से फ्रांस में देखने को मिल लेगा, यहां पिती बर्स फिल्म महुस्था आयुजित किये जाते हैं, पेंटागन एउसे में है, और एउसे की रक्षा मंतलाले की विल्डिंग है, ठीक है, तो यह भी आप लो याद रखिएगा, बर्जीनिया मिस्तित या में उनने सो पच्पन में करवाया था, अराविले यह भारत में है, यह यूनेस कूक द्वारा गोसित विस्व का पहला अंतराष्टी यह नगर है, यह फॉन्डिचेरी मिस्ते थे, इसकी स्थावना अर्विंदो सोसाइटी की मीरा अल्थेसा, दामदर के द्वारा 28 तो एक से दो बार आप लोग देखे, आराम से समझ में आ जाएगा, अब बचता है कि भुगोल की बात करते हैं हम लोग करेंगे भारत के परिविक्ष में, और आपकी परिविक्षाओं में काफी कुष्टेंस आपके भारत के भुगोल से जरूर आते हैं, तो आप लोग ए आप लोग जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हों उसके पुराने कुश्चन पेपर कभी उठा के देखिएगा और आप देखें कि कि अगर आप लोग वंडे एकजाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आप देखिए इस्टेट लेवल के आपके एकजाम हो जाते हैं यह सेंट तक देखा है कि जो सेविल सर्विस का प्रिलेम्स होता है यह इस्टेट पीसीएस का प्रिलेम्स होता है जिसमें आप देखिए कि उपी पीसीएस हो गया बिहार, राजिस्थान, चत्तिजगर्ण, मद्धदेश, महाराष्ट, समझ रहे हैं इन सब के PCS प्रिलेम्स के CIT और भी जो आपकी special books होती हैं उनसे कबर कर लेते हैं लेकिन आप देखिए जो date होते हैं जो point to point होते हैं इन्हें याद रख पाना बड़ा मुस्किल होता है इसलिए आप देखिए वो लोग पेपर के नजदीक समय में इसे ही पढ़ते हैं यह आप कहिए कि GKGS का एक तरह UK के नाम से उसी में सभी सभी आपकी क्लासें बड़ी रहेंगी आज हम लोग बात क्या करेंगे भारत का भूगोल देखेंगे आप लोग ने देखा होगा पिछली क्लास में हम लोग ने भूगोल पढ़ा था आज हमें क्या पढ़ना है भारत का भूगोल पढ़ना है तो मुझे लगता है कि एक दो कुस्चन्स की कीमत वही लोग जान सकते हैं जो एक दो कुश्चन से या तो पास हो जाते हैं या पीछे रह जाते हैं ठीक है तो मुझे लगता है एक एक कुश्चन से एक तरह से महत्पूर होता है आपके लिए भारत के पिरमोख बहुत देशी है नदी घाटी परियोजनाओं से भी आते हैं नदियों के किनारे बसे पि जंजातियों के बारे में हम लोग पढ़ लेंगे और याद रखी पिछली क्लास में हम लोग ने विस्व के एक तरसे World की परिपेक्च में भुगोल को देका था समझ रहें आप लोग इसे हम लोग भारत की परिपेक्च में देखेंगे तो इन सभी चैप्टर को हम लोग इस क्लास में कवर करने वाले हैं क्या करने वाले हैं? कवर ही करेंगे तो सबसे पहले हम लोग भारत का भौगोलिक सामाने जानकारी देख लेते हैं भारत के बारे में इसमें देखेंगे तो भारत का उत्तरी गुलार्द में इस्तित है और इसका अगर अक्छास देखें आप लो तो 8 डिग्री 8 डिग्री 4 मिनित से लेकर 37 डिग्री 6 मिनिट उत्त्री एक चांस और 68 डिग्री 7 मिनिट से 97 डिग्री 25 मिनिट पूर्वी देसांतर के 20 इस्तित है माल लेजे कि ये पितभी है और भारत आपको यहाँ देखने कुमलेगा ठीक है यहीं इसकी अवस्तिती बता रहा हूँ आप लोगों से फिर से बोलना हूँ जो हम लोगों ने मैप कबर किया हुआ था मानचित के नाम से आपकी एक प्लेलिश सूची बनी हुई है उसे जाकर जरूर देख लिएगा भूगोल काफी हद तक आपका कबर हो जाएगा मैप का सहारा लेकर उसे बताये गया है ठीक है और संपूर्ण भारत के अक्छांसी ये विस्तार की बात करना तो छे डिग्री चार से मिनिट से लेकर 37 डिग्री छे मिनिट उत्री अक्छांस की मद्द आपको देखने को मिलेगा इस अक्छांस को और देशांतर विस्तार को याद रखेगा इनसे कुष्टेंस कई बार पूच लेता है भारत का छेथफल अगर आप से पूचा कि तो 32,87,263 वरक किलूमीटर में हमारा भारत फैला हुआ है चेथफल की दरिश्टी से भारत विस्त में साथवे नंबर पर आता है और अगर हम जन संख्या की दरिश्टी से बात करें तो विस्त दूसरे नंबर पर आता है भारत पहले पर आप चाइना देखते हैं चेथफल में पहले पर रूस है चेतफल की दिरिष्टी से भारत से बड़े 6 देश हैं जिसमें रूस हो गया, कनाडा हो गया, चाइना, सेंक तुराज अमेरिका, बिराजील, ऑस्टिलिया और आठवा देश हैं अर्जिंटीना, ठीक है? उसके बाद देखेंगे भारत का चेतफल, संपूर विस्ट का चेतफल का 2.42 परसेंट है, यानि कि 2.42 परसेंट है, भारत का चेतफल, संपूर विस्ट के चेतफल का कितना है? 2.42 भूमी हमारे पास है, जबकि इसकी जनसंग्या, संपूर विस्ट की जनसंग्या का 17.5 परसें इसमें ऐसे आप देखें कि टोटल एपित भी है इसमें ऐसे दो दर्समलाओ 42% हमारे पास भूमी है और जनसंख्या की टोटल की बात करें तो इस भूमी पर 17% पांच परसंट जनसंख्या नेवास करती है हमारे देश में दुनिया की तो आप समझ रहे हैं क्या हाल है जनसंख्या की दिरिश्टी से विस्ट के आठ बड़े देश जिनमें चीन पहले पर भारत सेयुक्तराज अमेरिका इंडोनेसिया ब्राजील पाकिस्तान बंगला देश और रूस का नमबर आता है भारत का उत्तर से अगर दक्षिण में विस्तार अगर आप देखें उत्तर से दक्षिण में यहां से लेकर यहां तक तो यह 32,14 किलोमीटर है यानि कि 3,214 किलोमीटर और पूरुप से पश्यम की बात करें यहां से यहां तक तो आप देखें कि इसका विस्तार 2,933 किलोमी क्या 7516.6 km है और परंतो मुख भूमी के तटिये भाग की लंबाई की बात करें तो 600 km है यानि की कहने का मतलब है कि 6100 km है ठेक है याद रखेगा आंगे हम लोग बात करते हैं क्या बात करनी है बात ही करनी है बात क्या करें कियो तो इन्हें भी आप लोग याद रखेगा भारत के साथ पड़ोसी देश्ट देशों के साथ हमारी सीमा लगती है जिसमें आप देखें बंगला देश हो गया और बंगला देश्ट के साथ बताएं तो सबसे जानदा सीमा लगती है चार हजार नो चारहजार नोसो न मापकरी चारहजार चानवे दसमलो साथ किलो मीटर की पर्षे मंगाल हो गया तिप पुरा हो गया मिजोरम हो गया असम हो गया तो यह भी आप लोग याद रखेगा एक बार आप लोग मैप देख लिजे भारत का क्योंकि उससे मुझे यह बंगलादेश आपका दिखाई दिरा है अगर इससे लगे हुए अपने राज्यों की बात करें भारत के कितने राज जिसकी सीमा लगती है तो सबसे पहले आप लोग पश्चे मंगाल देख लिए फिर आप लोग देखिए सम की सीमा भी लग रही है मेगालाई की भी इसकी सबसे जाना हमारी चाइना की बात करें तो इसे आप देखेंगे 3488 किलो मिटर है सीमा हमारी लगती है दूसरे नंबर पर इसमें लद्दाक हो गया रदाचल पिदेश हो गया उत्तराखंळ हिमाचल पिदेश और सिक्किम है यहाँ से आप लोग मैम में एक बार देख लिए क्या करिएगा मैं अब से आप लोग के लिए बता पते हैं लग्दा का हो गया है फिर हमाचल पिदेश जाईए अप उत्रा करने जाईए सिक्किम जाईए और आप लोग अवड़ाचल पिदेश जाईए पांच राज्यों की सीमा लगती है कि किसे चाइना से ठीक है किसे हुआ करता था राजिस्थान हो गया जम्मू कस्मीर हो गया लग्दा को गया गुजराद पंजाब यानि कि पांच राज्यों की सीमा इससे भी लगती है एक बार आप लोग मैं फिर से देख लिजे देखिए यह पाकिस्तान लग रही है जम्मू कस्मीर की लग रही है पंच राज्यों की सीमा इससे भी लग रही है ठीक है कितने पांच राज्यों की फिर आप देखिए म्यानमा राज जाता है 1643 यानि कि आप देखिए 1643 किलो मीटर की सीमा लगती है अरुना चल्पिदेश मेजोरम मढईपूर नागलेड यानि कि चार राज्य है आपकी जि उसके बाद आप देखेंगे आपका आता है भूटान इसकी 699 किलो मीटर सीमा लगती है हमारी असम अरुना चल्पिदेश पर्चेम बंगाल और सिक्किम एक बार भूटान को देख लिए जिमेब में यह बूटान हो गया आपका सिक्किम पर्चेम बंगाल असम और अरुना से लग रही है फिर एक और देश बस्ता है अफगानिस्तान 106 किलो मीटर की सीमा लगती है सबसे ही कम लगदा की जो हमारा देखते है ना पाक पाकिस्तान की कबजे में है पियों के वाला इससा इसकी लगती है और अगर देखें तो यहां आप लोगों को साफ दिखाई भी इन राज सभी देशों से भारत के कुल 16 राज पडोसी देशों की सीमा से जोड़ते है यह जरूर याद रखेगा भारत की जलिये सीमा या समुद्री सीमा से समर्द साथ देश है पाकिस्तान, मालदीप, स्रीलंका, बंगलादेश, म्यानमार, थाइलेंड, इंडोलेसिया से पडोसी देशों से लगा सबसे लंबा समर्द राज है बंगलादेश से आप देखेंगे पश्चे मंगाल की सीमा लगती है बाईस सो 16.7 किलोमीटर की नेपाल से उत्तर पिदेश की सबसे जानद लगती है 659 किलोमीटर से म्यानमार की अरणाचल पिदेश से लगती है 520 कि किलोमीटर तो बंगलादेश से सबसे जान लगती है किसी राज्य की सीमा ठीक है भारत की जलो और इस्तल सीमा से लगे देश की बात करें तो बंगलादेश हो गया मयानमार हो गया पाकिस्तान जो इस्तल से भी लगे हुए है और हमसे जल से भी लगे हुए है भारत का सबसे उत्री बिंदू, इंद्रा कॉल, जम्मू कस्मीर में आपको देखने को मिलेगा, पर्षमी बिंदू, सरकीक, एक गुजरात में देखने को मिलेगा, पूर्भी बिंदू, कि बुतू, एक अरुना चल्पितिस में देखने को मिलेगा, एक बार आप देख लिजे, आपका लद यह सभी याद रख्या करिएगा तो यह होगा कुलावा पॉइंट मुंबई में पॉइंट काली मेरे तमिलाणू में और पॉइंट पेडरो जापना स्री लंका के उत्तरपूर में है भारत चीन की सीमा को मैक मुहन रिखा कहते हैं जो भारत चीन के वीच लगती है यह रेखा 1914 में सिम्ला में निर्धारित की गई थी लेकिन आप देखते हैं कि चाइना मानता किसे कहां है यह से काराकुरम रेंज भारतियों महादीब और चीन के मद एक जल विभाजक है बनाती हो 70 किलोमीटर लंबा यह ग्लेसियर काराकुरम में सबसे लंबा है और धर्ती पर धुर गंद द्वारा निर्धारित की गई थी अवे ँश्था इस तरफ पाकिस्तान की जाते हैं कियूंकि आप देखिए पाकिस्तान हमसे अलग हुआ है तो हमारा हिस्सा था तब तकिकी बात हो रही है और भारत पाकिस्तान की बीच आप सभी जानते हैं रेड क्लिप रे도 आते स्री लंका के बाद भारत दूसरा निकर्तम समुद्री पडोसी देश इंडोनेशिया है जो निकोवार दूसरा निकोवार की दच्छन में आपको देखने को मिलेगा भारत का मानक समय इलावाद की निकट मिर्जापूर से गुजरने वाली साड़े 82 डिगरी पूर्वी देशांतर एक आपको माना जाता है जो ग्रेन विस समय से आप देखेंगे साड़े पांच घंटे आंगे है और साड़े 82 पूर्वी देशांतर पांच राज्यों उत्तरप्रदेश मद्प्रदेश 36 गड़ और इसा आंदप्रदेश से गुजरती कई बार पूछ लेता है कि जो 82 डिगरी पूर्वी देशांतर रेखा है ये मद्प्रदेश कि राज्यों से होकर गुजरती है आपके बहारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है तो इसमें राषे उत्तरप्रदेश है मद्प्रदेश है 36 गड़ है उड़ीजा है पूछेंस भी पूछ लेता है कई बाद तो लगवग याद रखना चाहिए करक्रेखा लगवग आप देखे भावत की मद्द से गुजरती है आठ राज्यों से होकर गुजरती इसमें राजिस्तान गुजरात मद्दपदेश 36 गड़ जारखंड पश्टिमंगाल तिप्पु पूछें राज्यों से पास से करक्रेखा आठ से ठीक है पिधिभी की चुमिकी विश्वत रेखा दच्छिड भारत में त्यवयन दर्म से गुजरती है और भारती और महादीब में समलेद देश थी भारत पाकिस्तान बंगलादीश नेपाल भूटान भारती और महादीश अब उत्ता आप लोग सुनते हैं भारत सामिल है पाकिस्तान सामिल में बंगलादेश सामिल है नेपाल भी भूटान फो SECistas दे राजिस से लगा देखे तो उत्तर हर भिः वार्तिय राज्यों में गुर्ष से लगती है 1663 किलो मीटर और इसके बाद आप देखेंगे आंद्पिदेश की तट्रेखा लंबी है भारत के नौ राज्य है जिनकी तट्रेखा से लगे है गुजराद, महराष्ट, गुवा, करनाटक, केरल, तमिलनाडू, आंद्पिदेश, ओड़ीचा और पश्चिम मंगाल नेपाल के साथ अंतरश्टी सीमा बनाने वाले राज्यों में उत्राकंद, उत्रपिदेश, भिहार, पश्चिम, बंग्लादेश से नहीं लगती हैं यह भी आप लोग याद रखेगा मुझ लेगा आपसे की राज्यों का देदी का नीचे ओप्सन इन में से किसकी सीमा बंगलादी से लगती है या नहीं लगती है तो आप लोगों को रटे होना चाहिए पाकिस्तानी सीमा से लगे तीन भारती राज होते हैं आपका पाकिस्तानी सीमा से लगे तीन भारती है राज, राजयस्थान, गुजराब, पंजाब. और आप देखें, आपका पाकिस्तानी सीमा से, आपका ओही लगता है, क्या लगता है, लधाग भी और जमू कसमीर भी. और अरणाचल पिदेश की सीमा पूर में म्यानमाल से और पश्चे में भूतान से उत्तर में चीन से तीन देशों से लग रही है सिक्किम की सीमा देखेंगे नेपाल से भूतान से चीन से तीन देशों से इसकी सीमा लग रही है तीन ओर से बंगलादेश से घरा हुआ राज्य तिप्पुरा है किबल उत्तरपूर में ही है असम और मिजवरम से घरा हुआ है संकोस नदी असम और अरणाचल पिदेश के बीच की सीमा बनाती है यह भारत के पिरमुख दर्रे होगा राज्य के अंदसासित पिदेश कारा कूरम का है जमुकस्मीर में जोजिला का है लद्दाक में पिर पंजाल का है जमुकस्मीर में वनिहाल दर्रा जमुकस्मीर में बुर्जिल दर्रा जमुकस्मीर में सिफ कीला दर्रा हिमाचल पिदेश में रोहतांग दर्रा हिमाचल पिदेश में बडालाचय दर्रा हिमा इन सभी दर्रों को भी याद रखेगा इनसे कुश्चन्स कई बार कुछ लेता है यांग याप दर्री के पास ब्रह्मपुत नदी भारत में पिरवेश करती हैं जोजीला दर्रे का निर्माड सिंधु नदी द्वारा शिफकीला का निर्माड सतला नदी द्वारा और जे याद रखिए इनसे जोड़े जोजीला दर्रा है नहीं याद रखिएगा लद्दाक में इस्तित्कारागरूम दर्रा भारत का सबसे उंचा दर्रा है इसकी उंचा एकर आप देखें तो 5624 किलो मीटर है मापकरी मीटर है किलो मीटर दो बहुत हो जाता है यहां से चीज जा जाने का मार गुजरता है जावार स्वरंग इसी में है यहीं इस्तित्त है आपकी काफी चर्चा में भी रही थी तो इसे भी याद रखिएगा तुझू दर्रा ए मड़ीपुर में भारत उम्यानमार को जोडता है सिपकीला दर्रा इस्सिमला से तिबबत को जोडता है जीवित जड़ पुल ए मेगाले में पाये जाते है ठीक है यह आप देखें कि पेड़ों की जड़ों से बनाये जाते है और कहते हैं कि इनकी जिस त पर इन्हें जल धारा की आरपार सुद्रर कर देते हैं, पुलों की रूमेर उपांतित कर देते हैं, जिसे जीवित पुल कहा जाता है, इस्थानी भासा में से चिंग केंग इरो कहते हैं, तीन अर्ध चंद्रा का समुद्र टट कन्या कुमारी में मिलती है, भारत में रामे सु पुल और किसकस का पुल, ठीक है, आदम का पुल, जापना, ये तमिल आड़ो, मार्क तमिल बहूल से लंका से अलिफेंटा दर्रे द्वारा जुड़ा हुआ है, जापना, तमिल बहूल छेत थे, अब बात करते हैं, भारत का स्वरूप देख लेते हैं, देश के कुल छेत परफल का आप देखेंगे, 10.7% भाग पर, उच परवसेनिया आपको देखने को मिलेगी, ये 10.7% पर, जिनकी उचाई एगर समुद्ध तल से अगर आप देखें, तो 2135 मीटर या उससे अधिक देखने को मिलेगी, 305 मीटर से 2135 मीटर की उचाई वाली पहाडिया आपको 18 6 भूभाग पर फैली हुई है, 43% भूभाग पर विस्तित मैदान आपको देखने को मिल जाएंगी, हिमालाय का प्रादेशिक विभाजन अगर हम देखें, तो इसमें आप देखेंगे कि प्रादेशिक विभाग होगा या लंबाई होगी और विस्तार, जैसे पंजाब का ह पंजाब हिमाल है, ए 560 km में फैला हुआ है, इसकी लंबाई है, सिंधू सतलज नदियों की मद्द, कुमायू हिमाल है, ए 320 km में सतलज और काली नदियों की मद्द, नैपाल हिमाल हिमाल है, ए 800 km में फैला हुआ है, काली और तिस्ता नदियों की मद्द में, असम हिमाल है, 720 120 किलो मीटर में फैला हुए अतिस्ता और दियान नदियों के मद्द आपको देखने कुंग लेगा। विज्ञानकों के अगर हम लोग बात करें तो आज जहां हिमाले पहाड है ना वहां टेथिस नामा के उत्तला समुद्र हुआ करता था। केटू या गौर्डविन ऑस्टेज चेज आठ च्छेसो ग्यारे मीटर कारो करों की सर्वोच चोटी है जो भारत की सर्वोच चोटी माने जाती है। याद रखें पीओ के बाले हिस्से में पाकिस्तान के जो कबजे में हो उस हिस्से में अगर आप से पूछे कि भारत की तो आप लोग उनको इसे ही को बताना है। अगर आप इसे नहीं बताते हैं कोई कंचन जंगा कहना है लगता है कंचन जुगा तो यह देखे भारत में अवस्तित हैं अगर आप कहेंगे कि भारत में इस्तित अगर पूछे तो भारत की पूछे तो केटू है अगर आप केटू नहीं बताएंगे तो वो माल लेगा कि अपने ऐसा मल लिया है कि पीओ के बाला हिस्सा हमारा नहीं है ठीक है और कस्मीर हिमालाय करेवा के लिए पिसिद्ध है जहाँ जाप्रान की खेती की जाती है करेवा, चिकनी, मिट्टी और दूसरे पदार्थों का है मोड पर मोटी परत की रूम में जमा होता है वेहद हिमाले में जोजीला फीर पंजाल में बनिहाल जासकर सणी में फोटोला लद्दाक सणी में आप देखेंगे खर्द गलासे जैसे दर्रे आपको देखने को मिलेंगे कस्मीर हिमालेश्यत में ही मीठे जल की जील डल और बूलर और खारे जल की जील आपको देखने को मिलेगी सामूरी इस्तिद भी है बैशनो देवी अमर रगनात गुपा चरारे शरीब जैसे तीरतिस्थान कस्मीर तथा उत्री पर्षम हिमाले में ही आपको देखने को मिलेंगे फिर हिमाद्री यानि कि सर्वोच और बेहाद हिमाले यह हिमाले की सब से उची चोटी है सेड़ी है और इसकी उचाई देखें तो 6000 मीटर है बिसकी सब से उची चोटी एवरेक्ट नेपाल इसी पर्षम सेड़ी में आपको देखने को मिलेगा कंचन जंगा, नंगा परवच, नंदा देवी, फावमेट, नाम चवरवा और इस तरह की कुछ महत्पूर सिखर भी है बेहाद हिमाले लगू हिमाले से मैं सेंट्रल थरस्ट की द्वारा अलग होती है ठीक है हिमाले सेड़ी आती है फिर अर्था लगू या मद्ध हिमाले इस सेड़ी में पीर पंजाल, धौलावी, धौलाधर, मसूरी, नान्टिवा, महाभार सेड़ी आती है बेहाद बा लगू हिमाले की मद्ध कस्मीर घाटी, लाहोद, इस्पेती, कुलू, कंगड़ा की घाटी मिलती है यहाँ अलपाइन चारागा है, जिनने कस्मीर घाटी में मर्ग, गुल मर्ग, सौन मर्ग, तथा उत्राखन में आप देखेंगे बुग्याल या पयार कहा जाता है सिमला कुलू, मनाली, मंसूरी और दारजिलिंग आदी लगू हिमाले में ही इस्ते थे बेहद हिमाले की घाटीयों में भोटिया प्रजाती के खानाव देश लोग रहते हैं, जो ग्रेस में रितुम है उपर बोग्याल में चले जाते हैं आप देखेंगे नीची घाटीयों में लोटाते हैं, फिसे पूलों की घाटी इसी परवतिय चेत में इस्ते थे हैं, गंगोत्री, हमनोत्री, कैदारनाथ, बद्रीनाथ, हैमकुंड, साहिव, इसी इलाके में आपको देखने को मिलेगा लगू हमाले सिवालिक से में बाउंडरी फॉल्ट के द्वारा अलग होते हैं, फिर आप देखेंगे सिवालिक, अर्था निम्न, या फिर वाह हमाले, यह हमाले का नमीनतम भागें, सिवाले को लगू हमाले की वीच, कई घाटियां जैसे काट मांडू घाटी, पश्मे इन चटानों से बनी है, और इस पहाड़ी की सबसे उची चोटी देखें तो माउंट आबू है, जिसे परिस्ते थे माउंट आबू पर गुरू सिकर, इसकी उचाई देखें तो 1722 मीटर है, अरावली के पश्मी और से लूनी नदी निकलती है, लूनी नदी कच्छे के रण मे पिदेश और दच्छिटपूर राजस्थान राज्य में है, यह जोला मुखी चटानों का बना हुआ है, इससे चंबल और बैतवा नदी निकलती है, सुने हो चंबल बैतवा नदी बारे में, बिंध्यान चल का पठार, जारखन उत्तर पिदेश दच्छिटपूर राजस् 37 मीटर, यह पुरानी चट्टानों का बना हुआ है, एक बिलॉक परमत है, इसके पच्छिम की ओर से नर्वदा नदी, उत्तर की ओर से सौन नदी और दच्छिन की तरप से आप देके महा नदी निकलती है, चोटा राज़ी का पठार, संबदाय मैदान का उधारन है, चोट 37 मीटर, जो महाविदेव परवत पर देखेंगे, इसके पूर्वे हिस्से से तापती नदी निकलती है, ठीक है, और पश्छिमी घाट यह परवत परवत तापती नदी के महाने से लेकर कन्या कुमारी अंतरीप तक लगबग 1600 क्ली मीटर में विस्तित है, इसके उसत उंचा 1200 मीटर है, और पश्छमी घाट से उतर में गुजरात की सौराष्ट कदेश में गिर की पहाडियां मिलती है, जो ACI सिंग के लिए बिख्यात है, और पश्छमी घाट की सहयाद्री भी कहा जाता है, 16 डिग्री उत्री अक्छांस रेखा जो गुआ से गुजरती है, सहयाद्र और दच्छडी सहयाद्री की सर्वोज सिखर की बात करें, तो करमसाई काल सुवाई, इसकी 1664 मीटर और कुद्रे मुक्त, यह आप दच्छडी सहयाद्री की है, जो 892 मीटर, तो यह भी याद रखें, और महावले सुर, इसकी उचाई की अगर आप से बात करें, तो 1438 मीट है, उत्री सहयाद्री की दूसरी फिर्मोख चोटी है, महावले सुर का उच्टब मिंदू, वैलसन पॉइंट है, अर्था सीट पॉइंट, नेडल हॉल पॉइंट, एलिफेंट पॉइंट, महावले सुर में ही इस्ते थे, महावले सुर से पांच ना दिया, किष्णा, साव वित्री, विन्ना, गयत्री और कुईना निकलती है, दर्रे से गुजरने वाले फिल्मोख रेल, सडक मार्ग इने भी याद रखेगा, जयते थाल घाट दर्रा, एम मुंबई नागपुर कोल पाता, रेल और सडक मार्ग जाता है, भोर घाट दर्रा, मुंबई पूडे बैल लगत, थाल घाट हो गया, इसकी उचाए आठ सो, पास सो, असी किलो मीटर, मीटर देखने को मिलेगा, किलो मीटर नहीं मीटर, नाशे को मुंबई की बीच का संपर्ग मार्ग यहां से जाता है, भोर घाट, 630 मीटर, मुंबई पूरे की बीच का संपर्ग मार्ग, पाल घा पतार का पतार आप लोग सुने? महराष्ट राज्श में है, या ज्वाला मुखी ये वैसाल चत्टानों के बरा है, या काली मिट्टी का छेथ है, इस पतार की पूरी विभाग को बिधर्ब कहा जाता है, धारवाड का पतार सुने? एक अनाटक राज्श में है, या परिवर् चार नो कायरीट पठाव से बनी हुई, इसकी सबसे उची चोटी डोडा बेटा है, 2627 मीटर में जो दच्छिन भारत की दूसरी सबसे उची चोटी है, उटक मंड इसी पहाडी में इस्ते थे, तमेल लाडू राजी में नेलगिरी के दच्छिन भाग में पाल घाट है, पाल पुरवी घाट का मिलनिस्थल माना जाता है, पुरवी घाट पश्चिमी घाट की मिलनिस्थल पर नेलगिरी पहाडिया इस्ते थे, इसके पार फैली कायडवम की पहाडियां पश्चिमी घाट पर विस्तार मानी जाती है, वो अन्ना मलाई की पहाडी पर इस्ते दच्छिन पहाड़ी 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 गोदावरी डिल्टा से लेकर उत्री तटिये भाग उत्री सरकार के नाम से जानते हैं दीरे दीर बालू का औरोथ खड़ा कर देने का इस थलिए छेत का जलिए भाग सबुद्र से अलग हो जाते इसे जलिए आग्री को हम लोग लेंगाउन करते हैं एक बार आप लोग देखिए चलिए देखिए वैसे बात तो कर रही ही रहें एक बार इसको मैप को सभी राग्जों को देख लिए वैसे आप लोगों को याद रखना चाही मुझे लगता है तो बेहतर आप लोग और स्कूर अच्छा कर पाएंगे ऊपर से शुरूं करीए लगदाख जहमू कस्मीर हिमाचल प्पिदेश पंजाब उत्तर पिदेश माफो करी उत्तराकर्ण उत्तर पिदेश का पेले हिसा कर था का उत्रा करना ठीक है हर्याना यहां दिल्ली आपकी राध्धानी उत्तर प्रदेश आपका यह हो गया राजिस्थान गुजरात मद्रपदेश चत्तीजगर दिहार जार्खन वेस्ट मंगाल सेक्क्यम असम अरुणाचल प्रदेश नंगालेंड मनीपुर मिजुरम दिपुरा और मिघाले फिर आप नीची आएंगे यह उडिशा है आपका ठीक है उडिशा उडिशा और यहां आप देखेंगे तो आपका महराष्ठ हो गया एक गवाह हो गया करनाटक हो गया तेलंगाना आप देखेंगे तमिलाडू और केला एंगो याद रखेगा यह से कई बार यमन पुदूचेरी पुदूचेरी कराई कले पुदूचेरी लक्षदीप भारत के पश्मी तटक को निम्न भागों में आटा जाता है गुजराच से गवातर तक का जो तटी एचित होता नहीं से कुमकर तटकी नाम से जानते हैं ग्वासी करनाटक के मंगलूर तटका के नाम से जानते हैं मंगलूर से कन्याकुमारी के तटी एचित को मालावार तटके नाम से जानते हैं भारत के पश्चंवी तटट पर इस्थित प Cabrirand बंदरगा देखें तो कांडला गुजरात में मुंबई महराश्ड में और दो mm यह मुंबई साल सेट दूइप परिस्ते थे हैं माला बार तरट पर अनिक पश्च जल हैं जिसे इस्थानी भासा में कयाल कहते हैं कयाल मचली पकरने और अंता इसलिए नोकायन के लिए प्रियूप किया जाता है अपरेटर को लिए बिस्य साकर सन्का केंद माना जाता है केरल बे हरवर बस नहरू ट्राफी वलाम काली नोकादोड का अविजन किया जाता है पुन्ना मदा कबाल में किया जाता है भारत के में दो दुईप समूओ है एक लक्षदी दूईप समूओ इसमें करीब आप दीखेंगे छोटे वड़े अगर आप दूइप को देखेंगे 247 दूइप है इसमें और निकुबार में आप देखेंगे 19 दूइप है ये दूइब बास्ताव में समुद में डूबे हुए परवत की सिखार हैं लेंड फाल दूइब अंडवान निकोवार दूइब समूँ के सबसे उत्री दूइब है कोको जलमार किसी मेरमार के कोको दूइब से अलग करती है बंगाल की खाड़ी में नदियों से जलोड मिट्टी के निच्छे द्वारा कई दीपों का निर्मारा हुआ हुआ है उगली के निकट आप देखिए 20 किलो मीटर लंबा सागर दूइब लेकिन आपने देखा होगा कि यहां की जो जन जाती है वो बहुत खतरनाक जन जाती है और आप कभी घूमने जाए तो यहां के बारे में एक खटी जानकारी कर लिए करिए क्योंकि आपने देखा हो कुछ समय पहले एक विदेशी प्राक्मर कर दिया था यहां की जन जाती है और सुंदर्वन जो गंगा डेल का डिल्टा है में मैंगो बन पाए जाते हैं विसका सबसे बड़ा ग्यात नदी दूइप मंजूली असम में इस्ते थे जैसे ब्रह्मा पुत नदी की दोनों साखाओं साख्राएं मिलकर बनाती है अंडवान निकोबार दूइप समय के सबसे उची परवस चोटी पूचे तो सेडल फीक है 738 मीटर उत्तरी है अंडवान में है ये अंडवान निकोबार परवस सिखर के सिखर परवस सिखर ये सिखर हो गया अवस्तिती होगी मुचाई जैसे सेडल फीक ये आप देखेंग ये दच्छडी अंडवान में देखने को मिलेगा 450 मीटर यहां भी कुछ पॉइंट है ने भी याद रखेगा इनसे कुश्टनस बंते आए हैं के अंसाधित तिदेश का सबसे बड़ा पतन बंदरगा पोर्ड बिलियर में दच्छडी अंडवान में देखने को मिलेगा न से उगरे भी छोड़े जाते हैं पिरमुक जल अंतराल इन्हें भी याद रखेगा जो 9 डिग्री चैनल है इमाल्दीप और मिनीकाय के मद्द देखने को मिलेगा ग्रेंड चैनल सुमात्रा इंडोनेसिया निकुबार के मद्द देखने को मिलेगा पाकिस्टेट अभी अपाप आप लोग सुन होगे उडीचा के तरफ नदी के मुखश्टेथे या भारत अपने मिसाईल का पर ही करता है वर्तमान में इस दूइव का नाम अबूल अब्दूल के लाम दूइव रख दिया गया पमन दूइव मननार की खाड़ी मिस्ते थे यह भारत और सी लंका की बीच एडंप से ब्रिज राम सीदू का भागे इसे रामे सुरम दूइव के नाम से भी जानते भारत में बै चर्थी एक है और इसमें केबल आठ ड्रीप पर ही आवादी रहती है अंड ट्रेट लच्छी दीप का सबसे बड़ा दूइव जिसका छेट्फल 14 शमलो 92 किलोमीटर मिनी का है दूसरा सबसे बड़ा दूइव जिसका छेट्फल 14,801 किलोमीटर है फिटली दूइव जहां म भागों में भाछ言 जित होता है उत्तर में अमीनी दुएप और दच्छिनमें कन्ना नर्य दुएप लक्षी दीप सम Jupo के सभी दिविपों पर मलयालम भासा बोली जाती है मिनीका दिविप एकमात अफवाद है जहां महल भासा बोली जाती है महल देहोई लिपी में लिखी ज से सभी तटिये प्रवाल भीतियों का निर्मार सागरिये जी मुंगा के आउसिसों कि समेकन और सहयोजन द्वारा होता है मुंगा उष्ण कटीवंदी महासागरों में पाए जाते हैं चूने पर निर्वाह करते हैं तो यह सभी द्वीपों के बारे में पॉएंट याद रखे जहिल के सानो ख्यावाब हिमनस से निकलती है और ये कहां मिलती है अरब सागर में और इसकी अगर लंबाई की बात करें तो 2880 किलोमीटर है भारत में इसकी अगर लंबाई देखें तो 1114 किलोमीटर में है इसकी साइग नदिया में सतलज हो गया चैनाब हो गया राभी हो ग सेशनाग धिल से निकलती है और चैनाव नदी में मिल जाती है और 724 किलो मीटर इसकी लंबाई है भारत में 400 किलो मीटर है और सिरी नगर में सिकाओ या बजरे चलाए जाते हैं से पर राभी कांगडा जिला हिमाचल फितेश रोहतांग दर्रे के समीब से निकलती है चैनाव नदी, 725 किलोमीटर इसकी लंबाई, यह मादोपर के पास मैदान में प्रविस करती है, चेनाव, चंदो भागा इसके उद्गम इस्थान है, जो लाहूल के बड़ा लाचा दर्री के दोनों और अवस्तित है, सिंधु नदी की साइख नदी है, 1180 किलोमीटर इसकी लंबाई ह या पीर पंजाल में गहरा गोड़ बनाती है, और अखनूर के निकट मैदान में प्रविस करती है, तो इनके बारे में याद रखेगा, फिर आपकी ब्यास आती है, हिमाचल फिदेश में रोहतांग दर्री के समीप, ब्यास कॉंडर से 4330 मीटर की उचाई से निकलती है, और यह आप देखेंगे हरी के कफूरतला समीप सतलётी में बिल जाती है, और यह आप देखेंगे कि 470 किलो मीटर्स की लंबाई है, कुलु घाटी से भैती हुई धुपार धर परवत को पार कर पंजाब के में पहुंचती है, सतलअग, यह आप देखेंगे तिबत में मानसा हो सरूपर जील के समी पिस्थित राकस्ताल से मुचा है इसकी समुज़ तल से 4550 मीटर उचे से निकलती है वे व्यास नदी में हरी के पतन में मिल जाती हैं व्यास मशन दी में लगभग 15 क्लिव सकी लंबाय भी बारत में देखेंगे तो ये, 1050 km की बहती है भारत में सिवालिक परवस इंखला को कार्ती भी पंजाब में प्रिविस्स करती है गंगा गंगोत्री के पास को मोख हिमादरी समुद्र तल से इसकी 4900 मीटर से भी अधिक उचाई पर है और ये बगारी की खाड़ी में मिल जाती है 2525 km की लंबाई है भारत में गंगा भागी रखी और अलगनंदा नदियों का नदियों का समलित नाम है गंगा यमना बंदर पूँच के पश्मी धाल पर इस ते यमनोत्री प्रियाग यमनोत्री हिमाद्री से निकलती है उचाई समुद्र तल से 6304 16 मीटर है और इलावाद में गंगा नदी में मिल जा है चंबल मद्धिपदेश में मौ के समीफ इस्तिद जो जाना इटा मद्धिपदेश के मौ में के समीफ इस्तिद जाना पाव पहाडियों सिंगार चो चोरी चोटी से उचाई इसकी आप देखेंगी किलूमीटर में समझ रहे हैं यह समुद्र तल से 843 मीटर उचे से निकल यम्ना नदीम की साहिक नदीम है और 995 किलूमीटर की लंबाई इकल देश के सबसे गहरी खंडरों का निर्मान करती इसकी साहिक नदीयां काली सेंद पारवर्ती और स्तिप्ता बना स्कूरल बामनी मेध हैं और आप दिखते हैं डांकूँ के सरद थली भी यही रहती है चं मुक साहिक नदी है सार्दा काली सिंद यह आद देखें कि सार्दा तो सकुमायू हिमाले का मिलान हिमनद और बहराम घाट की समीब घागरा नदीमे मिल जाती है च्छे सो दो किलूमेटर इसकी लंबाई इसकी साहिक नदीयों में सर्मा हो गई लेसार सर्यो या पुर्वी या कोरियाला नेपाल में तक तकला कोट से 37 किलूमीटर परश्ट में में सातों घेमानी से निकलती है और उत्तर सारं तथा बलिया जिली की सीमा पर गंगा नदी में मिल जाती है और 1080 किलूमीटर इसकी लंबाई से बालिक कूपार करते समय सीस पानी नामक 180 मीटर गहरी खं साहिक नदिया है गंडक नेपाल में साली ग्राम बाब मैदानी भाग में नारायनी कहते हैं से नेपाल से निकलती है पटना के समय गंगाम नदी में मिल जाती है भारत में 425 किलूमीटर इसकी लंबाई है साहिक नदिया काली गंडक और तिरसूली गंगा है इसमें मिलने व और साहिजड नदियायं यारू सोर्ण कोशी, तामूर कोशी, अंध्रावती, लेको, दूथ कोशी, वोट कोशी, तम्बा कोशी आदी है बैतवा या बैतवती, ये मदपिदेश के समीब, मदपिदेश के राय सेंजले में कुमारा गाओं के समीब बिंध्याचल परवस्ते निकलती है, हमीरपुर के पास यमना नदी की मिल जाती है, 480 किलो मीटर इसकी लंबाई है, उपरी मार्क से में कई जहर्णों का निर्मार क आप देखेंगे तिव्वत, तिव्वत में सामपू अरुनाचल पितिस में से दिहां कहते हैं, तिव्वत में मांसरोगर जीन से 80 किलो मीटर, तग और दूर परस्ते चैन यूंग डूंग हमानी में, उचाई समत तल से आप देखेंगे 5000 मास, 150 मीटर उचाई से बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, और 2900 किलो मीटर्स की लंबाई है भारत में 960, पिरमुक साहे नदिया, दिवांग लोहित, कामेंग, सोबन सीरी, मानस, पूथीमारी, धन सीटी, फगल, ढिया, तिस्ता, इबगला दिसम, नर्वदा, बिंदबा, सत्पोडा, परवसेंखलाउं क की मद से होकर बहती है, बिंदेहांचल परवसेंखलाउं में सत्पोडा अमरिकन टकनामकिस्तान से हुचाई मद तल से 1000, 57 मीटर हुचाई से निकलती है, खंबात की खाड़ी में मिल जाती है, 1312 किलो मीटर्स की लंबाई है, जवलफुर में बेडा घाट की समीर, कपल धार नगर की पास थे, 122 किलो मीटर की उचाई से, शुरत के निकट आप देखेंगे, खंबात की खाड़ी में गर जाती है, 724 किलो मीटर इसकी लंबाई है, डेल्टा के बजाए, एभी एस्चुरी का बनाती है, पूर्णा प्रमुक साहिक नदी है, इसकी महा नदी, एच्छत है, 560 किलो मीटर की लंबाई है, इसके किनारी उज्जेड का विख्या जो महा कालिस और मंदिर है, जहां पर दीवस आप देखते हैं कि 12 वर्स में कौमे का मेला लगता है, मही नदी, धार जिला, मंध्यपदेश की अमझोरा मिहत जिल से निकल दी है, खंगबाद की अरावली परवत पर यह पुसकर की समीः दो धारव में सरसुदी सागर मती के रूम में अपत्पन होती है, जो गोबंदगर की निकट आपस में मिल जाती है, कच की रन में यह जाती है, मिलती है, 320 किलो मीटर इसकी लंबाई है, भारत की एक मात अंतर वाही नदी है, जो व जो खम गौमती सार्णी इसकी साहिग नदिया है। तो यह भी याद रखिएगा। पर आप देखिए मारग गंगा है। यह विराट की पहाड़ी जैपुर से निकलती है। यह अमना नदी फतेहराबाद आगरा की समीर मिल जाती है। 378 किलों मेर्स की लंबाई है। पर जमवार आमंगर के पास बांध बनाकर जैपुर को पेज इसमीर तरह से निकलती है। बंगाल की खाड़ी में गर जाती है। 1401 किलों मेटर की लंबाई है। इसकी प्रमुक साहिक न दिया। भीमा, तुंभद्दा, मुसी, अमरावती, कोईना, पंच गंगा, दोद गंगा, घाट परदा, माल परभाई इसकी साहिक न न दिया। ग गोदा बरी, इसे बरद गंगा भी कहते हैं, और दच्छिन भारत, दच्छिन की गंगा कहते हैं, भारत की नहीं, दच्छिन भारत की गंगा कहते हैं, दच्छिन की गंगा, माप करिए, दच्छिन की गंगा और दच्छिन भारत की गंगा अलग है। गोदा बरी की पिरमु पहाड़ी से निकलती है समद्र तल से इसकी 1141 मीटर रूची है पहाड़ी बंगाली की खाड़ी में गिल जाती है 800 किलो मीटर इसकी लंबाई इसे दच्छन भारत की गंगा के रूम में जाना जाता है पता नहीं क्यों इसका नाम इस तरह इसे कर दिया गोदावरी को दच्छ पहाड़ी भगावानी नुएल अमराबती है तुम भद्धा नदी के बारे में सुने होगे करनाटक में आप देखेंगे पश्मी घाट पहाड़ी घाट पहाड़ी की चोटी से तुंगा तरह समीप की ही काडूर से भद्ध्रा अगती नदी का उद्गाम होता है एक इसना नदी में मिल जाती है 331 किलो मीडर इसकी लंबाई इसकी साहिक प्रमुक साहिक नदी अप कोम देती वर्धा मागारी हिंद है पिन्नार इन नदी दुरुग सेनी की चेना के साथ पहाड़ी करनाटक से निकलती है बंगाल की खाड़ी में मिलती है 597 किलो मीडर इसकी पाफनी और चेत्रावति दच्छिडी टोंस कैमूर पहाडियों में कैमूर पहाडियों में इस्तिद्ध तमसाकुंड जलासे सी निकलती है सरिशा के समीब गंगा में मिल जाती है 265 किलो मीडर की लंबाई इसकी पर बिहार पिपात इस्तिते थे पिरियार जीले से निकलती यह नदी के रल में आप्तरभाईत होती है उमियन जिल से मेगाला इसे निकलती है यह एक छोटी नदी है होगली यह गंगा की एक साका है जो दोलिया पश्चेमंगाल के दच्छन गंगा से अलग होती है बंगाल की खाड़ी में मिलती इसकी प्रमुख साहिक नदी जलांगी ह हट में मदूरी से समीर तमिलाडू से निकलती है बंगाल की खाड़ी में जावनती है 288 किलूमीटर इसकी ना है लंबा यह साहिक नदीयों में देखें तो कुमम बर्षाडार सरील यार तिवियार बराय मंगलार इसकी साहिक नदिया है तो यह भी याद रखिएगा उत्राखन के उत्रकासी जिले में 4900 मीटर के उचाहिवर गौमों के निकट गंगोत्री हमानी गंगा का उदगम इससे भागी रती के नाम से गयते हैं जब यह से निकलती है अलकननदा का उदगम इससरो बद्धनीनात के ऊपर सतो उपत हमानी अलकाप पूरी हिमनद में है अलकननदा दोली और विश्नु गंगा धराओं से मिलकर बनती है जो जो सीमट विश्नु प्रयाग में मिलती है अलकननदा की एक अन सहायग नदी पिंडार है जो इससे करण प्रयाग में मिलती है अलकननदा के महासी नाम की मचली होती है इसका निवास नदी के निचले हिस में आधार के निकट मैदानी भाग में फीर्टियूंस यां से पहले सिर्गल एक और तेल इंग पूर की ओ किला भू दीक आते हैं दॉली और विष्नु और गंगा कर संगंभी को साहित नेवियाग रुसा था ब्रहम्पुति नदी बंगलादिस में जमना के नाम से जाने जाती है और पाबना के पूर में गोलुंडो घाट के पास पदमा से मिलती है और इसकी समले धारा को पदमा कहते है आंगे बहती हुई जब यह नदी चांदपुर के उत्तर पहुंचती है तो मेगना नदी इसके आकर मिलती है और तब यह मेगना के नाम से बहनती हुई कई जल वित तरीकाओं में बढ़ती हुई समुद्र में मिलती है मेगना के साइक वराक नदी उद्गम मडीपुर के माउंट जानपो पाडिया से निकलती है ब्रहम्पुत नदी यानलोंग जंगो नदी चैम योंग हिमानी से निकलती है या हिमाला है हिमानी मांसरोवर जील के दच्छिनपूर में लगबग 80 किलोमेटर की दूरी पर है तिबबत में से सांगपु कहते है अनुनाचलपित इसमें दियां कहते है असम में ब्रहम्पुत कहते है या एक पूरवरती नदी है इसकी प्रमुक साह में प्रिविस करती है और इस नदी पर भेंसरोगड चित्तोड की पास पिख्या चुलिया जल पर पात है तो चमल नदी पर है सिंद नदी भारत में केबल जमू कस्मी से उकर बैती है भारत और पाकिस्तान सिंद नदी जल समझता सन आप लोग में देखा होगा 1960 में अनुस सब्सक्राइब पीच सावित्री नदी बहती है जो इन दोनों इस्थानों की सीमा रेका प्रखा करने धारन करती है वंसदारा नदी उडिसा के काला आणि जिले से निकलती है जो गोदाबरी और रिसी कुल्या नदी के बीच से बहते हुए मंगाल की खाड़ी में ग्रती है गोदावरी गोदार्वरी नदी का जल्ल गयन्छित भारत की 7 राझ जो महराज तेलंकाना चट्छी वर्मद्य पितर आंधgeons तर्नाटा कोडी सा बीस्टेथ गोधावरी नदी की बात हो रहे ही है समझ रहे है मडीपूर के हेल के माउंट जानपू से निकलती है, भारत के असम मडीपूर मेजोरम राज्य से बैते हुए बंगलादिश में प्रभाइत होती है, बराक नदी की प्रमुक सायन नदी जीरी, धलेसोरी, सेंगला, लोंगई और सुनाई है, बंगलादिश में इसे सुर्मा प्राय युद्धीपी और नदीओं का लंबाई के अनुसार घटता किरम है गोदावरी फेर किसना अनर्वदा महानदी काविरी दाफ्ति है, 16 सेप्टमबर 2015 को आंद्पिश सरकार द्वारा लिये गए महत्पूर नेड़े के अंतरकत दच्छन भारत की दो बड़ी नदिय पोला वरम नहे द्वारा विजय बाड़ा जिली में कितना नदी के पहुंचाए गया, यह पोला वरम विजय बाड़ा लिंक परियोजना आन्द पिदिस के किसना अगुणटूर जिलों में पानी की कमी का सामना कर्य किसानों के लिए लापकारी मानी जा रही है, गोवा में जीलों से भी questions आते रहते हैं, तो भारत की सबसे वड़ी तटीय जील की अगर बायत हो, तो चिलका जील है, यह कहां देखने को मिलेगा, उड़ीशा में देखने को मिलेगा, जो खारे पानी का एक लेगून जील है, और यहां नौसेना का पिसीक्षण कैंद भी है, और बरसा भारत में सबसे अधिक खारे पानी की जील साभर जील है, इसका चेतफल 332-30 km बर किलो मीटर है, जो राजिस्तान में है, भारत में सबसे बड़े मीठे पानी की जील की बात होई तो बूलर जील, जो चेतफल इसका आगर आप देखें तो यह 160 बर किलो मीटर है, जो सासित पिदेश जहां एक है, डल जील, ए जम्मु कस्मीर में है, बूलर जील, ए भी जम्मु कस्मीर में, बहरी नाग जील, जम्मु कस्मीर, मारस बल जील, जम्मु कस्मीर, सेस नाग जील, जम्मु कस्मीर, अनन्त नाग जील, जम्मु कस्मीर, जम्मु कस्मीर, साथ ताल जील ये उत्राकंड, साथ ताल जील उत्राकंड, नैनी ताल जील उत्राकंड, राकस ताल जील उत्राकंड, माला ताल जील उत्राकंड में, देउताल जील उत्राकंड, नोकुछिया ताल ये उत्राकंड में, खुरपात, खुरपात ताल ये उत्राकंड, साबर जील राजिस जय समंध जील राजिस्थान, फतेहा सागर जील आप देखे राजिस्थान में, डिडवान जील राजिस्थान, लोक्तक जील मनीपुर में, लोक्तक जील बणीपुर, पुलीकर जील तमेलाडू और अंध्पिदेश में, होसेन सागर जील तेलंगाला में, कोलिरु जील रखिएगा बताया ना कि आपसे कई वार कुश्चन्स पूछ लेता है कि ये जील कहां है आपकी और भारत की सबसे बड़ी किंतिम जील की बात करें दो गोविंद बल पंत सागर है जो रिहन दरी पर बनाएगे बांध से बना हुआ है और पाडियों से गरे अभी केंदरी इसके दिक धरोहर ट्रस्ट ने जर्मनी की सहायता से सत्तरहवी सताब्दी के उट कडाल पुल को पुनरवधर करने का फैसला किया था चौरस ततह और अन्प्रभावित दोनी वाली जो चोटी जीलों को पिलाया कहते है और इसमें बरसा का पानी जमा होता है परन्तु सारा में देखेंगे आप तो सिट कहते हैं से सावर और डिडवाना थार मरुस्तल के पूर्वी सिरे पर खारे पानी की जीलें देखने को मिलेगा सावर जील बॉल्सन का डिडवाना जील पिलाया का उधारन है एक तरह से भारत में सबसे अधिक उंचाही पर इस्तित जील क की बात करें तो चोलानू है यह क्यां से है चोलामू जील एसक्यम में देखने को मिलेगा अतिस्तार नदी का उधगम यहीं से होता है महाराष्ट की बॉल्ड डाना जिले में इस तिल लॉनार जील ज्वालामू की उधगार से बनी जील है उकाई गुजरात में तापता बात पिर्ताफ सागर और जवार सागर आपका राजिस्तान में और गांधी सागर रहाऑ मद्द्धिस में नागार्ज्यों सागर नाल कॉंड़ा जिला तिलंगाना और गुंठड जीला अंधिश किष्णा नदी पर निजाम सागर तेलंगाना मंजरा नधील पर उतंभाद भी है यह जरूर याद रखिएगा लोग्टक जील को के बारे में होसेन सागर जील है दराबाद और सिकंदराबाद की मद इस्तित है पश्मी तट पर इस्तित विम्मानाद जील किरल की लेगोन जील है इसी जील में आप देखेंगे बिलेंग्टन दूप है जहां पर राश् पुलीकट जील भारत की दूसरी सबसे बड़ी लेगोन जील है इसका 84 परसेंट भाग आंध्पिदेश में और 16 परसेंट भाग तमिलाडू में पड़ता है वेरिये टाकू जिसका नाम सिरी हरी कोटा है इसे बंगाल खाडी से अलग करता है और सिरी हरी कोटा दूइपर 37 पुलीकट जील के जल का मुक्सरोत अरानी, कालांजी और स्वडमुकी नदिया है वगिंगम नहर पुलीकट जील के पश्यमी हिस्से में आपको देखने को मिलेगे हैं पुलीकट जील के आंद फिदेश नालोर जिलावाले हिस्से में 1976 में और तमिलाडू तिरू वलूर जिलावाले हिस्से में 1980 में एक पक्षिया भ्यारा में स्थाफित किया गया था अब भारत के फिर मुख जल्पेबात आते हैं सबसे पहले आप लोगों ने कुंची कल जल्पेबात के बारे में सुन लिजे यह भारत का सबसे उच्छा जल्पेबात माना जाता है और एक करनाटक में आप देखेंगे वराही नदी पर रिस्ते थे थे कुंची कल कावीडी नदी पर तमिलाडू में होने एक कल जल्पेबात और करनाटक राज में भार चुकी और वाल मुरी जल्पेबात अवस्तित है जल्पेबात से अभी आपकी परिक्छाओं में काफी कुश्चन्स पूचे जाते रहते हैं यह जल्पेबात होगा देखें इस्तिती ह कुश्ची कल वराही नदी पर है करनाटक में है इसकीं 405 मीटर है दूद सागत मांडवी नदी पर है गvolा में hoor 310 मीटर है जौंग या इसे घरसुपा कहते हैं सरावती नदी पर करनाटक में 255 मीटर एन्ना इर्न्नरवदा नदी पर है मद्पिदेश में आप देखिए 183 मीटर सिर्फ समुद्रम काविरी नदी पर है करनाटक में 90 मीटर गोकक नदी पर है करनाटक में 55 मीटर पायकारा नील ग्री छित में और आप देखिए तमिल लाडू में चुलिया चंबल नदी पर है राजिस्थान में 18 मीटर पुनासा चंबल नदी पर है राजिस्थान में 12 मीटर बिहार टॉंस नदी पर है राजिस्थान में 100 मीटर धुआंधा नर्वदा नदी पर है मद्धिदेश में हॉंडरो उचसाइड रेका नदी पर है जारखन में यह 74 मीटर है तो ये जल पे बाद भी याद रखिएगा अगर आप लोग विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग इंसी आई टी भी पढ़ सकते हैं कोई रोक नहीं है फिर आता है आपका भारत की जलवाईू वहाँ आप लोग उने विस्त की जलवाई पढ़ी थी यहाँ भारत की जलवाई पढ़ रहें तो किसी छेत में लंबे समय तक जो मौसम की इस्थिती होती है न उसे उस इस्थान का की जलवाईू कहते हैं और भारत की जलवाई की बात करें तो उस ने कटी बंदी है मानसूनी जलवाईू है हमारी क्यासी ऊशने कटी बंदी है मानसुनी जलवाई हुए वन लाइनर में एक कुश्चेंस बन सकता है इस तरह का अगर वहीं मौसम की बात करें हैं हम लोग तो किसी इस्थान पर थोड़े समाई की जैसे एक दिन या एक सप्ता की बायू बंडली है अवस्थाओं को वहां का मौसम कहते हैं भारत में मौसम समन्दी सेबा 1875 में आ रहा हुँ की गई थी और इसका मुख्याल है सिमला में और पिथम विस्थे उद्धी की बाद इसका मुख्याल है पूरी लाए गया और इसके बारे में याद रखिए कि इसका मुख्याल है कहा है भारती जलवायू को मांसोन के अलावा प्रभावित करने वाले कुछ कारक है अगर आंसर राइटिंग करते हैं तो आप लोग इने जरू लिख सकते हैं उत्तर में हिमालाय परवत हमारी ख्या बारती जलवाय को प्रभावित करते हैं इसकी उपस्तिती के कारण मत देशिया में आने बाले स्थीतल हवायें भारत में नहीं आपाते हैं दच्छन में हिंद महासागर इसकी उपस्तिती अभूमत रेखा कि समीपता के कारण उस्ट कटी बंदी जलवाई अपने आधर सुरूम में पाई जाती है और माल सोनी पबनों द्वारा समय समार पर अपनी दिसा पूरता बदल लेने के कारण भारत में निम्न चार रितू चक्वत पाई जाती है सीती रितू इसमें आप देखींगे 15 दिसंबर से 15 मार्च ग्रीस रितू 16 मार्च से 15 जून और बरसा रितू 16 जून से 15 सेप्टमबर और सरद रितू 16 सेप्टमबर से 14 दिसंबर एति थिया एक सामन सीमय रिखा को तै करती है मांसूर पवनों के आगमन और पित्या वर्तन में होने वाले विलम में इसका पर्याप्त रूप से प्रभावित होती है तो चार रितूँओं के बारे में आप पढ़ते हैं न उन्हीं की बात हो रही है उत्तरी भारत के मैदानी भागों में सीत्रितू में बरसा फर फश्टमी विछोप या फिर जैट इस्टीम के कारण होती है उत्तरी भाग में राजिस्थान में इस बरसा को मावट कहते हैं जाडी के दुनों में जन्वरी फरवी में तमिलाडू के तटों पर या कोरुमंडल तटफर बरसा लोटती हुई मालसून या उत्तर पूरवी मालसून के कारण होती है ग्रीस निवरितू में असम फश्टमंगाल राज्यों में तीब हवाएं चलने लगती है जिससे गरच के साथ बरसा होती है और इन हवाओं को पूरवी भारत में नर्विस्टर और बंगाल में कालवैसा की नाम से आप लोग जानते हैं करनाटक में से चैरी बिलास में कहते हैं और कॉफी वरुसा भी कहा जाता है जो कॉफी की किसी के लिए लाबदायक रहती है आम की फसल के लाब्दा एक होने के कारण से दच्छन भारत में किरल में आम वरसा कहते हैं ठीक है उत्तर पश्चन भारत के सुस्क भागों में ग्रेस में रितू में चलने वाली गरम और सुस्क हावाओं को लू कहते हैं आप लोग कहते हैं लू लग जाएगी अभी बहुत लू चल रही है वरसा रितू में उत्तर पश्चिमी भारत और तथा पाकिस्तान में उष्चन दाप का छेत बन जाता है जिसे मालसून गर्थ कहते हैं और जिसके कारण विश्वत रेकिये पच्छुआ पवन और दच्छडी गोलार्द की दच्छडपूर्व वाडित जी क विश्वत रेका की और पार कर फैरल की नियम का अनुटरंड करते हुए भारत में प्रभावित होने लगती है जिससे दच्छडपूर्व मानसून के नाम से जाना जाता है और भारत में जो बरसा होती है उसका अधिकांस पाक लगबग 80% इसी मानसून से होता है दच्छड भारत के किरल राज में जून के पितम सप्ताय में होता है और यहां पश्मी घाट परवस से टकरा कर किरल के तटों पर वरसा होती है इसे मानसून प्रिस फोर्ट कहते है ठीक है और गारो खासी जैंतिया पहाडियों पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाँ दच्छड परच्छे मानसून की अधिक वरसा लाती है जिसके कारण यहां मारसिन राम मेगाल है बिसमे सरवाधिक वरसा करने वाला इस्थाने यहां देखेंगे 1141 सेंटीमीटर के आसपास वरसा होती है सबसे जानब इस समय मानसून की अरब साखा सागर साखा तो लांत्म के रूप स से अधिक सकती चाली होती है दच्छे मानसून द्वारा लाएगे कुल आद्यता का 65% भाग अरब सागर से और 35% भाग बंगाल की खाड़ी से आता है अरब सागरी मानसून की एक साखा सिंध नदी के डेल्टा चित से आगे वड़कर राजिस्थान के मरूस्तल से होते बाद लों को रोखी नहीं पाएंगे मौसम के अनुसार बारसिक बरसा का वित्रण तो बरसा का मौसम हो गया समाओ धी हो गई बरसा दच्छे मानसून के जून से से सेप्टमबर तक रहता है तेहतर दसमलव साथ परसेंट भारत की इसी से परवर्थी मानसून का परवथ टों से से बात बालश होती है तामिलाड़ो पश्मी घाठ के परवथ बिष्टी चाय चित में बढ़ता है और यहां दच्छेट पश्चे मानसून गन्रोpine अक सिर्ट का लिका और तर पर वह然 ब्रशा उत्तर पूरवी मानसून की कारन होती है एल नीनो भी आप लोगों ने सुनाओगा इसका प्रभावी भारत के मांसून पर देखते हैं एल नीनो एक जटिल मौसम तंथ है जो हर 5 या 10 साल बाद प्रगट होता है और इसके कारण संसार के विभिन भागों में सूखा बाड मौसम की चरम अवस्ताएं होती है पूर्वी पिसांत महासागर मैं पेरू के तटपर के निकट ऊशने समुदरी धारा की रूमें पिरकट होता है और इससे भारत सहत अनेक इस्थानों का मौसम प्रभावित होता है एल नीनो भूमद रेखिये उशने समुदरी धारा के विस्तार मात थे जो आएस्थाई रूप से ठणी पेरूवियन अत्वा हमबोल्ट धारा पर पिती इस्थापित हो जाती है धारा पेरूट तट के जल का तामाज 10 डिगरी सेंटीगेट तक बढ़ा देती है इसके निमलिखित पाइडाम होता है भूमद रेखिये वाई मनली परीसंचन में विक्रिती समुदरी जल के बास्पन में अने मित्ता फिलवाक की मातरा में कमी जिससे समुदर में मच्छियों की संख्या घट जाती है भारत में मानसुन की संबंदी अउधी के पूरण माम के लिए एल नीनों का उपयोग होता है एल नीनों का साब्दिकर्थ होता है बालक इसा क्योंकि यह धारा दिसंबर के महीने में किसमस के आसपास नजर आती है और फिरूद दच्छिन गुलार दिसंबर में घर्मी का महीना होता है तो याद रखिएगा है इस सरद रितु को मांसून पित्त्या रूपन का काल कर जाता है सवर्द रितु को क्या कहते है मांसून पित्यावरतन का काल कहते हैं इस तरितू में बंगाल की खाड़ी बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में उष्ने कटी वंदी ये चकवातों की उत्पत्ती होती है और इन चकवातों से पूर्वी तटी ये चित्रों में मुकता अंध्विदेश और उडिशा और पश्ट्मी तटी ये चित्र में गुजरात में काफी चती पहुशती है पित्यावरती मांसून या मांसून निवरतन से सबसे अधिक बरसा तमिलाणू में होती है तो यह भी याद रखिएगा फिर आती हैं आपकी भारत की मिट्टियां इनसे भी कुश्टन्स आते हैं अपकी परीक्छाओं में मिट्टी के अध्यन के विग्ज्ञान को मिर्दा विग्ज्ञान कहते हैं पेडोलोजी ठीक है यह आप लोग जरूर याद रखिएगा ओन लाइनर में कुश्टन्स बन जाएगा भारती किसे किसी अनुसंधान परिशन ने भारत की मिट्टियों को आठ वर्गों में विभाजित किया है यह कुश्टन्स कई बार पूच लिया है यह भारत की मिट्टी को भारती किसी अनुसंधान परिशन ने कितने भागों में पर वक्त किया है, तो आठ भागों में, सबसे पहले आपकी जलोड मिट्टी आती है, यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी होती है, इस मिट्टी में पोटास की बहूलता होती है, लेकिन नाइट्रोजन, फासफोरस, हिूमस की कमी होती है, यह भारत की सबसे उपजाओ जलोड मिट्टी का बना हुआ है, यह दो पेकार की होती है, एक तो बांगर एक खादर, पुराने जलोड मिट्टी को आप लोग बागर कहते हैं, नई जलोड मिट्टी को खादर कहते हैं, जलोड मिट्टी और वरता की दिरिश्टी से काफी अच्छी मानी जाती है, फिर आ आपकरी टी टेनी फेरस, मेगनेटाइट और जीवासम की उपस्तिती के कारण होता है, इस मिट्टी में कारवनिक पदार्थों की अधिक्ता होती है, और इस मिट्टी को आप लोग रैकुन मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, कपास की खेती के लिए सरवादी को प्युक्त मा नहीं जाती है, इसलिए काली कपासी मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, अन्फसलों के लिए ग्यहूं, जवार, बाजरा, इन्हें भी उगाए जाता है काली मिट्टी में, भारत में काली मिट्टी गुजराद, महराष्ट, मद्दपेदेश के पश्च्मी छेत, उडीसा के दच्षडी छेत, करनाटक के उत्री जिला, आंधपेद इसके दच्षड और समुद्र तटीय छेत, तमिलाडू के सलेम, रामनात्पुरम, कुएमबटूर, तिरोनल लवी ली, आप देखिए जिलों और राजिस्थान के मूंदी और टॉंक जिलों में पाई जाती है, काली पर आपकी लाल मिट्टी आती है, इसका निर्माड जलवायविक परिवार्तनों के फालसरोफ रवे दार, प्वएडामस रवे दार कयांत्रीच सेलों के विक्टन और भियोजन से होता है, इस मिट्टी में सिलिका ऐरन की बहूलता होती है, इसलिए आप इसका रंग देखत प्रस्तिती के कारण होता है लेकिन जल योजित रूब में यह पीली दिखाई पढ़ने लगती है यह अमली प्रक्षिती की मिट्टी है और इसमें नाइट्रोजन, फॉस्फेरस, हुमस की कमी होती है यह मिट्टी फ्रया और वर्ता भीहिन बंजर भूमी के रूम में पाई ज जिलों, मेगालाई के गारोखासी, जैन्तिया के पहाडी छेत्रों में, नागालेन, राजस्थान में, अरावली की पूर्वी छेत, महराष्ट, तमिलाडू, करनाटक के कुछ भागों में लाल मिट्टी आपको देखने को मिलेगी चूना का इस्तेमाल का लाल मिट्टी की और बड़ता बड़ा, बड़ाई जा सकती है, ठीक है, यह भी याद रखिएगा, फिर आपकी लेटे राइट मिट्टी आ जाती है, इसका निर्मान मानसुनी जलवाई की आदिता उस्त, सुस्कृता की करमिक परिवर्तन की परड़ाम सुरू उत्पन विस्ष्ट परिस्ति और भूमी के जलवाई लेटे राइट के रूम में बर्गी किया जाता है, गहरी लाल लेटे राइट में लोहे ऑक्साइड और पोटास की बहुलता होती है, इसकी उरवर्ता कम होती है, लेकिन निचले भाग में कुछ खेती की जाती है, सफेद लेटे राइट की उरवर्त प्राइची काजू की खेती के लिए असरबादी को प्योगत होती है और देश में मिर्दा परदन उसकी दूस पैड़ावों पर नियंतन ही तुझ 1903 में केंद्री ये मिर्दा सरक्षन बोर्ड का गठन किया गया था 1903 में और मरुस्थल की समस्या की अध्यन के लिए भारत की किसी पर बात कर लेती है इसमें आप देखेंगे भारत के कुल छेत्फल का लगभग 59% पर किसी 4% भूभाग पर चारागा और लगभग 21% भूमी पर आप बंद देखेंगे 24% भूमी पर बंजर बिना उपयोग बाली है तो समझ रहे हैं किसी पिदान देश है ना म को चलों किसी राज्य का विसरे हैं इस सबसे मतवों 罉इंट लिजिए आप साद्वी अनसूची में देखते ना संक्सूची संबधी सूची राजी सूची तो नहीत क्रिसी राज्य सूची और विसे इस परिस्तिती में क्यन्द सरकार्य को हम कानून मना सकती लेकिन वैसे सामनता याद रखे जब राज्य चाहें तभी राज्य सरकारे में से इस पर कानून बनाती हैं और जिसका उल्लेक समिधान की आप देखेंगे साधवी अनसूची के प्रविष्टी चौदे में रखा गया है राश्टी किर्सक आयो एन एपसी ने 4 अक्टूबर 2006 को सिफारिश पर पिश्टू किया कि के sih को राज सूची सिए ठगा संवर्ती सूची में सामिल किया जाए भारत के अंत्री मंत्री मंदल ने 1特別 311 में एक स्थे मंत्री डॉक्टर राजन पर साथ को बनाए गया था आप देखते हैं कि यह हमारी पहले राश्टती भी रहे हैं ने बिकार की केसी विधियां सेरी कल्चर सेरी कल्चर रेसम कीट पालन से संबन देते हैं एक कुष्टन से भी कई बाद पूछ लेता है देखिए बड़े अच् से वीटी कल्चर अंगूर की खेती से बर्मी कल्चर कैंचुगा पालन से पोमो कल्चर फलों के उत्पादन से ओलीरे कल्चर सबजियों का उत्पादन से होटी कल्चर बागवानी से एरोफोर्टिक यह बामें पौधों की उगाने से हाइडोफोनिक्स जलमें पौधों की पुगाना मिर्दा रहित केसी इन सभी को जरूर याद रखिएगा भारत में खाद द्यानों के अंतरकत आने वाला कुल छेत के 47 परट्रें भाग पर चावल की खेती की जाती है भारत में मुख खाद फसल चावल है भारत विस्ट का 21.7% भाग उत्पादन करता है और चावल भारत विस्ट में दूसरे स्थान पर है पहले नमबर पर चाईना चाईना के बाद भारत जनसंख्या में भी तो आप देखते हैं दूसरे नमबर पर ही हैं आम लोग पहले पर चाईना ही है ठीक है भारत में खाद फसलों में सबसे अधिक चावल का उत्पादन होता है आई करते हैं और उत्तर पदेश का पिधम स्थान है यह और अधिक बिद्धी हुई थी अरिएकर और आपने देखा होगा कि जब भी आंदोलन होता है किसानों की तो वो पंजाब रयाना और उत्तर्पधेश के पश्च्मी चित में ही होती है खास कर क्यम्कि देखी यह ऐसा है इनी चित में आप दीखे फसलों का वाथ एक तरह से बिजनिस की तरह होता है फसलों फसल बवाई करते है आप देखे हैं अप बंडेलखनों में चले जाए及 वंगेलखनों पदा नहीं, देखिए सरकार है किस तरह एक जरी हैं, लेकिन हाँ एक और बात है, और आप बंदिके खंड में जाए तो लोग बरसात पर आप देखें बड़ी धीरी ढ़ाली खेती करते हैं, आप देखें कि वो खेती के साथ आप देखें पसु पालन नहीं कमी लोग करेंगे जो करते हैं वो सक्सिजिए लेकिन आप लोग पंजाब चले जाएं पंजाब में आप देखी वो किसी तो करई रहें साथ में आप देखे पसुपालन भी करेंगे भैसें गाये रख लेंगे और इसलिए क्या रहेगा कि उनकी आर्थिक्रिस्ति बेहतर रहती है उनके बच्च प्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप्रिप् इस लाइन से आप देखिए मुझे लगता है कई तरह के कुश्यस बन सकते हैं ठीक है भारत की पिथम किरसी पिसे विद्यालाई कि इस थापना पंत नगर में जी जी वी पंत किरसी एवं परोदुगी की विद्यालाई नाम से हुई थी 1960 में तो यह भी याद रखें भारत में स्वेथ करांती के जनक कौन रहे हैं डॉक्टर वी कोरियन को माना जाता है स्वेथ करांती ठीक है और तिलहन फरोदुगी की मिसन की स्थापना 1986 में हुई थी देखिए विभने किरसी करांती आए जैसे हरित करांती खाद्यान उत्पादन से संबंदे स्वेथ करांती नदी जोडो परियोजनाओ से गोल करांती आलो उत्पादन से सवड करांती वागवानि और खाकी करांती आप देखिए चमडा काली करांती कच्चा देल उत्पादन से संबंदित है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा भारत उरवरक उत्पादन और भोग में बिस समय तीसरे इस्थान पर रहता है जबकि चीन और अमेरिका करमसा पहले दूसरे इस्थान पर रहते हैं पहले पर आपका चीन दूसरे पर अमेरिका भारत नाइट्रोजनी और वरकों की अपनी खपत का 94% भागो फोस्फेटी और वरक की खपत का आप देखेंगे 82% ही उत्पादन करता है पोटीसियम और वरक का पूरी तरह आयाद किया जाता है हमारे द्वारा आम केला चीकू, खटे निवू, काजू, काली मेर्च और नारियल अदरक हल्दी के उत्पादन में भारत का इस्थान विस्व में पहला है फलों और सब्जियों के उत्पादन में आप देखें भारत का इस्थान विस्थ में दूसरा है पिथम पर आपका चाहिना आता है पिथम पर फोन है चाहिना विस्थ में तमाकू के सबसे बड़ा उत्पादक और उभोकता चाहिना है उत्पादन में आप धारत का इस्थान तीसरा है तमाकू की पतियों को सुखाने की विक्रिया को क्यूरिंग कहते हैं और जिसे पतियों में बांचित रोक, रंग, बांचित रंग और गंद आदिगुडों का विकास होता है भारत में चाय की खेती 1840 में असम की ब्रह्म पुत्य घाटी में प्यारम हुई थी और चाय की पतियों में कैफिन और टैनिन की पिचुरता पाई जाती है भारत में सरवुत्म चाय दरजलिंग में पैदाओं की जाती है और विसे पिसंद उलंग किस्म की चाय ताइवान में प्यादा होती है और सबसे उचकोटी का है कहवा अरेविका होता है और कहवा की अन्य दो किस्म है रुबस्ता और लिवेरिका ये क्या है गुआ कहवा यमन में उगाई जाती है आप लोग जरूर याद रखिएगा क्योंसा मुवा कहवा यमन में उगाई जाती है मुवा मक्का महराइट वड़ और धान में खेरा रोग जस्ता की कमी से होता है किसकी जस्ता से एक कुश्ट्स भी आ जाता है भारत में फूलों की खेती का 9% भाग और केड़ से प्राप्त होता है और और केड़ एक रंगीन और मनमुखक पुस्पिये पोदा है इसका प्रियोग मुक्रोग से इतन निर्माड में सजावट के रोम में और कि इस्टेट के रोम में जानते हैं आप लोग और नाचल पर इसको ग्वार अथवा कलस्टर बीन एक लिए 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 मीनस फसल है ग्वार की बेज ग्वार गौन को उत्पन करने के लिए कच्छे पदात के रोम में प्रियोख हुती है और बैस वे किस्तार पर तेल और गैस उत्द्योग द्वारा तेल और गैस उत्द्योग द्वारा इसका अपरियोग हाइड्रो हाइड्रोलिक टेक्चरिंग तकनीक में किया जाता है वर्तबार में सेल गैस के निसकर्शन के लिए गवार गौन की उच्छ मांग है भारत विसमें गवार गौन का सब सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है राजिस्तान करनाटक सुफारी कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है कौन करनाटक नासिक अंगूरों की पैदावार के लिए पे सिद्ध है नासिक भारत में प्राक्तिक रवड का सबसे दिख उत्पादन केरल में होता है कई बार पूंचा जा चुका है अरहर, तूर को लाल चना और पीजन पी के नाम से भी आप लोग जानते हैं अरहर को और मुझे लग देखिए कई सहरों में से अरहर कह देते हैं और लाल चना भी कहते हैं कई अगर मैंने देखा हुआ ऐसे, लंबे रेसे वाली अमेरीकन कपास को देश के उत्तर वर्ष्मी भाग में नर्मा कहा जाता है और कपास का फूल आने के समय आकास बादल रहे होना चाहिए बिसमे लंबे रेसे का कपास का सबसे वाड़ा उत्पादक और निर्यातक देश USA है क्या है USA अन्य भंडारन करते समय दोनों दानों में नमी 10% से नीचे होनी चाहिए अन्य था कीट पर कोप का भै रहता है और दलहनी फसलों के उत्पादन ही तू कोबाल्ट आवस सकतत है रितू की आधार पर फसलों का बरगी केंट रभी की फसल या एक्टूबर नवंबर में वोई जाती है और मार्ज अपरल में काट ली जाती है इसकी मुख फसले ग्यहों हो गया, च्योह हो गया, चना हो गया, मटर, सरसों, आलू, राई, अलसी हो गया खरीब फसल की बात करें तो दक्षर बश्री मालसून के ततकाल बाद वोई गई फसल होती है जुन जुलाई में वोई जाती है और नबंब दिसंबर में काट ली जाती है इसकी मुख फसले धान गन्ना तिलहंग, जुआर, बाजरा मक्का, अरहर, कपास्त, मुंफली, मंडूआ, तिल, सुयावीन होती है गर्मा फसल की बात करें तो यह मई जुन में वोई जाती है और जुलाई अगस्त में काट ली जाती है इसकी मुख फसले राई, मक्का, जुआर, जूट, मडूआ यह देखिए, रभी और इसकी खरीब और गर्मा फसल, इन तीनों को याद रखी कई बार मैंने देखा है कि इनसे कुश्चन सा जाता है, बड़ा आसानी से आप लोग इनका अंसर दे सकते हैं क्या आंसर दे सकते हैं, अगर आप लोग पढ़ें तो और नहीं पढ़ें तो फिर तो कितना भी आसानी वाला कुश्चन सो आप भी जानते हैं कि आंसर देने में बड़ी परोबलम होती है, परेसानी होती है तो रभी की फसल आप सभी को याद रखना चाहिए, अक्टूबर नवंबर में बोदी और माचर पेल में काट ली, ठीक, खरीब की बात करें तो आप देखिए, जून जुलाई में बोदी और नवंबर दिसंबर में काट ली, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते भारत के कुल कुछ पिरमुकर्सी अनुसंधान के अन्द है, ये इस्तान हो गए, ये मुख्याला हो गया उनका जैसे आप देखे इंदरीय चावल अनुसंधान केंद गर्लासरा यम्दर केंद काटक में, कैंदरीय अलू अनुसंधान केंद लखनू में, केंदरिया आलू अनुसंधान केंद, सिम्बला में, राष्टी चाय अनुसंधान केंद, जोरहट में, राष्टी कौफी अनुसंधान केंद, चिक मंगलूर में, राष्टी रबर अनुसंधान केंद, कुटाया में, केंदरिये रेसम अनुसंधान केंद, मैसूर में, भारतिय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपूर में, भारतिय तिलहन अनुसंधान संस्थान एहदराबाद में, केंदरी उपोष्ण बागवानी संस्थान वेंगलोर में, केंदरी केसी मौसा बिज्ञान केंदर पूनदा में, केंदरी एक मिट्टी और जल सनक्चान दिल्ली में इस्थाना अंतित कर दिया गया था उन्हें यह पूसा संस्थान के नाम से लोग प्रीय है भारती किसी अनुसंदान परिशत की स्थापना 23 मई 1929 को की गई तो इसका मुख्याल है नहीं दिल्ली में देखने को मिलेगा यह फसल हो गई उनकी जनम इस्थान धान की मेक्सको में टमाटर में मेक्सको में बाजरा अफीका में जोचीन में अरहर अफीका में सुयाबिन चीन में मोंग भारत में जुआर भारत में चाय चीन में और कहवा बिराजिल में आलू पेरू में गन्ना भारत में तो इस तरह से नहीं भी याद रखिएगा रखना चाहि अब हम लोग बात करते हैं भारत में सिचाई के बारे में तो आप देखे कि खेती बाड़ी जो होती है इसके लिए पानी की भी तो जरूरत होती है वरना क्यासे सिचाई होगी आप से ही कहुँच रहा हूँ तो भारत में सिचाई परियोजना उको तीन भागों में विवाजित किया गया है एक तो बिहत सिचाई परियोजना है जो बड़ी परियोजना है एक आपकी मद्यम सिचाई परियोजना एक आपकी लगो सिचाई परियोजना बिहत सिचाई परियोजना के अंतरकर बे परियोज करीन आいきます जिनके अंत्र के 2000 से 10.000 एक्टर के सी योग भूमी हो और लगू सिचाइपरियोजना के अंतर के बेपरियोजना से लेत होती हैं जो आप देखेंगे 2000 से हेक्टर से कम के सी यह भूमी हो ठीक है वर्तमान समय में अगर आप देखें तो भारत की कुल सिंचित छित का 37 परसेंट बड़ी और मध्यम सिचाई परियोजनाओं के अधीन आता है तो यह भी आप लो याद रखिए विस्त का सरबादिक सिंचित छित चाईना के पास है 21 परसेंट और भारत के पास है 20.2 परसेंट और सिचाई की साधन की बात करें तो साधन हो गया सिं सिंचित होता है नहे से आप देखेंगे 31.4 परसेंट तालाप से आप देखेंगे 16.1 परसेंट और अन्य सरोज से आप देखेंगे 16.1 परसेंट सिंचित होता है इससे ठीक है तो यह भी आप लो याद रखेगा इसमें आप देखेंगा तो लगभग आप देखिए भारत मे सुद्ध बोए गए च्छेत यानि की तेरे लाग साट मापकरी तेरे सो साट लाग हेक्टर के लगवग 33% भाग पर सिचाई की सुभी धाउप लब्द है और वर्टमान में आप देखें तो समय में कुगा और नलकूप भारत की सचाई के पर मुक्सादर भी है और देश में स सर्वादिक संघंता वाला राज उत्तरक fdaश है यूपी और प्रैदी पी भारत में सिचाई का प्रयमुक सादें तावलाप हैं तालब दौरा सर्वादिक सिचाई तमिलाडू राज में की जाती है कहां तमिलाडू में दमनगंगा सिचाई पर योजना दमनगंगा नदी इस परियोजना के टहत बना जलास है गुजरात के वलसाड जिले में इस्तापित है और यह गुरजरात और दादर एवन नागरहबैली की सायुक्त परियोजना है दमन गंगा नदी महाराष्ट और गुजरात से बहते हुए अरभ सागर में गरती है और गिर्ना सिचाई परिय टेहरी पन विजली कॉंपलेक्स बहाटी है और विलागना नदी पर और यहां से चिसाई जल आपोड़ती और जल वितुत पादन होता है इंद्रा गांधी नहर को सतलन नदी से जल मिलता है यह भारत की सबसे लंबी सचाई नहर है सारन सचाई नहर और तेवेनी नहर गंड़क नदी से जल पराप्त करती है और आश्टी यह जल संभर परियोजना का क्रियानवन किसी मंतरा लेद्वारा किया जाता है मल्टी स्टेज लिप्ट सचाई की स्टीम काली सुरम तेलंगाना के जय संकर भूपलपली जले की मेडी गड़ा में विश्टो के सबसे बड़ी मल्टी स्टेज लिप्ट सचाई स्टीम काली सुरम का लोकारपंट तेलंगाना के मुखमंतरी के चंद सेकर राओ ने 21 जून 2019 को किया था जो पिती दिन दो टी एमसी पानी लिप्ट कर सकती है और इस परोजेक्ट की जरिए पहली बार ऐसा हुआ है जब गोदावरी नदी का पानी किरसी भूमी को पानी की सपलाई के लिए 92 मीटर की उचाई से फैज में लिप्ट किया गया और 668 मीटर उचाई तक पैडी गड़ा एरिया में 92 मीटर की उचाई तक और कॉंड़ा पोछंबा में सागर में सबसे अधि यानि कि 618 मीटर की उचाई तक इस परियोजना से सबसे जन्दा स्री राम सागर में 200 टीमसी पानी का उपभोग होगा जबकि सबसे कम अनंदगरी में 3 टीमसी पानी उपभोग में लाया जाएगा भारत सरकार ने 1913 में राष्टिये जल संसाधन परिशत का गठन किया थो संध्य के अध्यां इसके उपाध्यक होते हैं अगर भारत में खनिज संसाधनों की बात करें तो भारत में खरिश की सरवेक्षण पूर्वेक्षण और अनवेशन के कार जियो लोजीकल सरवे ओप इंडिया मुख्याले इसका कहा है कोलकाता में भारती खानवीवरो इसका मुख्याले नागपुर में है तेल प्राक्टिक गेस्ट आयो इसका मुख्याले देहराद उन में देखने कुम लेगा धारवार्चित धादविक खरेजियों में सरवाद एक संपन है भारत की 35 खरेज उत्पादा को राज्यों की इत्बात करें तो करमसा, उडिसा हो गया, राजस्थान हो गया, आंध्पिदेस हो गया, चत्तीस गड़ हो गया, जारखन और आपरिकरट, परिस्करट, परेटोलियम, टस, आप देखिए, ट्रसरी, यूकी, आवसाधी सेलों में पाये जाता है और विवस्थि धन से तेल, अनवेशन, उत्पादन 1956 में, तेल, प्राक्तिक गयस, आयोग की स्थापना के बाद प्यारम हो गया था भारत में सेल गयस की संसाधन, केमबे बेसन, किष्णा गोदावरी बेसन, कावेरी बेसन, बिंधेन बेसन में पाये जाते हैं देखिए हमारे पाच्च तेल जो हमां लोग डीजल पैटोल देखते हैं यह हमारे पास जांदा इसके उत्पादन नहीं है अधिक तम भागे इसका देखिए हम लोग बाहरी देशों से आयात करते हैं, खाड़ी देशों से तो भारत की प्रमुक खनिश संस्तादन, पैटोलियम की बात करते हैं यह प्राप्ती का इस्थान होगा, यह विसेस बिंदू हो गया असम डिकबोई सूर्मा घाटी, गुजरात खंबाद अंकले सोर, महराष्ट बॉम्बे हाई, भारत में खरे तेल के भंडार, मोकता आवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं भारत में पहले तेल कुगा की खुदाई, 1867 में असम के माकान में हुआ था, अंकले सोर में 1960 में खवदे गए, पहले कुगा का नाम वसुधारा था और दुनिया का सबसे पहला तेल कुगा की खुदाई 1869 में अमेरिका के पैन सेले निविया में हुआ था ये भी याद रखेगा मुंबई हाई की खोज 1973 में हुई और यहाँ तेल उत्वादन की खोज सुरुआत ONGC के दवारे 1976 में की गई थी और यह है मुंबई से लगवख 176 किलोमीटर उत्तर पश्चिम है खंबात की खाड़ी मिशते थे यहाँ तेल निकालने के लिए बने फिलेटपॉर्म का नाम सागर समराथ है जो एक जल्यान है जिसमें जिसे जापान से मंगाया है और इस तमय देश में 21 परिसकरण सालाएं यानि तेज सोधक कारखाने कार कर रही है जिसमें सब्त्रह सारजनिक की है और तीन आपकी निजी है एक आपकी सयुक्त छेत की है फिर आपका लूह है इसको होता है यह उड़ीसा सोनाई कियोजहर और मयूर भंज में जार खंड म सिंग्भूं हजारी बाग पलामू धनबाद चतीसगर में बस्तर दुरुग राइपुर राइगर विलासपूर मद्वितेस में आप देखें कि जबलपूर करनाटग बेलारी और चिक मंगलूर चीतल दुरुग महराष्ण में रतनागीरी चांदा तमिलाडू में सलेम ति प्रिथम तुतिय और टितिय इस्थान पर करमसा चीन और घेलिया ब्राजील है और कुल संचित भंडार की द दिष्टी से भारत विस्व में प्रिथम इस्थान पर है VERY पर आपके जारखंड है पर मेगनीच का इस्थान आता है मेगनीच के बारे में बात करते हैं ए उडिशा के सुंदरवन समवलपूर वॉलंगीर क्यूंजार काला हंडी और कोरापुट में महराष्ट में दांगपूर भंडारा मद्ध्वदेश में बाला घाट छिदवाडा क करनाटक में सिमोगा बेलारी चित दुरुग वीजापूर आंध्विदेश में स्रीक का कूलम गुजरात में पंचमाहिल बडोदा जारखंड में सिंग भूम राजिस्थान में बासवाडा मेगनीच की प्रमारित भंडारों की दिरिश्टी से भारत में भारत का विस्व मे पांचवे स्थान पर है उड़ीसा भारत का 34% मेगनीच पैदा करके पिथम स्थान पर है उड़ीसा का नंबर दुटिय तितिय स्थान पर महराश्ट का 25 दूसरे नंबर पर हो और मद्विदेश का तीसरे नंबर पर इसमें 21% युगदान है कोईला आप देखे बिजली उत मापकरी रायगड उडीशा में देश गड़ और तल्चर असम में माकूम लखीमपुर महराष्ट में आप देखेंगे चांदा तेलंगा ना में सिंग रहनी में जम्मू कस्मीर में नागालेंड और उनाचल फिदिस में नामचिक और नामफुक ठीक है ये भी देखेंगे अधान है 36 गड़ उडीशाग नमबर आता है पहले पर आपका जारखंड दूसरे पर 36 गड़ तीसरे पर उडीशा एंथे साइड सब्से उत्तम सेडी का कोईला होता है कोईले को द्योक रोटी या काला सोना भी कहते हैं लेगनाइट को भूरा कोईला कहते हैं ताबा एज जार्खंड सेंग भूम हजारी वाग, राजिस्थान, खेतरी, जुंजुनो, भेलवाडा, अलवर, सिरोही, महराष्ट में आप देखेंगे कि कुलापूर, करनाटक में चीतल, दुरुग और हासन और रायचूर, मद्विदेश में बालागाट, अंद्विदेश में आप दे जार्खंड, कोडरमा, हजारी वाग, बिहार में आप देखें, गया, मुंगेर, माराष्ट में नांगपूर, भंडारा और रतनागरी, राजिस्थान में आप देखें तो अजमेर, साहपूर, आंद्विदेश में निल्लोर, इसमें आप देखें कि भारत बॉक्साइड मे जार्खंड में पलामू, गुजरात में खेड़ा, मद्विदेश में कटनी बालागाट जबलपूर, 36 अगड़ में बिलासपूर, राजिस्थान, और बरतमान में आप देखें हमारे यहां कि देखें कि देखें की महलाओं को सोना बड़ आप त्रिये धातू लगती है, कर करनाटक में देखें के सोने की खाने कोलार हो गया, उटी हो गया, हट्टी की खान, आंद्पेदेश में आगर देखें तो रामगरी खान, अनंधपूर, तेलंगाना में वारंगल, तिमयल नाडू में नेलगरी की और एवम सलेम, जार्खन में पूर्वी सिंग भूम, 3.9 km, हीरा की बात करें, तो मध्यपदेश मजगाओं खान, पन्ना जिला में, पन्ने में आप देखते हैं कि हीरे की खाने हैं, जमझ रहे हैं, लेकिन मैंने एक बात नोटिस की हुई है, आप लोगो ने भी देखा होगा, जिस छेत में आप देखी कि कि कोई महेंगी या कोई जिला हो, बड़ा गरीब पिछड़ा हुआ छेत रहता है, अप पन्ना को देख लीगे आप लोगो, सबसे महेंगी धातु या एक तरह से आप सोचेगे, कहने के मतलब हीरा, उत्पादन हो रहा है, लेकिन आप देखिए कि उसका कहां क्या है, वहां कोई गरीबी ब पर उड़ी सा, जमू कसमी, दुतिय स्थान पर इसमें, राजिस्थान उत्पादन में पिथम के जवार खान जस्ता उत्पादन के लिए पे सिद्धे राजिस्थान, मेगने जाइट, उत्राखन, राजिस्थान, तमिलानू, अंधपिदेश, इसका उत्सरवादी घंडार आपको 68% उत्राखन में देखने को मिलेगा, चान्दी, राजिस्थान की जवार खान, करनाटक, चित्दरोग, वैलारी, और अंधपिदेश में आप देखेंगे, कुडपा, गुंटोर, जारखन में संथाल, परगना, सिंग भूम, चान्दी उत्पादन में राजिस्थान पहले स्थान पर है, थोरियम, पायराइट, राजिस्थान, पाली भीलवाड़ा, और केरल में, विसका सबसे बड़ा थोरियम का भंडार केरल में देखने को मिलेगा, ठीक है, और क्रोमो, क्रोमाईट, जारखन, उडिशा में, और इसके उत्वादन में उडिशा पितम इस पहला लोहिस्पात कारखाना 1884 में वराकर नदी के किनारी कुल्टी आसंसोल पश्टिम बंगाल के नमकिस्तान पर बंगाल आयरन वक्स के रूम में स्थापित किया गया था, बाद में एकंपनी फंड़े के आवहाओं में बंध हो गई और इसे बंगाल सरकार ने अधीकर्ण कर लिया था, इसका नाम बदर कर वरा कर आयरन वक्स रख दिया था, देश मे सबसे पहला बड़े फिर्माने पर कारखानार 1907 में तद कालीन बिहार रज्जे में सवड रेखा नदी केकन घाटी में साक्ची नमकिस्तान पर जमसेद जी टाटा के द्वारा स्थापित किया गया था अगर आजादी के पहले यानि कि सुतंता की पूर्व स्थापित लोहे स्थाप इस्थाप कारखानों की बात करें तो भालती लोहे स्थाप कंपनी इस्थाप नव 1908 में पश्चिम बंगाल की दामोदर नदी घाटी में हीरापूर बाद में इसे बंड़ पोर कहा गया नमकिस पर की गई थी 1922 में से उत्पादन सुरू हुआ आंगे चलकर पुल्टी वर्ण फोर हीरापूर इस्थायनतों को इसमें मिलाद दिया गया मैसूर मैसूर आयरेंड एंड इस्थील वक्स 1923 में मैसूराज में बर्तमान करनाटक के भद्रावती नामकिस्तान पर इस्थापि में की गई थी और बाद में 1935 में 1923 में आप देखेंगे इसे भारतिये लोग इसपाद कंपनी में मिला दिया गया फिर आप देखिए सुतंता के बाद पश्च्यास इस्थापिल लोग इसपाद कार खाने दूसरी पंच बरसी योजनाकाल में आप जाईए 1956 से एक सट के ब बिलाई इस पाद से एंद किस पंच बरसी योजना में स्थापित की की थी दूसरी में और किस की कौन से देश की साहता थे तो पूर्व सोवियस संग की और आप सभी जानते हैं कि देखिए पहले जिस आद जो रूस देखते हैं इसमें कुछ और देश मिला कर एक संगठन आप कह सकते हैं सोवियस संग हुआ करता था देशों का समूब फिर आप देखते हैं 1991 में इनका विक्टन हो जाता है ठीक है और रूस अलग हो जाता है और बाकी देश से अलग हो जाते हैं हिंदोस्तान इस्टील लिमिटेट राओकिला में इसकी इस्थापना 1969 में की गई उडिसा की राओल किला नामखिस्तान पर पश्मी जर्मनी की साहता से इसकी की गई थी हिंदोस्तान इस स्थील मेंड़वन की नामखिस्तान में वैक्टन की साहता से की गई थी 1922 में इसमें उत्पादम प्यारम हो गया था फिर आपकी तितिय पंजबर्सी योजना आती है इसकी इस्था आपना की बात करें तो 24 जनवरी 1973 को 2000 करोड की पूझी के साथ भारत इस्था पराधी केरंड को भिलाई दुर्गापुर वुकारो रावल के राव बयंपुर सलेम विस्सवरिया लोह इस्पात कारखाना का एक साथ मिलाकर संचालन करने की जिम्मेदाई संपी गई थी 2014 में भारत चीन जापान और USA के बाद विस्स का चोथरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक दिस बन गया इस्पंज आयरन के उत्पादन में भारत विस्समें पित्अमिस्तान पर है भारत का पहला तडवर्ती स्पात कारखाना विसाका पत्न में आंध्पिदिस में लगाए गया था का अंगर आंगे देखें आप लो और एक उचाब के सामने अकड़े और भी है ऐलूमिनियम उद् 1938 में चारकार खाने तदकालीन बिहाराज में मुरी केरल के अलवाय पश्यमंगाल के वैलूर उडिशा के हेराकोंड में इस्थापित किये गयते है हिंदुस्ताल एलूमिनियम काउर्पोरेशन लिमिटिड हिंडाल को की स्थापना 1958 में रेनुकोर्ट उत्तरपिते सिनावा कोर्बा और इसके कोई ना प्रमुक्यन है नाल को फ्रांस की साहता से दावन जोडी बुडिशा में देखने को हेंडाल को USA की मदस्ते रेनुकोर्ट उत्तरपितेस में इंडाल को कनाडा में जेके नगर मूरी अलवाय की साहता से मालको इटली की और चैन्नाई में टोर सले बेदानता जर्मनी की जहारसु गुडा में देखते हैं एलूमिनिया उत्पादन करने में भारत बिस्त का आठवा स्थान है नेशनल एलूमिनियम कंपनी लिमिटेड नाल को देश के सबसे बड़े उस्वनवित और एलूमिनियम सैंद परिशय का गठन साथ जन्वरी 1981 को क किया गया था इसका पंजीकित कारियाल है भूमनेशवर में है सोती बस्त उद्द्यों गाता है पर कॉटन टेक्स्टाइल इंडस्टी आधुनिक ढंक से सोती बस्त की पहली मिल का इस्थाफना 1818 में कोलकाता की समी फोर्ट गिलास्टर में की गई थी किन्तु यह आसफल हो गया था सोती बस्त उद्द्यों का सरवादी केंद्री केंड महराष्ट गुजरात और राज्य और अन्य राज्यों की बात करें तो पश्यमंगाल मंद्पिदेश तमिलाडू आंद्पिदेश केरल उत्तर पिदेश है मुंबई को आप सभी जानते हैं यह भारत के सूती ब ब्रस्था में कपड़ा उद्योग उद्योग का स्थान किर्सी के बाद दूसरा है और यह सबसे बड़ा प्राचीन उद्योग है यह देश का सबसे बड़ा संगठीत एवं व्यापक उद्योग माना जाता है यह उद्योग देश में किर्सी के बाद रोजगार पिदान करन देखेंगे क्या आता है बस्त उद्ध्योग पर चलते हम लोग जूट उद्ध्योग की तरफ सौने की रेशा के नाम से मसूर जूट के रेशों से सामानों को निर्माड करने में भारत बिस्में पिथमस्थान पर है और इसका पहला कारखाना कोलकाता कि समीप रिस्तरा नामकिस्तान पर 1855 में लगाए गया था भारती जूट निगम की स्थामना 1971 में जूट के आयाद निर्यात और आंतरिक बाजार की देखवाल के लिए की गई थी भारत बिस्तर के 35% जूट के सामानों का निर्माड करता है और दूसरा बड़ा निर्यातक देश भी है ठीक है या भी आप लोगों को याद रखना चाहिए रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए जूट उद्द्युक से सम्मधीत पिर्मोकिस्तान जैसे पश्चिन मंगल में आप जाएगे टीटागर से रिसरा बाली अगर पाड़ा बसवेरिया कान किनारा उलवेरिया सीराव सीरामपूर वे वा क्या है बजबज हावडा स्यामनगर सेवपूर स्यालदह बिरलापूर ह विसाका पुटनाओ गुंटूर उतर प्रतेस में जाएगे कानवो सह जनवा गोरकपर में बिहार में जाएगे पूनिया कटियाल सहर सा दर्भंगा अंतराश्टी जूट संगठनित की स्थापना 1984 में हुई थी इसका मुख्याल है आपको ढाका में देखने को मिलेगा फिर आप देखेंगे चीनी उद्द्यूग भारत में आधुनिक चीनी उद्द्यूग की सुरवात 1903 में बिहार में पहली चीनी मिल की स्थापना की गई थी भारत की निमनर राज्य हैं चीनी उद्द्यूग से संबंदेत उत्तर प्रतेस में आप देखिए देवारिया भटनी पड़नोना गोरक पूर गौरी बाजार सिस्वा बाजार बस्ती बलराम पूर गौंडा बारवंकी सीता पूर हर्दोई विजनो और मेरट सहरान पूर मुरादाबाद बुलं सहर कानपूर फैजाबाद मुझपर नगर आदी और बिहार की बात करें तो मौतिहारी सुगोली मजोलिया, चनपटिया, नरकटिया गंज, मडोरा, सासा मुस्ता, मौतिपूर, गोपाल गंज, डाल मिया नगर, सारन, समस्तिपूर, दरभंगा, चंपारन, हसनपूर, आदी और महीं महराष्ट की बात करें तो मंसन, मंसड, नासिक, एहमद नगर, पूने, सोलापूर, कोल सांगा, फलासी, हाउडा, मुर्सीदाबाद, पंजाब में देखेंगे हमीरा, फगवाडा, अमिरसर, हर्याना में देखेंगे जगधारी, रोहितक, तमिलाडू में देखेंगे अरकाट, मदूरे, कुएमबटूर, तिरोचिलापली, आंधपिदेश जाएंगी सीता, पु से सिमेंट का निर्माड, 1824 में बेटेन के पोर्ट लेंड नामाकृस्थान पर किया गया था, भारत में आधुनिक ढंक से सिमेंट बनाने का पहला कारखाना, 1904 में मदरास में लगाया गया था, जो असफल रहा था, मदरास के कारखानी के बाद 1912-13 की यहोधी में, इंडि सिकी स्थापना 1936 में की गई थी, भारत की प्रमुक सिमेंट उत्पादक राज्यों की अगर हम बात करें, तो इसमें मद्धिपदेश, सतना, कटनी, जवलपूर, रतलाम, और चत्तिजगाट में आप देखेंगे, दुरुग, जामुल, तिलदा, मंदार, अलक तरा, जहार आप देखें, तमिलानु में डाल मियापुरम, मधू कराय, तुलकापटी, गुजरात में पूरवंदर, द्वारका और सीका, जामनगर और रानायार, हर्याना में चर्खी दादरी, उडीसा में राज गंगपूर, उत्तरपिदेश में मीर्जापूर चोट, केरल में कुट पंजाब में सूरजपूर, राजिस्थान में जैपूर, लखेरी, भावनगर, सेवालियम, फिर आपका कागज उद्देव गाता है, कागज का पहला सफल कारिखाना 1889 में लखनग में लगाए गया था, कहां? लखनग में उत्तरपिदेश की राध्धानी है, मध्देश की कागज की फिर्मो कुतपादक राज, जैसे पश्चिम मंगाल में टीटा, गड़ हो गया, रानी गंज हो गया, नहाटी हो गया, त्रमेनी, कोलकाता, हुगली, और बड़ा नगर, क्या? बड़ा नगर, सिवरा फुली, या सिवरा फुली हो गया, तुईने भी याद रखेंगे या नहीं रखेंगे? और आंध पिदेश में आप देखेंगे, राज महंद्री, तिरोपती यादी, तेलंगाना में सिर्फोर हो गया, कागज नगर हो गया, उत्तर पिदेश में सकंद्राबाद, मेरट, सहरानपूर, पिपराईज, मुझापर नगर, तिरोणा, नल, बेली, बालनी, महराष्ट में, मुंबई, पूने, बल्लारपोर, चंदपोर, कल्यान, कराण, पिंपरी, भिवन्डी, रोहा, गुजरात में वापी, सूरत, बढ़वद्रा, राजकोट, बर्जोद, उदावाडा, ठीक है? वहीं अगर रसायनिक और वरक उ एल, बेलेगुवा, गुला, नावकिस्तान पर मैसूर, केमिकल्स, एंड, फर्टिलाइजर्स की नाम से अमोनिया, और वरक का कारखना लगाया गया था, उनिस सो सेंतारिस में देखेंगे हम लोग तो अमोनियम, सलफेट का पहला कारखना के एलल के अलवाय नावकिस्तान पर लगाया गया था, भारती और वरक निगम की स्थाफना की बात करने तो 1951 में स्थाफित की गई थी, जिसके तहत एसिया का सबसे बड़ा और वरक सेंद्री में लगाया गया था, भारत पोटास और वरक के लिए पूरी तरह आयात पर निरवार है, हम लोग खरीदते हैं हमारी पास उत्पादन नहीं होता है, भारत में नाइट्रोजन और वरक की खपत सबसे अधिक है, भारत सरकार के सी में नीम अलोपित यूरिया के उपोक को बड़ावा दे रही है क्योंकि नीम लेप मेर्दा में यूरिया के घुल्ले की दर्ख कुदीवा कर देता है, भार भुको का गय साधारित यूरिया अमोनियम सायंत हाजी एरा उजरात में देखने को मिलेगा, उत्तर पिदेश की साहजापूर और जगदीशपूर का कारखाना भी गय साधारित है, भारत के फिरमुक रसायनी कुरवरक उत्पादक राज्य होगा, जैसे कान उत्तर अल्दिया, रिसरा, खारदा है, कर्णाटक में मंगलूर, बेला गुला, मुनीराबाद, गुजरात में कांडला, बड़ोदरा, हजीरा, भावनकर, आंध्पिदिस में विसाका वतनब, तादिपली, तुनुकू, तमिलाडू में नियो बेली, रानी पेट इन और, अगर जलेयान निर्माड उद्दियों की बात करें तो भारत में जलेयान निर्माड का पिथमकार खाना 1941 में सिंधिया, स्टीम, नविगेशन कंपनी द्वारा विसाका पतनब में स्थाबित किया गया था, 1992 में भारत सरकार द्वारा इसका अधी गेंट करके हिंदूस्तान सिपगाइड विसाका पतनम इसका नाम रख दिया गया था, 1952 में, और सार्विजेक अगर साजुनिक छेत की अनिकाईयों को जलेयानों का निर्माड करती है, इसमें गाइडेन रीच भरक्षॉप लिमिटेड कोलकाता भष्यमंगाल में, गुवा सिपगाइड लिमिट लिमिटेड मुंबई महराष्ट में, या निर्माड उद्ध्यों की बात करें अगर हम लोग, तो इसमें आप देखेंगे कि भारत में बायुआ निर्माड का पिथमकार खाना, 1940 में, बंगलोरू में हिंदोस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के नाम से स्थावित किया गया था, अब इसे हिंदोस्तान एयरोनोटिक्स लिमिटेट के नाम से आप लोग जानते हैं, आज बंगलोर में हिसकी पांच काई हैं, तथा कोरा, पुट, कोरबा, नासेक, वेरकपूर, लखनव, हैदराबाद, कानपूर में एक एक काई हैं, बायु एनों के निर्माड के कार में स जमसेतपूर, महंदरा एंड महंदरा लिमेटेट, पूने, मारूति उद्देव, लिमेटेट, गुडगाओ, हर्याना, सनराइज, इंडेट, इंडेस्टीज, बैंगलोर, और दवा, दवा, निर्माड उद्देव की बात करें, तो फिरमुक स्थान है, इसका मुंबाई, दिल्ली, कानपूर, हरिद्द्वार, रिसीकेस, एहमदाबाद, पूने, पिंपरी, पैनिसलीन, के लिए हो मत्रा है अधरावाद, सीता उद्देव की बात करें, अगर हम लोग, तो भारत में सीसा उद्देव का केंदरी, करण, रेल की सुविधा बनाए, सुविधा वाले इस थानों में देखने को मिलता है, इसे उद्देव का विकास मुख रूप से पश्चे मंगाल, उत्तरपेदेश, महराश्त, तमिलानु गराज्यों में हुआ है, फिरोजाबाद और सिकोहाबाद, भारत में सीसा उद्देव की महत्पून केंदरों की बात करें, पश्चे सोलापूर, नांगपूर, गुजरात में बड़ोदा, मौरवी, विहार में पठना, कहल गाओ, राजस्तान में जैपूर, उतरपदेश में नैनी, रामनगर, वहेजोई, बालाबाली, फिरोजाबाद, और अनिस्तान, अम्बाला हो गया, अमरसर हो गया, हैधराबाद हो ग राजी की स्थाफना इसमें 1958 में की गई थी, कव? 1958 में, रेल उप्पेण उद्द्यों की बात करें तो चितरन्जन, ये पश्टे मंगाल के रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कार खाना, इस कार खाने की स्थाफना 26 जनवरी 1950 के दिन चितरन्जन लोकोमोटिव बॉक् डीजल से चले वाला एंजनों का निर्मार्ण वरानसी में होता है, रेल एंजन निर्मार्ण का कार जमसितपुर जारखन में भी होता है, एकुटीर उद्द्योंग बोर्ड की बात करने तो 1948 में स्थाफित हुया था, केंद्रिय सिल्क बोर्ड 1949 में, अखिल भारतिय हतकरग में 1958 में स्थाफित किया गया था, तो यह भी याद रखिएगा, ठीक है, रेल डिब्वे के बनाने का परमुक के अंद चैने के समी परामभूर नामकिस्थान परस्तन 1902 में स्थाफित किया था, इसमें उत्पादन की सुरुवात 2 अक्टूबर 1905 में हुई थी, और इसके परमुक के अंद बैंगलूर कोल काता है, पंजाब में कपूर तला में इंटीगल कोच फैक्टरी की स्थाफना की गी थी, राइवरी ली उत्तर फिदेश में, आप देखें, क्या, उत्तर फिदेश और, एक मिनिट, कच्रा अपारा, पश्चे मंगाल में रेल भी कोच फैक कारखाना लगाया जा रहा है, छपरा विहार में रेल भील फैक्टरी इस्थाफित की गई, पश्चमंगाल के दन कुनी में बिद्धुदबा डीजल एंजन के अव्याब बनाने की दो फैक्टरी लगाई जा रही है, आई आई टी रोड़की में देश के पहले रेल वेंज जाना जलंदर धारिवाल अमरसर इस उद्धेव की प्रमुकेंद माने जाते हैं, उन्हीं बस्त के उद्धेव की बात करने करनाटक में बंगलोर मैसूर, पंजाब में अमरसर धारिवाल, जमू कस्मीर में सिरी निंगर, उत्तर प्रदेश में मिरिजापुर, आगरा, बाहरी लोग जो होते थे, महराजा, राजा हुआ करते थे बाहरी देशों के, वो हमारे यहां के कपड़ों को पहना करते थी, चेरू या अतिबती एंटी लोप का एक बिलोप्त प्राय जीप है, जिसका सिकार साहतूत नामक एक के उन के लिए होता है, जो भजन में हलका औ के महत्पून के अंद है, क्या है के अंद है, और टेलीफॉन उद्द्यों की बात करें तो वैंगलोर और रूप नारायन पूर, टेलीफॉन उद्द्यों के लिए महत्पून के अंद है, रेसम उद्द्यों की बात करें तो भारत एक ऐसा देश है, जहां सहतूती, एरी, त केंदी पाथर मेगाले में देखने कुमलेगा केंद्रिय टसर अनुसंधान पे सिक्षन राची जारखन में रेसम के प्रमुक अगर केंद्रों की बात हो तो जम्मू कस्मीर में सिरी नगा जम्मू उदंपूर अनंत बाग नांग और बारा मूला पंजाब में अमरसर, गुर्दासपूर, हुसियारपूर और लुधियाना, तमिलाडू में सलेम, तंजोर, कांजीपूर, अबरम, तिरूचेरापली, कौइमबटूर, पस्टेमगाल में मुरिज, सीदाबाद, वानकुडा, हाउडा, 24 परगना, गुजरात में एहमदाबाद सूरत, भावनगर, पोरबंदर, विहार में भागलपूर, गया, पटना, करनाटक में वैंगलपूर, मैसूर, उत्तरपदेश में विर्जापूर, बानरसी, साहजापूर, करनाटक देश का एक तालीफ अटसें से एक कच्चारी सम उतपादन कर दाता है, और यहां सहतूती मलवरी रेसम बनाया जाता है, या देश का 56% रेसमी धागा बनाया जाता है, तो यह आपनों जरूर याद रखे, रेसम मुतपादन में आंद्पिदेश 35% दूसरे स्थान पर है, भारत की कूल कपड़ा निरयात में रेसमी बस्तों का युगदान लगबग 3% है, गयर अगर हम लोग भारत में परिवहन छित को देखें न, तो सबसे पहले इसमें सड़क देखी आप लोग, क्या सड़क छित को आप लोग बात करते हैं, भारत में लगबग आप देखें तो 58.98 लाग किलोमीटर की सड़क नेटवर्क, विस्त का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है, विस्त में दूसरे नंबर पर हम लोग हैं, जिसमें राष्टी राजमार्ग हो गए, राष्टी राजमार्ग हो गए, राजजमार्ग हो गए, अन्य सड़कें सामिल हैं, अगर राष्टी राजमार्ग की बात करें तो इसके निर्मार्ड पिरदंधन, रख परिवहन का लगबग आप देखे 40 पर्टेंट या यातायात संपर्ण कराती हैं और भरतमा समय में आप देखें तो भारत का सबसे लंबा राष्टी राजमार्ग है एनेच चवालीस और इस हाईवे का पुराना नाम एनेच सेबिन है और यह राजमार्ग भारत के उत्तर में सिरिण रंगर जम्मु कस्मीर से लेकर आप देखेंगे भारत के दच्छन छोर कर्णियाकुमारी तमिलाडू तक जाता है सबसे लंबा है और इस राष्टी राजमार्ग की लंबाई आप देखेंगे 3745 किलोमेटर है यह राजमार्ग सिरिण रंगर जम्मु कस्मीर से सुर राश्टी राजमार्क संख्या एक संख्या दो को समलेत रूप से आप लोग ग्रांड ट्रंक रोड जीटी रोड के नाम से जानते हैं जिरो माइल इस्टॉन वेटिस द्वारा नांगपुर में इस्ताबित किया गया जिसका प्रियोग सभी दूरियों को मापने के लिए क्या आप देखें एमरे लिए तक हम अफ 27 2357 कीलोमीटर है पोरवंदर से सिल्चर तक एनए चड़त अरताली से 2800 किलोमीटर है दिलई से चेन री एनेच बाबन यह आप देखेंगे 3317 क्लोमीटर है इसकी लंबाई संगरूर से अकोला तक NH 30 ये 2040 किलो मेटर में है इसकी लंबाई सितार गंज से इबराहिम पत्नम तक और आप देखें NH 6, NH 6 ये 1873 किलो मेटर है इसकी लंबाई जोरावाट से सिलिंग तक NH 53, 1781 किलो मेटर है इसकी लंबाई NH 66, 1622 किलो मेटर में है और पनवेल से कन्या कुमारी तक NH 19, 1435 किलो मेटर में है तिल्ली से कोलकाता तक NH 44, पुराना नाम NH 1A में जवाहाज सुरंग इस्तित है और यह राजमार्क जालंदर से जम्मू कसमी जम्मू बाशिरी नगर होते हुए उरी तक जाता है और जम्मू बाशिरी नगर को जोडने वाली वनिहाल दर्रे मही आपको जवाहाज सुरंग देखने को मिलेगा जम्मू और जम्मू एवम सुरी नगर राश्टियर राजमार्क NH 44 में इस्तित 9 दसमलो दोकलू मीटर लवी चैनानी नाशिरी सुरंग देश की सबसे लवी सड़क सुरंग है यह एस्या की सबसे लवी दोyle सातमक rhits गंटे तक कम हो गया और आप आछकी समय में दो घंटा कितना टाइम होता है तो ये भी जिनके पास टाइम नहीं होता है उनके लिए फायदे मंद है और बाखी जो जिनके पास टाइम है उनके लिए तो समझ रहें कुछ भी है भारत का सबसे लंबा केबल से तू गुजरात राज्जी के गुजरात राज्जी के मरो भरूच जिले में आपको देखने को मिलेगा कहा भरूच जिले में देखने को मिलेगा समझ रहे हैं भरूच सुने हो आप लोग के नहीं सुने हो यह गुजरात के भरूच जिले में देखने को मिलेगा और नर्मदा नदी पर है जिसका नर्माल राष्टी राजमार्ग 8 के अहमदाबाद मुंबई खंड पर ही आता है तो कुस्वमबनाने हे तुकिया गया है और भारत का सबसे छोटा तो एनेच एक सो अठार है एनेच चे यह मरुस्तल से आप देखे होकर गुजरता है इसको जोड़े इससे जोड़े सहरों की अगर किरम देखे तो बठान कोट अमरस्तर भटेंडा गंगा नगर भीकानेर जैसल मेर वाड मेर और समाकी याली है ठीक है स्वाडम चतुरफजी योजना के अंदर का 5846 किलो मीटर ल बनने वाला उत्तर दच्छेट गले आरा से स्रीनगर को कन्या कुमारी से और पूर पश्टेम गले आरा में आप देखेंगे सिल्चर को पूरबंदर से जोड़ा जाता है इसकी कुल लंबाई 7522 किलो मीटर है ठीक है जरूर याद रखेगा और भारत माला परियोजना भी आ लंबे आर्थिक गले आरी का विकास किया गया और इसी होजना की मुक्र प्रात्मीकता राष्टी गले आरी की दक्षता में सधार नए आर्थिक गले आरों का विकास अंतर गले आरा और फीडर मार्गों का विकास तकिया और एवं बंदरगाहा संपर्ग सड़कों का विका नए एक्स्वरेस का निर्मार। सेतु भारतम के बारे में सुना होगा। इस योजना के तहट आप देखें। राष्टी राजमारगों पर लेवन क्रासिंग के स्थान पर आर ओभी आर यूभी बनाना है। चार धाम महामार्क विकास पर योजना में सुने होगे। यह योज लेन बाली 889 किलूमीटर सरक बना गई है। राजमारक आता है इसका निर्मार रख रखा हो जिम्मेदारी राज सरकार की होती है। राजमारकों के लंबाई है वगर बरतमार में देखें तो यह लाग 56,894 किलूमीट है। तो यह बढ़ती रहती है। नए आकड़े आप ल माल परिवान का लगवग 50% और यात्री परिवान का 80% सड़कों से ही होता है। तेदान मंतिरी गराम सड़क यह उजना भी सुने होंगे। इसके अंतरकत आप देखेंगे 500 आबादी के बने सभी गाउं को 1280 सड़कों से जोड़ना होता है। और विस्व का सबसे उंचा अ कब 2008 में कब 2006 में इसी राष्टी राजमार्ग 1D NH 1D घुसित की आ गया था यह आप लोग जरूरी याद रखें 2006 में भारत का सड़क जा लगार देखें 2021 के अनुसार तो इसमें राष्टी राजमार्ग 1,34,380 और सड़क लंबाई का 32% राजमार्गों में आप देखें तो 277 किलोमीटर 95% है भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्ग वाला देश है और सीमावर्ती सरकों का निर्माड और वंधन सीमा सड़क विकास के द्वारा किया जाता है आप देखें ना कि जो देशों के पास से जो सीमा जैसे माल लेजे कि चाइना के प और अपने गठन को के समय से लेकर मार्च 2000 एक तक संगाठन ने 29149 किलोमीटर लंबी सरकों का निर्माड किया बच्ष 25 306 किलोमीटर लंबी सरकों को पक्का करने का करिकिया यह संगठन को मिला के 17,435 km लंबी सड़कों का रख रखा हो करता है सीमा सड़क संगठन की बात करें ठीक है? तो यह भी याद रख सकते हैं इसमें एसिया का सबसे बड़ा रोप बे रज्युमारिक गडवाल में जोसीमट एबं ओली को जोड़ता है इसकी लंबाई 500 मीटर है भारत ने पूरवी लगड़ा के ओम लिंगला पास में दुनिया के सबसे उची सड़क बनाने की कामियाभी हासिल किये जिसकी उचाएगर समुद्ध तल से देखें तो 19,300 फिट पर है अब तक का दुनिया के सबसे उची सड़क का रिकॉर्ड बोलीविया के पास है यहां उत्तो रुन्सो ज्वाला मुखी के पास इसते सड़क समुद्ध तल से आप देखेंगे 18,953 फिट की मुचाईबल था अब भारत के पास आ चुका है रिकॉर्ड रेल पर इवहन की बात करें तो भारती रेल यह सिया की दूसरी सबसे बड़ी नेट्वर्ग है भारत में सरपथम रेल विवस्था की अगर शुरुवाद की बात करें तो अपरेल 1823 में मुंबई से थाने की बीच चौटीस किलो मीटर के बीच प्याराब होई थी ठीक है इस डेट को याद रखी कई बार यह पूचा जा चुका है देश में तीन पिकार की लाइन होती है एक पटिरियों की चौडाई हो गई बड़ी लाइन इसकी चौडाई की बात करें तो एक दसमलोव छेसो चेतर मीट मीटर गैरेज की बात करें तो एक दसमलोव जीरो जीरो मीटर नेरो गैरेज की बात करें तो जीरो दसमलोव छे एक जीरो मीटर तो इन्हें भी याद रखे विस्ट के सबसे पहली रेल गाड़ी 1825 में इस्टॉक टन और डार्लिंग टन के बीच चली थी इसके बाद 1830 में वित्त को 1924 पच्चीस के बाद एड वर्थ कमेटी की सिफारिष पर सावान राजस्से से अलग कर दिया गया था भारती रेल का राष्टी केरण 1950 में हुगा था 2017 में आपने देखा हुगा रेल बजट को केंद्री बजट में मिला दिया गया भारती रेल पर सासंद वारब प्रवंद की जिम्मेदारी लेडवे बोर्ड रेलवे को 18 मंडलों जो की पहली 9 थे 73 डिवीजिनों में बाठा गया है पितिक मंडल का पिधान महा प्रवंदक होता है इसमें अगर भारत की रेल मंडल ओँन की मुख्याल आगर आप लोग देखें वह याद रखें तूगा पी अच्छा होगा आपके लिए तो ये रेल्व बंदल हो गए, इनके मुख्याल है हो गए, ठीक है, तो उत्तरी उत्तर रेल्वे, नई दिल्ली इसका मुख्याल है, दच्छन रेल्वे, चेन नहीं है, मद्ध रेल्वे, मुंबई है, दच्छन पूर्व रेल्वे, कोलकाता है, उत्तर पूर्वी सी रेल्व सेकंद्राबाल, पूरु उत्र रेलवे, गोरकपूर, पूरु मद्र रेलवे, हाजीपूर, पश्चिम मद्र रेलवे, जवलपूर, उत्तर पश्चिम रेलवे, जैपूर, दच्छिर पूरु मद्र रेलवे, दिलासपूर, कोलकाता मेट्रो रेलवे, कोलकाता, दच्छिर त सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेलगाडी की बात करें तो यह बिवेक एक्सपरेस है और नवंबर 2011 से जो डिबरूगर असम से कन्या कुमारी तमिलाडू तक जाती इस दोरान यह 4286 किलो मीटर की दूरी तै करती है और इस्तेपूर हिमसागर एक्सपरेस जो जमू कस्मी से कन्या कुमारी तक 3726 किलो मीटर जाती थी सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेल गाड़ी थी पहले नई दिल्ली के हजरत निजामुदीन आगरा केंट स्टेशन की बीच 5 अपरेल 2016 से चलाई गई गती मान एक्सपरेस देश में सरवाधिक गती से चलने वाली रेल वाड़ी है यह दोनों रेलवे स्टेशन की दूरी 100 मिनेट में तै कर लेती है और 160 किलूमीटर पीती घंटा तक की गती प्राप्त करती है और इस रेल गाड़ी में एयर होश्टेस की तरज पर रेल परीचा चारिकाओं की तैनाती सभी कोचों में की गई इससे इसके पहले सबसे तेज रप्तार वाली रेल गाड़ी दिल्ली भुपाल साताब्दी एक् तक 9,438 किलूमीटर लंबा है भारत 2021 के अनुसार भारती रेलवार की लंबा सरसथ 415 किलूमीटर है मार्च 2019 के यंदर तक भारत के कुल रेलवार के लगबल 50.91 यानि कि 344.349 किलूमीटर भाग का विद्धुती करन किया जा चुका है विद्धु से चलने लगी है भारत मे पूने के मद्ध चली थी एक जुन 1930 की बात है कारयत विसका सबसे पुराना भापिंजन फेरी कुईन है एक मार्च 1989 को पहली राध्धानी एक्सपरेस से रेलगाडी नई दिल्ली से हावडा की बीच चली थी भारत पाकिस्तान की भी चलने वाली समझोताई एक्सपरेस ला अगस्त 1994 को रेल गाड़ी भीमा योजना लागु की गई थी एक अगस्त 1994 को कौंकर रेले थी महराच के रोहा से पयारम होकर गुआ के मढगाओं तक जाती है इसकी ट्रक की लंबाई 741 किलोमीटर है इस रेल मार्च पर पहली बार रेल पर ये चालन्ज 26 जन्वरी 1998 में कू रंकर रेल की लंबाई 760 बताईगी यह रेल मार्च 146 नदियों वा धाराओं वा 200 पुलों और 91 सुरंगों को पार करता है इस मार्च पर सबसे लंबी सुरंग की लंबाई 6.5 किलोमीटर है इस उद्यम में करनाटक गोवा महराष्ट राज भागिदार है कोलकाता में सबसे सबसे पहले मेटरों आपकी कोलकाता में चली थी उनने सो बात्तर में बनी यह यह योजना 1975 से अमल में आई और दमदम से टॉली गंज तक इस भूमीगत रेल गाड़ी की कुल लंबाई 16.45 किलोमीटर कोलकाता मेटरों रेल की शुरुआत आप देखेंगे तो 24 अक्टूब जापान बकोरिया की कम्पीनियों के सहयोग से बनाई गई है और इसके अंतरकर सबसे पहले रेल से अब पच्चीस दिसम्बर 2002 को तीस जारी से साहदरा के बीच चलाई गई थी वही अगर हम लोग बैंगलोरू मेटरों की बात करें तो इसकी सुरुआत 20 अक्टूबर 2011 से नम्मा मेटरों के नाम से सुरू ही थी इसके धाचागत सुविधाओं का विकास जापान की सहयोग से किया गया था और मुंबई मेटरो रेल की बात करें तो इसकी सुरुआत आप देखें 8 जून 2014 को हुई थी मुंबई में मॉनो रेल सुतंद भारत में मॉनो रेल सरवे थ जहां इसका सुवारम महराष्ट के मुकमंत्री पितिवीराज चोहान ने एक फरवरी 2014 को किया था संपूर परियोजना सुरू होने पर विस में दूसरी सरवाधिक दूरी वाली में मॉनो रेल परियोजना हो जाएगी इस सम्मन्द में जापान का 23.8 km लंबा ओसा का मॉनो कोरी रोड सबसे लंबा है 16.9 किलो मीटर लंबिक टोकियो कोरी रोड का बर्तमान में दूसरा इस्थान आता है वह इसका जब काम पूरा हो जाएगा तो दूसरे नंबर पर यह जाए जाएगी अमेरिका चीन जापान जर्मनी मलेसिया ऑस्टेलिया के पश्चाथ भारत बि में भी मेट्रो रेल निर्माडा दीन है यानि कि निर्माड चल रहा है विसकी पहली मेट्रो रेल लंदन में चली थी जिसके शुर्वात आप देखेंगे 10 मई 1983 में हुई थी या विसकी दूसरी सबसे लंबी मेट्रो टेन है इसकी लंबाई 402 किलो मीटर है चेन की संगाई मेट्रो विसकी सबसे लंबी मेट्रो टेन है इसकी कुल लंबाई देखेंगे तो 434 किलो मीटर है रेल इंजिन निर्माड की कारखारें चितरंजन वरा नसी और भोपाल में श्ते थे हैं सवारी डिब्बा का निर्माड पेरंबूर कपूरतला कोलकाता बैंगलोर में किया सबस आज़ाता है रेल इंजिन बनाने का नया कारखाना मध्यपूर एलेक्टोनिक एंजिन और मडोरा डिजल इंजन बिहार में हैं पहिया बनाने का कारखाना छपरा बिहार और रेलवे को फैक्री राय वरी लिः उप्तरपरदिश में उस्ताफित किया गया भारत का पित अपरेल 2016 को नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से किया था नई दिल्ली हावडा राधधानी एक्सप्रेस वाई-फाई सुविधा वाली भारत की पहली ट्रेंड है यह भी याद रखेगा वाई-फाई आप समझ रहें बिना नेट के आप लोग समझी क्य हाल है गरीबों की लंबी दूरी यात्रा है सोगम बनाने के लिए अनारक्षित कोचों वाली देश की पहली अंतियोदर एक्सप्रेस व्रेल गारी केरल के एना कूलम से हावडा की बीच चलाई गई 27 फरई 27 की बात है अगर तला अकोरा रेलमार्क कूरा हो जाने से कोलकाता से अगर तला के बीच के रेलमार्क की दूरी 1650 किलोमीटर से घटकर 560 किलोमीटर रहेगी और इस अंतराष्टी रेलमार्क का अधिकांस भाग बंगलादेश में है तो आप सुनज सकते हैं इउनेसको द्वारा भारत की चार भारती रेलमार्कों को 20 वराससूची में सामिल किया गया एक तो दरजिलिंग हिमाले रेलवे उपनाम है इसका ट्रॉय रेल्ड चतपती सिबाजी टर्वीनल नेलगीरी माउंटेन रेलवे उपनाम बिलू माउंटेन ट्रेंड कालका सिमल के संगीत निर्देशन में उद्दिद नारायन और कविता किश्नमूर्थी ने गाया था महत्मा गांधी ने कहा था कि भारतीय रेलवे ने बिवित संस्किती के लोगों को एक साथ लागर भारत के सोतंता संग्रा में योगदान दिया आप सोची एक जगह से दूसरे जगह लोग गए मिले जुले तो आप देखिए बायू से ना बायू परिभान आता है भारत में बायू परिभान की सुरुवात 1911 में हुई थी जब इलावात से नेनी के वीच बिसकी सरपितम बिवान डाक सिवा परिभान किया गया था 1933 में इंडिया नेशनल एयर वेज की स्थापना हुई और 1953 में सभी बिवानिक कंपनियों का राष्टी कंड करके उन्हें दो नावनी के निगम बना दिये गये थे एक भारती बिवान निगम था एक एयर इंडिया था एयर एंडिया के अका मुख्याल है नई दिल्ली में निग्मित कारकरम कारयार इसका मुंबई में सुभंकर हैस का महराजा पितीक चन्ह उड़ते हुए हंसम है नारंगी रंग का कोडार चक भारतिय विमान निगम की देश के आंतरिक भागों के आंतरिक अतरिक समीबर्ती देश नैपाल, पाकिस्तान, स्रीलंगा, बंगलादेश, माल दीप, म्यारमार, अफगानिस्तान को सेवायं उपलब्द कराता है और एर इंडिया बिदेशों के लिए से बाय उपलब्द कराता है यह भी आप लोग याद रखेएगा ठीक है और 1981 में देश में घरहलू उडान के लिए बायू दूत नामक तीसरे निगम की स्थाफना की के थी जिसका बाद में भारती विमान निगम में बिलाय हो गया 24 सकत दो wil 67 को सारेजनेक छेदि की विमाणन है इन्डिया रिएलाइनज का बिलाय हो गया और यह दोनों कमपनिय अब नेशनल एवी एसन कमपनी ओ इंडिया लेमेटिड के नाम से कारगात हो है और कम्पनी का ब्रांट नाम है येर इंडिया क्या है येर इंडिया ठीक है तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है और पवन हंस्थ इसकी स्थापना अक्टूबर 1989 में हुई थी इसकी स्थापना का मुकुदेश तेल छेत को तेल की खोच के लिए हेलिकॉप्टर सिवाय उप्लब्द किराना है इसका पंजीकित कार्याल है नहीं दिल्ली में है या हेलिकॉप्टर सिवाय पिदान करने बाली एसिया की सबसे बड़ी कंपनियों में सामिल है बर्तमार में 2020 के में इसके 43 हेलिकॉप्टर का वीड़ा है अब तो बढ़के और बढ़ गया होगा पबन हंस्थ हर वर्स मई जून सेप्टमबर अक्टूबर में यात्रा के दोरन फटा फाटा से क्यादारना तक हेलिकॉप् बिस्विद्यारे की स्थापना भी फुरसत गंज में ही है भारतिय बिमान पतन प्राधिकंड का गठन एक अपरेल 1995 को किया गया था प्राधिकंड देश में अंतराश्टी हवाईड़े घरेलू हवाईड़े नागरिक विवान टर्मीनलों का प्रबंधन करती है ये देश क मेडकर अंतराश्टी हवाईड़े नांगपूर में सरदार बल्लभाई पतेल अंतराश्टी हवाईड़े एहमदाबाद में गोपिनात बार्डॉली अंतराश्टी हवाईड़े गुहाटी में चौदी चैंसिंग अंतराश्टी हवाईड़े लखनव में स्री गुरु राम कोची में बीर सावर कर अंतराष्ट ही हवाईड़ा, पोड विलेयर में, दावो लिम अंतराष्ट ही हवाईड़ा, गौा में, कैम्प गोडा अंतराष्ट ही हवाईड़ा, वैंगलोर में, बंगलोर अंतराष्ट ही हवाईड़ा, बंगलोर में, देवी हल्यावाई हुलकर अ तरश्टी है बरनारस में नगर विमानन मंतराले ने मार्च 2020 में आवसक बस्तुओं आप उलती के में तेजी को सुनिश्चित करने के लिए जीवन रेखा उडान सिवा सुरूंकी थी इसके तहर देश के सभी भागों तक ब्यक्तित सरक्षादमग साधन पीपीई और दबाव तो राधीकन की स्थापना 1987 में की गई थी इसका मुख्याल है पूलकाता में देखने को मिलेगा देश के जलमार्गों को दो भागों में बाटा गया एक तो आंतरिक जलमार्ग यह परिवाहन नदियों और नहरों और जीलों के द्वारा होता है देश में जहाजों के जरिय जलमार्ग को 22 अक्टूबर 1986 को राष्टी जलमार्ग एक घोसित किया गया था बड़ा देखिए सस्ता पड़ता है इससे अगर आप लोग एक माल एक जगए से दूसरी जगर भेज रहे तो सस्ता पड़ता है सबसे सस्ता समुद्री जलमार्ग की बात करें तो भारत की लग दोसो चोटे पतन है देश के व्यापार की कुल मात्रा का 95% मूल की दरिश्टी से 68% का व्यापार समुद्री मार्ग से होता है इन्हें याद रखिये जरूर राष्टी जलमार्ग को एन्डबलू फर्ष्ट इलावा से हल्दिया तक 1620 किलो मीटर की लंबाई है एन्एल एन्डबलू टू ए साधिया से धूरीत पट्टी 891 एन्डबलू तील कुलम से कोट्टापुरम 205 किलो मीटर और एन्डबलू चार ए काकी नाड़ा से मरकानम 1095 किलो मीटर और लखीपुर से भंगा यह आप देखेंगे 121 किलो मीटर है पिस्तावित है देश का सबसे बड़ा बंदर का मुंबई है बड़े बंदर काहों का नियंतन केंद सरकार करती है जिनका प्रभंद सम्यंदित राज सरकार करती है संबर्ती सूची कहने का मतलब है कि अगर नियम क खानून होगा ठीक है देश का सरफसेष्ट प्राक्तिक बंदर का विसाका पर्णम है या भारत का सबसे गहरा बंदर का है यहाँ डॉल्फिन डॉल्फिन नौच चट्टान पीछे है गुजरात इस्तित कांडला एक जुआरिये बंदर का है या मुप्त व्यापार चितवा बंदरगा है बारत की प्रमुख बड़े बंदरगाहों की बात करें तो नाम हो गया राज्य के अंदसासित पिदेश और नदी खाडी का समुद्दर कोलकाता परश्यमंगाल हुगली नदी मॉंबाई महराष्ट अरब सागर चैन्नई तमिलाडू बंगाल की खाडी कोची क अरब सागर निव मंगलोर कंडाटक अरब सागर निया वास सेबा महराष्ट अरब सागर जीयल नहरू इन और तमिलाडू बंगाल की खाडी नगर बिवानन मंतराले ने मार्श 2020 में आवसक बस्तुओं की आपूर्ती में तेजी को सुनिश्चित करने के लिए जीबन रेख अरणार दीन दयाल और कामराज ठीक है कोलकाता नदिये फिकार का बंदर का है इसमें दो गोधी गोधी परडालिया हुगली नदी के परश्चिम किनारे पर हल्दिया गोधी परश्चर और पूरे भी किनारे पर कोलकाता गोधी परडाली है चैन्नई पतन हर मौसम में कार क सेतु समुद्रम सिफ कनाड कनाल प्रोजेक्ट से चैननाई और तूती कोरेन के भी 434 समुद्री मेल दूरी कम होने की संभावना है कोचिन सिफगार्ड लिमिटेट की स्थापना 1972 में हुई थी इसका मुख्याल है कोची केरल में यह देश का जहाज निर्माड और मरमत का सबस की स्थिति में है तो यह भी आप लोगों को याद रखना होगा मैं बोलो क्या क्या याद रखें मौर मुगाओ एक प्राक्तिक पतन है जो ब्रैक वाटर और मोल से घरा है इसके इसमें 14.4 मीटर गहराई वाला एक ड्राप्ट चैनल है जो बड़े प्रोथ को आने जाने में वदत करता है विसके जहाज पुनराव अर्तन उद्योग में भारत की हिस्सेदारी 25 से 30 परसेंट है जहाज पुनराव अर्तन मुख रूप से गुजरात की अलांग सोसिया में किया जाता है विसका सबसे बड़ा जहाज पुनराव अर्तन कार खाना है इसे फरवरी 1983 में सु रसाइनों की निफ्टान ही तो इस्थापित किया गया इसलिए इसे रसाइन बंदरगा के नाम से भी आप लोग जानते हैं कि अब हम लोग ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जिससे आपकी हर परीक्षा में दो तीन कुष्टन्स आते रहते हैं और मैं जन्गरना की बात कर रहा हूँ देखिए आप लोग उससे कई बार बोल चुका हूँ मैं कि जिस भी परिक्षा की तैयारी आप लोग सुरू करते हैं तो उसके पुराने कुष्टन्स पेपर जरूर उठा के देख लिया करेगा समझ रहे हैं आप लोग और अभी तक आप देखिए 2011 की जन्गरना के आते हमाले लिए महत्पूर है क्योंकि कोरोना मामारी के करणद 2021 की जन्गरना भी हो नहीं पाई है समझ रहे हैं आप लोग तो 2021 के जब आ जाएंगे तो आप देखिए 2011 से फिर भी कुष्टन साही जाता है तो भारतिय समीधान का अगर आप लोग अनुच्ट बारतिय समीधान की धारा 246 देखें तो यह कहता है कि अनुचार देश की जन्गरना कराने कर दायत संगे सरकाल कुष्टों पा गया है और यह समीधान की साथ भी अर्शूची करम संख्या 69 पर अंकित किया गया है तो इनको जरूर याद रखिएगा जन्गरना संगठन केंद्रिय ग्रह मंतरा लेके दीन कारत है और जिसका उच्चितम अधिकारी भारत का महापंजियक और जन्गरना आयुक्त होता है या देश भर में जन्गरना सम्मधी कारियों को नेदेशित करता है और जन्गरना के आकणों को जारी करता है वर्तमार में भारत की महारपंजीयक एबम जन्ग्रना आई डॉक्टर सी चंदमोली हैं और इन से पूर इस पत पर देविंद कुमार सीक्री रहे हैं 2004 से लेकर 2009 तक और यह बदलते रहते हैं तो मेरा मानना ही कि जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय आप लोग जरूर एक सर्च करके देख लिया गरी हो ठीक है 2011 कि अगर जन्ग्रना देखें तो यानि पंदर भी जन्ग्रना है और सुतंद भारत की देखें तो यह साथ भी जन्ग्रना थी इसकी सुरुआत की सुरुआत पहापंजीयक एबम जन्ग्रना आयुक्त के द्वारा एक अप सटम्ब 2011 के भी संपन हुई थी जंगरना 2011 का सुभंकर प्रगड़ी का सीख्चिका थी इसका आदर्स बाग था हमारी जंगरना हमारा बविस्त तो यह भी याद रखेगा देखिए भारत में अगर जंगरना की इतिहास की बात करें तो जंगरना की सुरुवात होती है 1830 में ज जंगरना आयुक्त डबलू डबलू पिलोडन थे वहीं स्वतन्थ भारत की पहली जंगरना उन्नीश सो इंक्यावन में हुई थी और इस समय जंगरना आयुक्त कौन थे आरे गुल गोपाला सवामी उन्नीश सो उनन्चास से इंक्यावन के बीच की बात त्रेपन के बीच की बात है आधुनिक विस्ट में सरवबिताम विवस्थी तुरूप से जंगरना कराने का सिरी सुईडेन को जाता है जहां 1749 में पहली बात जंगरना कराई गई थी और दसकी ये जंगरना की और पिती वर्ग किलोमीटर में निवासित औस जनसंख्या से है यानि की कहने का मतलब जनसंख्या घनत का मतलब यही होता है कि पिती वर्ग किलोमीटर में जो निवास कर रहे हैं लोग उनी की संख्या को एक तरह से बात करते हैं जनसंख्या घनत में कुल जनसंख्या हुई और कुल छेथफल का, जैसे माल लेजे किसी राजी की आप देखी कि जनसंख्या कितनी है, माल लेजे कि MP के ले लिजे, मद्धपदस के ले लिजे, 7 करोड, 7 कितना? 7 करोड 26,26,809 के करीब है, ठीक है? तो इसमें आप लोग कुल छेथफल का, वहां के भाग दे दिजे, तो आपका जनसंख्या घनत निकला आएगा, लिंगनपात की बात करें, तो पिती 1000 पुरसों की तुला में, इस्तिरियों की संख्या को लिंगनपात कहते हैं, यानि कि कहने का मतलब सीधा से यह मतलब है, कि 1000 पुरसों पर किदनी महला हैं, उसी को लिंगनपात कहते हैं, लिंग पॉर्सों की तुला में उसी आयू समोह में इस तरह से निकाल सकते साथ वरस उस से अधिक आयू का जो व्यक्ती किसी भासा को समच सकता हो और उसे लिख्स पढ़ या फिर पढ़ सकता हो तो उसे आप लोग साच्चे कह देते हैं यानि कि कहने का मतलब है कि भारत में देखिए साक्षर्टादर की परिवासा बहुत ही खतरनाक है साथ बर्स या उससे अधिकायू का कोई ब्यक्ति अगर लिख लेता है और उसे पढ़ लेता है तो उसे पढ़ा लेखा माना जाता है समझ रहे हैं आप लोग इतनी बुरु इस्तिती मुझे लगता है कि इतनी निचली परिभासा नहीं रखनी चाहिए साथ बर्स या उससे अधिकायू वाली कुल जनसंख्या में साक्षरों की पितीसत को को जनसंख्या की साक्षर्टादर कहते हैं साक्षर्टादर इस तरह से निकाल सकते हैं साक्षरों की संख्या बटे में साथ प्लस आयू वाली जनसंख्या इंटू सो दस की ये बिद्धी की बात करें तो यह दस बर्सों के मद जनसंख्या में हुई पितीसत बिद्धी को व्यक्त करता है दसकी अबिद्धी अगर आपको निकलना है तो बर्थ पात जन संख्या माइनस पूर्व जन संख्या और बटे में आपको अपन पूर्व जन संख्या इन्टू 100 कर देना है वहीं सिसु मित्ति उदर की बात करें जनकराना 2011 किता है देश में पहली बार राष्टी जनसंख्या रिजिस्टर तेयार किया जा रहा है जिसमें देश के सभी नागरेकों के कुल 15 विवरें दर्ज कराने की अत्रिक 15 बरस एवं इससे उपर की वह यह आप देखेंगे कि सभी नागरेकों के बायोमेट्रिक से ओंक 2001 में एक की जन्गरना में भारत का प्रसाशनिक विवाजन 593 जिलों में किया गया था जबकि 2011 की जन्गरना में यह है विवाजन 640 जिलों में किया गया है इस वस्ट है कि एक दसक की अउधी यानि की 2001 से लिकर 2011 की बीच कुल 47 नए जली बने थे महान विवाजक बरस भारत क जनांकी ये इतियास में 1921 को आप महान विवाजक की संग्या देते हैं 1911 से लेकर 1921 के दौरान भारत में जनसंख्या की दस्किये विद्धी रिडात्मक रही थी यानि कि माइनस 0.31 गटी थी और फलसुरूप इस दसक में भारत की जनसंख्या 77 करोड की कमी आई थी इसलिए 1921 को हम लोग बिभाजक बर्स की संग्या देते हैं भारत की जनसंख्या में सरवादी कौसत बारसिक घाती विद्धी दर 1961 से 71 की विद्धोरा अनुगा था लोग आजाद हुए वह इस तरह से आजाद हुए कि हम लोग जनसंख्या बढ़ाने लिए यह 2021 की जनगर्णा की कुछ आकड़े हैं 2021 की जनगर्णा अगर आप देखें तो इस के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या एक अरब 21 करोड आठ लाग चमवन हजार नौसो सततर बत चारा सी हेजर साथ सो उननीज यानि की अरट आलीस दिसम्लों 33 परसेंट महिला है 2011 की जनगर्णा के अनुसा भारत की कुल जनसंख्या विश्ची की कुल जनसंख्या का 17.5 परसेंट है यानि की दुनिया भर की जनसंख्या हैम अगर हम लोग अपना पिती सत देखें तो 17.5 परसेंट हमारे पास जन संख्या है दुनिया की जन संख्या में बार्सिक विद्धीदर 1.97 से घटकर 1.64 हो गई और जब कि दस्किया विद्धीदर 21.25 से घटकर 17.7 हो गई नंगलेंड की दस्किया विद्धीदर रेडात्मक रही थी 0.0-0.6 परसेंट यहां जन संख्या 22 बैक्ति पिती बर किलोमीटर से बढ़ कर 382 बैक्ती पिती बर किलोमीटर हो गया या। यह भी याद रहकेँगा लेंगनपात 933 से बढ़ कर 943 हो गया। सक्षर्टा 53.8 सरसर से वड़कर 64.8 हो गया आप सोचिए यानि कि पुर्सों में आप सोचिए कि 19 परसेंट यसे लोग हैं जो लिख नहीं पाते हैं पढ़नी पाते हैं हमारे देश में इतनी भी नहीं आती है और महलाओं में तो आप सोची बुरी स्थिती है इतनी एक तरह से छोटी परिवासा रखी गई है इसके बाद भी देखी हमारा साक्षर्टा दर किस तरह की है और अगर आप से चोची कि अच्छी तरह से इसका माबदन रखे गया होती तो क्या हालत होती है ग्रामीड शेत में नियुनतम साक्षर्टा दर वाला राज आन्पदेस है 60.4 सहरी आप भी मानों देखिए हकीगत बात है महलाओं की स्तिती को देख लिजे साक्षर्टा दर को देख लिजे जो भी आपके इंडेक्स आते हूं उनमें आप देखते होंगे कि केरल ही उपर रहता है देश में अब तक पूर साक्षर्ट घोसित किये गए एक मात राज्य केरल क अनसा की रग जनगर में 2011 के अनुसार देश में अनुसूचे जाती ऐसी के ब्यक्तियों की कुल संख्या 20.14 करोड है जो देश की कुल संख्या का 16.6 कर 6% है यह 2001 में आप देखें कि 16.2 परसेंट ती यानि कि 4 परसेंट की विद्धी देखी गई है 2011 में अनुसूचे जनजातीयों में अगर हम लिंगनपाद की बात करें तो 945 है 2001 से लिकर 2011 में अनुसूचे जाती की दस्किये विद्धी दर रही है 20.8% 2011 में अनुसूचे जनजाती की व्यक्तियों की कुल संख्या 10.43 करोड है जो देश की कुल जन संख्या का 8.6% है 2011 में यह आप देखेंगे 8.2% था यानि कि 4.0.4% की विद्धी देखे गए 2011 में अनुसूचे जनजाती का लिंगनपाद 990 था यानि कि सबसे बहतर 2011-2011 के दवरां देख में अनुसूचे जनजाती की विद्धी दर 23.7% रहे अब आप सोची गाओं की तरफ से सहरों में लोग सिफ्ट हो रहे हैं राज्यों में सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम है इसकी जनसंख्या सिक्कम जनसंख्या वाले चार के अंदर सासित पिदेश है और फिर आप देखें महराष्ट, बिहार, पष्चे मंगाल और अंदर पिदेश भारत में नियुन्तम जनसंख्या वाले राज्यों की बात करें तो सिक्किम में सबसे कम मिजूराम फिरवनाचल पिदेश फिर आप देखें कि गवा और नागले यानि सरवाधिक जनसंख्या वाला राज्यों उत्तर पिदेश उन्नीस करोड अंठानवे लाग बारह जार तीन सो बारह जार तीन सो एक ताली सो नियुन्तम जनसंख्या सिक्किम की छे लाग दसे जार पांस सो संतावन समझ सकते हैं दसकी ये विद्धी की बात करें तो सरवाधिक आप सोची कि इतने में एक मुखमंद्री भी चुना जाता है आप समय रहे हैं जितना एक तरह से आप सोची लोगसवा सदस्त के लिए इतना बोड पढ़ते हैं अगर जनसंख्या गनत की बात करें तो सरवाधिक जनसंख्या वाले घनत बाले पांच राज घरते करम में बिहार में आप देखें कि 1110 ज्यारे सोचे बेटी पिती बर किलो मीटर में रहते हैं पश्चे मंगाल में 1028 केरल में 860 उत्तर पीदेश में 839 हर्याणा में 573 नियून्टम जनसंख्या घनत वालि राज पांच राज अवनाच बिदेश में सब तरह व्यक्ती रहते हैं पि सरवाधिक लिंगनपाद सरवाधिक लिंगनपाद वाली पांच राज्यों की बात करें तो केरल दस्सो चौरासी केरल का कितना है दस्सो चौरासी समझ सकते हैं केरल का दस्सो चौरासी फिर तमिलाड़ू 996 आंधपदेस 993 मड़ीपो 996 गर्ण नौसो तैरा एकानवे सरवाधिक सिसू लिंगनपाद वाली पांच राज्यों की अरड़ाचल पिदेश 970 मिजूरम 970 मिघाले 970 36 गर्ण 999 केरल 964 नियुन्तम लिंगन सिसू लिंगनपाद वाली पांच राज तो हर्याड़ा में 834 पंजाब में 846 जमु कस्मीर में 865 राजस्थान में 888 और ग सक्षर्ता पितिसाद वाली पांच राज जिबात करें तो केरल 94% मिघालम 91.3% गवाल 88.7% टिफपुरा 87.2% हेमाचल प्रेस 82.8% वही नियुन्तम साक्षर्था पितिसाद पाली पांच राज्यों की बात करें तो बिहार 61.8% अरुनाच पितिस पेंसाद दजाद देसद पाँच राज्यों की तो केरल में 96.1%, मिजोरा में 93.3%, गुआ में 92.6%, तिपुरा में 91.5%, हिमाचल पिदीश में 89.5%, नियूनतम पुरुष साक्षर्ता पिदीशत वाली पाँच राज्यों की बात करें, तो ब्यार सबसे कम 71.2%, अवडाचल पिदीश 42.6%, आंध पिदीश 44. परसेंट, मेघाले 46%, जार्खंड 26.8%, सरबादीक महला साक्षर्ता पिदीशत वाली पाँच राज्यों की बात करें, तो केलल 22.1%, मिजोरा में 89.3%, गुआ 84.7%, तिपुरा 82.7%, नागालेंड 6.1%, नियूनतम महला साक्षर्ता पिदीशत वाली पाँच राज्यों की बात करे हैं, तो बिहार सबसे कम 59.5%, राजिस्तान 52.1%, जार्खंड 55.4%, जमुं किसमी 56.4%, उत्तर पिदेश 57.2%, ग्रामिट जन संख्या, सहरी जन संख्यागी बात करें, तो सरभादी ग्रामिट जन संख्याबाद, पितीशत बाली पाँच राज, हिमाचल पिदीश नबबे, बिह परसेंट, और सरभादीक नग्रिये, नग्रिये जन सक्याब पितीशत बाली पाँच राज जी बात करें, तो ग्वाद 62.2%, मिजोरां 52.1%, तमिलाडू 48.4%, केलर 47.7%, महराश्ट 45.2%, यह भी याद रखना चाहिए, मुझे लगता है, रखोगे या निय रखोगे? ठीक है? फिर आपका आता है, सरभाद इक नग्रिये जन सिंख्याबाली पाँच राज, घरते करम में है यह, तो इसमें महराश्ट 5.8,18,249, उतरविदेश आप देखेंगे 4 करोड, 44,95,033, तमिलाडू 3.49,017,440, पश्यमंगाल 2.90,93,002, आंद्रपिदेश 2.82,019,075, नियूंतम नग्रिये जन संख्याबाली पाँच राज्यों की बात करें तो, सिक्किम 1,53,578, आंद्रपिदेश 3.70,370, नाग्लेंड 5.70,966, बिजोरब 5.71,771, मेगाला 5.95,450, अनुसूचित जाती की बात करें, जन जाती की बात करें, तो सर्वादिक अनुसूचित जाती, 1,53,57,608, पश्यमंगाल में 2,44,63,270, विहार में 1,65,67,325, तमिलाडू में 1,44,38,445, आंद्रपिदेश में 1,38,088,078, नागालेंड अनुसूचित जाती निवास नहीं करती है, कहां नागालेंड और अनुसूचित जाती की बात आती है, तो जन संख्या बाली पांच राज, इसमें मद्पिदेश पहली नंबर पर है, 1,53,16,784, महराष्ट दूसरी पर है, 1,5,20,213, और अधिसा 95,95,95,756, राजिस्थान 92,38,534, गुजरात 89,17,174, तो सबसे जादा अनुसूचित जन जाती की संख्या मद्पिदेश में है, जहर खंड में अनुसूचित जन जाती के मामली में छटे स्थान पर है, और इसकी एश्टी जन संख्या 86,45,42 है, है, सरवाधिक अनुसूचित जन जाती जन संख्या पिती सत्थ बाली पांच राज तो मिजोरा में सबसे जादा है, जन संख्या में मद्पिती सत्थ में मिजोरा में 94,4%, नागलेंड में 86,5%, मेगाले में 86,1%, अरुणाचल पिती सत्थ में 68,6%, और मडीपुर में यह आप देखेंगे 35,1%, जन संख्या पिती सत्थ के मामले में जहारखंड 26,2,11 अस्तान पर हर्याड़ा पंजाब में कोई भी अनुसूच जाती निवास नहीं करती, कहा हर्याड़ा में, और देखें नागलेंड अधुनाचल पिती सत्थ में कोई अनुसूच जाती नहीं है, जणगरना 2011 के के जन साशित प्देश लच्छीप है, सरवादिक दसकिये विद्धी करने बाला के अंध्यासित प्देश दादर नागर हवेली है 55,9% दूसरा औ तीसरा इस्थान पर दमन और द्वीप है, नियूंतम जन जन घंघनत बाला के अंध्यासित प्देश डिल्ली है 11,320 ब्यक्त सेन्डिगड का है ठीक है सरवाधिक लेंगनपाद बाली के अंदसाथ से पिदेश पूडुचेरी है 10137 महिला है पूस्टों पर नियुन्तम लेंगनपाद बाली के अंदसाथ पिदेश दमंदुइप है 608 है सबसे बुरी इस्तिति लेंगनपाद में दूसरा इस्थान लच से पिदेश दिल्ली है ठीक है आठसो एकतर और सिसू लेंगनपाद में आप अगर देखें तो दूसरे इस्थान पूडुचेरी आता है सरवाधिक साक्षरता पिदेश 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 लक्षदीप है 91.8 परसन नियुन्तम साक्षरता पिदेश पिदेश दादरा नग और के साफ़तेश पिदेश दादर नगर हमेलिये है ठीक है और के सा शक्षरता पिदेश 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 लक्षदीप दिल्ली से जनसंख्या पिदीसद बाला के अंदसासित पिदेश चंडीगड है 11.9 परसेंट लेकिन दिल्ली सर्वादिक से जनसंख्या बाला कोई भी अनसूचा जाती निवास नहीं करती है चैका तो यह आपकी जंग्रना हो गई 2011 कि कपकी 2011 कि अब चलते हैं लोग भारत की प्रमोख जो बहुत देशी है नदी घाटी परियोजना है इन्हें भी देख लेजें इनसे नाम इनसे कुश्चाइज क्या होता है आते हैं अच्छी खासी संख्या में तो एपकी प्रियोजनाओं का नाम हो गई लाभानविट राज्योग है ओआप देखेंगे भाकडा नागल प्रियोजना इससके लाभानविट होते हैं दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी पर है जारकन पश्चिम बंगाल इससे लावन वित होते हैं हीरा गुंड बांध परियोजना इमहा नदी पर है उडिशा इससे लावन वित होते हैं चंबल परियोजना, चंबल नदी पर है, राजिस्थान मद्धिदेश से लावन वित होते हैं, तुंग भद्धा परियोजना, तुंग भद्धा नदी पर है, तेलंगाना करनाड़क इससे लावन वित होते हैं, मैयु राक्षी परियोजना, मैयु राक्षी नदी पर है, परियोजना गंगा भागी रहती पर है पश्चे मंगाल इसे लावान वित होता है। पोचम पाद परियोजना एक गुदाबनी नदी पर है करनाटक से लावान वित होता है। परियोजना भागी रहती नदी पर है उत्तराखंड इसे लावान वित होता है। माताटीला परियोजना बैत्वा नदी पर है उत्तरफिश्मत पर इसे लावान वित होता है। कोईना परियोजना कोईना नदी पर है महराश्ट इसे लावान वित होता है। राम गंगा परियोजना राम गंगा नदी पर है उत्तरफिश्मत इसे लावान वित होता है। अपरी किषणा परियोजना किसना नदी पर है करना तक अलमेटि बांध से लावान वित होता है। जैकावाडी परियोजना गोदावरी नदी पर है महरास्थिस से लावन वित होता है। रंजीत सागरबान परियोजना, रावी नदी पर है, पंजाब इससे लावन वित होता है, हेडकल परियोजना, घाट प्रिभा नदी पर है, करना टक्स से लावन वित होता है, सतलक परियोजना, चैनाव नदी पर है, जम्मु कस्मीर के अनसासित पिदेशना इससे लावन वि यहां से यहां का ख़ल जीओ से लची अनले फॉटहे होता है, आप स्वalso्ट आप्यूग आढपी नक्राई। अर्चिंट सिल्आ जार करेइब माराष्ट से लावन उतु थुटह रोचचा, को नारे पर है महराथ सिस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पर बिहार उत्तरप्रियोजना नर्वदा नदी पर है मद्प्रिदिश गुजरात इससे लावान वित होता है। बराकर नदी पर है जारखंड इससे लावान वित होता है। बसे आपके ये क्या होगे नगर हैं। ये नगर होगे नधियां होगे। आगरा आपके यमना नदी वद्रिनात अलगनना नदी इलावाद गंगा यमना नदी दिल्ली यमना नदी फिरोचपुर सतलान नदी तो इन्हें भी आपको याद रखिएगा. नदियों के कनारे बसे नगर हो गए. ये भी कुछ हैं तिरूचिरापली काभिरी नदी बैतूलतापती नदी ठीक है पिर आपके भारत के परवर्ती बढ़िए नगर हो गाए जैसे आपका गुलमरग जंबु कस्मीर परवर्ती नगर हो गाए, राज्य हो गया हुँचाई गुलमरग जंबु कस्मीर में 2659 मीटर हुचा है उंटी तमिलाणू में 2286 मीटर सिंबला हिमाचल पिदेश में 2206 मीटर पहल गाओ जमू कस्मीर में 2195 मीटर और दर्जिलिंग पश्चे मंगाल में 2134 मीटर कोडाई कनाल ये तमिलाणू में 2133 मीटर लेंस डाउन उत्राखंड में 2118 मीटर डल होजी हिमाचल फदेश में 235 मीटर मसूरी उत्राखंड में 255 मीटर कोड़ी तमिलाणू में 1889 मीटर मुक्तिश और उत्राखंड में 1944 मीटर, नैनिताल उत्रकंद में 1938 मीटर, कसोली हिमाचल कदिस में 1890 मीटर, कुनूर तमिलाडू में 1869 मीटर, फिर आप देखेंगे गंगटोग सिख्य में इए 1850 मीटर, मनाली हिमाचल के दिश में हैं 1829 मीटर रानी कित उत्राखंड में हैं 1829 मीटर रांची जारखंड में हैं 670 मीटर मेरीक पश्चिममंगाल में हैं 1800 मीटर सिरी नगर सिरी नगर आप देखेंगे तुझ आपका जमू कस्मीर में 1768 मीटर कोटलिम एह तमिलाडू में 1676 मीटर भुवाली उतराखंड में 1650 मीटर अल्मोडा उतराखंड में 1640 मीटर सिलाञ मेगाले में 1496 मीटर सोलन् Tennessee माचल पिदेश में 1496 मीटर नंधी हिंस करनाटक में 1494 चोथ Sydney मीटर एरकार तमिलाडू में 1479 मीटर महां मलेशुर महाराष्ट में 1352 मीटर, 72 मीटर मक, कलीपोंग बश्चिवंगाल में 1250 मीटर, धरमसाला हिमाचल पिदेश में 1250 मीटर, कुल्लू घाटी हिमाचल पिदेश में 1250 मीटर, माउंट आगू राजिस्थान में 1219 मीटर, पंचगनी महाराष्ट में 1219 मीटर, मननार केरल में हैं ग्यारे सो अंठावन मीटर पच्मडी मद्विदिश में हैं दस्सो सरसट मीटर सपूतारा सबूतारा ये गुजरात में हैं नो सो पचत्तर मीटर केमाई केमान गुंडी करना टक में हैं नो सो चौदा मीटर प्रियार केरल में है 914 मीटर मंडी हिमाचल के दिस में है 709 मीटर लोनाबाला महराष्ट में 620 मीटर खांडला महराष्ट में 620 मीटर तो ये सबी भी आप लोगों को याद रखना होगा फिर आप देखेंगे भारत की पिरमुक वन जीव अभ्यारन और राष्टी उद्यान देखें इनसे भी कापी अच्छी खासी संख्या में आपके कुश्चन्स आते रहते हैं अगर आप लोगों ने अच्छे से देखेंगे तो आपको मालू भी होगा तो भारत का पिथम राष्टी उद्यान जिम कारविट राष्टी ये फार्क उत्राखने में आपको देखने को मिलेगा इसका पुरान नाम हैली नेशनल फार्क था और जिसकी स्थापना 1935 में की गई थी कब 1935 में की गई थी तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा देश में सरवादिक राष्टी उद्यान MP में देखने को मिलेंगी ग्यारे इसे टाइगर स्टेट भी कहते हैं मद्धविदेश को आप लोग टाइगर स्टेट भी कहते हैं ना भारत का सबसे बड़ा राष्टी उद्यान जम्मू कस्मीर के लेह जन्पत में है और इसका नाम है हीमिस और यह है भारत का सबसे बड़ा बाग अभ्यारा नगर आपसे पूचे तु नागार जुन सागर है आंध पिदेश में इसका छित्फल 3568 बर किलो मीटर है भारतिये पक्षी विग्यान उप्रकृति बादी सलीम अली को वर्ड मैन आप इंडिया कहा जाता है किसे सलीम अली को सलीम अली राष्टी पक्षी उद्ध्यारन उद्ध्यान आपको जमू कस्मीर के स्रीनगर में देखने को मिलेगा जिम कारविट पार्क से राम गंगा नदी बहती है देश में सरबादिक 94 बन जीव अभ्यारन अंडवा निको बार्दुई में है डाची गाम सेंचुरी ये फिर आप देखेंगे पलामू ए राष्टी ये उद्ध्यान हो गया आपके राज्ज हो गया और बन जीव प्राड़ी हो गया पलामू बैतला अभ्यारन ए जारकन में हाती गुफा हिरन हाती हिरन तिंदुगा सामर जंगली सुगर ये आपको इसमें देखने को मिलेंगे इ भालू तिंदुगा सामर जंगली सुगर ये आपको इसमें देखने को मिलेंगा नल सरोबर अभ्यारन ए गुजरात में है जलफक्षी इसमें देखने को मिलेंगा कारविट राष्टी उद्यान उत्रा खनबे है हाती बाग चीता हिरन भालू नेल गाय सामर जंगली सुगर देखने को मिलेगा दुदवा राष्टी उद्यान ए उत्तर विदिस में है बाग सावर नेल गाय तिंदुगा हिरन के लिए पिसिद्ध है चनद फिरभा अभ्या करनाकमें है भालू हाती सामर् तीरवा लिए पिस दे ठिके तो वे अब लूँ याद रखेगा स्ओमे रभ्यारन एक अधेक में ह llevar को देकने कुं रिगा जंगली कुत्ता लिकली संगंत तेंदुगा चीतल काला हिरन चौशिंगा एवं पक्छी के लिए पिसित्ध है। पकाल बनिजी बभ्यारन ये तेलंगाना में आपको देखने को मिलेगा। कहां? तेलंगाना में और तिंदुगा साबर भालू जन्गली सुवर के लिए पिसित्ध्ध है। कावला वनिजी बभ्यारन तेलंगाना में देखने को मिलेगा, तिंदुगा साबर भालू जंगली सुवर चीतल के लिए पिसिद्ध है, मानस राष्टी उध्यान असम में आपको देखने को मिलेगा, हाती भालू एक सिंग वाला गेडा और लंगूर हेरन के लिए जंगली सुवर भ्यासा देखने को मिलेगा, घाना पक्ची विहार में है, राजिस्थान में है, घाना पक्ची विहार, राष्टी उध्यान ए राजिस्थान में, सावर, कालाहेरन, जंगली सुवर, मुर्गा, घड़याल, साइवरियन, कैन के लिए पिसिद्ध है, रन्थ एराश्टि वद्यान महाराश्ट मंध्रपधिस में और तिंदुवा सावर Cahar Chau Singha । चेतल पक्षी के लिए पिसने त्ञ बिऋर सावर Chau Singha । तंसा भिहारन तिंदुवाünk湃 त्टिंदुवा झेच आपको पंजाब में देखने को मिलेगा जंग लिए नीलगाय काला अं केन जल कुवा और पिली वन तरवासी वक्षी के लिए पिसिद्ध है। मिजोरम में कोवरा, विल्ली, फिजेंट के लिए पिसिद्ध है। राष्टी उद्ध्यान जम्मू कस्मीर में देखने को मिलेगा तिनुआ काला भालू, लाल भालू, हिरन, इंगोल यहाँ पाये जाते हैं। नागरहॉल राष्टी उद्ध्यान करनाटक में है, हाती तिनुआ सावर भालू, चकोर तीतर के लिए पिसिद्ध है। पक्वी बन जीब अभ्यारन, अरुनाचल पिसिद्ध में हाती हिरन, अजगर सावर के लिए पिसिद्ध है। सुल्तानपुर जीहिल अभ्यारन, हर्याडा में है, विभिन जल पक्षी यहाँ देखने कुम लेगा। रोहिला राष्टी उद्ध्यान, हिमाचल पिदेश में हैं। जल पक्षियों के लिए है। देखें, इनसे जरूर एक दो कुश्चन साते रहते हैं। एक बार के बल यह बता देता हूँ कि यह राष्टी उद्ध्यान यहाँ है। यह जानबन नहीं देखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं, एक से सुरूर करते हैं और जल्दी खतम कर देंगे। आप लोगों को याद हो जा मेरा उद्ध्य से ही है। पलामू बैतला अभ्यारन यह जारकन में। दालमा बनीजीब अभ्यारन यह जारकन में। क्यमूर बनीजीब अभ्यारन बिहार में। गिर राष्टी अभ्यारन गुजराद। नल सरूबर अभ्यारन गुजराच। कारविट राष्टी अभ्यारन उत्तराकन। दुद्वा राष्टी अभ्यारन उत्तरपेदेश। बानिपुर राष्टी अध्यान करनाटक, भद्रा अभ्यारन एक करनाटक में, फिर आप देखेंगे सौमेशुर अभ्यारन करनाटक में, तुम्भद्दा अभ्यारन करनाटक में, पखाल बनिजीब अभ्यारन तेलंगाना में, काउला बनिजीब अभ्यारन तेलंगाना, मान बोली विली राष्टी उद्यान महाराष्ट, अबोहर अभ्यारन पंजाब, चलका अभ्यारन उडिशा, सिमलीपाल अभ्यारन उडिशा, विदांत गल अभ्यारन तमिलाडू, इंद्रा गांधी अभ्यारन तमिलाडू, मुधु मले अभ्यारन तमिलाडू, और ये आप पच्मणी अभ्यारण ए मद्ध पिदेश डाची गाम राष्टी उद्यान जम्मु कस्मीर किस्तवार्ण राष्टी उद्यान जम्मु कस्मीर बादोगर राष्टी उद्यान मद्ध पिदेश नागर होल राष्टी उद्यान करनाटक पखुई बन जीब अभ्यारण अरुड हाले में और कि बोल लाम जाओ राष्टी उद्ध्यान मडीपुर में ठीक है पर देखें कि भीतर करनी का नेशनल पार्क उड़ीसा में देखने को मिलेगा यहां मैंगो बनों की कई पिजातियां पाई जाती यहां कचुए की चारों पिजातियां ओले रेडले कच्वा ग्रे गहना नेशनल पार्क को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है यहां साइवेरियन सारत पिजनन ही तू प्रवास करते हैं यहां से दो नदियां बाडगंगा और गंभीरी प्रभावित भी होती बैती है और सुल्तानपूर राष्टी उद्यान हर्याणा में गुरुगराम जले मिश्ते थे विस्त का एकमात तेरता हुआ राष्टी पार्क केवल लाम जाओ राष्टी पार्क के मणीपूर राज में इमफालो और विश्नूपूर जले मिश्ते थे इसे 1997 में राष्टी पार्क किया गया था इस पार्ग का प्रमुक्ष जीब अती संकट संगाई मडीपूर हेरन है राम सर अभी सर अभी समय के तहते से अंतराष्टी ये महत्व का आद स्तल्वी घुसित किया गया है ठीक है ये पक्षी बिहार हो गये नवाब गंज पक्षी बिहार उन्नाव में इसकी स् संधकवी नगर में 1990 में ओखल पक्षी बिहार गाजियाबाद और गौतम बुद नगर में 1990 में समान पक्षी बिहार मेनपूरी में 1990 में पारवती अरगा पक्षी बिहार गौंडा में 1990 में विजय सागर पक्षी बिहार हमीरपूर में महोबा में 1990 में पटना पक्षी बिहार एटा में Punkे 500, सर हाथ काल पक्चीय बिहार लोक नारायप में कहते हैं, बलिया में 1991, सरोवर पक्चीय बिहार आगरा में 1991, भीमराई मेटकर पक्चीय बिहार, वेंतिलाल पक्चीय बिहार, पृतापगड़ में सन 2030 इसके सथापना वर्स है, भारत की बाग अभिहारन देख ल नामक कारिकरम को प्यारम किया था, प्रोजेक्ट टाइगर कब 1973 में, किसके नेतत में, यह आप देखी कैला संखला की नेतत में, और इंद्रा गांधी के समय की बात, छेत्फल की द्रिष्टी से भारत का सबसे बड़ा बाग रेजर भे नागारजुन सागर स्रीसेलम, यह आं और रेड डाटा की बात करें, डाटा बुक तो सरफिटर स्कॉर्ट ने अंतराष्टी रेड डाटा बुक की कल्पना की थी, रेड डाटा बुक में ऐसे पसुबक्षियों और पौधों के बारे में जानकारी देज गई है, जो बिलप्त संकट गरस्त होने के कगार पर है, इनका संकलन जोएंट नेचर कंजरोवेशन कमेटी द्वारा किया जाता है, विसमें पिथम पिकासन 1964 में किया गया था, भारत की अगर पिथम भारत की बाग बहरनों की बात करें तो देखिए, राज हो गए, बाग रिजर्व हो गए, इनकी गोशना बर्स, असम में कुल च कमलांग, 2016, और आज पिदिस में कुल एक है, नागारजुन, सागर, स्री सेलम, 1982, बिहार में आप देखेंगे, बालमीक है, 1989, इंद्रावती, चत्तियसगर में आपका इंद्रावती हो गया, 1982, 83 में, अचानक मार, ये आप देखेंगे, 2089 की बात है, ओधन्ती सीता नदी, ये 2089 की बात है, जारखंड में एक है, पलावू, बैतला, ये 1973, 84 में इसकी गुष्णा हुई थी, मिजूरम में एक डंपा, ये 1994, 95 में, राजिस्थान में तीन देखने को मिलेंगे, रर्थम बोर ही आपका, ये 1973, 84 की बात है, सरिस्का, 1978, 89 की, मुकंद्रा पहाडी, 2003 में, 2003 में, बांदीपूर, ये आप देखेंगे, 1900, बांदीपूर आपका देखिए, वहाँ है, कहा है, ये आपका करनाटक की है, बांदीपूर निससो तेटर चौथर में, भद्रा भी करनाटक की है, में, 1998, 99 में, नागर हॉल, 1999, 2000 में, दंदेली अंसी, ये 2007 में, विली गरी रं प्रियार हो गया, 1998, 99 में, फारंभी कूलम, ये सन 2089 की बात है, मद्विदेश में आप देखेंगे, छे, ये तो, एक तुकाना हो गया, ये 1973, 74 में, पैंच, 1993, 92, 93, 94, 95, 95, सत्पुडा, 1999, संजर, डूबरी, सन 2089, मेल घाट, पैंच, 1993, 94, पैंच, 1992, 93, फिर माहराष्ट में आप देखेंगे, तंडोप, अंधिरी, 1993, 94, सहाधरी, 2009, 10 में, नवे, गाओ, नागजीरा, ये 2003, 13, बोर, 2014, ये 2004, तो ये भी आप लोग, याद रखेगा, याद रख पाओगे या ने, उत्तर पिदेश में तीन, दुदवा 1987, अमानगर, ये आप देखेंगे, अमानगर, 2012, पिली भीत, 2012, उत्राखंड में आप देखेंगे, कुल दो, जिम कारवेट, 1973, राजाजी, 2015, पश्चे मंगाल में दो, सुन्दरवन, 1973, बुकसा, 1982, 83, तेलंगरा में, कवल, 2012, 2013, उडिशा में दो, सिमली पाल, ये कुश्च आपनो, कालकंड मुंद थुरेह, एए 1988, नवासी, फिर आप देखें कि तमिलाडू में, अन्ना मलाई, ये आपका कालकंड मुंद थुरेह, एए आपका तमिलाडू में, अन्ना मलाई, 2007, मदू मलाई, एदोजार साथ, सत्मंगलम, 2013, श्री विल, विललू, पुथोर, मेग मलाई, 2021 में, ठीक है, 1973 में आप देखें कि नो टाइगर एजर थे, सिरी सेलम का विस्तार तिलंगरा राज में भी है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, मुझे लगता है, ठीक है, तो ये भी याद रखोगे कि नहीं रख पाऊगे, ये आपके भारत की भोगोल प्रियाब को, पांच नदियों की भूमी, पंजाब को, साथ ठापूओं का नगर, मुंबई को, बुनकरों का सहर, पानीपत को, अंत्रिक्ष का सहर, वैंगलोर को, डाइमंड हारवर, कोलकाता को, इलेक्टोनिक नगर, वैंगलोर को, भारत का प्रिविश्द्वार, पुने को, भारत का हॉलिवोर्ड मुंबई को, जीलों का नगर सिरी नगर को, फलाउध्यानों का स्वर्ग सिक्क्यम को, पहाडी की मलिका नेतर हाट को, भारत का डेट टाइट ये आप देखेंगे पिथमपुर को, और पूरुप का पेरिस जैपुर को, साल्ट सिटी गुज काली नदी, सारदा, बिलू माउंटेन, नेलगरी पहाडिया, एसिया की अंडों की टोकरी, आंध्य पिदेश, राजिस्थान का हैदय, अजमेर, सूर्मा नंगरी, वरेली, खुस्बों का सहर, कन्नोज, कासी की बहन, गाजीपोर, लीची नगर, देहरादून, देहरादू का सहर, अमरसर, महलों का सहर, कौलकाता, नवाबू का सहर, लखनव, इसपादनगरी, जमसितपुर, परवرतों की एराणी, मसूरी, रेलियों का नगर, नई दिल्ली, अरबसागर की एराणी, कोची, भारत का स्वीजलेंट, कस्मीर, पूर्ग का स्कोटलेंड, मेघाले, उ भारत का उध्यान बैंगलोर भारत का बोस्टन ए आप देखेंगे एहमदाबाद क्या गोल्डन सिटी अमरस्तर सूती बस्ति की राध्धानी मुंबई पवित्र नदी गंगा विहार का सुख कोसी विर्द गंगा गोदाबरी पश्मिंबंगाल का सुख दामुदर कोटायट क अभी वर्तमान की बात करें तो आप देखेंगे कि हमारे देश में आपके 28 राज्य है और 28 राज्य में अगर आप देखें तो विहार की राद्धानी पठना हो गई और इनसे कुश्चन्स दे की नॉर्मल पूँच लेता है कई बार तो मुझे लगता है कि भारत का मैप आप लोगों को एक तरह से माइंड में सैट होना चाहिए जब भी आप से पूँचे कि उत्तर पिदेश की सीमा कितने राज्यों से लगत है तो इस तरह की कुश्चन्स नॉर्मल रहते हैं लेकिन मैं अगर आपको याद रहेगा तो आप मुझे लगता है बहतर याद रख पाएंगे बिहार की पटना हो गई असम की दिसपूर हो गई उडिशा की भुवनेसवर हो गई करनाटक की वेंगलोर बंगलोरू गुजरात की गांधी नगर तेमलाडू की चैननई नागलेंड की कोहिमा हर्याना की चंडीगड मध्य पिदेश की भोपाल मेघालै की सिलांग हिमाचल पिदेश की सिमला, विजोरम की आईजौल, गोआ की पनजी, चतीसगड की रायपूर ठीक है? और पश्टे मंगाल की कोलकाता, आंध पिदेश की अमरावती, उत्तर पिदेश की लखनव, और केरल की आप देखेंगे तिरुवनत प्रम, तिपुरा की अगरतला, पंजाब क चंडीगर, इमफाल की आप देखें, मडीपूर की इमफाल, महराष्ट की मुंबई, राजिस्थान की जैपूर, सिक्किम की गंगटोग, अरुनाचल पिदेश की इटानगर, ओतराखंट की देहरादून, जारखंट की राची, और तेलंगाना की हैधराबाद है, यह आप रखने में क्या जाता है, जाता है कुछ, बताइए, अगर आपसे देखिए, एक केंदसासित पिदेशाट है, लच्छ दीप, इसकी राधानी कवारती है, चंडीगड की चंडीगड, पुदूचेरी की पुदूचेरी, लद्दा की ले, दिल्ली की नई दिल्ली, अन्वान देखिए कि जमु कस्मीर को दो भागों में आट दिया गया, लग्दाख और जमु कस्मीर, और आप सभी को मालु है कि दोनों केंदसासित पिदेश है, लेकिन दिल्ली की तर्च पर आप देखें कि जमु कस्मीर हैं माय आपकी विधान सभा होगी, लेकिन लद्दाख में की इस तरह की ब्रिधान सबा नहीं होगी तो तेलंगाना की अगर स्थापना की बात करना तो दो जून 2014 को इसकी स्थापना हुई थी हैदराबाद इसकी राध्धानी है और आंद्पदी से अलग करके बनाए गी थी इसका छेथपल देखें तो एक लाग 14,00840 बर किलो मीटर में पहला हुआ है और इसकी जनसक्या तीन करोड तीन करोड बावण लाग 86,757 है जनसक्या घंध तीन सो दस पिती बेकती बर किलो मीटर में रहते हैं और जिले एकत्तीस हैं, निर्मार की समय दस जले थे, पिथाम राजपाल, ESL, नर्सेम्हम थे, पिथाम मुकमंत्री के चंद से कर रहा हो थे, यहां लोग सभा सीटों की संख्या सत्रे हैं, राजी सभा में साथ सीटे हैं, बिधान सभा में आप देखेंगे 111 सीटे हैं, बिधान और सीमा रेखा की बात करें, तो दच्छनपूर में आंध्य पिदेश, उत्तर और उत्तर पर्षे में आप महराष्ट, पर्षे में करनाटा, उत्तर पूर में आप देखेंगे 36 गड़ से लगती है, तेलंगाना का गठन 29 वे राजी की रूम में हुआ था, जम्मू कस्मीर पिदेश बनने के कारण तेलंगाना भारत का 28 बार आज जब कहलाएगा, ठीक है, भारती जनजाती के बारे में बात कर लेते हैं, भारती समीधान का अनुचित 366, 25 की अनुचित जनजाती से तात पर, उन जनजाती समूवयों के अनसों या समूवों से, जो समीधान के अनुचित जनजातीयों की रूम में माने गए हैं, जनजाती बिकास बिभाग भारत सरकार के अनुचार भारत में जनजाती सम्मधायों की संक्या 550 के लग बगए, 2011 की जनगर्णा की अनुचित जनजातीयों की जनसंक्या संपूर्ण भारत की जनसंक्या की 8.6% है, और जनस जोरम में परसेंट की आधर पर 94.4 परसेंट पिती सत्की दिरिष्टी से बड़ा जन्जाती है जनसंख्या वाला राज्च है समिधान के 89 बा समिधान संसुधन 2003 के द्वारा एक राष्टी अनुसुचे जन्जाती आयूग बना था अनुचे 338 का में और इस आयूग के पिथ जन्जाती गौंड है सौमपेन जन्जाती निकोवार दूइपसमू में पाय जाती है तोड़ा जन्जाती निलगरी की पाडियों पनेवास करती है थारू जन्जाती दिपावली को सोक तिवार की रूम में मनाती है मिथन तिवार नागा जन्जाती का है और नायर जन्जात में परी दर्सक पती अवधारना पाया जाता है तोड़ा जन्जाती पसुपालक है और भैस्त पालने का काम करती है संथाली लोग पूजारी को नायक करते हैं हो औराओ मुंडा जन्जातियों में धार्मिक पुरुस को पाहन कहते हैं जब कि चतिसगर के गौंड उन्हें पाये जाने बाले जन्जाती समू हैं गुजरात में आप देखेंगे भील, बंजारा, कोली, पटेलिया, डाफर, तोडिया, हमाचल पिदेश में देखेंगे गड़ी, अत्वा, गुड़ी, कनौरा, अलाहोली, जमू कस्मीनों देखेंगे बक्करवाल, गद्दी, गुजर चंगफा या चंपा, किरल में देखेंगे कादर, उराली, मोपला, इरूला, पनियान, मद्धिश में देखेंगे भील, लामबाडी, बंजारा, गौंड, अबूज, मारिया, मूरिया, बिसन्भार, गौंड, खिरवार, असुर, वेगा, कोल, मुंडा, महराष्ट में आप देखेंगे बारली, बंजारा, कोली, चित, फावन, गौंड, अबूम, फा, मंडिया, मडीपुर में देखेंगे का कुकी, मैटी, मैठी, इसे कहते हैं आप लो, नागा, अंगामी, मेघाला में गारू, खासी, जैनतिया, मिकिर, मिजोरा में लाखर, पाओ, मेजो, चक्मा लुसाई, कूकी, लांगालेंड में नागा, नवोई नागा, अंगामी, मिकिर, उडिशा में जोआंग, खरिया, भुया, संथाल, हो, कोल, और वाओ, चेंचू, गौंड, सौंड, डोंगरिया, कौंध, बॉंडो, राजिस्थान में मीना, मीरा, सहरिया, सांसी, गरासिया, भील, बंजारा, कोली, सिक्के में लेपचा, लिम्बू, क्रामेलाणू में बढ़गा, टोड, टोड, कोटा, टोडा, ए निलगरी की मूल, जन जाती है, तिपुरा में रिहांग, अत्वा तिपुरी, आदी, ओतराकन में थारू, कोवे मारा, नित्ती, भोट, अत्वा मायू छेत में, खास, जौन सर बावर छेत में, पश्चे मंगाल में लोगा, भूमिच, संथाल, लेपचा, लिम्फू, दारजिलिंके छेत में, असम में रांभा, रांभा, और दिमारा, कोचारी, बोडो, अबोर, आओ, मिकीर, कार्वो, नागा, लुसाई, आंध्र पिति में, मॉमपा, ढवला, सुलोंग, मिस्मी, मिनियोंग, मिरीगी लोंग, अप्तनी, मीजी, जारखन में, संथाल, मुंडा, हो, औराओ, वेरोर, कोरवा, असुर, भुहिया, गौंड, सोरिया, भूमिच, लच्छिदीब में, वास्ती, अंडवान, निकोवार में आप देखे यह आपको देखने को मिल जाएगा, जंजातियों की सेक्षणिक संस्था को यूवा गरह कहते हैं, क्या कहते हैं, यूवा गरह कहते हैं, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, नाच गाकर अपनी जीवी का कमाने वाली दच्छडी राजिस्थान की जंजाती गरासिया है, चांगपा या फिर चंपा, समधा मुखरोग से लगदाग जमू कस्मीर में पाया जाने वाला एक अर्ध, खानावद, तिबती लोगों का समधा है, भारत सरकार ने अनुसुच जंजाती की रूम में सूची बाद दिखिया है, एक घुपनतु लोग जीवन यापन के लिए अच्छे किस्म का उन देने वाले पस्मीना बकरे बकरियां को पालते हैं, जीवन की उत्पत्ती आदी सागर में आर्कियो जो एक एराद में हुई थी, भारत में आने वाला सबसे पहला प्रजाती समू था नेग्रो, नार्डे प्रजाती भारत में सबसे अंद में आई, जवान एको बार उत्तरवन कोर बकरोचिन की पहाडियों में पाई जाती हैं, मंगोल वाइड लोग उत्तरपूर्वी और दच्छटपूर्वी एसिया में रहते हैं, जो अमेरिका के मूल निवासी थे, भारत में ए असम, हिमालय चेत, ले और लद्दाग में पाई जाते ह के उत्तरपश्चिम भारत के लोग, प्राच, सिंद, पंजाब, राजिस्थान, गुजरात, महराष्ट, आदी के लोग, भूमद्द सागरी है, ये उत्तरभारत की उच्छ जातिया हैं, तीक है, आदिवासियों का प्रमुक परवत, परव, सरहूल, चैत, सुल्क, तितिया को मनाया जाता है, अवड़ाचल हिमाचल छेत में परिचम से पूर में बसी कुछ जनजातिया हैं, मोनपा, डफला, अबोर, मिस्मी, निसी, नागा, नागा लेंडिर की कोन्याग आदिवासी दुनिया में हैड हंटर के नाम से जाने जाते हैं, बताया जाता है कि वे अपन नाग रिखता है, इनका गाँ लोंगवा, नागलेंड, नागलेंड की मौन जिला को छिसा म्यानमार में भी पड़ता है इसका, एक बात और आपको बता दों, देखिए, जनजातियां काफी महत्तपूर होती हैं, मैंने पहले भी बताया हुए है कि अभी अगर किसी ने अप अब आप उहां जाएं तो बड़ा पढ़ लिया करिए उनके बारे में खटी-जानकरी कर लिया करेगा, तो यह भारत का भूग ल आपका खतम हो जाता है, किसका भारत का भूगोख खतम हो जाता है, तो आप लोग इंज़्यूआ पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते हैं अगल